रोबर्ट टी कियो साकी के द्वार लिखित पूस्तक रिच डैड पूर डैड की प्रस्तावना इसकी बहुत जरूरत है क्या स्कूल बच्चों को असली जिंदिगे के लिए तैयार करता है मेरे मम्मी डैडी कहते थे मेहनत से पढ़ो और अच्छे नमबर लाओ क्योंकि यह सा मानना था कि अगर कॉलेज की सिख्षय पूरी हो गई तो हम जिंदगी में ज़्यारा कामियाब हो सकेंगे जब मैंने 1976 में अपना डिप्लोमा हासिल किया मैं फ्लोरिडा स्टेट यूनिवेस्टि में अकाउंटिंग में ओनर्स के साथ ग्रेजवेट हुई और अपनी कक्ष मुझे उम्मीद थी एक लंबे करियर और कम उमर में रिटायर्मेंट की मेरे पती माइकल भी इसी रास्ते पर चले थे हम दोनों ही बहुत मेहंती परिवारों से आये जो बहुत अमीर नहीं थे माइकल ने ओनर्स के साथ ग्रेजवेशन किया था एक बार नहीं बलकि दो बा और इस तरह उनका बविश्य भी सुनेरा लग रहा था उनके करियर करनक्सा साफ था और यह बात तै थी कि वे भी जल्दी रिटायर हो सकते थे हालांकि हम दोनों ही अपने करियर में सफल रहे परंतु हम जो सोचते थे हमारे साथ ठीक वैसाई नहीं हुआ हमने कई बार नो करी बतलने के कारण सही थे परंतु हमारे लिए किसी ने भी पेंशन योजना में निवेस नहीं किया हमारे रिटायर्मेंट फंड हमारे खुद के लगाई पैसों से बढ़ रहे थे हमारी शादी बहुत सफल रही और हमारे तीन बच्चे हैं उन में से दो कोलेज में है और स्कूल से उसका मो बंग हो गया था वह पड़ाई से उप चुगा था मैं उन वीशों को पढ़ने में इतना चाता सा मैं क्यों बरबाद करूँ जो असली जिन्दगी में मेरे कामी नहीं आएंगे उसने विरोध किया बिना सोचे विचारई मैंने जवाब दिया क्योंकि अच्छी नोगरी नहीं मिलेगी मैंने एक मां की तरह चिंतित और आसंकित होकर कहा बिना अच्छी नोगरी के तुम किस तरह अमीर बनने के सपने देख सकते हो मेरे बेटे ने मुश्करा कर अपने सिर को बोरियत बरे अंदाज में हिलाया हम यह चर्चा कई बार पहले भी क कर चुके थे उसने अपने सिर को जुगाया और अपनी आंखे गुमाने लगा मेरी समझदारी वरीसला एक बार फिर उसके कानों के बीतर नहीं गई थी हलांकि वह स्मार्ट और प्रबल इच्छा सक्ति वाला युवक था परंतु वह नम्र और शालेन भी था मम्मी उसने ब एडोना को देखिए यहां तक की बीच में हारवड छोड़ देने वाले बिल गेट्सक ने माइक्रोसुट काइम किया आज वे अमेरिका के सबसे अमीर विक्ति हैं और अभी उनकी उमर भी 30-40 के बीच में है और उस बेसवाल पीचर के बारे में तो आपने सुना ही होगा ज कि मैं अपने बच्चों को वही सला दे रही थी जो मेरे माता पिताने मुझे दी थी हमारे चारों तरब की दुनिया बदल रही थी परन्तु हमारी सला नहीं बदली थी अच्छे सिक्षा और अच्छे ग्रेड हासिल करना अब सभलता की गारंटी नहीं रह गए थी और हमार जिसमें बहुत ही कीमती समान है अगर मैं आपकी सला मानूगा तो मेरा हाल भी आपके ही तरह होगा मुझे भी ज्यादा मेनत करने पड़ेगी ताकि मैं और ज्यादा टेक्स भर्स कूँं कर्ज में डूब जाओं वैसे भी आज की दुनिया में नोकरी की शुरक्षा तो बची नहीं है मैं यह जानता हूँ कि छोटे और सही आकार की फर्म कैसी होती है मैं यह भी जानता हूँ कि आज के दोर में कालेज के सनात्कों को कम तंखवा मिलती है जबकि आपके जमाने में उन्हें ज्यादा तंखवा मिला करती थी डोक्टर को देखी वे अब उतना बैसा नह नई जबाब चाहिए वह सही था मेरे मैता विता की सलह cohort उसे सही हो सकती थी जो 1945 के पहले पैदा हुए थे पर यह उन लोगों के लिए विनासकारी था जिनोंने तेजी से बदल रही दुनिया में जनम लिया था अब मैं अपने बच्चों से यह सी दिसी बात नहीं कह सकती थी स्कूल जाओ अच्छे ग्रेड आसिल करो और किसी सुरक्षित नोकरी की तलास करो मैं जानती थी कि मुझे अपने बच्चों की सिक्षा को सही दिसा देने के लिए नए तरीकों की खोजकरनी होगी एक माँ और एक अकाउंटेंड होने के नाते मैं इस बात से परिशान थी कि स्कूल में बच्चों को धन संबंदी सिक्षा या वित्य सिक्षा नहीं दी जाती हाई स्कूल खतम होने से पहले ही आज के युवाओं के पास अपना क्रेडिट कार्ड होता है यह बात अलग है कि उन्होंने कभी धन संबंदी बाठेकर में भाग नहीं लिया होता है और उन्हें यह भी नहीं पता होता कि इसे किस तरह निवेश किया जाता है इस बात का ज्यान तो दूर की बात है कि क्रेडिट कार्ड पर चक्रवर्दी ब्याज की गरना किस तरह की जाती है इसे आसान वासा में कहें तो उन्हें धन संबंदी सिक्षन नहीं मिलती और यह ज्यान भी नहीं होता कि पैसा किस तरह काम करता है इस तरह वे उस दुनिया का सामना करने के लिए कभी तयार नहीं हो पाते जो उनका इंतजार कर रही है एक एसी दुनिया जिसमें बचत से ज़्यादा मैतव खर्च को दिया जाता है जब मेरा सबसे बड़ा बेटा कॉलेज की शुरुवाती दिनों में अपने क्रेडिट कार्ड को लेकर करज में डूप गया तो मुझे उसके क्रेडिट कार्ड को नस्ट करने में उसकी मदद करनी पड़ी साथ ही मैं ऐसी तरकीब भी खोजने लगी जिससे मेरे बच्चों में पैसे की समझ आ सके पिछले साल एक दिन मेरे पती ने मुझे अपने ओफिस से फोन किया मेरे सामने एक सजन बैठे हैं और मुझे लगता है कि तुम उनसे मिलना चाओगी उन्होंने कहा उनका नाम रबर्ट कियो साकी है वे एक व्यवसाई और निवेसक हैं तथा वे एक सेक्षनिक उतपात का पेटेंट करवाना चाते हैं मुझे लगता है कि तुम इसी चीज की तलास कर रही थी जिसकी मुझे तलास थी मेरे पती माइक रबर्ट कियो साकी द्वरा बनाई जा रहे नए सेक्षनिक उतपात कैस्पलों से इतने प्रवावित थे कि उन्होंने इसके परिक्षन में हमें बुलवा लिया यह एक सेक्षनिक खेल था इसलिए मैंने स्थानिया विशुद्यला में पढ़ रही अपनी उन्नीस वर्षे बेटी से भी पूछा कि क्या वह मेरे साथ चलेगी और वह तैयार हो गई इस खेल में हम लगवग 15 लोग थे जो तीन समूव में विबाजिक थे माइक सही थे मैं इसी तरह के सेक्षन एक उतबाद की खोज कर रही थी यह किसी रंगीन मोनोपॉली बोर्ड की तरह लग रहा था जिसके बीच में एक बड़ा सा चूहा था परंतु मोनोपॉली से यह इस तरह अलग था कि इसमें दो रास्ते थे एक अंदर और दूसरा बाहर खेल का लक्षय था अंदर वाले रास्ते से बाहर निकलना जिसे रावट चूहा दोड कहते थे और बाहरी रास्ते पर पहुँझना या तेज रास्ते पर जाना रावट के मुताबिक तेज रास्ता हमें यह बताता है कि असली जिन्दगी में अमीर लोग किस तरह पैसे का खेल खेलते हैं रावट ने हमें चुहा दोड के बारे में बताया अगर आप किसी भी ओसत रूप से शिक्षित कड़ी मेनत करने वाले आदमी की जिन्दगी को देखें उसमें आपको एक साही सफर दिखेगा बच्चा पैदा होता है, स्कूल जाता है, माता पिता खुश हो जाते हैं क्योंकि बच्चे को स्कूल में अच्छे नमर मिलते हैं और उसका दाखिला कालेज में हो जाता है बच्चा सनातक हो जाता है और फिर योजना के अनुसार काम करता है वह किसी आसान शुरक्षित नोकरी या करियर की तलास करता है बच्चे को एसा ही काम मिल जाता है शायद वह डोक्टर या वकिल बन जाता है या वैसे नामे बरती हो जाता है या फिर वह सरकारी नोकरी करने लगता है बच्चा पैसे कमाता है उसके पास थोक में क्रेडिट कार्ड आने लगते हैं और अगर अब तक उसने खरीददारी करना शुरू नहीं किया है तो अब जमकर खरीददारी शुरू हो जाती है खर्च करने के लिए पैसे पास में होते हैं तो वह उन जगों पर जाता है जहां उसकी उमर के ज्यादा नोजबन जाते हैं लोगों से मिलते हैं, डेटिंग करते हैं और कभी कवार शादी भी कर लेते हैं अब जिन्दगी में मज़ा आ जाता है क्योंकि आज कल पुरूस और मैलाएं दोनों नोगरी करते हैं दो तनकोएं बहुत सुखत लगती है पति-पत्नी को लगता है कि उनकी जिन्दगी सफल हो गई है उन्हें अपना वविश्य सुनायरा नजर आता है अब वे घर, का, टेलिविजिन खरीदने का फैसला करते हैं सुट्या मनाने कहीं चले जाते हैं और फिर उनके बच्चे हो जाते हैं बच्चों के साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं खुशहाल पति-पत्नी सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए अब उन्हें ज़्यादा मेनत करना चाहिए उनका करियर अब उनके लिए पहले से ज़्यादा माइने रखता है वे अपने काम में ज़्यादा मेहनत करने लगते हैं ताकि उन्हें प्रमोशन मिल जाए या उनकी तनक्वाएं बढ़ जाए तनक्वाएं बढ़ती है पर उसके साथी दूसरा बच्चा भी पैदा हो जाता है अब उन्हें एक बड़े घर की जरूरत मैसूस होती है वे नोकरी में और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं बहतर करमचारी बन जाते हैं और ज़्यादा मन लगा कर काम करने लगते हैं ज़्यादा विशेसग्यता हासिल करने के लिए वे एक बार फिर किसी स्कूल में जाते हैं ताकि वे ज़्यादा पैसा कमा सकें हो सकता है कि वे दूसरा काम भी खोज लें उनकी आमदनी बढ़ जाती है परन्तु उस आमदनी पर उन्हें income tax भी चुकाना पड़ता है यही नहीं उन्होंने जो बड़ा घर खरीदा है उस पर भी tax देना होता है इसके अलावा उन्हें सामाझ इक सुरक्षय का tax तो चुकाना ही है इसी तरह बहुत से टेक्स चुकाते चुकाते उनकी तनक्वा चुक जाती है वे अपनी बड़ी होई तनक्वा लेकर घर आते हैं और हैरान होते हैं कि इतना सारा पैसा आखिर कहां चला जाता है भविश्य के लिए बचत के इसाब सेवे कुछ म्यूचिल फंड भी खरीद लेते हैं और अपने क्रेडिट कार्ड से घर का किराना खरीदते हैं उनके बच्चों की उमर अब 5 या 6 साल हो जाती है यह चिंता भी उन्हें सताने लगती है कि बच्चों के कालेज की शिक्ष्या के लिए भी बचत जुरूरी है इसके साथ यह अपने रिटायर्मेंट के लिए पैसा बचाने की चिंता भी सताने लगती है 35 साल पहले पैदा हुए यह खुशाल दमपती अब अपने नोकरी के बाकी दिन चुहा दोड़ में फसकर बिताते हैं वे अपनी कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं, सरकार को टेक्स चुकाने के लिए काम करते हैं और पैंक में अपनी गिर्वी संपती तथा क्रेडिट कार्ड के करज को चुकाने के लिए काम करते हैं फिर वे अपने बच्चों को यह सला देते हैं कि उन्हें मन लगा कर पढ़ना चाहिए अच्छे नम्मर लाना चाहिए और किसी सुरक्षित नोक्रे की तलास करना चाहिए वे पैसे के बारे में कुछ भी नहीं सीखते और इसलिए वे जिन्दगी भर कड़ी मेन्यत करते रहते हैं यह प्रकिरिया पीडी दर पीडी चलती है इसे चुहा दोड कहते हैं चुहा दोड से निकलने का एक ही तरीका है और वह यह है आप अकाउंट्स और इन्वेस्टमेंट दोनों चेत्रों में निपण हो जाएं दिक्कत यह है कि इन दोनों ही विश्यों को बोरिंग और कठिन मना जाता है मैं खुद एक CPA हूँ और मैंने बिग एट अकाउंटिंग फर्म के लिए काम किया है मुझे यह देखकर ताजुग हुआ कि रावर्ट ने इन दोनों बोरियत और कठिन विश्यों को सीखना इतना रोचक, सरल और रोमांचक बना दिया था सीखने की पिरकिरिया इतनी अच्छी तरह से चुपा ली गई थी कि जब हम चुहा दोड से बाहर निकलने के लिए जी जान लगा रहे थे तो हमें ये द्यानी नहीं रहा कि हम कुछ सीख रहे थे शुरू में तो हम एक नए सेक्षनिक खेल का परिक्षन कर रहे थे परिशानी नहीं होई मैंने खेल के नियम और इसकी बारिकियां समझाने में अबनी बेटी और दूसरे लोगों की मदद भी की उस रोज मैं चुहा दोड से सबसे पहले बाहर निकली और केवल मैं ही बाहर निकल पाई बाहर निकलने में मुझे 50 मिनट का समय लगा हालांकि खेल लगवग 3 गंटे तक चला मेरी टेबल पर एक बेंकर बैठा था इसके लावा एक वेवसाई था और एक कंप्यूटर प्रोग्रामर भी था मुझे यह देखकर बहुत एरानी हुई कि इन लोगों को अकाउंटिंग या इन्वेस्टमेंट के बारे में इतनी कम जानकारी है जबकि यह विशे उनके जिंदगी में कितने ज़्यादा इमियत रखते थे मेरे मन में यह सवाल भी उठ रहा था कि वे असल जिंदगी में अपने पैसे देले के कारूबार को कैसे समभालते होंगे मैं यह समझ सकती थी कि मेरी 19 साल के बेटी क्यों नहीं समझ सकती पर यह लोग तो उससे दुगनी उमर के थे और उन्हें यह बात समझ में आनी चाहिए थी चुहादोड से बाहर निकलने के बाद मैं दो गंटे तक अब ने बेटी और इन सिक्षित अमीर वियसकों को पासा फेंकते और अपना बाजार पहलाते देखती रही हालांकि मैं खुश थी कि वे लोग कुछ नया सीख रही थे लेकिन मैं इस बात से बहुत परेशान और विचलित थी वियसक लोग समाने अकाउंटिंग और इन्वेस्टमेंट के मूलबूत पिंदों के बारे में कितना कम जानते थे उन्होंने अपने इन्कम स्टेटमेंट और अपनी बैलेंस सीट के आपसी सम्मंद को समझने में भी बहुत समय लगाया अपनी संपत्ती खरीदते और बेशते समय उन्हें ध्यानी नहीं रहा कि हर सोदे में उनकी महिने के आमदनी पर असर पड़ रहा है मैंने सोचा असल जिन्दिए में इसे करोणों लोग होंगे जो पैसे के लिए सिर्फ इसलिए परेशान हो रही है क्योंकि उन्होंने ये दोनों विशे कभी नहीं पड़े मैंने मन में सोचा बगवान का शुक्र है कि हमें मजा आ रहा है और हमारा लक्षा खेल में जीतना है जब खेल खतम हो गया तो रावर्ट ने हमें 15 मिनट तक कैश पलो पर चर्चा करने और इसकी समिक्षा करने के लिए कहा मेरी टेबल पर बैठा भी अफसाई खुश नहीं था उसे खेल पसंद नहीं आया था मुझे ये सब जानने की कोई जुरूट नहीं है उसने जोर से कहा मेरे पास इन सब के लिए अकाउंटेंट बेंकर और वकील है जिनें ये सब मालूम है रावर्ट का जवाब था क्या आ ये लोग स्मार्ट होते हैं परंतु उन में से ज्यादातर अमीर नहीं होते हैं चुकि हमारे स्कूल में वह सब नहीं सिखाते जो अमीर लोग जानते हैं इसलिए हम इन लोगों को सला देते हैं परंतु एक दिन जब आप किसी हाईवे पर कार से जाते हैं आप ट्रेफिक ज और आपको वहाँ आपका बेंकर भी उसी हाल में नजराता है। इससे आपको हालात का अंदाज़ा हो जाएगा। कंप्यूटर प्रोग्रामर भी इस स्केल से प्रवावित नहीं हुआ था। यह सीखने के लिए मैं साफ्टेर खरीद सकता हूँ। बेंकर जरूर परवावित हुआ था, मैंने स्कूल में अकाउंटिंग सीखा था, परन्तु मैं अब तक यह नहीं समझ पाया था कि इसे असल जिंदगी में किस तरह काम में लाया जाई। अब मैं समझ गया हूँ, मुझे चुहा दोड़ से बाहर निकलने के लिए खुद को त किस तरह काम करता है और इसका निवेश किस तरह करना चाहिए। फिर उसने आगे कहा, अब मैं जानती हूँ कि मैं अपनी काम करने के लिए किस तरह का व्यवसाई चुनूं और यहे व्यवसाई चुनने का कारण नोकरी की सुरक्षा उससे मिलने वाले फाइदे या अगर मैं इस खेल में सिखाए जाने वाली बातें सीख जाती हूँ तो मैं कुछ भी करने के लिए आजाद हूँ और वह सीखने के लिए आजाद हूँ जो मैं दिल से सीखना चाहती हूँ अभी तक मुझे उस खेल को सीखना पड़ता था जिससे मुझे नोकरी पाने में मदद मिले अब मैं यह खेल सीख जाती हूँ तो मुझे नोकरी की सुरुक्षा और सामाजीक सुरुक्षा की ज़्यादा चिंता नहीं होगी जैसी की मेरी बहुत सी सहलियों को होती है खेल खत्म होने के बाद मुझे रोबर्ट से बात करने के लिए ज़्यादा समय नहीं मिला हमने उसकी योजना पर आगे बातें करने के लिए बाद में मिलने का फैसला किया इतना तो मैं जानती थी कि इस खेल के बाहने रोबर्ट यह चाहते थे कि लोगों में पैसे की बेतर समझ विक्षित हो जाए यही कारण था कि मैं उनकी योजनाओं के बारे में ज़्यादा जानने के लिए उच सुप थी मेरे पती और मैंने रावर्ट और उनकी पत्री के साथ अगले अपते डीनर मिटिंग रख ले हलांकि यह है हमारा पहला समझ एक मेल जोल था फिर भी मुझे ऐसा मैसूस हो रहा था जैसे हम एक दूसरे को बर्सों से जानते हो हमने पाया कि हमें बहुत से बाते एक जैसी हैं हमने बहुत से विशों पर बातें की खेलों, नाटकों, रेस्ट राओं और सामझ इक आर्थिक विशों पर हमने बदलती होई दुनिया के बारे में बातें की हमने इस मुद्धे पर बहुत समय तक विचार किया कि ज्यादातर अमेरिकी कैसे अपने रेटायर्मेंट के लिए बहुत कम पैसा बचा पाते हैं या बिल्कुल नहीं बचा पाते हमने सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेर की लगबग दिवालिया हालात पर विचर्चा की क्या हमारे बच्चों को साड़े साथ करोड वरद लोगों के लिए रेटायर्मेंट के लिए पैसा चुकाना होगा हम हैरान थे कि लोग पेंशन योजना के बरों से बैठकर कितना बड़ा खत्रा मोल ले रही है रावर्ट की सबसे बड़ी चिंता यह है थी कि अमीरों और गरीबों के बीज फासला लगातार बढ़ता जा रहा है एसा नय सिर्फ अमेरिका में हो रहा है बलकि पूरी दुनिया में हो रहा है रावर्ट स्वे सिक्षित और स्वे निर्मित भी अवसाई थे वे दुनिया भर में निवेस कर चुके थे और 47 वर्ष की उमर में रेटायर होने में सफल हो गई थे वे काम इसलिए कर रहे थे क्योंकि उन्हें भी वही चिंता थी जो मुझे अपने बच्चों को लेकर सता रही थी वे जानते हैं कि दुनिया बदल चुकी है पर उन्तु इसके बावजूद शिक्षा पदतियां बिल्कुल नहीं बदली है रावर्ट के अनुसाब बच्चे सालों तक दकी अनुसी शिक्षा पदती में अपना समय गुजारते हैं और एसे वीशे बढ़ते हैं जो उनके जीवन में कभी भी कहीं भी काम नहीं आने वाले हैं और वे एसी दुनिया के लिए तैयारी करते हैं जिसका अब नामों निसान भी नहीं बचा है आज आप किसी भी बच्चे को जो सबसे खतरनाक सला दे सकते हैं वह है यह है स्कूल जाओ अच्छे नंबर लाओ और सुरक्षित नों के ढूंड़ो उन्होंने कहा यह पुरानी सला है और यह खराब सला है अगर आप यह देख सकते हैं कि एसिया यूरोप दक्षिन अमरिका में क्या हो रहा है तो आप भी उतनी ही चिंदित होंगी जितनी की मैं रावट के अनुसार यह बुरी सला है क्योंकि अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चे का बविशय आर्थी ग्रूप से सुरक्षित हो तो आप पुराने नियमों के सारे नए खेल को नहीं खेल सकते यह बहुत खदरनाक होगा मैंने उनसे पूछा कि पुराने नियमों से उनका क्या मतलब है मेरी तरह के लोग अलग तरह के नियमों से खेलते हैं और आपकी तरह के लोग पुराने नियमों के लीक पर ही चलते रहते हैं उन्होंने कहा, क्या होता है जब कोई कोर्परेशन स्टाफ कम करने की गोश्टना करता है, लोगों को नोकरी से निकाल दिया जाता है, परिवार तबा हो जाते हैं, बेरोजगरी बढ़ जाती है, हाँ, परन्तु कम्पनी पर इसका क्या आसर पड़ता है, खास कर जब वह कीमते बढ़ जाती है, मैंने कहा, जब कम्पनी तनक्वा का खर्चा कम करती है, तो बाजार इस बात को पसंद करता है, एसा चाहे स्टाफ कम करने के लिए किया जाई, या फिर कम्प्यूटर के मादम से किया जाई, उन्होंने कहा, आप ठीक कह रही हैं, और जब स्टाक की क जीतते हैं, रावट करमचारी और मालिक के बीच के फर्क को समझा रहे थे, यह फर्क था अपनी किस्मत पर खुद अपना नियंतर्ण होना, या फिर आपकी किस्मत पर किसी दूसरे का नियंतर्ण होना, परंतु ज़्यादातर लोग यह नहीं समझ सकते कि एसा क्यों होता ह मैंने कहा, उन्हें लगता है कि यह ठीक नहीं है, उनका जवाब था, इसलिए तो बच्चों से यह कहना मुर्गता है, अच्छी सिक्षा प्रापत करो, यह सोचना मुर्गता है कि स्कूलों में दी जा रही सिक्षा से, बच्चे उस दुनिया का सामना करने के लिए तयार हो धन के कुछ नियम होते हैं, जिनसे अमीर लोग खेलते हैं, और धन के कुछ और नियम होते हैं, जिनसे बाकि 95% लोग खेलते हैं, और ये 95% लोग उन नियमों को अपने घर और स्कूल में सिखते हैं, इसलिए आज कल किसी बच्चे से यह कहना खतरनाक है, मन लगा कर पढ़ जो और अच्छी नोकरी खो जो आज बच्चों को अलग तरह की सिख्षा की जरूरत है और आज की सिख्षा निती उन्हें कुछ मूलबूत बाते नहीं सिखा पा रही हैं इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्लासरूम में कितने कंप्यूटर रखे हैं या स्कूल कितना अंप ऐसा खर्च कर रहे हैं जब सिख्षा है निती में यह विशा हम नहीं है तो उसे किस तरह पड़ाया जा सकता है आब सवाल यह उठता है किस तरह नाताबिताबने बच्चों को यह सिखा सकते हैं जो वे स्कूल में नहीं सीख पाते, आप अपने बच्चों को एकाउंटिंग किस तरह सिखाते हैं, क्या इससे वे बोर नहीं हो जाते हैं, और आप उसे किस तरह निवेश करना सिखाएंगे, जब एक पालक के रूप में आप खुद निवेश के खत्रे से ट्रते हैं, अपने अभी विचार किया है, मैंने रावट से पूछा, हम किस तरह इसे माता-पिता के लिए आसान बना सकते हैं, खास कर तब जब उन्हें खुद ही इसकी समझना हो, उन्होंने कहा, मैंने इस विशे पर एक पुस्तक लिखी है, वह पुस्तक कहा है, मेरे कम्प्यूटर में, यह बर्सों से वहीं बिखरी पड़ी है, मैं कभी कवार उसमें, कुछ बातें जोड़ देता हूँ, परंतु मैं आज तक उसे कभी कठा नहीं कर पाया, मैंने इस पुस्तक को तब लिखना शुरू किया था, जब मेरी पहली किताब बेस्ट सेलर हो गई थी, परंतु मैं अभी पुस्तक अपनी नई किताब को पूरा नहीं कर पाया हूँ, यह अभी भी खंडों में है, और यह पुस्तक निश्चित रूप से खंडों में ही थी, उन बेतर्तिव खंडों को पढ़ने के बाद मैंने यह फैसला किया, कि पुस्तक निश्चित रूप से बेतरीन थी, और स विचार से किसी बच्चे को कितनी वितिया आई की जरूरत होती है। उन्होंने कहा कि यह बच्चे पर निर्वर करता है। अपने बच्पन में उन्होंने यह जान लिया था कि वे अमीर बनना चाहते थे। और उन्हें एक एसे पिता सुरूब व्यक्ति मिल गए जो अमीर थे और जो उनका मारक दर्सन करने के इच्चुग भी थे। रावट का कहना था कि शिक्षा ही सफलता की नीम है। जिस तरह सकूल में सिखे गई बातें बहुत महत्वकूर्ण होती है। उसी तरह धन संबंदी, समझ और बोलने की कला भी महत्पूर्ण होती है। आगे की कहने रावट के दो डैडियों के बारे में हैं जिन में से एक अमीर है और दूसरे गरीब। जिनके जरिये रावट उन रहशों को बताएंगे जो उन्होंने अपने जीवन में सिखे हैं। दोनों डैडियों के बीच का अंतर एक खास बात उजागर करता है। इस पुस्तक को मैंने बढ़ाया है जिसमें कुछ जोडा और गटाया है और इसे व्यवस्तित करने के लिए काम किया है। जो अकाउंटेंट इस पुस्तक को पड़े उन से मेरा यही कहना है कि वे अपने किताबी ज्यान को एक तरव रख दें और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदान्तों को घुश जाने दें। और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदान्तों को घुश जाने दें। हलांकि उन में से कई सिदान्त पहली नजर में गलत लगेंगे। अकाउंट्स के सिदान्तों की बुनियादी बातों को चुनोती देते लगेंगे। परंतु यह याद रखें कि वे एक मैतोपोन दरश्टी देते हैं कि किस तरह सच्चे निवेसक अपने निवेसके फैसलों का विशलेशन करते हैं। जब हम अपने बच्चों को स्कूल जाने, मेहनत से पढ़ने और अच्छी नोकरी पाने की सला देते हैं तो अक्सर हम ऐसा सांसकर्तिक आदतों के कारण करते हैं। एसा करना हमेशा सही चीज मानी गई है। जब मैं रावर्ट से मिली तो उनके विचारों ने शुरू में तो मुझे चोंका दिया। दो डैडियों के साथ पले बड़े रावर्ट के सामने दो अलग-लग लक्षे होते थे। उनके पड़े लिखे डैडियोंने कारॉपरेशन में नोवरी करने की सला देते थे। और उनके अमीर डैडियोंने कारॉपरेशन का मालिक बनने की सला देते थे। दोनों ही कामों मे सिक्षा की जुरूरत थी परंतु पढ़ाई के विशे बिलकुल अलग लग थे पढ़े लिके डैडी रावर्ट को स्मार्ट बनने के लिए प्रोचसाइद करते थे अमीर डेडी रावट को यह जानने के लिए प्रोच साइट करते थे किस तरह समार्ट लोगों की सिवाईं ली जाएं दो डेडीयों के होने से कई समश्याईं भी पैदा हुई रावट के असली डेडी हवाई राज्ये के सिक्षा परमुक थे जब रावट 16 साल के हुए तो उन्हें इस बात की कोई खास चिंता नहीं सता रही थी अगर तुम्हें अच्छे नमबर नहीं मिलते तो तुम्हें कोई अच्छी नोकरी नहीं मिलेगी वे पहले से ही ये जानते थे कि उनके करियर का लक्षय था कॉर्परेशन का मालिक बनना ने की उसमें नोकरी करना सच तो यह है कि अगर हाई स्कूल में समझदारों मेहंती परमर्जदाता नहीं मिला होता तो रावट कभी कालेज नहीं गई होते वे इस बात को मानते हैं वे दोलत कमाने के लिए बेताब थे परन्तु वे आखिर कार मानी गई कि कालेज की सिक्ष्या से भी उन्हें फाइदा हो सकता है दरसल इस पुस्तक में दिये गई विचार शायद बहुत से माता पिताओं को करांतिकारी और अतिशोक्ति पूर्ण लगेंगे कई लोगों को तो अपने बच्चों को स्कूल में रखने में भी काफी परेशानी काफी मेनत करनी पड़ती है परन्तु बदलते हुए समय को देखते हुए हमें नए और जो खिंबरे विचारों की तरफ ध्यान देने की जरूरत है अपने बच्चों को करमचारी बनने की सला देने का मतलब यह है कि हम उन्हें जिंदगी भर अपनी खून पसेने की कमाई से इंकम टेक्स और भी नहीं जाने कितने टेक्स चुकाने की सला देते हैं और इसके बाद भी पेंशन की कोई गारंटी नहीं होती और यह सच है कि आज के जमाने में टेक्स किसी व्यक्ति का सबसे बड़ा खर्च है हकीकत में ज्यादातर परिवारतों जनुरी से आदी मई तक सिर्फ अपने टेक्स चुकाने के लिए ही सरकार की नोकरी करते हैं आज नई विचारों की बहुत जुरूरत है और यह पुस्तक हमें नई विचार देगी रावर्ट का दावा है कि अमीर लोग अपने बच्चों को अलग तरह की शिक्षा देते हैं वे अपने बच्चों को घर पर सिखाते हैं डिनर टेबल पर सिखाते हैं, हो सकता है कि ये विचार वे नए हो जिन पर आप अपने बच्चों से बात करते हों, परन्तु उन पर नजर डालने के लिए धन्यवाद, और मैं आपको सला देती हूं कि आप खोज करते रहें, एक माँ और एक CPA होने के नाते, मैं तो यही सोचत कि अच्छे करमचारी होने के साथ साथ वे अपना खुद का निवेस कोर्परेशन भी खोल सकें, दोनों का यह तालमेल बढ़िया रहेगा, एक माँ होने के नाते, मुझे उमीद है कि यह पुस्तक सभी अभी बावकों के लिए फाइदे बंद होगी, रावट लोगों को य यह बताना चाते हैं कि कोई भी व्यक्ति अगर ठान ले तो अमीर बन सकता है, अगर आप एक माली या गेट की पर हैं, या पूरी तरह वेरोजगार हैं, तो भी आप में खुद को अपने और अपने परिवार के लोगों को धन संबंदी बातें सिखाने की काबलियत है, यह याद रखें कि धन संबंदी बुद्धी वह दिमागी तरीका है, जिससे हम अपने धन संबंदी समश्याओं को सुलजाते हैं, आज हम एसे विश्व याप्टी तकनिकी परिवर्तनों का सामना कर रही हैं, जिनका सामना हमने आज से पहले कभी नहीं किया, किसी के पास भी जादू की पुडिया नहीं है, परन्तु एक बात तो तय है, एसे परिवर्तन हमारे सामने आने वाले हैं, जो हमारे यथाप्ट से परे हैं, कौन जाने, वो विश्या हमारे लिए क्या लाता है, पर जो भी हो, हमारे पास दो मूलबुत विकल्ब मुझूद है, या तो हम हमार्ट बनकर, खुद को धन संबंदी क्षेत्रों में सिक्षित करें, और अपने बच्चों की धन संबंदी परतिवा को भी जाकरीत करें, शेराम लेक्टर, धन्यवाद, आईए चलते हैं अध्याए एक कितरब, रिच डैड, पूर डैड, रावर्ट कियो साकी के अनुसा अध्याए एक, रिच डैड, पूर डैड, रोबर्ट कियो साकी के अनुसार मेरे दो डैडी थे, एक अमीर और दूसरे करीब, एक बहुत पड़े लिखे और समझधार थे, वे पिएजडी और उन्होंने अपने चार साल के अंडर ग्रेजुएट कार्विया को दो साल से भी कम समय में कर लिया था इसके बाद वे आगे पड़ने के लिए स्टेनफोर्ड यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी अप सिकागो तथा नार्थ वेस्टर्न यूनिवर्सिटी गए और यह सब उन्होंने पूरी तरह से स्कालर्शिप के सारे ही किया मेरे दूसरे डेड़ी आठवें से आगे नहीं पड़े थे दोनों ही अपने करियर में सफल थे दोनोंने जिंदगी भरकड़ी मेहनत की थी दोनोंने यह काफी पैसा बनाया था परंतो उन्हों में से एक तो पूरी जिंदगी के लिए परेशान होते रहे और दूसरे हवाई के सबसे अमीर विक्तियों में से एक बन गई एक डेड़ी के मरने पर उनके परिवार, सर्च और जरूर्पंदों को करोडों डोलर की दोलत मिली और दूसरे अपने पीछे कर्द छोड़ कर मर गई मेरे दोनों डेड़ी इरादे के पक्के, चम्तकारी और परभावशा ली थे दोनों ने मुझे सला दी परन्तों उनकी सलाएं एक सी नहीं थी दोनों इस शिक्षा पर बहुत जोर देते थे परन्तों उनके दोरा सुझाए गए पढ़ाई के विशे अलग अलग थे अगर मेरे पास केवल एक ही डेड़ी होते तो मैं या तो उनकी सलाएं मान लेता या फिर उसे ठुकरा देता चुकि सला देने वाले दो थे इसलिए मेरे पास दो विरोधावासी विचार होते थे किसी भी एक विचार को सीधे सीधे मान लेने या नए मानने के बज़ाए मैं उनकी सलाओं पर काफी सोच विचार करता उनकी तुलना करता था और फिर खुद के लिए फैसला किया करता था समझ्षा यह है थी कि अमीर डेड़ी अभी अमीर नहीं थे और गरीब डेड़ी अभी गरीब नहीं थे दोनों ही अपने करियर शुरू कर रहे थे और दोनों ही दोलत तथा परिवार के लिए मेहनत कर रहे थे परन्तु पैसे के बारे में दोनों के विच्यार और नजरिये एकदम अलग थे उधारन के तोर पर एक डेड़ी कहते थे पैसे का मोह ही सभी बुराईयों की जड़ है जब कि दूसरे डेड़ी कहा करते थे पैसे की कमी ही सभी बुराईयों की जड़ है जब मैं छोटा था तो मुझे दोनों डेडियों की अलग-अलग सलाओं से दिक्कत होती थी एक अच्छा बच्चा होने के नाते मैं दोनों की बाते सुनना चाहता था पर एसानी यह थी कि दोनों एक सी बाते नहीं करते थे उनके विचारों में जमीन आस्मान का फर्क था खासकर पैसे के मामले में मैं काफी लंबे समय तक यह अए सोचा करता कि उन में से किस ने क्या काहा क्यों काहा और उसका परिणाम क्या होगा मेरा बहुत सा समय सोच विचार में गुजर जाता था मैं खुद से बार बार इस तरह के सवाल पूछा करता उन्होंने इसा क्यों कहा और फिर दूसरे डैडी के दुआरा कही हुई बातों के बारे में भी इसी तरह के सवाल पूछता काश मैं यहे बोल सकता हाँ वे बिल्कुल सही हैं मैं उनकी बातों से पूरी तरह सैमत हूँ या यह कहकर मैं सीधे उनकी बात टुकरा सकता था बुड़े को यह भी नहीं पता कि वैं क्या कह रहा है चुकि दोनों ही मुझे प्यार करते थे इसलिए मुझे खुद के लिए सोचने पर मज़ूर होना पड़ा इस तरह सोचना मेरी यादत बन गई जो आगे चलकर मेरे लिए बहुत फाइदेमन साबित हुई अगर मैं एक तरह से ही सोच पाता तो यह मेरे लिए इतना फाइदेमन नहीं होता धन दोलत का वीशे स्कूल में नहीं बलकि घर पर पड़ाया जाता है शायद इसलिए अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते जाते हैं जबकि गरीब और ज़्यादा गरीब होते जाते हैं और मद्यम वर्क कर्ज में डूबा रहता है हम में से ज्यादातर लोग पैसे के बारे में अपने माता-पिता से सीखते हैं कोई गरीब माता पिता अपने बच्चों को पैसे के बारे में क्या सिखा सकता है वह सिर्फ इतना ही कह सकता है स्कूल जाओ और मेहनत से पढ़ो हो सकता है वह बच्चा अच्छे नंबर से कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर ले फिर भी पैसे के मामले में उसके मान सिकता और उस संबंदी निपूंता पर इससे यह साप हो जाता है कि जिन स्मार्ट बेंकर्स डॉक्टर्स और अकाउंटेंट्स के स्कूल में अच्छे नमर आते हैं वे जिन्दगी विरपैसे के लिए संगर्स्कियों करते हैं हमारे देश पर जो भारी कर्ज लदा हुआ है वह काफी हद त हो तब क्या होगा जब हमारे पास एसे करोड़ों लोग होंगे जिने आर्थिक और चिकित्सकिया मदद की जरूरत होगी धन संबंदी मदद के लिए या तो वे अपने परिवारों पर या फिर सरकार पर निर्बरोंगे क्या होगा जब मेडिकेर और सोसल सिक्रिटी के पास पैसा खतम हो जाएगा किस तरह कोई देश तरकी कर पाईगा अगर पैसे के बारे में पढ़ाई की जिम्मेदारी माता पिता के उपर छोड़ दी जाएगी जिन मेंसे ज़्यादार गरीब हैं या गरीब होंगे क्योंकि मेरे पास दो परवहोशाली डेडी थे इसलिए मैंने दोनों से ही सीखा मुझे दोनों की इसला पर सोचना पड़ता था इस तरह से सोचते सोचते मैंने यह भी जान लिया कि किसी व्यक्ति के विचार उसकी जिन्दगी पर कितना जबर्दस्त असर डाल सकते हैं मुझे इसके बजाई यह कहना चाहिए मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ पहला वाक्या नकारात्मक है और दूसरा प्रशन वाचर एक में बात खतम हो जाती है और दूसरे में आप सोचने के लिए मजबूर हो जाते हैं मेरे जल्दी अमीर बनने वाले डैडी ने मुझे समझ जाया कि जब हम कहते हैं मैं इसे नहीं खरीच सकता तो हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है इसके बजाए जब हम यह सवाल पूछते हैं मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ तो हमारा दिमाग काम करने लगता है उनका यह मतलब नहीं था कि आपका जिस चीज़ पर दिल आ उसे खरीदी लें। वे लगबग दिवानगी की हद तक अपने दिमाग को कसरत करवाना चाहते थे। और उनके ख्याल से दिमाग दुनिया का सबसे ताकतवर कंप्यूटर है। मेरा दिमाग हर रोज तेज होता जाता है क्योंकि मैं इसकी कसरत करता रहता हूं। यह इतना तेज होता जाता है मैं इसकी मदद से उतना ही ज़्यादा पैसा कमा सकता हूं। उनका मानना था कि मैं इसे नहीं खरीच सकता। कहना दिमाग की आलश्य की पहचान है। हालांकि दोनों इडेडी अपने काम में कड़ी मेहनत करते थे। परंदु मैंने देखा कि पैसे के मामले में एक डेडी की आदत यह थी कि वे अपने दिमाग को सुला देते थे। और दूसरे डेडी अपने दिमाग को लगातार कसरत करवाते रहते थे। इसका दिर काले नतिजा यहे निकला कि एक डेड़ी आर्थी ग्रूप से बहुत अमीर होते चले गई जबकि दूसरे डेड़ी लगातार कमजोर होते चले गई। इसे इस तरह से समझें कि एक व्यक्ति हर रोज कसरत करने के लिए जिम जाता है जबकि दूसरा व्यक्ति अपने सोपे पर बैठकर टीवी देखता रहता है। शरीर की सही कसरत से आफ ज़्यादा तंदरूस्त हो सकते हैं और दिमाग की सही कसरत से आफ ज़्यादा अमीर हो सकते हैं अलस्य से स्वास्ते और धन दोनों का ही नुकसान होता है मेरे दोनों डैडियों की विचारदारा में जमीन आस्मान का फासला था एक डैडी की सोच थी कि अमीरों को ज़्यादा टेक्स देना चाहिए ताकि बेचारे गरीबों को ज़्यादा फाइदा मिल सके जबकि दूसरी डैडी सोचते थे टेक्स उन लोगों को सजा देता है जो उत्पादन करते हैं और उन लोगों को इनाम देता है जो उत्पादन नहीं करते हैं एक डैडी सी काते थे मेहनत से पढ़ो ताकि तुमें किसी अच्छी कंपनी में नोकरी मिल जाए जबकि दूसरे डैडी की सीखिया थी मेहनत से पड़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपनी को खरीदने का मौका मिल जाए एक डैडी कहते थे मैं इसलिए अमीर नहीं हूँ क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना पड़ता है दूसरे डैडी कहते थे मुझे इसलिए अमीर बनना है क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना है एक डैडी डिनर की टेबल पर पैसे और बिजनस के बारे में बात करते थे परन्तु दूसरे डैडी बोजन करते समय पैसे की बाते करने के लिए मना करते थे एक का कहना था जहां पैसे का सवाल हो, सुरक्षित कदम उठाओ, खत्रा मत उठाओ, दूसरे का कहना था, खत्रों का सामना करना सीखो, एक का मानना था, हमारा घरी अमारा सबसे बड़ा निवेश और हमारी सबसे बड़ी संपक्ति है, जबकि दूसरे का मानना था, मेरा घर म आपकी नजर में सबसे बड़ा निवेस है तो आप कष्ट में हैं दोनों ही डैडी अपने बिल समय पर चुकाते थे परंत उन में से एक सबसे पहले अपने बिल चुकाता था जबकि दूसरा सबसे आखिरी में एक डैडी का यह मानना था कि कंपनी या सरकार को आपका ध्यान चाहिए और आपकी जरूरतों को पूरा करना चाहिए वे हमेशा तनखवा में बड़ोतरी रिटायरमेंट लियो जनाओं मेडिकल लावों बिमारी की चुट्टी चुट्टियों के दिन और बाकी सुईदाओं के लिए चिंतित रहते थे वे अपने दो चाचाओं से बहुत सुईदाओं की भी तारिफ करते थे उन्हें विश्व द्यला का टेन्योर सिस्टम भी काफी पसंद था कई वार नोकरी से आजीवन मिल रही सुरुक्षा और नोकरी के लाब नोकरी से ज़्यादा मैत्वण हो जाते हैं वे अक्सर यह कहते थे मैंने सरकार के लिए बहुत म कमजोर और आर्थी ग्रूप से जरूरतमन बनाती है उनका द्रड विश्वास था कि आदमी को आर्थी ग्रूप से सक्षम होना चाहिए एक डैडी उस डॉलर बचाने के लिए परिसान रहते दूसरे डैडी एक के बाद एक निवेस करते रहते एक डैडी ने मुझे बताया कि अच्छी नोकरी तलासने के लिए अच्छा बायोड़ा कैसे लिखा जाएं। दूसरे ने मुझे यह सिखाया कि कैसे मजबूत व्यवसाइक और वित्य योजनाई लिखी जाएं जिससे मैं नोकरियां दे सकूँ। दो पर बावसाले डैडियों के साथ रहने के कारण मु मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊंगा और उनकी यह वविश्य बनी सही सावित होई। दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडियों मैसा खुद को अमीर समझते थे। वे इस तरह की बातें करते थे। मैं अमीर हूं और अमीर लोग ऐसा नहीं करते। एक बड़े आर्थिक जटके के ब मेरे गरीव डैडि यह भी कहते थे। मेरी पैसे में कोई रूची नहीं है या पैसा में तपूर नहीं है। मेरे अमीर डैडि हमेशा कहते थे। पैसों में बहुत ताकत है। हो सकता है आपके विचारों की ताकत को कभी भी नाम आपा जा सके या फिर उन्हें पूरी तरह स समझाने जा सके फिर भी बच्पन में ही मैं यह समझ गया था कि हमें विचारों पर ध्यान देना चाहिए और अपनी अभी व्यक्ति पर भी मैंने देखा कि मेरे गरीब डैडी इसलिए गरीब नहीं थे क्योंकि वे कम कमाते थे बलकि इसलिए गरीब थे क्योंकि उनके विचा और काम गरीबूं की तरह थे दो डेड़ी होने के कारण बच्पन से ही मैं इस बारे में बहुत साउधन हो चला था कि मैं किस तरह की विचारदारा को अपना हूँ मैं किस की बात मानूं अपने अमीर डेड़ी की या अपने गरीब डेड़ी की आलंकि दोनों ही सिख्षा और ग्यान को वैत्वपूर मानते थे परंतु क्या सिखा जाए इस बारे में दोनों की राए अलग लग थी एक चाहते थे कि मैं पड़ाई में कड़ी मेनत करूं डिगरी लूं और पैसे कमाने के लिए अच्छी सी नोगरे डूंड लूं वे चाहते थे कि मैं एक पेशेवर अ मैं पैसे के लिए काम नहीं करता इन शब्दों को वे बार बार दोराया करते पैसा मेरे लिए काम करता है नो साल की उमर में मैंने यह फैसला किया कि पैसे के बारे में मैं अपने अमीर डेडी से सिखूँगा यह फैसला करने का मतलब था अपने गरीब डेडी की बातों पर हालांकि मुझे उनकी बहुत सी कविताइं पसंद है परन्तु दरोड नाट टेकन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है मैं इसकी सिख्षय का इस्तेमाल हर रोज करता हूँ दरोड नाट टेकन वह राग जिसे चुना नहीं गया पीले जंगल की दो राग बंटती थी और अबसोस कि मुझे एक को चुनना था और मैं देर तक खड़ा रहा दूर तक यह देखते हुए कि यह राग कहां तक जाती है जुर्मटों में मुढ़ने से पहले फिर मैंने दूसरी रहा चुनी उतनी ही सुन्दर और शायद बेतर भी क्योंकि यहां गास जाता थी और कम लोग गुजरे थे हालांकि लोगों के गुजरने से यहां भी उतना ही नुक्सान हुआ था और दोनों ही उस सुबह बराबर थी पत्यों पर काले कदम नहीं थी और मैंने पहली को अगले दिन के लिए रखा पर यह जानते हुए कि किस तरह रास्ते निकलते हैं मुझे शक था कि मैं कभी लोटूँगा मैं आख बरकर यह कमूँगा आज से सदियों बाद शायद एक जंगल में दो रही बढ़ती थी मैंने कम चलियों रह को चुना और इसी बात से सारा प्रक पड़ा बहुत समय गुजर चुका है पर मैं अब भी रावट फ्रास्ट की कविता पर चिंतन करता रहता हूँ पैसे के बारे में अपने पड़े लिखे डेड़ी की सला और नजरिये को नए सुनने का मेरा फैसला दुखत था परन्तु यह एक ऐसा फैसला था जिसने मेरे जिंदगी की दिसाद तै कर दी एक बार मैंने यह फैसला कर लिया कि मुझे किस की बात सुननी है तो उसके बाद मेरी धन संबंदी सिक्षा शुरू हो गई मेरे अमीर डेड़ी ने मुझे 30 साल से विज़ादा समय तक सिखाया तब तक जब तक कि मेरी उमर 49 साल नहीं हो गई और इसके बाद उन्होंने सिखाना बंद कर दिया उन्होंने यह देख लिया था कि मैं वह सब समझ चुका हूँ जो वे मेरी मोटी बुद्धी में भरने की कोशिस कर रही थे पैसा एक तरह की ताकत है परन्तु इससे भी बड़ी ताकत है विद्धिय शिक्षा पैसा तो आता और जाता रहता है परन्तु अगर आप यह जानते हैं कि पैसा किस तरह से काम करता है तो आप ज़्यादा तकत्वर हो जाते हैं और आप दोलत कमाना चालू कर सकते हैं केवल सकारात्मक चिंतन से ही समझ चाहल नहीं हो सकती क्योंकि ज़्यादातर लोग स्कूल में पढ़ते हैं और वहाँ वे कभी यह नहीं सीख पाते कि इस पैसा किस तरह से काम करता है इसलिए वे पैसे के लिए काम करने में अपनी सारी जिंदगी बरबाद कर देते हैं मेरी सिक्षा जब शुरू हुई थी तब मैं केवल नो साल का था और इसी कारण मेरे अमीर डैडी ने मुझे जो पढ़ाया वे बहुत आसान थे और सारी बातों को चोड़ कर विचार किया जाए तो उन्होंने मुझे तीस साल तक कुल छे मैत्वण पाट पढ़ाई यह पुष्टक उन्हीं छे पाटों के बारे में है और इसे भी उतना ही आसान बनाने की कोशिस की गई है जितना की मेरे अमीर डैडी ने मुझे मेरे लिए आसान बनाया था यह पाट आपके लिए जवाब की तरह नहीं लिखे गई हैं बलकि मार्गदर्सक की तरह लिखे गई हैं एसे मार्गदर्सक जो ज़्यादा अमीर बनने में आपकी और आपके बच्चों की मदद करेंगे चाहे बदलती हुई इस एनिस्चित दुनिया में कुछ भी होता रही धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई दो की तरह जो है अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते आपका दिन शुब हो रिच डैड पूर डैड अध्याई दो अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते डैडी क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अमीर कैसे बना जाए यह सुनते ही मेरे डैडी ने अपना शाम का अखवार नीचे रख दिया बेटे क्या तुम अमीर बनना चाते हो क्योंकि याद जिमी की ममी अपनी नई कैडलिक कार में आई और वे लोग पिक्निक पर अपने समुंदर तट वाले गार पर जा रही थे जिमी अपने साथ हमने तीन दोस्तों को ले गया परंतु माई को और मुझे नहीं ले गया उसने हमसे यह कहा कि वह हमें इसलिए नहीं ले जाएगा क्योंकि हम लोग गरीब बच्चे थे उसने ऐसा कहा डैडी ने आतमिस स्वास से पूछा हाँ बिल्कुल मैंने दर्दबरी आवाज में कहा डैडी ने अपना सेरे लाया नाग तक अपने चस्वे को चड़ाया और फिर अख़बार पढ़ने लगी मैं उनके जवाब का इंतजार करता रहा यह है 1956 की बात है तब मैं नो साल का था किस्मत की बात थी कि मैं उसी पविलिक स्कूल में जाता था जिसमें अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते थे हम शुगर प्लांटेशन के कस्वे में रहते थे प्लांटेशन के मैनेजर और कस्वे के बाकी लोग जैसे डोक्टर और बिजनसमें और बैंकर अपने बच्चों को पहली कक्षा से चटी कक्षा तक इसी स्कूल में बेशते थे चटी कक्षा के बाद बच्चों को प्राइवेट स्कूल में बेजा जाता था अगर मेरा परिवार सड़क के दूसरी छोर पर रहा होता तो मुझे अलग तरह के स्कूल में बेजा जाता जहां मेरे जैसे परिवारों के बच्चे पढ़ते थे चटीक अक्षा के बाद इन बच्चों की तरह मैंने भी पबलिक इंटरमेडियेट और हाई स्कूल किया होता क्योंकि उनकी तरह मेरे लिए भी प्राइविट स्कूल में जाना संभव नहीं था मेरे डेली ने आखिर अख़वार को नीचे रख दिया मुझे पता था वे क्या सोच रही थे उन्होंने दिमे से सुरू किया अगर तुम अमीर बनना चाते हो तो तुम्हें पैसा बनाना सीखना चाहिए मैंने पूछा मैं पैसे बनाना किस तरह सीख सकता हूँ अपने दिमाग के इस्तिमाल से उन्होंने मुश्कुराते हुए कहा इसका असली मतलब यह था बस मैं तुम्हें इतना ही बता सकता हूँ या मैं इसका जवाब नहीं जानता इसलिए मुझे तंग मत करूँ अगली सुबह मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त माइक को अपने डैडी की बातें बताई जहां तक मुझे याद है उस स्कूल में मैं और माइक ही दो गरीब बच्चे थे बाइक भी मेरी तरह था क्योंकि वह भी किस्मत की वज़े से इस स्कूल में था ऐसा लगता था जैसे किसी ने कस्पे के स्कूलों की सरदें ते कर दी थी और इसी कारण हम लोग अमीर बच्चों के स्कूलों में पढ़ रहे थे सच का जाए तो हम लोग गरीब नहीं थे परंतु ऐसा हमें लगता था क्योंकि बागी सभी बच्चों के पास नए बेसबाल गलाउज नई साइकलें और हर चीज नहीं होती थी मम्मी और डैडी हमें भी सभी जरूटों की चीज़ें जिलवाते थे जैसे खाना अंगहर कपड़े परंतु इससे ज़्यादा कुछ नहीं मेरे डैडी कहा करते थे अगर तुमें कोई चीज चाहिए तो उसके लिए काम करो हमें बहुत से चीज़ें चाहिए थे परंतु नो साल के बच्चे के करने के लिए ज़्यादा काम मौजूद नहीं थे माइक ने पूचा तो पैसा बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए मैं नहीं जानता मैंने कहा परंतु क्या तुमें इस काम में मेरे पार्टनर बनना चाहोगे वह हैराजी हो गया और उस शनिवार की सुवए माइक मेरा पहला बिजनस पार्टनर बन गया हम दोनों पूरी सुवए यही सोचते रहे कि पैसा किस तरह कमाया जाए कभी कभार हम उन बेफिकर बच्चों के बारे में बतें करते जो जिमी के सुवंदर तट वाले घर पर मजे कर रही होंगी इस से थोड़ी चोट पहुंचती थी परन्तु यह चोट अच्छी थी क्योंकि इसने हमें यह सोचने के लिए प्रेदित किया कि पैसा कैसे कमाया जाए आखिर कार उस दो पैर को हमारे दिमाग में बिजली कौन गई यह एक ऐसा विचार था जो माइक ने किसी विज्ञान की किताब में पढ़ा था रोमंचित होकर हमने हाथ मिलाई और पार्टनर्शिप के पास अब एक बिजनस था अगले कुछ अपतों तक मैं और माइक दोड़ भाग करते रहे हर दरवाजे पर दस्तक देते थे और पडोसियों से कहते थे कि वे अपने इस्तेमाल किये वे टूथ पेस्ट टूब हमारे लिए रख ले हैरत से हमें देखते हुए ज़ादातर लोगों ने मुस्करा कर हमारी बात मान ले उसने हमसे पूछा कि टूथ पेस्ट टूब हमें क्यों चाहिए इसके जवाब में हमने कहा हम आपको यह नहीं पता सकते यह एक बिजनस सीक्रेट है सब्ता गुजरते गई और मेरी माँ बहुत दुकी हो गई अपने कच्चे माल को इकठा करने के लिए हमने जो जगह चुनी थी वहें उनकी वाशिंग मशीन के ठीक पास थी एक भूरे कार्डबोर के बक्से में जिसमें कभी केचप की बोतले रखी रहती थी हमारे इस्तेमाल किये वे टूथपेस्ट के टूपस के संख्या बढ़ने लगी आखिर एक दिन मा के सबर कावान तूट गया पडोसियों के मुड़े तेड़े रिस्तेमाल किये वे टूथपेस्ट टूपस को देखते देखते वे उप गई थी उन्होंने पूछा तुम लोग कर क्या रहे हो और मैं यह नहीं सुनना चाहती कि यह एक बिजनस सिगरेट है इस कच्रे को साब कर दो या मैं इसे बाहर उठा कर फैंक दूँगी माईक और मैंने उनके हाथ पैर जोड़े उन्हें यह बताया कि हमारी ही जल्दी हमारा कच्चा माल पर याप जमा हो जाएगा और फिर हम उत्वादन शुरू कर देंगे हमने उन्हें मताया कि हम कुछ पडोशियों का इंतजार कर रहे थे ताकि वे अपने टूथ पेस्ट के ट्यूब्स खतम कर ले मा ने हमें एक अपते की मौलत दे दी उत्वादन शुरू होने की तारिक नजदीक आ गई थी दवाओ बढ़ गया था हमारे वेराउस के मलिक यानि मेरी मा ने हमारे पहली पार्टनर्शिप कंपनी को जगे खाली करने का नोटिस थमा दिया था अब माईक का काम यह था कि वह परोशियों को अपने टूथ पेस्ट चल्दी खतम करने के लिए कहे और साथ में यह भी जोड़ दे दान्त के डाक्टरों का कहना है कि दिन में कई बार ब्रश करना चाहिए मैं उटपादन की परक्रिया को ठीक ठाक करने में जुट गया एक दिन मेरे डैड़ी अपने एक दोस्त के साथ कार में बैठकर पोर्च में आई और उनके आस्चरिया का ठिकाना नहीं रहा जब उन्होंने वहाँ नो साल के दो बच्चों को उत्पादन की प्रक्रिया में पूरी कती से जुटे देखा हर तरब बारिक सफेद फाउडर बिखरा हुआ था एक लंबी मेजबर स्कूल से लाए गए दूद के छोटे कार्टन थे और हमारे परिवार की हिवाची ग्रिल लाल दैकते कोईलों के साथ अडिक्तम गर्मी पर चल रही थी डेड़ी सावदानी से चल कर हमारे करीब आई चोकि हमारी उत्पादन की प्रक्रिया ने पोर्ट्स पर कबजा कर लिया था इसलिए उन्हें कार बाहर ही खड़ी करनी पड़ी जब वे और उनके दोस्त पास आए तो उन्होंने कोईलों के उपर रखा एक स्टील का बर्तन देखा जिसमें टूथपेस्ट के ट्यूप पिगल रही थे उन दिनों टूथपेस्ट प्लास्टिक के ट्यूप में नहीं आते थे ट्यूप सीसे के बने होते थे एक बार पेंट जल जाए तब हम ट्यूप को स्टील के बर्तन में डाल देते थे ताकि वे पिगल कर दरववया के रूप में आसके इस पिगले वे सीशे को हम छोटे छेद वाले दूद के काटनों में डाल रहे थे दूद के इन काटनरों में प्लास्टिक आप पेरिस बरा था हर तरफ फैला सफेद पाउडर प्लास्टर ही था जिस में उमने पानी मिलाया था जल्द बाजी में मैंने उसके बैक को गिरा दिया था और पूरी जमीने से लग रही थी जैसे वहाँ अभी अभी वर्प का तुपान आया हूँ दूद के कार्टन बाहरी बक्से थे जिनके वेदर प्लास्ट राप पेरिश के संसे थे मेरे डैड़ी और उनके दोस्त में देखते रहे और हम पिगलेवे सीसे के प्लास्ट राप पेरिश के क्यूब के उपर से चोटे छेद में डालते रहे संभल कर मेरे डैड़ी ने कहा मैंने बिना सीर उपर उठाई हामीवर्दी आखिरकार जब सीजे को डालने का काम खतम हो गया तो मैंने स्टील के बरतन को नीचे रख दिया और फिर अपने डैड़ी की तरफ देखकर मुस्कुराया उन्होंने हलकी मुस्कान के साथ पूछा तुम लोग क्या कर रहे हो हम वही कर रहे हैं जो आपने बताया था हम अमीर बनने जा रहे हैं मैंने कहा हाँ माइक ने सीद को हिलाते हुए और मुस्कराते हुए कहा हम दोनों पाटनर हैं डैड़ी ने पूछा और इन प्लास्टर के संसों में क्या है देखिए मैंने कहा इनमें एक बहुत अच्छी चीज है चोटे अतोडे से मैंने सील को ठोका जिससे बाहर ही खोल तूट गया सावदानी से मैंने उपर के आदे प्लास्टर को अटाया और जस्ते का एक सिक्का बाहर घर गया हे बगवान मेरे डैड़ी ने कहा तो तुम लोग जस्ते के सिक्के डाल रहे थे बिल्कुल सही माइक ने कहा हम वही कर रहे थे जैसा आपने हमसे कहा था हम पैसा बना रहे थे मेरे डैड़ी के दोस्त जोर से हंसने लगे मेरे डैड़ी भी मुस्कुराई और उन्होंने अपना सीरे लाया उनके सामने आग और टूथपेस्ट की टूपस के बक से के साथ सफेद धूल में लिप्टे हुए दो बच्चे खड़े थे जो इस कान से उस कान तक मुस्कुरा रहे थे उन्होंने हमसे कहा कि हम सब कुछ छोड़ कर उनके साथ चले और घर के सामने वाली सीडी पर बैटें मुस्कुराते हुए उन्होंने हमें जालसा सी सब्द का मतलब समझाया हमारे सपने दरासा ही हो बही थे तो आपका मतलब है कि यह गैर कानूनी है माइक ने कांपती आवाज में पूछा छोड़ो भी डेड़ी के दोस्त ने कहा हो सकता है कि बच्चे अपने जन्मजाद पर तिवागों विक्षित कर रहे हूँ मेरे डेड़ी हमें गुरते रही हाँ यह गैर कानूनी है डेड़ी ने नर्मी से कहा परंतु तुम लोगों ने यह साबित कर दिया कि तुम में बहुत ज़्यादा रसनात्मक्ता और मौलिक विचार है इसी तरह आगे बढ़ते रहो मुझे तुम पर गर्व है निरास ओकर माइक और में तकरिबन 20 मिनिट तक चुप चाप अपना सिर पगड़ कर बैठे रही इसके बाद हमने सारा आटाला साब करना शुरू कर दिया पहले ही दिन हमारा बिजनस चोपट हो गया था पाउडर साब करते वे मैंने माइक की तरफ देखा और कहा मुझे लगता है जिमी और उसके दोस्त ठीक हैं हम सचमस गरीब हैं जब मैंने यह कहा तब डैड़ी बस जाने ही वाले थे बच्चो उन्होंने कहा तुम गरीब तभी कहलाओगे जब तुम लोग हार मान लोगे सबसे महत्वपून चीज यह है कि तुमने कुछ किया ज़्यादा तर लोग केवल अमीर बनने के बारे में बातें करते रहते हैं और उसके सबने देखते रहते हैं तुमने कुछ किया है मुझे तुम दोनों पर गर्व है मैं एक बार फिर से यही कहूंगा आगे बढ़े चलो हार मत मनो माईक और मैं खामोस खड़े रहे यह सब चुनने में अच्छे थे परन्तु हमें यह पता नहीं था कि हमें क्या करना चाहिए तो ऐसा क्यों है डेड़ी कि आप अमीर नहीं है मैंने पुछा क्योंकि मैंने एक स्कूल टीचर बनने का फैसला लिया था स्कूल के टीचर अमीर बनने के बारे में नहीं सोचते हम सिर्क पड़ाना पसंद करते हैं कास कि मैं तुम लोगों की मदद कर सकता परन्तु हकीकत में मैं यह नहीं जानता कि दोलत कैसे कमाई जाती है माईक और में पल्टे और अपने सफाई अभियान में जुट गई डैडी ने कहा अगर तुम लोग यह सीखना ही चाते हो कि अमीर कैसे बना जाता है तो मुझसे मत पूछो माईक तुम अपने डैडी से ही यह सवाल पूछो मेरे डैडी माईक ने हैरानी से कह हाँ तुम्हारे डैडी मेरे डैडी ने मुश्कराकर दो रहाया तुम्हारे डैडी और मेरा बैंकर एक ही है और वह तुम्हारे डैडी की बहुत तारिफ करता है उसने मुझे कई बार यह बताया है कि पैसा बनाने में तुम्हारे डैडी का कोई जवाब नहीं है मेरे डैडी माइक ने एक बार फिर हैरानी से पुछा फिर ऐसा क्यों है कि स्कूल के अमीर बच्चों की तरह हमारे पास शांदार कार और आलिसान बंगला नहीं है शांदार कार और आलिसान बंगले के होने का यह मतलब नहीं कि आप निस्षित रूप से अमीर है या आप पैसा बनाने की कला जानते हैं डेडी ने जवाब दिया जीमी के डेडी सुगर प्लांटेशन में काम करते हैं उन में और मुझ में ज़्यादा फार्क नहीं है वे एक कमपनी के लिए काम करते हैं और मैं सरकार के लिए है कमपनी उन्हें कार खरीद कर दे देती है इस समय शक्कर की कमपनी आर्थिक संकड में फजी हुई है और जीमे के डेडी के पास जल्दी कुछ नहीं बचेगा तुम्हारे डेडी अलग है माई ऐसा लगता है कि वे एक समराज ये बनाने जा रहे है और मेरा अंदाजा है कुछी सालों में बहुत अमीर बन जाएंगी यह सुनकर माईक और मैं एक बार फिर रोमांचित हो गए नए उत्सा से हमने अपने डूबी बे वेवसाई के कच्रे को साफ करना शुरू कर दिया जब हम सभाई कर रहे थे तो हमने यह भी योजना बना ली कि कब और कैसे माईक के डेडी से बात की जाई समझ्षा यह थी कि माईक के डेडी बहुत जारा काम करते थे और देर रात तक घर नहीं लोटते थे माईक के डेडी के पास कई वेराउस, कंस्ट्रक्शन कंपनी, स्टोर्स की सरंगला और तिन रेस्तरा थे रेस्तराओं के कारणी उन्हें घर लोटने में देरी हो जाती थी सफाई खत्म करने के बाद माईक बस बकड़कर अपने घर चला गया वह अपने डेडी से बात करने वाला था चाहिए वे कितनी देर से घर लोटे और उनसे पूसने वाला था कि क्या वे हमें अमीर बनने की तरकीब सिखाने के लिए तयार है माइक ने मुझसे वादा किया कि जैसे ही वे अपने डेड़ी से बात कर लेगा वे अब मुझे फोन करेगा चाहे कितनी देर क्यों नहीं हो जाए फोन रात को साड़े आट बजे आया ओके अगले शनिवार मैंने करा और फोन रख दिया माइक के डेड़े माइक और मुझसे मिलने के लिए तयार हो गए थे शनिवार की सुबह साड़े साथ बजे मैंने शहर के दूसरे हिसे में जाने के लिए बस पकड़ी माइकल और मैं सुबह आट बजे उसके डेड़ी से मिले वे पहले से इव्यस्त थे और उनके पास एक गंटे से भी ज़्यादा का कम मौझूद था जब मैं उनके साधान छोटे और साफ गर के सामने पहुंचा तो मैंने देखा कि उनका कस्ट्रक्शन सुपरवाईजर अपने पिक अप ट्रक में वहाँ से जा रहा था माइक मुझे दर्वाजे पर ही मिल गया डेड़ी अभी फोन पर है और उन्होंने काया कि हम लोग पीछे के पोर्स में उनका इंतजार करें माइक ने दर्वाजा कोलते हुए कहा जब मैंने उस पूराने घर की देलेज के अंदर कदम रखा तो लकडी के पूराने फर्स की चर्मराहट सुनाई दी दर्वाजे के बीतर सस्ती सी चटाई थी चटाई वहाँ इसलिए रखी गई थी ताकि फर्स पर पड़े अंगिनत कदमों के निशानों को चुपाया जा सके हालांकि वहस आप थी पर यह सपष्ट दिखता था कि उसे बदल लेना चाहिए जब मैं संक्रे लिविंग रूम में गुसा तो मेरा दम गुटने लगा था वहाँ पुराने फरनिचर की बूँ आ रही थी और निश्ची गुरूब से उस फरनिचर को संग्राले में होना चाहिए था सोबह बर दो मैलाएं बैटी थी उनकी उमर मेरी मां से थोड़ी ज़ादा थी मेलाओं के सामने एक पुरूस मजदूरों के कपड़ों में बैठा हुआ था उसने खाकी पैंट और खाकी शर्ट पैन रखा था हलांकि कपड़े साफ और प्रेस किये हुए थे पर उन्तों में स्टार्च नहीं किया था उस आदमी की उमर मेरे डैड़ी से लगवग 10 साल ज़ादा होगी शायद 45 साल जब मैं और माईक उनके पास से गुजरिते हुए किचन की तरफ गई जहां से पोर्च का रास्ता था तो वे मुश्कुराई मैं वे जवाब में शर्मा कर मुश्कुरा दिया ये लोग कोन है मैंने पुछा अरे ये लोग डैड़ी के लिए काम करते हैं बुड़ा व्यक्ति उनके वे रावसों को संबालता है और मैले हैं रेस्टराओं की मैनेजर है और तुमने उस कंस्ट्रक्शन सुपर्वाइजर को तो देखा ही होगा जो यहां से पचास मेल दूर एक सड़क प्रियोजना पर काम कर रहा है उनका दूसरा सुपर्वाइजर जो पहुच से घर बना रहा है वे तुमारे आने से पहले ही जा चुका है क्या इसा हमेशा ही होता है मैने पूछा हमेशा तो नहीं फरक सरे साही होता है माइक ने कहा और मेरे पास अपने कुर्सी खिंचते हुए मुस्कुराया मैने उनसे पूछा था कि क्या वे हमें पैसा बनाना सिखाएंगे माइक ने मुझे बताया अच्छा और उन्होंने इसका क्या जवाब दिया मैने साउदानी पूर्व उत्सुक्ता से पूछा पहले तो उनके चेहरे परासी आई पर फिर कुछ सोच कर उन्होंने कहा कि वे हमारे सामने काफर रखेंगे अच्छा मैने कहा और अपनी कुर्सी की पीट दिवार से टिका ली मैं वहां कुर्सी के पिछले दो पैरों के सारे टिका बैठा रहा माइक ने भी ऐसा ही किया क्या तुमें पता है कि वे कौन साफर देने वाले हैं मैंने पूछा नहीं पर हमें जल्दी इसका पता चल जाएगा अचानक माइक के डैड़ी उस पूराने दर्वाचे से गुश कर पोर्च में दाखिल हुए माइक और मैं अपने पैरों पर कूद गई आदर के कार नहीं बल्कि इसलिए कि हम चोंग गई थे तो बच्चों तयार हो माइक के डैड़ी ने एक कुर्शी हमारे पास खिसकाते हुए पूछा हमने अपने सीर हिलाई और अपने कुर्शियों को दिवार के पास से खिंच कर उनके सामने रख लिया वे एक विशाल सरीर के मालिक थे लगबग 6 पिट उन्चे और 200 पौंड बजनी मेरे डैड़ी इससे उन्चे थे लगबग इसी बजन के और माइक के डैड़ी से 5 साल जादा बड़े वे लगबग एक जैसे ही थे हलांकि दोनों एक ही प्रजाती के नहीं थे हो सकता है कि उनकी उर्जा एक सी हो माइक का कहना है कि तुम पैसा कमाना सीखना चाते हो क्या यह सही है रावट मैंने तत्काल सेम्टी में अपना सीरी लाया हलांकि मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा था उनके शब्दों और मुस्कुराट के पीछे बहुत ताकत थी अच्छा यह रहा मेरा अपर मैं तुमें सिखाऊंगा परंतों मैं इसा क्लासरूम की शैली में नहीं करूँगा अगर तुम मेरे लिए काम करोगे तो इसके बदले में मैं तुमें सिखाऊंगा अगर तुम मेरे लिए काम नहीं करोगे तो मैं तुमें नहीं सिखाऊँगा अगर तुम काम करते हो तुमें ज्ञादा तेजी से सिखा सकता हूँ और अगर तुम सिर्फ बैठकर मेरी बते सुन्ते ओ जैसा कि तुम लोग स्कूल में करते हो तो इसे मेरा समय बर्बाद होगा यह मेरा आफर है इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड जाओ क्या मैं आप से पहले एक सवाल कर सकता हूँ मैंने पूछा नहीं इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड जाओ मेरे पास परबात करने के लिए फाल तू समय नहीं है अभी डेह सा काम पड़ा है अगर तुम में ततकाल फैसला करने की किशमता नहीं है तो तुम कभी पैसा बनाना नहीं सीख पाओगे मोके आते हैं और चले जाते हैं इसलिए ततकाल नेड़ने लेने की किशमता एक महत्वपून कला है तुमने जैसा चाहा था वैसा एक मौका तुम्हारे सामने मौजूद है अगले दस सेगंड में या तो पड़ाई चलो हो जाएगी या पिर यह हमेशा के लिए खतम हो जाएगी माइक के डेड़ी ने चिड़ने वाली मुस्कुराट्स के साथ कहा मन्जूर हम दोनों ने कहा बहुत बढ़िया भाईक के डेड़ी ने कहा दस मिनिट में मिसेज मार्टिन आ जाएंगी उनसे बाते करने के बाद मैं तुम्हें उनके साथ बेश दूँगा और तुम लोगों का काम शुरू हो जाएगा मैं तुम्हें एक गंटे के दस सेंट दूँगा और तुम हर शनिवार तीन गंटे काम करूँगे पर आज तो मेरा साथ बाल का मैच है मैंने कहा माईक के डेड़ी ने अपनी आवाज को दिमा परन्तु कड़क करके कहा या तो मान लो या फिर वापस लोड़ जाओ मान लिया मैंने जवाब दिया साथ बाल खेलने के बज़ाए काम करने और सीखने का भी कल्प चुनने में ही समझदारी थी शनिवार की खुस तुमा सुबह नो बज़े माई और मैं मिसेज मार्टिन के साथ काम कर रहे थे वे एक दयालू और धहरेवान में ला थी वे हमेशा कहा करते थी कि माई को और मुझे देखकर उन्हें अपने दोनों बच्चों की याद आ जाती है और अब वे बड़े हो गए थी तदा दूर चले गए थी हालांकि वे दयालू थी पर उन्तों वे कड़ी मेहनत में बरोसा करते थी और इसलिए वे हमें हमेशा काम में जुटाई रखते थी वे बहुत कड़क मैनेजर थी हम तीन गंटे तक डिवाबन साबानों को सेल पर से उतारते थे उनकी दोल साफ करते और फिर उन्हें करेने से जमाते थे यह बड़ी मेहनत का काम था और बोरियत का भी माइक के डैडी को मैं अपना आमीर टैरी कहता हूँ उनके पास इस तरह के नो सूपरेस्ट थे जहां पार्किंग के लिए बहुत सी जगह थी पर 7-11 convenience store के शुरुआती संसकर्ण थे परोस के जनरल store जहां लोग दूद, प्रेड, बटर और सिग्रेट चैसे चीज़ें खरीटते थे समझ्य यह थे कि हवाई में एर कंडिशनिंग नहीं थी और गर्मी के कार्ण stores अपना दर्वाजा बंद नहीं कर सकते थे स्टोर के दोनों और दर्वाजों को पूरा खुला रखा जाता था ताकि सड़क और पार्किंग की जगह सामने दिखती रहे जब भी कोई कार पार्किंग में आती तो उसके साथ दूल का गुबार भी आता जो स्टोर में गुसकर डिबों पर जम जाता इसलिए हम लोगों की नोकरी तभी तक चलती जब तक की एर कंडिशने नहीं हो जाती तीन हगतों तक माईक और मैं मिसेज मार्टिन के साथ जाकर तीन गंटे तक काम करते रहे दोपेर तक हमारा काम खतम हो जाता था और वे हम में से हर एक के हाथ में तीन छोटे सिक्के डाल देती थी उस समय पचास के दसक में नो साल की उमर में भी तीस सेंट कमाने में कोई खास कुशी नहीं होती थी तब कामिक्स की किमत दस सेंट हुआ करती थी इसलिए मैं अपने कमाई को कमिक्स पर खर्च कर देता था और घर लोड जाता था चोथे हफ़ते के बुद्वार तक मैंने काम छोडने का मन बना लिया था मैं सिर्फ इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ था क्योंकि मैं माईक के डेड़ी से पैसा कमाना सीखना चाता था चोथे हफ़ते के बुद्वार तक मैंने काम छोडने का मन बना लिया था मैं सिर्फ इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ क्योंकि मैं माईक के डेड़ी के पास पैसा बनाना सीखना चाता था इसलिए मैं दस सेंड परती गंटे के गुलामी कर रहा था और सबसे बड़ी बात तो यह है थी उस पहले सेनिवार के बात से मैंने माईक के डेड़े को देखा तक नहीं मैं काम चोड़ रहा हूँ मैंने लंच के समय माईक से कहा स्कूल लंच बड़ा निरासा जनक था स्कूल भी उबाऊ था और अब तो मेरे पास सेनिवार भी नहीं थे इसलिए मैं इंतजार कर सकूँ परन्तु 30 सेंट के कारण मुझे बहुत दख्का लगा है इस बार माईक मुस्कुराया तुम किस बात परांस रहे हो मैंने गुस्से और खुंठा से पूछा डैडी ने कहा था कि ये साई होगा उन्होंने कहा था कि जब तुम काम छोड़ने का फैसला कर लो तब वे तुमसे मिलना चाहिने क्या मैंने आवेस में पूछा क्या वे मेरे उपता जाने का इंतजार कर रहे थे कुछ-कुछ एक ने कहा मेरे डैडी जरा अलग किसम के थे उनका सिखाने का तरीका तुम्हारे डैडी के पढ़ाने के तरीके से बिलकुल अलग है तुम्हारे ममी डैडी बहुत बातें करते हैं दूसरी तरफ मेरे डेड़ी बहुत कम बोलते हैं, तुम सिर्फ इस सनिवार तक इंतजार कर लो, मैं उन्हें बता दू कि तुमने काम सोड़ने का फैसला कर लिया है, इसका मतलब यह है कि मेरे साथ नाटक खेला गया है, नहीं ऐसा नहीं हुआ है, पर शयद हो सकता है, डेड जिने मैं गरीब डेड़ी कहता हूँ, यह मानते थे कि मेरे अमीर डेड़ी बाल स्रम कारूनों को लंगन कर रहे थे, और इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए, मेरे भडेली के गरीब डेड़ी ने मुझसे यह कहा, कि मैं अच्छी तनकुआ मांगूं, कम से कम 25 सेंट प लाकर कहा, सेनिवार को सुबए 8 बजे, मैं एक बार फिर माइक के गर में, उसी पुराने दरवाजे के अंदर गुसरा था, पुर्सी पर बैटो और लाइन में इंतिजार करो, माइक के डेड़ी मेरे गुस्ते ही कहा, फिर बे अंदर जाकर अपने छोटे से आफिस में थी, वे मुस्कराई और सोपे पर थोड़ इसी खिसक गई, ताकि मैं भी बैट सकूँ, पैंतालिस मिनिट गुजर गए थी, और मैं उबल रहा था, दोनों मैं लाइन, उन से मिलकर तकर रिबन 30 मिनिट पहले, वहां से जा चुकी थी, एक बुड़ास आदमी वहां, 20 लकर चला गया, घर खाली था, और हवाई में खुशन वासुवै को मैं सीलन बरे, अंदेरे लिविंग रूम में बैटा हुआ था, और इस बात का इंतजार कर रहा था, कि एक लालची और बच्चों का सोशन करने वाला आदमी मुझसे बाते करे, मैं सुन सकता था, कि वे फ पर किसी वज़े से रुप गया, आखिर पंद्रह मिनट भाद, ठीक नो जे, अमीर डेड़ी अपने आफिस से बाहर निकले, बिना कुछ कही उन्होंने हाथ से मुझे इसारा किया, कि मैं उनके दड़बे नूँ आफिस में आज़ो, अमीर डेड़ी ने आफिस की कुरसी मे कहा, नो साल के बच्चे के लिए एक वेसक का सामना करना बहुत ज़्यादा डरा होना था, आपने कहा था, कि अगर मैं आपके लिए काम करूंगा, तो आप मुझे पैसा कमाना सिखाएंगे, अपनी तरफ से मैंने आपके लिए काम किया है, मैंने कड़ी मेहनत की है, इस काम लालसी हैं, आपके लिए पैसा कमाना चाते हैं, और अपने करमचारियों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते, आपने मुझे इतनी देर तक बाहर बिठाएं रखा, और मेरी जरा भी इज़त नहीं, मैं एक चोटा सा बच्चा हूँ, और आपको मेरे साथ इस से बेहतर बरता कर रहे हूँ, बुरा नहीं है, उन्होंने कहा, एक महीने से भी कम समय में, तुम वही बहसा बोल रहे हूँ, जो मेरे ज़्यादातर करमचारी बोलते हैं, क्या, मैंने कूछा, मैं समझ नहीं पा रहा था कि वे क्या कह रहे थे, और इसलिए मैंने अपना दुगडा रोना च आते हैं, यह तो जुल्म है, सरा सर जुल्म, मैं तुम्हें सिखा तो रहा हूँ, डैडी ने धिमे से आवाज में कहा, आपने मुझे क्या सिखाया, कुछ भी नहीं, मैंने गुस्से में कहा, एक बार मैं चंद सिख्कों में काम करने के लिए थे यार हो गया, उसके बाद त नहीं की, डस सेंट परती गंटे, मैं आपके शिकायत सरकार से करूँगा, हमारे देश में भी बालक शरम कानून है, आप तो जानते ही हैं, कि मेरे डैडी सरकार के लिए काम करते हैं, शाबास, हमेर डैडी ने कहा, अब तुम उन जादातर लोगों भी बासा बोल रहे हो, जो कभी मेरे लिए काम करते थे, वे लोग जिनें या तो मैंने नोकरी से निकाल दिया, या जिन्नोंने खुद ही नोकरी छोड़ दी, तो इस बारे में आपको क्या कहना है, मैंने पूछा, और मुझे ये लग रहा था, कि कम उमर के बावजूद में बावजूरी से बतें क कर रहा था, आपने मुझे जुट बोला, मैंने आपके लिए काम किया, और आपने वादा पूरा नहीं किया, आपने मुझे कुछ भी नहीं सिखाया, कौन कहता है कि मैंने तुम्हे कुछ नहीं सिखाया, मेरे अमेरे डेड़ी ने शान्ती से कहा, मैंने तीन अफते तक काम क किया और इसी भी साब ने सिखाना तो दूर रा, मुझसे कभी बात तक नहीं की, मैंने ब्यंग बरेल, अंदाज में कहा, क्या सिखाने का मतलब के और बासन या बात्चित ही होता है, अमेर डैडी ने पूछा, और क्या, मैंने चवाब दिया, इस तरह से वे तुम्हें स्कूल बाते नहीं करती, यह एक तरह से आपको धक्का देती है, हर धक्के के जरीए जिन्दगी आपसे कहती है, जाक जाओ, मैं तुम्हें कुछ सिखाना चाहती हूँ, यह आदमी किसी बेज सिर्पैर की बातें कर रहा था, मैंने अपना आपसे पूछा, जिन्दगी अगर मुझ संद रखने की जरूरति, अगर तुम जिन्दगी के से बख सीखते हो, तो लेकर बहुत फायदा होगा, अगर तुमे इसा नहीं करते हो, तो जिन्दगी तुमें लगातार धक्के देती रहे हैं। लोग दो चीजें करते हैं, कुछ लोग जिन्दगी के दख्के को सेहन करते चले जाते हैं, बाकि लोग गुसा हो जाते हैं और जिन्दगी को दख्का दे देते हैं, परंदो वे दख्के देते हैं अपने बोस को, अपने काम को, अपने पत्नी या पती को, वे यह नहीं जानत कि जिन्दगी उन्हें धका दे रही है। मैं नहीं जानता था कि वे किस बारे में बात कर रहे थे। जिन्दगी हम सब को धक्के मारती है। कुछ लोग हर मान लेते हैं। बाकी के लोग लड़ते हैं। कुछ लोग सबक सीख लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। वे जिन्दगी के धकों का स्वागत करते हैं, इन गिने चुने लोगों के लिए इसका मतलब यह होता है कि उन्हें कुछ नया सीखना चाहिए, वे सीखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, ज्यादातर लोग छोड़ देते हैं और कुछ लोग तुमारी तरह लड़ते भी हैं। अमीर डैडी खड़े होगे और उन्होंने टूटी फूटी खिटकी को बंद कर लिया। अगर तुम यह ऐसा वक सीख लेते हो, तो तुम एक समझदार अमीर और सुखी युवक बन सकते हो। अगर तुम यह नहीं सीखते, तो तुम जिन्दगी बर अपनी समझ्याओं के ल उनकी बातें सुन रहा हूँ, उनकी आँखे मेरी आँखों से मिली, हमें एक दूसरे की तरफ देखते रही और हमारी आँखों के बीच संप्रेशन की दारहें बहने लेगी, आखिर जब मैं उनके संदेश का मतलब समझ गया, तो मैंने अपनी नजरें जुखा ली, मैं जा जिन्दगी के हर थपेड़े के सावने हार मान जाते हैं, अगर आप इस किसम के आदमी हैं, तो आप जिन्दगी वर सुरकशित खेल केलते रहेंगे, सही चीज़ें करते रहेंगे, और किसी ऐसे वक्त का इंतजार करते रहेंगे, जो आने वाला नहीं है, और फिर आप एक बोरिंग बुड़े की तरह मर जाएंगे, आपके बहुत से दोस्त होंगे, जो आपकी सिर्फ इसलिए तारिफ करेंगे, क्योंकि आप एक मेहनती और भले आदमी थे, आपने अपने जिन्दगी सुरकशित खेल खेलने और सही चीज़ें करने में गुजार दे, परंदो सच आपने का डर जीतने के रोमांस से ज़्यादा ताकतवर साबित हुआ, अंदर से आप और केवल आप जान पाएंगे, कि आपने कभी जीतने की कोशिस नहीं की, आपने सुरकशित खेल खेलने के विकल्प चुना, हमारी नजरे एक बार फिर मिले, दस सेगें तक हमें एक तबी नजरे हटाई, जब मैं उनकी बात समझ गया, आप मुझे दका दे रहे थे, मैंने पूछा, कुछ लोग ऐसा कह सकते हैं, हमेरी डैडी मुस्कुर है, मैं तो यही कहूंगा, कि मैं तुम्हें जिन्दगी का सवाद चका रहा था, कैसा सवाद, मैंने पूछा, मैं पाग रखिया, मेरे पास डेट सो से भी ज़्यादा करमचारी है, पर उन में से एक ने भी मुझे से पैसा कमाने की कला सीखने के बारे में नहीं पूछा, वे मुझे से नोकरी मंगते हैं, तंकवा मंगते हैं, पर उन तो पैसा बनाने की कला नहीं सीखना चाते, तो पुरा ध्यान लगा कर उनकी बात सुनता रहा तो जब माईक ने मुझे कहा कि तुम पैसे कमाने की कला सीखना चाहते हो तो मैंने एक ऐसा कॉर्स तैयार किया जो असले जिन्द्गी के करीब था मैं बोलते बोलते ठक जाता परंतु तुम कभी मेरी बात का मतलब नहीं समझ पा थे इसलिए मैंने यह फैसला किया कि तुमें जिन्द्गी के थपेड़ों का सुआत चखा दिया जा ताकि तुम मेरी बात सुन भी सको और समझ भी सको इसी कारण मैंने तुमें एक गंटे के दस सेंट दी तो दस सेंट परती गंटे काम करने के बाद मैंने क्या सब अक्सी खाया यही कि आप गटिया हैं और अपने करमचारियों का सोचन करते हैं अमीर डैडी अपनी कुर्सी पर पीछे की तरफ जुपते हुए जोर से हंसने लेगे जब उनकी हंसी बंद हुई तो उन्होंने कहा अच्छा होगा अगर तुम अपना सोचने का नजरिया बदल लो मुझे समश्या मत बनाओ मुझे दोस्त देना छोड़ दो अगर तुम सोचते हो कि तुमारी समश्या मैं हूँ तो तुमें मुझे बदलना चाहिए इसके बजाए अगर तुमें यह लगता है कि तुमारी समश्या तुम खुद हो तो तुम खुद को बदल सकते हो सीख सकते हो और ज़्या समझतर बन सकते हो ज़्यादातर लोग साते हैं कि दुनिया का हर आदमी बदल जाए बस हम खुद ही नहीं बदले मैं तुमें यह बता दू कि किसी दूसरे को बदलने से ज़्यादा आसान है यह कि खुद को बदला जाए मैं आपके बाद ठीक से समझनी पाया मैंने कहा अपने समझ्याओं के लिए मुझे दोस देना छोड़ दो अमीर डैड़ी ने अधिरता से कहा पर आपने मुझे सिर्फ 10 सेंट का इवेतन दिया तो तुमने क्या सिखा अमीर डैड़ी ने मुस्करा कर पूछा यही कि आप गटिया हैं मैंने सरार्तवरी मुस्कान के साथ कहा अच्छा तो तुम यह सोचते हो कि समझ्या मैं हूँ अमीर डैड़ी ने कहा वो तो आप हैं ही खैर इसी तरीके से सोचते रहूँ और तुम जिन्दगी बर कुछ नहीं कर पाओगे अगर तुम्हारा नजरिया यही है कि समझ्या मैं हूँ तो तुम्हारे पास क्या विकल्ब रह जाते हैं अगर आप मेरी तनक्वा नहीं बढ़ाते या मुझे ज़्यादा इज़्चत नहीं देते तो मैं काम चोड़कर चला जाँगा ठीक है अमेरी डैड़ी नहीं कहा और ज़्यादा तर लोग यही करते हैं एक काम चोड़कर चले जाते हैं और दूसरी नोक्री की तलास करते हैं जहां उन्हें बेहतर मौके और ज़्यादा अच्छी तनक्वाइं मिलती है तुम्हें यह गल्द फैमी होती है नई नोक्रिया ज़्यादा तनक्वाइं से समश्या सोलच सकती है ज़्यादा तर मामलों में ऐसा नहीं होता तो समश्या किस तरह सोलच सकती है मैंने पुछा 10 सेंट परती गंटे के इसाब से तनकुवा लेकर मुस्कुराते हुए हमेरी डैडी मुस्कुराई यही बाकी लोग करते हैं वे यह जानते हुए की कम तनकुवा में काम करते हैं क्योंकि नोकरी छुट जाने पर और उनका और उनके परिवार का पेट कैसे बरेगा इसलिए मन मसोस कर वे नोकरी करते हैं और यह सोच कर तनकुआ बढ़ने का इंतजार करते हैं कि ज्यादा पैसा आने से समझा सुलत जाएगी ज्यादातर लोग ऐसा ही सोचते हैं और कड़ी मेनत करते हुए दूसरी नोकरी भी कर लेते हैं पर उसमें भी उनने तनकुआ कमी मिलती है मैं फर्श को गुर्टा रहा अब मैं अमीर डैडी के सबक को समझने लगा था मुझे यह हैं इसास हो गया था यह हैं जिनगी का स्वाद है आखिर कर मैंने उपर की और देखा और अपना सवाल दो रहाया तो पिर यह समझ्या किस तरह सुल जाएगी इस सवाल के जवाब में अमीर डैडी ने मुझे वह बेस किलमती नजरिया दिया जो उन्हें अपने करमचारियों और मेरे गरीब डैडी से अलग करता था और जिसकी बदोलत वे हवाई के सबसे अमीर आगमी बनने जा रहे थी जबकि मेरे पड़े लिखे गरीब डैडी जिन्दगी पर पैसे की तंगी से जूजने माले थे यह एक अर्बुत नजरिया था जिसने मेरे जिन्दगी का नक्षा ही बदल दिया अमीर डैडी ने बार बार मुझे यह नजरिया याद दिलाया जिसे मैं पहला सबक करूँगा गरीब और मद्द उमद गिये लोग पैसे के लिए काम करते हैं अमीरों के लिए पैसा काम करता है मेरे गरीब डैडी ने जो मुझे सिक्षा दी थी शनिवार के उस खुशन वासुब है मैं उससे पिलकुल अलग नजरिया सीख रहा था नो साल की उमर में मैं यह समझ गया था कि दोनों ही डैडी चाहते थे कि मैं सीखूँ दोनों ही डैडी मुझे पढ़ने के लिए प्रेरित करते थे फरक सिर्फ इतना था कि दोनों के सुझाई विशे अलग अलग थे मेरे पढ़े लिके डैडी चाहते थे कि मैं वही करूँ जो उन्होंने किया था बेटे मैं चाहता हूँ कि तुम मेनत से पढ़ो अच्छे नम्मर लाओ ताकि तुम्हें किसी बड़ी कंपनी में सुरक्षित नोक्री मिल सके और यह अच्छी तरह ऐस देख लो उसमें बहुत से दूसरे लाओ हो मेरे अमीर डैडी चाहते थे कि मैं सीखूं कि पैसा कैसे काम करता है ताकि मैं इससे अपने लिए काम करवा सकूँ यह सबक मुझे जीवन भर उनके मारक दर्शन में सीखना था ने की किसी क्लासरोम में मेरे अमीर डैडी ने मेरा पहला सबक जारी रखा मैं खोश हों कि तुम 10 सेंट परते गंटे के इसाब से काम करने पर गुसा होगे अगर तुम गुसा नहीं ओते और तुम एसा कुसी कुछी करते रहते तो मैं तुमें साब कह देता कि मैं तुमें नहीं सिखा सकता यह जान लोग की सच्ची सिक्षा में उर्जा प्रबल वावना और जबरदस्ट इच्छा की जरूरत होती है गुसा उस फार में लेगा एक बहुत बड़ा इसा है क्योंकि प्रबल वावना में गुसा और प्रेम का समने में होता है जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोग सुरुच्छित रास्ता कोचते है इसलिए प्रबल वावना उन्हें राह नहीं दिखा पाती उन्हें राह दिखाता है उनका दर तो क्या इसलिए वे कम तनक्वा पर काम करतने के लिए राजी हो जाते हैं मैंने पूछा हाँ अमेरे टेड़ी नहीं कहा कुछ लोग कहते हैं कि मैं लोगों का सोशन करता हूँ क्योंकि मैं उन्हें उतनी तनक्वा नहीं देता जितनी उन्हें सुगर प्लांटेशन या सरकार की तरफ से मिलती है मैं यही कहना चाहता हूँ कि लोग खुद अपना सोशन करते हैं डरते हैं भी मैं नहीं पर क्या आपको नहीं लगता कि आपको उन्हें ज़्यादा तनक्वा देनी चाहिए मैंने पूछा मुझे ज़्यादा देने के जूर्ट नहीं आए और इसके अलावा ज़्यादा पैसा मिलने से उनकी समश्या नहीं सुलजेगी अपने डैडी को ही देख लो वे बहुत सा पैसा कमाते हैं और फिर भी वे अपने बिलों का बुकता नहीं खरपाते दुनिया में इसे बहुत से लोग है जिनने अगर ज़्यादा पैसा मिल जाए तो वे ज़्यादा करज में डूप जाएंगी तो इसी करण आपने मुझे दस से इड़ परती गंटे की तनकवा दी मैंने मुस्कराते वे कहा यह सबक का इससा था बिल्कुल सही अमीर डेड़ी ने मुस्करा कर कहा देखो तुमारे डेड़ी स्कूल गई और उन्होंने बहुत बढ़ी असिक्षा इसलिए आसिल की ताकि उन्हें अच्छी तनकवा वाले नोकरी मिल सके जो उन्हें मिल गई परंदून के पास आज भी पैसे की तंगी है एसा इसलिए है क्योंकि उन्हेंने स्कूल में पैसे के बारे में कुछ नहीं सीखा और सबसे बड़ी बात यह है और उन्हें पैसे के लिए काम करने में वरोसा करते है और आप नहीं करते है मैंने पूचा नहीं सत पूचा जाए तो नहीं अमेरे डेड़ी नहीं कहा, अगर तुम पैसे के लिए काम करना सीखना चाते हो, तो स्कूल में ही रहो, यह सीखने के लिए उससे बढ़िया जगए और कोई नहीं है, परन्तु अगर तुम यह सीखना चाते हो, कि पैसा तुम्हारे लिए किस तरह काम करे, तो यह मैं तुम्ह चाहूं किया हर कोई यह नहीं सिखना चाहता मैंने पूछा नहीं अमिरे डैड़ी ने कहा सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के लिए काम करना ज्यादा आसन है खास तोर पर तब जब पैसे के बारे में आपकी मूल वाऊना डर हो मैं समझ नहीं पाया मैंने तियोरियांचे डाहक कहा उसके चिंता फिलाल मत करो अभी इतना ही समझ लो कि डर के कारण ही ज्यादतर लोग अपने नोक्रिया करते हैं अपने बिलों का बुद्दान नय कर पाने का डर नोक्रे से निकाल दिया जाएगा इस बात का डर प्रयापत पैसा नहीं होने का डर एक बार फिर से वसाय को सीखने और पैسे के लिए काम करने की कीमत है ज्यादातर लोग पैसे के कुर्म बन जाते हैं और फिर भी अपने बोस पर अपने बढ़ास निकालते हैं तो आपकी नजर में पैसे से अपने लिए काम करवाना एक बिलकुल अलग भी शेय है मैंने पूचा बिलकुल ह उस खुशनु वासुबे हवाई में हम लोग चुप-चप बैठे रहे मेरे दोस्त उस से मैं लिटिल लीग बेसबाल गेम शुरू करी रहे होंगे और किसी वज़ाय से मैं खुश था कि मैंने 10 सेंट परती गंटे के इसाब से काम करने का फैसला किया था मुझे लगा कि मैं कुछ हेजा सीखने जा रहा था जो मेरे दोस्त स्कूल में नहीं सीख पाएंगी सीखने के लिए तैयार हो अमीश डैडी ने पूछा बिलकुल मैंने दाथ निकाल कर कहा मैंने अपना वादा निवाया है मैंने तुम्हें दूर बैठे बैठे ही सिखाया है हमीश डैडी ने कहा 9 साल की उमर में तुम्हें ये पता चल चुका है कि पैसे के लिए काम करना कैसा होता है अपने पिछले महिने को 50 सालों से गुना कर और तुम्हें इस बात का अंदाजा हो जाएगा कि ज्यादातर लोग अपने जिन्दी किस तरह गुजाते हैं मैं समझ नहीं पाया मैंने कहा जब तुम मुझे मिलने के लिए लाइन में इंतजार कर रहे थे तो तुम्हें कैसा लग रहा था एक बार नोकरी के लिए और दूसरी बार तनख वड़वाने के लिए भैयानक मैंने कहा अगर तुम पैसे के लिए काम करने का विकल्ब चुनते हो तो ज़्यादार लोगों के लिए जिन्दी का मतलब यही होता है अमीर डैडी नहीं कहा और तुम्हे तब कैसा लगा था जब मिसेज मार्टिन तुम्हारे हाथ में 3 गंटे का काम के लिये 3 सिक्के थावायते मुझे लगा था कि यह काफी नहीं है मुझे लग रहा था कि यह कुछ भी नहीं है मैं निरास हुआ था मैंने कहा और यही ज्यादातर करमचारियों को लगता है जब वे अपनी तनक्वा के चेक को देखते हैं खास कर तब जब उससे टेक्स और बाकी कटोर्टियां कर ली जाती है कम से कम तुम्हें पूरी तनक्वा मिले थी उन्हें तो पूरी तनक्वा भी नहीं मिलती आपका मतलब है ज्यादतर करमचारियों को पूरी तनक्वा नहीं मिलती मैं हैरान था नहीं हमेरी डैडी ने कहा सरकार हमेशा अपना इससा पहले ही ले लेती है सरकार इससा कैसे करती है मैंने पूछा टेक्स अमीर डैडी ने कहा जब आप कमाते हैं तो आप पर टैक्स लगता है जब आप खर्च करते हैं तो आप पर टैक्स लगता है जब आप बचाते हैं तो आप पर टैक्स लगता है जब आप मर जाते हैं तो भी आप पर टैक्स लगता है लोग सरकार को ऐसा क्यों करने देते हैं अमीर लोग ऐसा नहीं करने देते अमीर डेड़ी ने मुस्पुरा कर कहा परंतु गरीब और मद्द अमर गिये लोग ऐसा करने देते हैं मैं दावा करता हूँ कि मैं तुम्हारे डेड़ी से ज़्यादा कवाता हूँ परंतु वे ज़्यादा टेक्स देते हैं यह कैसे संभवगा मैंने पूछा नो साल का बच्चा इस जीव आंकडे को समझ नहीं पा रहा था कोई आदमी सरकार को इसा करने की इजाज़त कैसे दे सकता है अमीर डेडी चुचब बैठे रहे मैं समझ गया कि वे चाहते थे कि मैं सुनू नहीं कि उनसे फाल्तु सवाल पूछू आखिर मैं शान्त हो गया जो मैंने सुना था वे मुझे अच्छा नहीं लगा था मैं जानता था कि मेरे डेडी हमेशा टेक्स का रोना रोते रहते थे पर अंतुदारसल इस बारे में वे कुछ भी नहीं करपाते थे क्या जिन्दगी उन्हें धका दे रही थी अमीर डेडी मेरी तरफ देखते वे अपने कुर्सी ने धीमे दिमे और खामोसी से हिलने लगे सीखने के लिए ता यारो उन्होंने पूछा मैंने अपना सीखने के लिए बहुत कुछ है पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाई यह जिन्दगी बर चलने वाली पढ़ाई है ज्यादातर लोग चार साल के लिए कालेज जाते हैं और उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती है मैं पहले से ही जानता हूँ कि मेरी धन संबंदी पढ़ाई जीवन बर चले ही और इसकी बज़ाई यह है कि मैं जितना ज़्यादा जान लेता हूँ चलता है उससे भी ज़्यादा जानने की मेरी जिग्या सबढ़ती चली जाती है ज़्यादा तर लोग इस फिशेक बुक कभी नहीं पढ़ते ही वे नोकरी पर जाते हैं अपनी तनख्वा लेते हैं अपनी चेक बुक को बैलेंस करते हैं और बात खतम हो जाती है इसके बाद भी उन्हें अचरज होता है कि उनके जीवन में पैसे की समच्चा ही क्यों है फिर वे सोचते हैं कि ज़्यादा पैसों से उनकी समच्चा हल हो जाएगी बहुत कम लोगों को यह एसास होता है कि असली समच्चा धन संबंदी सिक्षा या ज्यान की है तो मेरे डैड़ी को टेक्स की समच्च इसलिए है क्योंकि उन में पैसे की समच्च नहीं है मैंने विचले तोपर पूछा देखो, हमेर डैड़ी नहीं कहा पैसे के लिए अपने लिए कैसे काम करवाया जाए टेक्स तो उस सिक्षा का सिर्फ एक इससा है आज जो मैं सिर्फ यह देखना चाहता था कि तुम में अब भी पैसे के बारे में सीखने की प्रबल इच्छा बची है या नहीं ज्यादातर लोगों में सीखने की प्रबल इच्छा नहीं होती वे स्कूल जाना चाहते हैं कोई वेवसाई सीखना चाहते हैं अपनी नोकरी में मज़े करना चाते हैं वो डेहर सारा पैसा कमाना चाते हैं एक दिन वे तब जागते हैं जब उनके सामने पैसे की समश्या आजाती है और तब वे काम करना बंद नहीं कर सकते पैसे के लिए काम करने की यही कीमत होती है और उन्हें यह कीमत चुकाना ही बढ़ता है अगर वे पैसे से अपने लिए काम करवाना सीख लेते तो उनके सामने यह समश्या नहीं आती तो तुम में अब सीखने की जानने की जी गयासा है हमेरी डैड़ी नहीं पूछा अच्छा हमेरी डैड़ी नहीं कहा अब काम पर वापस आओ और इस बार मैं तुम्हें बिल्कुल तनक्वा नहीं दूँगा मैंने हैरानी से पूछा तुमने सही सोना तनक्वा बन तुम हर शनिवार तीन गंटे उसी तरह काम करोगे परंदु इस बार तुम्हें दस सेंट पर तीन गंटे के हिसाब से तनक्वा नहीं मिलेगी तुम्हें ने तो कहा है कि तुम पैसे के लिए काम करना नहीं सीखना चाते इसलिए मैं तुम्हें बदले में कुछ भी नहीं दूँगा मैंने माइक से पहले ही बात कर लिया, वह पहले से ही काम पर है मूर्थ में डिपो की सफ़ाई कर रहा है और उन्हें करेने से जमा रहा है अब तुम भी जल्दी से जाकर काम में जूट जाओ यह ठीक नहीं है, मैं चिलाया आपको कुछ न कुछ तंखवा तो देनी चाहिए तुमने कहा था कि तुम सीखना चाते हो अगर तुम इस बात को अभी नहीं सीख पाओगे तो तुम भी उन्हीं दो मैलाओं और बुड़े आदमी की तरह बन जाओगे जो मेरे लिविंग रूम में बैठे थे ये लोग पैसे के लिए काम करते हैं और डरते हैं कि उन्हें मैं नोपरे से निकालना है दूँ या तुम अपने डैड़ी की तरह बन जाओगे जो पैसा तो बहुत कमाते हैं पर दुगले तक करज में डूबे रहते हैं शायद उन्हें यह उमीद रहती है ज़्यादा पैसे जो उनकी समझे हैं सुझ जाएंगी अगर तुम यही चाते हो तो मैं एक बार फिर दस सेंट के अपने पूराने वादे पर लोटने को तयार हूँ या तुम वह कर सकते हो जो ज़्यादातर लोग करते हैं इस बारे में शिकायत करो कितन ख़वा बहुत कम है और तुम यह नोगरी छोड़कर दूसरे नोगरी तलास शुरू कर दो मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ मैंने पूछा अमीर डैडी ने अपने सिर पर उंगली रखी इसका इस्तेमाल करो उन्होंने कहा अगर तुम इसका सही इस्तेमाल करोगे तो तुम मुझे जल्दी इस बात के लिए धन्यवाद दोगे कि मैंने तुमें मुका दिया और एक दिन तुम बहुत अमीर आदमी बन जाओगे मैं वहाँ यह सोचते वे खड़ा था कि मुझे कितना गटिया फिकल्ब दिया गया है मैं यहाँ अपनी तन को अब ड़वाने आया था और अब मुझे मुझे मुफ्त में काम करने के लिए का जा रहा है अमीर डैडी ने एक बार फिर अपनी उंगली को सिर पर रखा और कहा इसका इस्तेमाल करो अब यहाँ से जाओ और अपने काम में जूड़ जाओ सबक ए अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते मैंने अपने गरीव डैडी को यह नहीं बताया कि अब मैं मुफ्त में काम कर रहा हूँ उन्हें यह समझ में नहीं आता मैं उन्हें इसकी वज़े ठीक से इसलिए नहीं समझाओ सकता था क्योंकि मैं खुद भी इसे ठीक से नहीं समझ पाया था आगले तीन अपते माई को और मैं तीन गंटे तक हर शनिवार को काम करते रहे मुफ्त में काम बहुत परेशनी वाला नहीं था और वक्त गुजरने के साथ साथ यह ज़्यादा आसान होता जा रहा था मुझे अफसोस था तो अपने छुटे वे बेसबाल गेम्स और कमिक्स का अब मैं उनका मज़ा नहीं ले सकता था तीसरे अपते दोपेर में अमीर डेड़ी आई हमने उनके ट्रक के पार्किंग में आने की आवाज सुनी वे स्टोर में गुशे और उन्होंने मिसेज मार्टिन को गले लगा कर अब ग्वांदन किया स्टोर में क्या चल रहा है यह जानने के बाद वे आईस क्रीम फ्रीजर के पास गाई उसमें से दो आईस क्रीम निकाली उनका दाम चुकाया और इसके बाद मेरी और माईक की तरवी सारा करके कहा चलो गुमने चलते हैं हम सड़क के पार गई कुछ कारों को चक्मा दिया और एक बड़े गास के मैदान में टहलने लगे जहां कुछ ब्यासक साफ्ट वाल खेल रहे थे दूर की पिगनेक टेवल पर बैटकर उन्होंने माईक और मुझे आईस क्रीम दी कैसा चल रहा है बड़िया माईक ने कहा मैंने सेम्टी में से रिलाया कुछ और सिखा हमें डैड़ी ने पूछा माईक और मैंने एक दूसरे के तरफ देखा अपने कंदे उचकाई और अपने सिर को नहीं में एक सा हिलाया अच्छा यह होगा कि तुम बच्पन से ही यह सोजना चालू कर दो तुम अगर जिंदगी के सबसे बड़े सबग को देख रहे हो अगर तुम इस सबक को सीख लेते हो तो तुम बहुत ज़्यादा आजादी और सुरक्षा बरी जिंदगी का सुक ले सकते हो अगर तुम यह सबक नहीं सीख पाते हो तो तुम भी मिसेज मार्टेन और इस पार्क में खेल रहे ज़्यादातर लोगों की तरह बन जाओए वे बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं परन्तु उनके बदले में उन्हें बहुत कम पैसे मिलते हैं पर नोक्री की सुरक्षा के मोहों में फंसे रहते हैं हर साल मिलने वाले तीन अफ़ते की चुटियां और 45 साल तक काम करते रहने के बाद मिलने वाली थोड़ी सी पिंशन का सफना देखते रहते हैं अगर इस तरह की जिन्दगी जीने में तुमें सुख मिलता है तो मैं तुम्हारी तन को अबढ़ाकर 25 सेंट परती घंटे कर सकता हूँ परन्तो ये लोग अच्छे लोग हैं और मेंती भी हैं फिर आप उनका मजाग क्यों उड़ा रहे हैं मैंने पूछा मेरी डेडे के चेहरे पर मुस्कान आ गई मिशेज मार्टिन मेरे लिए माज ऐसी है मैं इतना कठोर नहीं हो सकता कि उनका मजाग उड़ाओ यह कठोर लगता जरूर है क्योंकि मैं तुम दोनों के सामने स्थेतिस पस्ट करना चाहता हूँ और वह भी आसान सब्दों में मैं तुम्हारे नजरियों को बड़ा करना चाहता हूँ ताकि तुम कुछ आगे भी देख सको दूर तक देख सको ज्यादातर लोगों को आगे देखने का फाइदा कई बार सिर्फ इसलिए नहीं मिल पा था क्योंकि उनके देखने का दाइरा बहुत छोटा हुता है ज्यादातर लोग जिस जाल में फसे हुए हैं तो उसे देख ही नहीं पते माई कोर मैं वहाँ पर सोचती हुए बैठे रही क्योंकि हम उनकी बातों का मतलब पूरी तरह से समझ नहीं सकी थे उनकी बातें सुनने में कठोर और कड़वी लग रही थी परमतु हम यह भी जानते थे वे हमें कुछ सिखाने की काफी कोशिस कर रही थे मुस्कराट के साथ मेरी डैडी नहीं कहा क्या 25 सेंट परती गंटे आप पर अच्छा नहीं लगा क्या इससे दिल की दर्कन थेज नहीं हुई मैंने अपना सीथ नहीं में ही लाया जबकि असल में ऐसा ही हुआ था एक गंटे काम के बदले 25 सेंट मेरे हिसाब से बहुत बड़ी असोदा था अच्छा मैं तुम्हें एक गंटे के एक डालर डूमर अमीर डैडी नहीं सरार्थ बले मुस्कराट के साथ कहा अब मेरा दिल तुफान मेल की तरह दोड़ रहा था मेरा दिमाग चीख चीख कर कह रहा था इनकी बात मान लो मान लो मुझे अपने कानों पर गरोसा नहीं हो रहा था पर अच्छा दो डालर परती गंटे मुझे एसा लगा जैसे मेरे छोटे से नो साल पुरानी दिमाग में किसी ने बंप ओर दिया हूँ 1956 में दो डालर परती गंटे मैं मुझे दुनिया का सबसे अमीर बच्चा बना देती मैं इतना सारा पैसा कमाने के गल्पनाई भी नहीं कर सकता था मैं हाँ कहना चाहता था मैं सोधा पका करना चाहता था मुझे नई साइकल दिख रही थी नई बेसबाल के कलब दिख रही थे मेरे पास कड़क नोड देखकर मेरे दोस्तों की जलन और तारीब भी मुझे साब दिख रही थी सबसे बड़ी बात तो यह थी कि जिमी और उसके दोस्त मुझे फिर कभी गरिब नहीं कह सकते थे परन्तु किसी बज़े से मैं खामोस खड़ा रहा हो सकता है कि मेरे दिमाग में गर्मी बढ़ जाने के कारण फ्यूज उड़ गया हूँ परन्तु मनी मन दो डालर परती गंटे का आप पर मानने के लिए बेताब था आइस क्रीम पिगल चुकी थी और मेरे हाथ पर बह रही थी आइस क्रीम की डंडी खाली थी जिसके नीचे वनिला और चाकलेट के टुगड़े थे जिनके मज़े चिंटिया ले रही थी हमीर डेडी हम दोनों बच्चों को देख रहे थे जो आँखे फ़ाड़ कर और खाली दिमाग से उन्हें गूर रही थे उन्हें मालूम था कि वे हमारी प्रीक्षा ले रही है और वे यह भी जानते थे कि हमारे दिल का एक कोना उसाफर को मानने के लिए बेताव हो रहा था वे जानते थे कि हर व्यक्ति की आत्मा का एक इस्सा कमज़र और जरूर्टमद होता है जिसे खरीदा जा सकता है और वे यह भी जानते थे कि हर व्यक्ति की आत्मा का एक इसा मजबूर द्रड़ निश्चे ही होता है जिसे कभी नहीं खरीदा जा सकता असली सवाल यह था कि इन में से कौन सा इससा जाला तक्तवर है उन्होंने अपनी जिन्दगी में हजारों लोगों का इंट्रिवू लेते थे तो वे हर बार आत्माओं की परिक्षा लेते थे अच्छा पांस डॉलर परती गंटे अचानक मेरे अंदर शान्ती छा गई कुछ था जो बदल गया था हाफर बहुत ही बड़ा था और मुर्ख तापून लग रहा था 1956 में गिनेच उनिवेसकों को पांस डॉलर परती गंटे से जाथा मिलता होगा लालच खातम हो गया था और इसकी जगए शान्ती ने ले ली थी धीमे से मैं अपने बाईं तरफ खड़े माईक की तरफ मूरा उसने मेरी तरफ देखा मेरी आत्मा का जो इसा कमजोर और जरूट जित चुके थी मैं जानता था कि माईक भी उसी बिंदू पर पूंच चुका था अच्छा हमेर डड़ी ने दिमे से खा ज्यादतर लोगों की एक किमत होती है और उनकी किमत इसलिए होती है क्योंकि हम सभी में दो बाउना ही होती है डर और लालच पहले वो पैसे के बिना लेने के डर से कड़ी मेनत करते हैं इसके बाद जब हमें थनकुआ मिलती है तो हमें लालच या इच्छा की बाउना जाग जाती है पैसे होने पर हम उन बड़ी आचीजों के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाते हैं जो उस पैसे से खरी दी जा सकती है इस तरह हमारे जि जिन्दगी हमेशा डर और लालच इन्हीं दो बाउनों से चलती है उन्हें अगर ज्यादा पैसा देज भी थे तो वे इसी पैटर्न पर चलकर अपना खर्च बढ़ा लेंगे इसी पैटर्न को मैं चुहा दोड कहता हूँ क्या कोई दूसरा रास्ता भी है? माईक ने पूछा हाँ, अमीर डड़ी ने दिमे से कहा, परन तो ये बहुत कम लोग खोज पाते हैं और वह रास्ता क्या है? माईक ने पूछा, उसी रास्ते को तुम लोग काम करते वे और मेरे इसाब से सीखते वे खोज लोगे, मैं यही उम्मीद करता हूँ, इसी कारण मैंने तुमें पैसे देना बंद कर दिया इस बारे में कोई संकेत तो दीजिए, पैक ने कहा, हम लोग मेनत से काम करते करते ठक चुके हैं, खास कर तब जब इसके वदले में कुछ नहीं मिला हूँ पहला कदम तो यह है कि तुम लोग सच बोलो, हमेरी डैड़ी ने कहा, हम लोग जूट नहीं बोल रहे हैं, मैंने कहा मैंने कब कहा कि तुम लोग जुट बोले हूँ मैं तो यह कह रहा हूँ कि सची बात कह देना चाहिए हमेरी डैडी ने जवाब दिया किस बारे में मैंने कहा इस बारे में कि तुम लोगों को कैसा लग रहा है हमेरी डैडी ने कहा तुम्हें या किसी और से कहने की जुरूरत नहीं है सिर्फ अपने आप से सच बोलो आपके कहने का मतलब यह है कि इस पार्क में मौजूद लोग आपके लिए काम करने वाले लोग ये सब लोग ऐसा नहीं करते मुझे ऐसा ही लगता है अमीर डैड़ी नहीं कहा इसके बजाए उन्हें अमेशा पैसा नहीं होने का डर सताता रहता है उस डर का सामना करने के बजाए सोचने की बजाए लोग सिर्फ परतिकरिया करते हैं इस दोरान वे दिल से काम लेते हैं दिमाग से नहीं अमीर डैडी ने अपने सिर पर उंगली ठोकते हुए कहा फिर उनके हाथ में कुछ पैसे आ जाते हैं और उनमें खुशी इच्छा लालच की बहुना आ जाती है और एक बार फिर वे दिमाग से सोचने के बजाए दिल से काम करने लगते हैं तो वे दिल से अपनी बहुनाओं से सोचते हैं माइक ने कहा बिल्कुल ठीक अमीर डैडी ने कहा वे इस बारे में सच नहीं बताते कि उन्हें कैसा लग रहा है वे अपनी बहुना से काम करते हैं और दिमाग से सोचने का कश्ट नहीं उठाते हैं उन्हें डर लगता है, वे नोकरी करने जाते हैं और आसा करते हैं कि ज्यादा पैसे आने से उनका डर दूर हो जाएगा, परंतो ऐसा नहीं होता है, वही पुराना डर उन्हें फिर से सताने लगता है, वे फिर से नोकरी करने जाते हैं और फिर आसा करते हैं कि पैसा उनके डर को कम कर लेगा पर उसा नहीं होता डर के ही कारण में नोकरी के जाल में फसे रहते हैं पैसा कमाते हैं काम करते हैं पैसा कमाते हैं और आसा करते हैं कि डर से उनका पीचा छूट जाएगा पर दू हर रोज जब वे उठते हैं तो उनका पुराना डर भी उनके साथ उठता है व और यह आसा करते हैं कि तनक्वा के चेक से उनके दिल को पुतरने वाले इस डर को पे मोत के गाट उतार देंगे। सच बात तो यह है कि पैसा उनकी जिन्दगी को चला रहा है परंतु वे इस बारे में कभी सच नहीं बोलते हैं। पैसे ने उनके बहुनों पर कबजा कर लिया है और उनकी आत्माओं पर भी। यह कह कर मेरी डेड़ी खामोस होगे ताकि उनके शब्दों में छुपा संदेश हमारे अंदर चला गए। माईक और मैंने उनकी बाते सुनी थी फरंतु हम उनका मतलब पूरी तरह समझा नहीं पाई थे। मुझे अक्सर यह आरानी होती है कि लोगों को आफिश जाने के इतनी जल्दी क्यों होती है। उन्हें अपनी नोगरे में खास मजा नहीं आता था और वे कभी खुश भी नहीं दिखते थे। फिर क्या बज़य थी कि वे उन्हें जल्दी आफिश जाने के लिए प्रेरित करती थी। जब अमीर डैडी ने देख लिया कि हम जितना समझ सकते थे हमने उतना समझ लिया। तो उन्होंने आगे का मैं यह चाहता हूं कि तुम लोग इस जाल से बचो दरसल मैं तुमें यही सिखाना चाहता हूं। मेरा मकसद सिर्फ अमीर बनना सिखाना नहीं है। अमीर बनने से समझ नहीं सुलजेगी। मैंने अस्टे इसे पुछा। बिल्कुल नहीं। मुझे दूसरी बहोना इच्छा के बारे में अपनी बात पूरी करने दो। कुछ लोग इसे लालच कहते हैं पर दू मैं इसे इच्छा कहना ज़्यादा पसंद करता हूं। यह बुरा नहीं है कि हम किसी बेहतर, ज़्यादा सुन्दा, ज़्यादा सुखर या रोमांचक चीज की इच्छा करें। लोग इच्छा की वज़े से भी पैसे के लिए काम करते हैं। उन्हे सुख के लिए भी पैसे के जुरूरत होती है ! क्योंकि वे मانते हैं कि पैसे सुख खरिदा जा सकता है!!! परन्तु पैसा जो खुश हुशिदेता है वो एक सर पल वर्की होती है ! उन्हें ज़्यादा कुछी ज़्यादा अनंद ज़्यादा आराम ज़्यादा सुरक्षा हासिल करने के लिए और ज़्यादा पैसे की जुरूरत होती है इसलिए वे काम करते रहते हैं और यह सोचते रहते हैं कि पैसा डर और लालत से परशान उनके आत्माओं को शांत कर देगा परन तु पैसा यह काम नहीं कर सकता अमीर होने के बाद भी नहीं माइक ने कहा हाँ अमीर होने के बाद भी नहीं अमीर डैडी ने कहा दरसल बहुत से अमीर लोग इच्छा के कारण नहीं बलकि डर के कारण अमीर होते हैं वे सचमुच होचते हैं कि दोलत हो तो पैसे नय होने का डर गरीब होने का डर खतम हो जाता है इसलिए वे धेर सारी दौलत जमा कर लेते हैं और तब जाकर उन्हें पता चलता है कि उनका डर और बढ़ गया है उन्हें अब वो इसके खोने की चिंता सताने लगी है मैं एसे दोस्तों को जानता हूँ जो बहुत सा पैसा होने के बाद भी काम में जुटे रहते हैं मैं एसे लोगों को भी जानता हूँ जिनके पास आज करोडों की दोलत है परन्तु वे आज उससे भी ज़्यादा चिंतित और परेशान है जितने वे अपनी गरीवी के दिनों में थी उन्हें इस बात का डर है कि वे अपनी सारी दोलत खो देंगी अमीर बनने से पहले जो डर उन्हें सता रहे थे वे अमीर बनने के बाद और भी पड़ गई हैं दरसल उनकी आत्मा का कमजोर और जरुतमन हिसा अब और तेजिसे चीक रहा है वे अपने आलिशान बंगलों, शांदार कारों और उस एशोय वाराम की जिंदिए को खोना नहीं चाते जो पैसे से खरी दी गई है वे इसी चिंता में गुलते रहते हैं कि अगर वे कंगाल हो गई तो उनके दोस्त क्या कहेंगी इसी चिंता की बज़े से कई लोग तो नियूरोटिक और कुंठी तक हो चुके हैं हालांकि वे अमीर दिखते हैं और उनके पास पहले से ज़्यादा पैसा है तो क्या अमीर आदमी ज़्यादा सुकी होता है मैंने पुछा नहीं मेरे इसाब से तो ऐसा नहीं आता अमीर डैडी ने जवाब दिया पैसे से दूर रहना भी उतना ही बड़ा पागल पन है जितना की उसके पीछे बागना उसी समय तस्बे का एक पागला हमारी मेज के पास से गुज़रा और कुड़े दान के पास रुख कर उसने कुछ ढूने लगा जैसे उसे किसी ने समझा कर बेजाओ चर्चा के इस मोड पर हम तीनों उसके अरकतों को दिलचस्पी के साथ देख रहे थे जबकि इससे पहले हमने उसे नजर अंदाज कर दिया होता अमीर डैड़ी ने अपने पर्स में से एक डालर निकाला और उस पागल बुड़े को पास आने का इसारा किया पैसा देखते ही वे ततकाल चलाया उसने पैसे के लिए अमीर डैड़ी को धेर सारी सुब काम नहीं दी और अपने अच्छी किसमत पर खुशो कर गया जल्दी से वहाँ से चला गया इसमें और मेरे ज्यादातर करमचारियों में बहुत सा अंतर नहीं है अमीर डैड़ी ने कहा मैं ऐसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो कहते हैं अरे मुझे पैसे में कोई रूची नहीं है फिर भी वे हर रोज आठ गंटे की नोकरी करते है यह तो सचाई को न करना है अगर उन्हें पैसे में रूची नहीं है तो मैं नोकरी पर क्यों जाते हैं इस तरह का चिंतन पागलपन का चिंतन है उस कंजूसी बरे चिंतन से भी ज्यादा पागलपन का है जिसमें कोई अमीर पैसे पर कुंडली मारकर बैठ जाता है जब मैं वहाबने अमीर डेड़ी की बात सुन रहा था तब मेरे दिमाग में यह ख्याल आ जाता था कि मेरे गरीब डेड़ी हजार बार कह चुके थे मुझे पैसे में कोई रूची नहीं है वह है इसा अकसर कहा करते थे वे खुद की असली बावनाओं को चुपाने के लिए हमेशा यह भी कहा करते थे मैं इसलिए काम करता हूँ क्योंकि मुझे अपना काम बहुत पसंद है तो हमें क्या करना चाहिए मैंने पूचा यही कि हम पैसे के लिए काम नहीं करें जब तक कि हमारे मन से डर और लालच की बावनाओं पूरी तरह जे निकलने जाए उसमें जो बहुत समय बरबाद हो जाएगा हमें डैडी ने कहा बहुनाओं के कारनी तो हम इंशन है इन्हे के कारण हमारी हस्ती है बहुना सब्त का मतलब है चला इमानः और जाओ अपनी बहुनाओं के बारे में इमानदार रहो और अपने दिमाग और बाउनाओं का इस्तेमाल अपने समर्थन में करो नेकी विरोध में आख माइप ने कहा अगर तुम्हें मेरी बात समझ में नहीं आई हो तो इस बारे में चिंता मत करो आगे आने वाले सहलों में तुम्हें इसका मतलब समझ में आईगा अपने बाउनाओं पर प्रतिकरिया करने के बजाए उनका विसलेशन करने की कोसिस करो ज़्यादा तर लोग यह नहीं जानते कि वे अपने दिमाग से सोचने के बजाए अपने दिल की बाउनाओं से सोचते है आपकी बाउनाई तो आपकी रहेंगी परन्तु आपको अपने दिमाग से सोचना भी आना चाहिए क्योंकि दिमाग को सोचने के लिए ही पनाया गया है क्या आप मुझे इसका कोई उधान दे सकते हैं मैंने पुछा, नहीं क्यों नहीं अमीर डैडी ने जवाब दिया जब कोई आदमी कहता है मुझे नोकरी खोजने की जरूर दे तो इस बात की बहुत संभावना है कि उसकी बाउनाई फैसला कर रही है इस विचार का असलिकार्ण है पैसान नहीं होने का डर परन्तु अपनी जिंदगी चलाने के लिए लोगों को पैसे की जरूर तो पढ़ती ही है मैंने कहा बिलकुल पढ़ती है हमें डैडी मुस्कुराई मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि उनके डर के कारण उनके मन में यह विचार आता है मैं समझ नहीं पाया माइक ने कहा हमें डैडी ने कहा अगर आपके मन में पैसे की कमी का डर जाग जाए तो ततकाल नोकरी डूणने के लिए दोड़ मत लगाईए ताकि कुछ पैसों के सारे उस डर को मार दिया जाए इसके बज़ाए आप खुच्छ से यह सवाल पूछे क्या लंबे समय में इस डर का सबसे बड़िया इलाज नोकरी है मेरे ख्याल से इसका जवाब नहीं होता है खासकर जब आप किसी आदमी की पूरी जिन्दगी को देखते हैं नोकरी दिर्ट कालिन समश्या का अल्प कालिन समादान है परन्तु मेरे डड़ी हम इसा कहा करते है स्कूल में पढ़ो अच्छे नमबर लाओ ताकि तुम्हें एक सुरक्षित और अच्छी नोकरी मिल सके मैंने हड़बड़िज में बोल दिया हाँ मैं समझ सकता हूँ कि वे इसा क्यों कहते है अमीर डड़ी ने मुस्कुरा कर कहा ज्यादातर लोग इसी सला देते हैं और ज्यादातर लोगों के लिए एक अच्छा विचार होता है परन्तु लोगों की इस सला के पीछे भी डर चुपा होता है आपका यह मतलब है कि मेरे डड़ी इसा इसलिए करते हैं वे डरे हों हैं हाँ हमें डरी ने कहा वे गवराई होए हैं कि शाहिद तुम पैसा नहीं कमा पाओगे और समाज में फिट नहीं होपाओगे मुझे गलत मत समझना वे तुम्हें प्यार करते हैं और तुमारा बला चाथे हैं और मैं सोचता हूँ कि उनके डर सही भी है, सिक्षा और नोपरी मैं तो पूर्ण है, परन्तो इस से डर का इलाज नहीं होगा, वही डर जो तुमें सुबह उटकर कुछ रुपए कमाने के लिए प्रेरित करता है, उसी डर के कारण वे स्कूल जाने पर इतना जोर देते हैं, तो आपकी सला क्या है, मैंने पूछा, मैं चाहता हूँ कि तुमें पैसे की ताकत पर काबू पाना सिखाऊ, पैसे का डर तुमारे दिमाग से निकल जाना चाहिए, और यह स्कूल में नहीं सिखाया जाता, अगर तुमें इसे नहीं सिखोगे, तो तुम पैसे के गुलाम ब देख सकते थे, या मेरे डेडी तक नहीं देख सकते थे, वह देखने की योगविता हम में आ जाए, उन्हों ने जो उतारन दिये थे, वे उस समय कठोर जरूर लग रहे थे, परंतों मैं उन्हें कभी नहीं मुला, मेरा नजरिया उस दिन बहुत बड़ा हो गया था, जब म टेडे ने कहा, मैं तुम लोगों से बस यही कहना चाहता हूँ, कि तुम लोग इस जाल से बचे रहो, डर और लालच, इन दो फंदों से बचने वाले जाल से, इनका इस्तेमाल अपने समर्थन में करो, अपने विरोध में नहीं, मैं तुम लोगों को यह नहीं सिखाना चा असलियत में तुम्हें एक बड़ी तनक्वा पाने वाले गुलामी रहोगे तो हम किस तरह से इस जाल से बच सकते हैं मैंने पूछा गरेबी या पैसे की तंगी का खास कारण डर और अग्यान होता है ने की अर्थवेवस्ता या सरकार या अमेर लो यह खुद का ओड़ा हुआ डर या अग्यान होता है जो लोगों को इस जाल में फसाई रखता है इसलिये तुम बच्चों को स्कूल जाना चाहिए और अपने कालेज की पढ़ाई पूरी करनी चाहिए मैं तुम लोगों को यह जरूर सिखाऊंगा इस जाल से कैसे बचा जा सकता है पहले के टुकड़े अब सामने आ चुके थे मेरे पड़े लिखे डैड़ी के पास बड़ी डिग्रियां थी और एक बड़िया करियर था परन्तु स्कूल में उन्हें ये कभी नहीं सिखाया कि धन्या आपके डर को किस तरह काभू में रखा जा सकता है अब मैं समझ सुका था कि मैं अपने दो डैड़ीों से अलग लग परन्तु मैं तो को बात सीख सकता हूँ तो आप पैसे नय होने के डर के बारे में बात कर रहे थे पैसे की इच्छा किस तरह हमारे सोच पर असर डालती है माइक ने पूछा तुम्हें तब कैसे मैसूस हुआ जब मैंने तुम्हारी तनकौब बढ़ाने का लालस दिया था क्या तुमने ये देखा था कि तुम्हारी इच्छाएं किस तरह बढ़ रही थी हमने अपने सिरहामी में इलाए पर तुम्हें अपने बढ़ानों के सामने हार नहीं मानी और इस कारण तुम लोगों ने जल्दबाजी में काम नहीं लिया इस से तुम्हें सोचने का वक्त मिल गया यह सबसे मैतोपूर्ण है हमें हमेशा डर और लालत्स की बाउना ही होती है इसी क्षण से तुम लोगों के लिए सबसे मातोपूर्ण है कि तुम इन बाउनों का इस्तेमाल अपनी समर्थन में करो और लंबे समय तक करते रहो अपनी बाउनों को अपने दिमाग पर हावी मत होने दो इस तरह अब रहे हैं विचारों को दूसित मत होने दो जाज़ातर लोग डर और लालच का इस्तेमाल खुद के विरोध में करते हैं यह अज्ञान के शुरुवात होती है डर और इच्छा की बावनों के कारण ही ज्यादातर लोग तनक्वा के चेक, तनक्वा की बड़ोतरी और नोकरी की सुरुक्षा के पीछे भागते भागते अपने पूरी जिकी निकाल देते हैं असल में में यह एसोसते ही नहीं है कि भावनों के अदार पर बने हुए यह विचार उन्हें किस तरफ ले जा रही है यह है तो वही बात हो गई जिसमें गाड़ी खींजने वाले गड़े के सामने उसके मालिक गाजर लटकाई रखता है जो उसकी नाक के ठीक सामने उक्ती है गड़े का मालिक जहां जाना चाता है वहां जाता है पर अंदू गड़ा तो लालच के कारण भाग रहा है कल गड़े के लिए दूसरी गजर आ जाईगी और गड़ा उसका पीछा करने लगेगा आपके कहने का मतलब यह है कि जिस समय मैंने एक पेस्वाल कलब्स, कैंडी योर्ट और खिलोनों के सपने देखना शुरू किया उस समय मेरी आलत उस गड़े की तरह होगी थी जो गाजर के पीछे बागता है माइक ने पूछा हाँ और उमर के साथ-साथ तुमारे खिलोने भी ज़्यादा महंगे होते जाएंगी अपने दोस्तों पर रोब जाड़ने के लिए नई कार एक नाव और एक अलिशन गर अमीर डैडी ने मुस्करा कर कहा डर आपको दर्वाजे से बाहर दख्का देता है इच्छा आपको अंदर बुलाती है आपको चटानों की तरह लल्चाती है यही जाल है तो इसकी काट क्या है माइक ने पुछा डर और इच्छा अग्यान की वज़े से बढ़ते हैं इसलिए अमीर लोगों के पास जितना ज़्यादा पैसा होता है उनका डर भी उतना ही ज़्यादा बड़ा होता है धन ही गाजर है ब्रह्म है अगर गदा पूरी तस्वीर देख सकता तो शायद वैगाजर का पीछा करने के अपने फैसले पर दुबारा सोचता अमीर डैडी ने आगे यह समझाया कि आदमी की जिन्दगी अग्यान और ग्यान के बीच होने वाला संगर्स है उन्होंने बताया कि एक बार को यह आदमी खुद के बारे में ग्यान की खोज करना बंद कर देता है तो उसकी जिन्दगी में अग्यान गुज जाता है यह संगर्स हर पल होता है इसलिए हमें यह फैसला करना है यह सीखना है कि अपने दिमाग को खुला रखा जाई या इसे बंद कर लिया जाई देखो स्कूल बहुत बहुत ज़्यादा मैतुकूर्ण है पर आप स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि आप वहां कोई कला या वेवसाई सीख सकें और इस तरह से आप समाज में योगदान दे सकें हर समाज में सिख्षकों डोक्टरों मेकैनिकों कलाकारों रस्वयों जो साइक लोगों पुलिस अबसरों आग बुजाने वालों और सिभाईयों की जुरूरत होती है स्कूल उन्हें यह सब सिखाते हैं ताकि हमारा समाज विक्सित हो सके और हमारी संस्कृति सम्रद हो सके अमीर डेड़ी ने कहा दुरुबा कैसे कई लोगों के लिए स्कूल सिख्षा का अंत होना है शुरुवात नहीं एक लंबी खमोसी चाही रही अमीर डेड़ी मुस्कृरा रहे थे उस दिन उन्हें ने जो कहा था वह पूरी तरह से समझ नहीं आया पर उन्तु ज़्यादा तर महान सिख्षोगों के सब सालों तक हमें सिखाते रहते हैं उनके सब इसी तरह से आज भी मेरे साथ हैं मैं आज थोड़ा निर्मम हुआ अमीर डेड़ी नहीं कहा मैं एक वज़े से निर्मम हुआ मैं चाहता था कि तुम लोगों को आज की यह चर्चा हमेशा याद रहे मैं चाहता हूं कि तुम लोग हमेशा मिसेज मार्टिन के बारे में सोचो मैं चाहता हूं कि तुम लोग हमेशा उस गड़े के बारे में सोचो इन्हें कभी मत मुलना अगर तुमने अपनी समझदारी से उन्हें काबू नहीं किया तो डर और लालच की तुम्हारी दोनों बावनाई तुम्हें जिन्दगी के सबसे बड़े जाल में फसा सकती है अपनी जिन्दगी को डरते डरते गुजारना अपने सपनों को पूरा नै करना निर्मम्ता है यह भी निर्मम्ता है कि पैसे के लिए कड़ी मेनत की जाए और यह सोचा जाए कि पैसे से खरीदी की चीजें सुक दे सकती है बिल चुकाने के डर से गवरा कर आदी रात को जागना जीने का एक पयानक तरीका है तनक्वा के इसाब से जिन्दगी जीना भी कोई जीना है यह सोचना कि कोई नोपरी आपको सुरक्षा या एसास दे सकती है कुछ से जुट बोलना है यह निर्मम्ता है और यही वह जाल है जिससे मैं तुमें बचाना चाता हूँ मैंने देखा है कि पैसा किस तरह लोगों की जिन्दगियों को चलाता है इसा अपने साथ मत होने दो बगवान के लिए पैसे को अपने जिन्दगी मत चलाने दो हमारी मेज के निचे साफ्ट बाला आ गई अमीर डैड़ी ने उसे उठाया और वापस खिलाडियों के पास फेंग दिया तो अग्यान का लालच और डर से क्या तलूप है मैंने पूछा यह पैसे का अग्यान ही है जिसकी वज़े से इतना लालच और इतना डर पैदा होता है अमीर डैड़ी ने कहा मैं तुम्हे कुछ हुदान देता हूँ एक डोक्टर जो अपने परिवार को ज़्यादा खुशी देना चाता है अपनी फीस बढ़ा देता है उसकी फीस बढ़ने की वज़े से स्वास्ते सुजदाई हर एक के लिए महेंगी हो जाती है अब इससे गरीब लोगों को सबसे ज़्यादा नुक्सान पहुंचता है इसलिए गरीब लोगों का स्वास्ते अमीर लोगों से ज़्यादा बुरा होता है अब चुँकि डोक्टर ने अपनी फीस बढ़ा दिये इसलिए वकील भी अपनी फीस बढ़ा देता है चुंकि वकिलों ने अपनी फीज बढ़ा दी है इसलिए स्कूल के टीचर भी अपनी तनक्वाब बढ़ाना चाहते है जिसके कारण हमारा टेक्स बढ़ता है और यह सिलसला अनंत काल तक यूँ ही सलता रहता है जल्द ही अमीर और गरीब लोगों के बीच इतना बेहनक अंतर हो जाता है कि परले आ जाएगा और एक दिन महान सब्वेता दराशाई हो जाएगी महान सब्वेता इन तभी दराशाई हुई है जब अमीरों और गरीबों के बीच का फासला बहुत ज़ादा हो गया है अमेरिका भी उसी रास्ते पर चल रहा है और इससे यह साबित होता है कि इतियास अपने आपको दोराता है क्योंकि हम इतियास से कुछ नहीं सीखते हम के इतियासिक तारिक हैं और नाम रखते हैं उनके सबक को बूल जाते हैं क्या किमते नहीं बढ़नी चाहिए मैंने पूछा अच्छी तरह से चल रही सरकार और एक सिक्षित समाज में तो नहीं किमते दरसल कम होनी चाहिए जाहिर है कि ऐसा अक्यवल सी दांद में ही हो सकता है कीमते अग्यान से पैदाओी लालस और के कारण बढ़ती है अगर सकूल में दान के बारे में सिखाया जाता तो लोगों के पास ज़दा पैसा होता और बाजार की कीमते भी कम होती परंतो स्कूलों में सिर्फ पैसे के लिए काम करना शिकाया जाता है पैसे की ताकत का इस्तेमाल नहीं शिकाया जाता परंतो हमारे यहां बिजनस स्कूल भी है माइक ने पूछा क्या आप मुझे अपनी मास्टर डिगरी के लिए बिजनस स्कूल जाने के लिए प्रेट नहीं कर रहे हैं हाँ हम यह टेटी नहीं कहा परंतो अक्सर ऐसा होता है कि बिजनस स्कूले से करमचारियों को परशिक्षित करते हैं जो परिस्क्रत बीन काउंटर्स होते हैं इस वरी मालिक है जब कोई बीन काउंटर्स बिजनस संबाल ले वे सिर्फ संख्या को देखते हैं लोगों को निकालते हैं और बिजनस का गला गोड़ते थे हैं मैं जानता हूँ क्योंकि मैं बीन काउंटर्स से काम लेता हूँ वे सिर्फ इतना ही सोचते हैं कि लागत कैसे कम की जाए और किमत कैसे बढ़ाई जाए इससे बहुत से समझाई पैदा हो जाती है बीन काउंटर्स भी मैंतोगून है मैं सोचता हूँ कि ज्यादा लोगों को इस बारे में जानना चाहिए परन तो यह भी पूरी तर्श्विर नहीं बताती हमें डैड़ी ने गुस्से से कहा तो फिर क्या कोई इसका हल है? माइक ने कहा हाँ, हमें डैड़ी ने कहा सोचने के लिए अपनी बाउनाओं का इस्तेमाल करना सीखो अपनी बाउनाओं के बाउ में आकर मत सोचो जब तुम लोग मुप्त में काम करने के लिए तैयार हो गई थे तो तुमने अपनी बाउनाओं को काबू में रखना सीख लिया था तब ही मैं समझ गया था यह कदम इतना मैत्वपूर्ण क्यों है मैंने पुछा यह तुम अपने आप जान पाओगे अगर तुम सीखना ही चाते हो तो मैं तुम लोगों को ब्राइन पैच में ले जाओगा यह वह जगह है जिससे लोग बसते हैं मैं तुमें उस जगह पर ले जाओँगा जहां जाने से ज़्यादतर लोगों को डर लगता है अगर तुम मेरे साथ जाओगे तो तुमारे मन से पैसे के लिए काम करने का विचार निकल जाएगा इसके बजाए तुम यह ऐसी कोगी कि पैसे से कैसे काम लिया जाता है और अगर हम आपके साथ जाते हैं तो हमें क्या मिलेगा अगर हम आप से सीखने के लिए तैयार होते हैं तो हमें क्या मिलेगा मैंने पूछा वही जो ब्रायर रैबिट को मिला था अमेरे डेड़ी ने कहा टार बेबी से आजा दी, क्या ऐसा कोई ब्रायर पैच होता है? मैंने पूछा, हाँ, अमीर डेड़ी ने कहा, डर और लालच ही ब्रायर पैच है, अपने डर से पीछा चुड़ा कर, अपने लालच का सामना करके, अपनी कमजोजियों और जरूरतों को पहचान कर ही हम, बाहर का रास्ता हमारे दिमाग से ओकर गुजरता है, यही विचारों को चुनने से, माईक ने अस्चरे से कितोकर पूछा, हाँ, इस विचार को चुनकर कि हम क्या सोचेंगे, बजाए इसके कि हम अपने बहुनाओक में बैयकर लगातार परतिकिरिया करते रहें, सुबह उठने और काम पर जाने से यह आपकी समस्या नहीं सुलच जाते, क्योंकि बिल चुकाने के लिए परियाप्त पैसा नय होने के डर आपको सताता रहेगा, सोचने से आपको एक खुद से सवाल पूछने का समय मिलता है, इस तरह का सवाल, क्या इस समस्या का सबसे बड़ी असमादा ने इस पर और ज्यादा मेनत करना है, ज्यादातर लोग इतनी बूरी तरह गवराई होते हैं, कि वे खुद अपने आपको असली बात नहीं बताते हैं, कि डर हावी हो रहा है, और नतिजा यह निकलता है, कि वे सोच ही नहीं पाते, और इसकी बजाए दरवाजे से बाहर द विकल्प होने चाहिए, ताकि तुम हडबडी में काम करने से बत सको, जैसे अपनी सुबह की काफी पीकर दरवाजे से बाहर दोड़ लगाने की आदत से, मैंने तुम से पहले कहा था, उसे याद रखो, नोकरी दिर्ग कालिन समश्या कालिन समादान है, ज्यादातर लोगो के दिमाग में सिर्फ एक समश्या होती है, और यह थोड़े समय की होती है, यह समश्या होती है महिने के आखिर में चुकाई जाने वाले बिल यानि टार बेवी, अब पैसा उनकी जिन्दगी चलाता है, या मैं यह कहूँ कि पैसे को लेकर उनका डर और अग्यान उनकी जिन इस वक्त में दिल से सोचते हैं, दिमाग से नहीं, दिल से सोचने और दिमाग से सोचने में क्या फरक होता है, माइक ने पूछा, अमीर डैटी ने जवाब दिया, मैं इस तरह के जूमले अकसर सुनता हूँ, हर आदमी को काम करना पड़ता है, या अमीर लोग सोशक होते है या मैं दूसरी नोगरी ढूंड लूँगा, मेरी तनक्वा बढ़नी चाहिए आप इस तरह मेरा सोशन नहीं कर सकते या मैं इस नोगरी को इसलिए पसंद करता हूँ क्योंकि यह सुरक्षित है इसके बजाए हमें यह कहना चाहिए क्या यहां इसा कुछ है जो मुझे नहीं मिल रहा है इस तरह बहुना पर आदारित हमारे विचारों की जंजीर तूट जाएगी और हमें ज़्यादा अच्छे तरिके से सोचने का मोखा मिल जाएगा मुझे मानना ही पड़ेगा कि मेरे लिए यह सबक एक महान सबक साबित हुआ यह जानना कि कब कोई आदमी दिल से बोल रहा है और कब दिमाग से किस के सब्दों में भावनाई चुपी हुई है और किस के सब्दों में विचार यह एक ऐसा सबक था जो जिन्दगी वर मेरे काम आया खास तोर पर तब जब मैं अपने दिल से यानि अपनी भावनों से बोल रहा था नहीं कि अपने विचारों या दिमाग से जब हम स्टोर की तरफ मुड़े तो अमीर टेड़े ने यह कहा कि अमीर लोग हकिकत में पैसा बनाते हैं वे इसके लिए काम नहीं करते उन्होंने यह भी बताया कि 5 सेंट के सिसे के सिके डालते समय जब माईक और मैं यह सोच रहे थे कि हम पैसा बना रहे थे तो हमारे विचार उसी रास्ते पर चल रहे थे जिस पर अमीर लोग चलते हैं दिक्कत सिर्फ इतने थी कि हमारे लिए इसा करना गैर कानूनी था सरकार और बैंकों के लिए इसा करना कानूनी था परंतो हमारे लिए नहीं था उन्होंने यह भी बताया कि पैसा कानूनी और गैर कानूनी दोनों इस तरीके से कमाया जा सकता है अमीर डेडने बाद में हमें यह समझाया कि अमीर लोग जानते हैं कि धन एक ब्रहम है जो हकीकत में गदे के सामने लटकी गाजर की तरह होता है धन के ब्रहम के कारण जो डर और लालच पैड़ा होता है उसकी वज़े से ही अर्बों खर्बों लोग यह सोचते रहते हैं कि धन असली चीज है धन दरसल एक मया जाल है जनता के अग्यान और वरोसे के ब्रहम की वज़े से ही तास के पत्तों का यह महल खड़ा रह पाता है सच कहा जाए तो गदे की गाजर धन से ज़्यादा किमती है उन्होंने कहा उन्होंने अमेरिका के गोल्ड स्टंडर्ड के बारे में भी बात की और यह बताया कि हर डालर का नोट असल में चांदी का पर्मान पत्र है उन्हें इस अभवा से चिंता हो रही थी कि किसी दिन हम लोग गोल्ड स्टंडर्ड को छोड़ देंगे और हमारे डालर चांदी के पर्मान पत्र नहीं रहेंगे जब ऐसा होगा बच्चो तो कया मता जाएगी गरीब मद्यमर्गे और ना समझ लोगों के जिन्दगी सिर्फ इसलिए बरबाद हो जाएगी क्योंकि वे यह बरोसा करते रहते हैं कि धनी असली चीज़ है और वे जिस कमपनी के लिए काम करते हैं वे है कमपनी या सरकार उनका ध्यान रखेगी उनकी बातें उस दिन हमारी समझ में नहीं आ रही थी परन्तु सालों बाद जाकर मुझे यह समझ में आया कि यह बड़े पते की बात थी जब वे अपने पिक अप ट्रक में चड़े तो उन्होंने कहा काम चालू रखो बच्चो पर जितने जल्दी तुम तनक्वा की जरूरत को भूल जाओगी तुम्हारी आगे की जिन्दगी उतनी आसान होती जाएगी अपने दिमाग का इस्तेमाल करो मुफ्त में काम करो और जल्दी तुमारा दिमाग तुमें पैसे कमाने के दूसरे तरिक के बता देगा उन तरिकों से तुम इस नोक्री से ज़्यादा पैसा कमा लोगे तुम ऐसी चीजें देख पाओगे जो दूसरे लोग कभी नहीं देख पाते मुखे उनकी नाक के नीचे होते हैं फिर भी ज्यादातर लोग इन मौकों को कभी नहीं देख पाते इसका कारणी यह है कि वे पैसे और सुरक्षा भूटते रहते हैं इसलिए उन्हें यही मिलते हैं जिस वक्त तुम एक मौका बापने में काम्याब हो जाओगी उसके बाद तुम जिन्दगी वर्मों का बाप सकते हो जिस वक्त तुमें इसा कर लोगे मैं तुम लोगों को कुछ और बातें सिखाऊंगा इस बात को ध्यान से समझ लो ताकि तुम जिन्दगी के सबसे वड़े जाल से बच सको वह टार बे भी तुमें कभी कभी नहीं चुपाएगी बाइक और मैंने स्टोर से अपनी चीज़ें उठाई और मिसेज मार्टिन से गुड़बाई कहा हम वापस पार्क गए उसी पिकनिक बेंच पर बैठे और वहाँ गंटों तक सोचते रहे और बातें करते रहे हमने अगला हफ़ता स्कूल में सोचते वे और इसी बारे में बातें करते वे बिताया दोस हफ़ता तक हम लोग सोचते रहे बातें करते रहे और मुफ्त में काम करते रहे दूसरे सनीवार के आखिर में मिशेज मार्टेन से दुबरा गुडवाई कर रहा था और कामिक बूक स्टंडर को ललचाई नज़र से देख रहा था हर सनीवार 30 सेन्डन नए मिलने से सबसे दुखत बात यह थी कि मेरे पास कामिक्स पढ़ने कामिक्स खरीदने के लिए बिल्कुल इस पैसे नहीं रहते थे अचानक जब मिसेज मार्टिन मुझे और माई को गुडबाई कह रही थी मैंने उन्हें एक ऐसा काम करते वे देखा जो इससे पहले कभी नहीं देखा था मेरा मतलब है मैंने इसके पहले उन्हें इसा करते तो देखा था पर उस तरब ध्यान नहीं दिया था मिसेज मार्टिन ने कोमिस के पहले पेज को आदेज में काटा और उसे संबाल कर अपने पास रख लिया भाकी की पुष्टक को उन्होंने एक बड़े से बुरे कार्डबोर्ड के बक्स में डाल दिया जब मैंने उनसे पूछा कि वे इस कामिक्स का क्या करती है तो उन्होंने कहा मैं उन्हें फैंक देती हूँ जब वए नई کامिक्स लाता है तो मैं उपर के यादेकवर को क्रेडिट के लिए کامिक्स दिस्टिबिटर को दे देती हूँ वए एग गंटे में आने वाला है माईक और मैंने एक गंटे तक इंतजार किया जल्दी ही वए डिस्टिबिटर वहां आया और मैंने उससे पूछा कि क्या हमें कॉमिक्स मिल सकती है इस पर उसने जवाब दिया आपको मिल सकती है अगर आप इस स्टोर में काम करते हैं और अगर आप यह वादा करें कि आप उसे दुबारा नहीं बेचेंगे हमारी पार्टनर्शिप एक बार फिर कायम हो गई माइक की ममी ने बेस्मेंट में हमें एक खाली कमरा दे दिया जो उनके किसी काम का नहीं था हमने इसकी सफाई करके उसमें सैंकडो कामिक्स जमा कर ली जल्दी हमारी कामिक्स लाइबरेरी जनता के लिए खोल दी गई बाइक की छोटी बैन को पढ़ने का बहुत शोंक था इसलिए हमने उसे अपना लाइबरेरीन बना लिया लाइबरेरी में आने और कामिक्स पढ़ने के लिए हम हर बच्चे से 10 सेंट लेते थे स्कूल खतम होने के बाद हर दोपैर रही से साड़े चार तक लाइवरेरी खुलती थी पड़ोस के बहुत से बच्चे इसके ग्रहाग बन गई थे और वे जितने कामिक्स पढ़ना चाते थे दो गंटे में पढ़ सकते थे यहें उनके लिए बहुत बढ़ी असोदा था क्योंकि एक कामिक्स की गिमत 10 सेंट होती थी और दो गंटे में वे 5 या 6 कामिक्स पढ़ लेते थे माईक की बहन लोटे समय बच्चों की तलासी लेती थी और यहें देख लेती थी कि वे अपने कपड़ों में कामिक्स चुपा कर तो नहीं ले जा रहे हैं वहें इस बात का रिकार्ड भी रखती थी कि हर रोज कितने बच्चे आए उनका नाम क्या था और उनके सुझाओ क्या थे माईक और मुझे तीन महीने तक हर अपते साड़े नो डालर का ओसत लाव हुआ हमने उसके बहन को हर अपते एक डालर का बहुतान किया और उसे मुफ्त में कामिक्स पढ़ने का फाइदा भी दिया हालांकि वे कामिस कभी कभारी पढ़ती थी माईक और मैं समझोते के मुताबिक हर शनिवार स्टोर में काम करते रहे साथ ही हम अलग लग दुकानों के से कामिक्स ही कट्थी करते रहे हमने वादे के मुताबिक कामिक्स नहीं बेचे जब कोई कामिक्स फढ़ जाती थी तो हम उसे जला देते थे हमने इसके एक साखा कोलने के भी कोशिस की परन्तु हमें माईक की बेहन की तरह में इंती और बरोसे मन लाइबरेरियन नहीं मिला बहुत कम उमर में ही हमने यह जान लिया था कि अच्छे स्टाफ को खोजना कितना मुश्किल होता है लाइबरेरि खुलने के तीन महीने बाद हमरे लाइबरेरि में एक समश्या आ गई दूसरे मुझले के कुछ गुंडे अंदर गुसाई और उन्होंने जगरना शुरू कर दिया माईक के डेड़ी ने सुझाओ दिया कि हम अपना यह कारुबार बंद कर दें तो इस तरह हमारा कामिक्स का दंदा बंद हो गया और हमने कन्वेनियन स्टोर पर हर सेनिवर काम करना भी बंद कर दिया फिर भी अमीर डेड़ी रोमान चित थी क्योंकि उनके पास ऐसी बहुत सी नई बातें थी जो भी हमें सिखाना चाते थे वहें खुश थे क्योंकि हमने उनकी पहले सबक को इतनी अच्छी तरह से सीख लिया था हमने यह भी सीख लिया था कि पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाए स्टोर में नोकरी के बदले में पैसा नहीं मिलता था इसलिए हमें मजबूरन अपनी कलपना शक्ति पर जोड डालना पड़ा ताकि हम पैसा कमाने का कोई दूसरा तरीका ढूंड सके कामिक्स लाइबरेरी हमारा अपना वेवसाई था हमारा धना हमारे काभू में था और हम किसी मालिक के मौताज नहीं थे इसमें सबसे अच्छी बात ये है थी कि हमारे वेवसाई से हमें तब भी पैसा मिलता था जब हम वहास्वें मुझूद नहीं होते थे उस समय हम पैसे के लिए काम नहीं करते थे बलकि हमारा पैसा हमारे लिए काम करता था ज्यादा तनक्वा देने की बज़ाए अमीर डैड़े ने हमें इतनी बढ़िया नसीर दे दी थी, धन्यवाद अध्याए तीन जो है पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए? रिच डैड, पूर डैड, अध्याए तीन, पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए? 1990 में मेरे सबसे अच्छे दोस्त माइक ने अपने डैड़ी का लंबा चोड़ा कारोबार संबाल लिया है, और उसे अपने डैड़ी से ज़्यादा काम्याबी मिल रही है, हम एक दूसरे से साल में एक दो बार गोल्प कोर्स पर मिलते हैं, वह है और उसकी पतनी इतने ज़्या रहा है, जिस तरह से उसके डैड़ी ने हमें सिखाया था, 1994 में मैं 47 साल की उमर में रिटायर हो गया, और मेरी पतनी किम उस वक्त 37 साल की थी, रिटायर्मेंट का यह मतलब नहीं है, कि हम काम नहीं करते, या आगे काम नहीं करेंगे, इसका मतलब यह है, कि जब तक कोई चम कि हमारी दोलत अपने आप बढ़ती रहती है, मुद्रास पिति गीतर से कहीं ज़्यादा तेज रफथार से, मुझे लगता है कि आज़ादी इसी को कहते हैं, हमारी दोलत इतनी ज़्यादा है, कि यह आपने आप बढ़ सकती है, यह पेड लगाने की तरह है, आप सालों तक इसे पानी देते हैं और एक दिन इसे आपकी जुरूर नहीं रह जाती है इसकी जड़े जमीन में काफी गैराई तक पहुंच जाती है इसके बाद पेड़ा आपके सुक के लिए छाया और फल देता है माइक ने समराज्य चलाने का विकलब चुना और मैंने रिटाइर होने का जब भी मैं लोगों से बात करता हूँ तो वे अक्सर मुझसे सला मांगते हैं कि उन्हें क्या करना चाहिए शुरुवात कहां और कैसे की जाई आपकी नजर में कौन सी फुस्तक बढ़िया रहेगी हम अपने बच्चों को यह सब कैसे सिखाई है काम्याभी का रहष्य क्या है मैं किस तरह करोडों रुपे कमा सकता हूँ एसे वक्त मुझे हमेशा एक लेक की याद आती है जो यहां दिया जा रहा है सबसे अमीर बिजनसमें 1923 में हमारे सबसे महान नेता और सबसे अमीर बिजनसमें शिकागो में एज़वाटर बीच पर इकटे हुए यह लोग बहुत मशूर थे चार्ल स्वाब सबसे बड़ी स्टील कमपनी के मुख्या थे सैमूल एंचोल दुनिया की सबसे बड़ी यूटिलिटी के अध्यक्स हावर्ड हाप्शन सबसे बड़ी गैस कमपनी के मुख्या आईवर क्रूजर दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक इंटरनेशनल मैच कंपनी के अध्यक्स लियान फ्रेजियर बैंक ओफ इंटरनेशनल सेटलमेंट के अध्यक्स थे रिचर्ड वाइटनी न्यूयार्क स्टोक एक्सचेंज के मुख्या आर्थर काटन और जेसी लिवर मोर सबसे बड़े दो स्टाक के स्पेकुलेटर्स थे और अलबर्ट फॉल प्रेजिडेंट हार्डिंग के केबिनेट के मंतरी थे 25 साल बाद इन में से 9 लोगों का अंत इस्तरह हुआ स्वाब 5 साल तक करजे में डूबे रहने के बाद गरीबी में मरे इन्सुल की मौत विदेश में दिवालियपन की हालत में हुई क्रूजर और काटन भी गरीबी में मरे हापसन पागल हो गए वाइटनी और अलबर्ट फॉल उस समय जेल से रिया हुए थे फ्रीजियर और लिवर मौर आतमत्या कर चुके थे शायद कोई भी ठीक से यह नहीं बता सकता कि इन लोगों के साथ ऐसा क्यों हुआ यह 1923 की बात है हम इतना अंदाजा तो लगा सकते हैं कि यह 1939 के मार्केट क्रेश आर्थिक मंदी के ठीक पहले हुआ था मंदी का इन लोगों पर निश्यत रुप से बहुत ज़्यादा असर हुआ होगा देखने वाली बात यह है है आज हम इन लोगों से ज़्यादा मुश्किल समय में जी रहे हैं परिवर्टन ज़्यादा तेजी से हो रहे हैं और पूरी दुनिया में हो रहे हैं मुझे लगता है कि आने वाले 25 सालों में बहुत से एसे उतार चड़ावा आएंगे जो इन लोगों द्वारा जेले गए उतार चड़ावों की तरह ही होंगे मुझे यह चिंता है कि बहुत से लोग सिर्फ पैसे पर अपना ध्यान लगाई बैठे हैं और अपनी सबसे बड़ी दोलत पर ध्यान नहीं दे रहे हैं जिसका नाम है सिक्षा अगर लोग लचेले होने दिमाग खुला रखने और सीखने के लिए तयार रही तो इन परिवर्तनों के बावजूद वे बहुत अमीर बन सकते हैं अगर लोग यह सोचेंगे कि पैसा ही उनकी समझ्याओं को सुलजा सकता है तो ऐसे लोगों के लिए आगे आने वाला समय बहुत परेशानी बरहा होगा बुद्धी से समझ्याओं सुलज़ती है और पैसा आता है अगर आपके पास पैसे की समझ नहीं है तो पैसा चाहे आ भी जाई पर ज्यादा देर तक नहीं टिकता ज्यादातर लोग जिन्दगी बर यह नहीं समझ पाते कि असल बात यह नहीं है कि आप कितना पैसा कमा पाते हैं बलकि यह है कि आप कितना पैसा रख पाते हैं हमने लाटरी जीतने वाले उन गरीब लोगों की काहनिया सुनी है जो अचानक अमीर बन जाते हैं पर कुछ समय बाद वे फिर से गरीब हो जाते हैं ये लोग लाकों करोड़ों जितते हैं, फिर भी वे लोटकर बहीं आ जाते हैं, जहां से उन्होंने शुरू किया था, आपने उन्हीं व्यवसाई के अथलेटों की कानिया भी पढ़ी होंगी, जो चोवीस साल की उमर में हर साल करोड़ों डालर कमाते हैं, और चोंतिस साल की में उन्हें पुल के नीचे सोना पड़ता है आज ही के एगवार में एक युवा बास्केट वाल खिलाडी की खबर चपी है जो एक साल पहले करोनों का मालिक था आज वह यह सिकायद करता फिर रहा है कि उसके दोस्तों वकीलों और अकाउंटेंड ने उसके पैसे हड़प लि इसके वज़ाई यह थी कि उसने कार साप करते समय अपनी चैंपियंशिप रिंग उतारने से मना कर दिया और इसलिए उसकी खबर अखबार में छप गई वह अपने निकाले जाने का विरोध कर रहा था और कहता है कि यह बहदवाव है अंगुठी ही तो उसकी महान जिन्द पाई नहीं बचेगा और वह मर जाएगा उन्निस सो सतानमे में मैं यह से बहुत से लोगों को जानता हूं जो नए ने करोड़ पती बन रहे हैं एक बार फिर यह उन्निस सो बीस के उच्छाल वाली दसकी यादिल आता है हालांकि मैं खुश हूँ कि इतने ज़्यादा पैसा रखा और आपने कितने पीडियों तक उस पैसे को सहे जा तो जब लोग मुझसे पूछते हैं हम किस तरह शुरू करें या मुझे बताईए कि जल्दी से अमीर कैसे बना जा सकता है तो वे मेरे जवाब से बहुत निराश होते हैं मैं उनसे सिर्फ यही कहता हूं जो म अमीर डेड़ी से मिलता था यह विचार मेरे दिमाग में हर बाट ठोका जाता था जैसा मैंने कहा मेरे पड़े लिके डेड़ी हमेशा किताबे पढ़ने के फायदे बताते रहते थे दूसरी तरफ मेरे अमीर डेड़ी वित्य साक्षरता या पैसे की समझ विक्षित करने प पड़ेगी अगर आप किसी उपनगर में एक घर बनाने जा रहे हैं तो आपको सिर्फ 6 इंस का कंक्रीट का स्लेब डालना होगा ज्यादतर लोग अमिर बनने के चक्कर में 6 इंस के स्लेब पर एंपाइर स्टेट बिल्डिंग खड़ी करना चाहते हैं हमारा स्कूल सिस्टम उ ही अर्थ व्यवस्ता का आधार थी आज भी यह बिना नीम के गरों में बरोसा करता है दूल की फर्स आज भी लोग प्रिय है इसलिए स्कूल से निकलने वाले बच्चों की कोई आर्थिक नीम ही नहीं है एक दिन जब उन्हें नीम नहीं आती और वे कर्ज में डूब जाते हैं तो वे अमेरिकी सपनों को देखते हैं और यह है फैसला करते हैं कि पैसे की जो समश्या उनके सामने खड़ी है उसे अमीर होकरी सुलजाया जा सकता है इमारत बनना शुरू हो जाती है यह तेजी से उपर उठती है और जल्दी एंपाइर स्टेट बिल्डिंग के हैं हमारी रातों की नीदे एक बार फिर उड़ जाती है माईक और मेरे लिए माईक और मेरे लिए दोनों ही विकल्ब संभव थे क्योंकि हमारी आर्थी गिनियु मजबूत थी और पैसे की समझ हमें बच्पन से सिखाई गई थी देखा जाये तो अकाउंटिंग शाये दु सवाल यह है कि आप इस बोरिंग और उल्जन बरे विशे को अपने बच्चों को किस तरह सिखा सकते हैं इस सवाल का जवाब है इसे आसान बना कर पहले इसे तस्वीरों के जरिये सिखाईए अमीर डैडी ने माईक और मेरे लिए एक मजबूत आर्थिक नियुम डाली थी चुकि हम लोग छोटे बच्चे थे इसलिए उन्होंने हमें सिखाने का एक आसान तरीका इजाद किया था सालों तक वेके उल्चितर बनाते रहे और उनके साथ सब्दों का इस्तेमाल करके हमें समझाते रहे जब माईक और मैंने उन आसान डाइग्राम्स की मदद से तिक सब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया आज माईक को जितने अकाउंटिंग विसलेशन की ज़रूरत है वह उससे भी कहीं सुक्षम और जटिल विसलेशन कर सकता है उसके पास 10 अरब डालर का सामराज्य है मैं इतना ज्यादा जटिल विसलेशन नहीं करता क्योंकि परन्तु हम दोनों की निव आसान निव थी आगे आने वाले प्रस्टों में मैं आपके सामने वही आसान से चित्र खिंचुगा जो माईक के डैडी ने हमारे लिए खीचे थे हालांकि वह आसान है परन्तु इन चित्रों के सार है उन्होंने दो छोटे बच्चों को ठोस और गैरे नियम पर दोलत का महल बनाना सिखाया था नियम 1 आपको संपत्ति और दाइतों का अंतर पता होना चाहिए और हमेशा संपत्ति ही खरीदना चाहिए अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको वस इतना ही जानने की जरूरत है यह पहला नियम है यही एकलोता नियम है यह बहुत आसान लगता है परन्तु ज़्यादा लोगों को यह पता ही नहीं है कि यह नियम कितना मेत्वपूर्ण है ज़्यादातर लोग पैसे की समश्याओं में सिर्व इसलिए उलजे रहते हैं क्योंकि उन्हें यह पता ही नहीं होता कि संपत्ती और दाइतों में क्या फर्क होता है अमीर लोग संपत्ती कठी करते हैं गरीब और मद्दे उमर गे लोग दाइतों भी कठे करते हैं और मज़े की बात यह है कि उन लोगों को यह लगता है कि वे संपत्ती कठी कर रही है जब अमीर डैडी ने माईक और मुझे यह बताया तो हमने सोचा कि वे मजाक कर रही है हम दो बच्चे अमीर बनने का रहसे जानने के लिए इतने हैरान परेशान थे जब कि उसका जवाव इतना आसान था यह इतना ज़्यादा आसान था कि हमें इस बात पर सोचने के लिए बहुत देर तक ठैर ना पड़ा संपत्ति क्या है? माईक ने पूछा अभी उस बारे में चिंता मत करो अमीर डैडी ने कहा अभी सिर्फ इस विचार को अपने दिमाग में गुश जाने दो अगर तुम इसे आसाने से समझ सकते हो तो तुम्हारे जिंदगी के एक योजना होगी और तुम्हें जिंदगी पर पैसे की कभी दिक्कत नहीं आएगी यह आसान है इसलिए इसे अंदेखा कर दिया जाता है आपका मतलब है कि हमें बस इतना ही जानने की जुरूरत है कि संपत्ती क्या है यह जानने के बाद हम उसे आसिल कर लें और अमीर बन जाए मैंने पूछा अमीर डैडी ने हामी बरी हाँ यह इतना ही आसान है अगर यह इतना आसान है तो फिर हर आदमी अमीर क्यों नहीं बन जाता मैंने पूछा अमीर डैडी मुस्कुराई क्योंकि लोग संपत्ती और दाइतों में फर्क नहीं कर पाते मुझे याद है मैंने पूछा था व्यसक लोग इतने मुर्ग कैसे हो सकते हैं अगर यह इतना आसान है और इतना मैतोपूर्ण है तो हर कोई इसे जानना या कोजना क्यों नहीं चाता संपत्ती और दाइतों क्या होते हैं यह समझाने में अमीर डैडी को बस कुछ ही मिनिट लगी बड़े लोगों को यह नियम समझाने में बहुत कटनाई होती है क्योंकि बड़े लोग ज़्यादा स्मार्ट होते हैं मैंने एकसर देखा है कि ज़्यादातर लोग आसान विचारों को नहीं समझ पाते इसका कारण यह है कि उनकी सिक्षा अलग तरह से हुई है उन्हें दूसरे प्रोफेशनल्स ने पढ़ाया है जैसे बेंकर्स, अकाउंटेंट्स, डियल इस्टेट एजेंट्स, फैनेंसियल प्लान न रित्यादी ज़्यादातर बड़े लोगों के सामने मुश्किल यह होती है कि उन्हें बहुत कुछ बूलना पड़ता है और एक बार फिर से बच्चा बनना पड़ता है एक समझदार व्यसक को अक्सर एसा लगता है कि आसान परिवासों पर ध्यान देना मुरकता है अमीर डैडी के आई एसस सिधान्त में यकीन करते थे कीप इट सिंपल, स्टूपिड, मुरक इसे आसान ही रहने दो इसलिए वेहम दो छोटे बच्चों के सबग को आसान बनाते थे और इस तरह उन्होंने हमारी पैसे के नियूं को ज़्यादा मजबूत बना दिया तो दिक्कत या उलजन किस बात से आती है या इतनी आसान चीज किस तरह कठिन बन जाती है कोई ऐसी संपत्ति क्यों खरीगता है जो असल में दाइतो होती है इसका जवाब हमें अपने बुणियादी शिक्षा में मिलता है हम साक्षरता सबद पर ध्यान देते हैं और पैसे की साक्षरता को अंढ़ेका कर देते हैं कोई बस्तू संपत्ती है या दाइतो यह है कैसे पता चलेगा अगर आप सचमुच संकट में फसना चाहें तो इन सब्दों को डिक्सेंटरी में देख ले मैं जानता हूँ कि वहाँ दी होई परिवास हैं किसी अकाउंटेंट को अच्छी लगती होंगी परन्तु दिक्कत यह है कि याम आदमी उन्हें पूरी तरह से समझ नहीं पाता फिर भी हम व्यसक लोग यह मानने में अपनी तोहिन समझते हैं कि कोई चीज हमें समझ में नहीं आ रही है चोटे बच्चों को समझाते समय अमीर डेडी ने एक बार कहा था समपत्ति को सब्द से नहीं अंकों से पढ़ा जाता है और अगर आप अंकों को नहीं पढ़ सकते तो आपको समपत्ति और जमीन में खुदे गड़े में कोई फर्क मैसूस नहीं होगा अकाउंटिंग में अंक मैतुपून नहीं है मैतुपूर्ण तो वह बात है जो अंक आपको बता रहे हैं यह शब्दों की ही तरह है शब्द मैतुपूर्ण नहीं होते मैतुपूर्ण वह बात होती है जो शब्दों के जरी बताई जाती है कई लोग पढ़ते हैं परन्तु ज्यादा समझ नहीं पाते यह reading comprehension या पड़े हुए को समझने की कबलियत होती है और इस क्षेत्र में हम सब की अलग-अलग कबलियत होती है उधारन के लिए मैंने हाली में एक नया VCR खरीदा इसके साथ निर्देश पुस्तिका भी थी जिसमें समझाया गया था कि अपने VCR को किस तरह प्रोग्राम किया जाता है मैं शुक्रवार की शाम को आने वाले अपने फेवरेट शो को रिकार्ड करना चाता था पर उस निर्देश पुस्तिका को पढ़ते पढ़ते मैं पागल हो गया मुझे दुनिया में कोई भी काम इतना मुश्किल नहीं लग रहा था जितना की अपना VCR प्रोग्राम करना मैं शब्दों को पढ़ सकता था परन्तु इसके बावजुद मुझे समझ में कुछ नहीं आ रहा था मुझे सब्दों को पैचानने में A मिल रहा था परन्तु उन्हें समझने में मुझे F मिल रहा था और यही ज़्यदातर लोगों के साथ पैसे के मामले में होता है अगर आप अमीर बनना चाते हैं तो आपको अंकों को पढ़ना और उन्हें समझना आना चाहिए मैंने अपने अमीर डेडी से यह बात हजारों बार सुनी है और मैंने यह भी सुना है अमीर लोग संपत्ती कठी करते हैं जबकि गरीब और मद्यमर गिये लोग दाइत भी कठी करते हैं यहां पर यह बताया जा रहा है संपत्ती और दाइतों में क्या फरक होता है ज़्यादातर अकाउंटेंट और फाइनेंशियल प्रोफेशनल्स परिवासाओं पर आपस में सैमक नहीं होते परन्तु यह आसान चित्र या रेखा चित्र दो छोटे बच्चों के लिए मजबूत वितिय नेव डालने में काम आई बहुत छोटे बच्चों को सिखाने के हिसाब से अमीर डेड़ी ने हर चीज़ को बहुत आसान बनाई रखा और जहां तक बन पड़ा उन्होंने चित्र या रेखा चित्र का प्रियोग जाना किया सब्दों का उप्योग कम से कम किया और अंकों का तो कई वर्सों तक इस्तेमाल किया ही ने पिछले प्रस्ट पर दिया हुआ बोक्स एक इंकम स्टेटमेंट है जिसे एक सरलाव और हानी का स्टेटमेंट भी कहा जाता है यहें आमदनी और खर्च बताता है आने वाला पैसा और जाने वाला पैसा नीचे का चित्र बैलेंस सीट है इसे इसलिए यहें कहा जाता है क्योंकि इसमें संपत्ति और दाइतों को एक साथ मिला कर देखा जाता है यानि उन्हें बैलेंस किया जाता है कुछ लोग जिनमें पैसे की समझ नहीं होती इंकम स्टेटमेंट और बैले सीट के बीच के संद्बंद को नहीं जानते यह समद जानना बहुत बहुत चुरूरी है पैसे की तंगी की असली वज़ाई यह होती है कि लोग संपत्य और दाइतों के बीच के अंतर को ठीक से नहीं समझ पाते है अक्सर उन दोनों सब्दों की परिवासाईं भी समझ खड़ी कर देती है अगर आपको दूविदा में पढ़ना अच्छा लगता है तो आप सब्द को चुटा कर उसमें संपत्य और दाइतों सब्दों का मतलब देख ले हो आप परिवासा के लिखेवे शब्दों को पड़तो सकते हैं परंत उन्हें अच्छी तरह समझना कठिन है इसलिए जैसा मैंने पहले कहा था मेरे अमीर डैडी ने हमेशा दोनों चोटे बच्चों को यह आसान परिवासाईं सिखाई संपत्ति वह होती है जो आपकी जैब में पैसा डालती है अच्छी आसान और उप्योग में आने वाली परिवासा यह एक दाइत्तों का कैस्पलो पैटर्न है अब चुंकि संपत्ति और दाइत्तों को चित्रों से समझा दिया गया है इसलिए सब्दों में दी गई परिवासाओं को समझना ज्यादा आसान होगा संपत्ति वह चीज है जो आपकी जेब में पैसा डालती है दाइत्तो वह चीज है जो आपकी जेब से पैसा निकालती है वास्ताव में आपको इतना ही जानने की जरूरत है अगर आप अमीर बनना चाते हैं तो आप जिंदगी वर संपत्ति खरीदते रहे अगर आप गरीब या मद्य उमरगी आदमी बनना चाहते हैं तो आप दाइत तो खरीदते रहिए इनके बीच के फर्क को नए जानने से ज़्यादातर लोग जीवन भर पैसे की तंगी से परिशान रहते हैं पैसों के लिए आदमी इसलिए परिशान होता है क्योंकि वह नय तो शब्दों को समझ पाता है नहीं अंकों को जिन लोगों के सामने पैसे की मुश्कले आ रही है उनने यह समझ लेना चाहिए कि शब्दों या अंकों में ऐसा कुछ है ज़िसे वे पढ़ नहीं पा रही है कोई चीज ठीक से उनकी समझ में नहीं आ रही है अमीर लोग इसलिए अमीर होते हैं क्योंकि इस मामले में वे पैसे की तंगी से परिशान लोगों से जादा समझदार होते हैं तो अगर आप अमीर बनना चाते हैं और अपनी दोलत को बनाई रखना चाते हैं तो पैसे की साक्षरता और समझदारी मेतव पूर्ण है, सब्दों में भी और अंकों में भी। चित्रों में जो तीर लगे हैं, वे पैसे के बहाव यानि कैश्प लोग को बताते हैं। ध्यानरकी, सिर्फ अंकों से पूरी बात समझ में नहीं आती है, और सिर्फ सब्दों से भी पूरी बात समझ में नहीं आती है। मेहतव तो पूरी कहानी का होता है, किसी वित्य रिपोर्ट में अंकों को पढ़ना प्लाट या कहानी ढूनने की तरह ही है, पैसा कहां जा रहा है, इस बात की कहानी, असी फिजदी परिवारों की पैसे की कहानी, यह होती है, कि वे अमीर बनने के लिए कड़ी मेनत करते जाते हैं, इसका कारण यह नहीं है, कि वे पैसा नहीं कमाते, असली कारण यह है, कि वे जिन्दगी भर संपक्ति की जगए, उधारन के तोर पर, यह एक गरीब आदमी या घर पर रहने वाले नोजवान का कैस्पलो पैटर्न है, यह है मद्यम वर्गी आदमी का कैस्पलो पैटर्न है, यह है एक अमीर आदमी का कैस्पलो पैटर्न है, जैसा कि आप देख सकते हैं, यह सभी चित्र बहुत ज़्यादा सरल बना दिये गई हैं, हम में से हर एक को जिन्दा रहने के लिए खर्च करना पड़ता है हम सभी को रोटी कपड़ा और मकान की जरूरत होती है चित्र यह बताते हैं कि गरीब मद्यम वर्गिये और अमीर आदमियों की जिन्दिगियों में पैसा किस तरह आता जाता है कैस्पलो पूरी कहाने बता देता है इस कहाने में यह बताया जाता है कि वह आदमी अपने पैसे का किस तरह इस्तेमाल करता है एक बार पैसा हाथ में आ जाने के बाद वह उस पैसे का क्या करता है मैंने अपनी कहानी अमेरिका के सबसे अमीर वेक्तियों से इसलिए शुरू की ताकि मैं यह बता सकूं कि इतने सारे लोगों की सोच में कहां गलती होती है गल्ती यह होती है कि वे यह मानते हैं कि पैसे से सारी समस्चाइं सुलज जाती है इसलिए जब लोग मुझे फटा फटा मेर बनने के नुक से पूछते हैं तो मैं कांप जाता हूँ या यह है कि उन्हें कहां से शुरू करना चाहिए मैं एकसर सुनता हूँ मैं कर्ज में हूँ इसलिए मुझे और ज़्यादा पैसा कमाना चाहिए परंतु यह देखने में आया है कि ज़्यादा पैसे समझ्चाएं नहीं सुलज़ती है सच कहा जाए तो इससे समझ्चाएं और अधिक बढ़ सकती है पैसा हमारी इंसानी कमजोरियों को अकसर ज़्यादा उबार देता है पैसा अकसर हमारे ऐसे पहलू पर रोस नहीं डालता है जिसके बारे में हम अंजान रहते हैं इसलिए अगर किसी आदमी को अचानक बहुत सी दोलत मिल जाए जैसे पैत्रक संपत्ती, तनखवा में भारी बड़ोतरी या उसके लाटरी लग याई तो पैसा मिलने के कुछ समय बाद ही वह अपने पूराने हाल में पहुन जाता है और कई बार तो उससे भी बुरे हाल में पैसा आपके दिमाग में चल रहे कैस पलो पैटर्न को उजागर करता है अगर यह पैटर्न ऐसा है कि अपनी पूरी कमाई खर्च करना है तो इस बात की बहुत संभावना है कि आपकी आमदनी बढ़ेगी तो आपका खर्च अपने आप बढ़ जाएगा इसलिए यह कावत सही है मूरक और उसके पैसे से शांदार दावते होती है मैंने यह कई बार कहा है कि हम स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि हम सेक्षनिक और व्यवसाइक कावलियत हासिल कर सकें निश्चित रूप से यह दोनों ही मैं तक्वूर्ण है हमारी व्यवसाई काविलियत के कारण ही हम पैसा बनाना सीखते हैं 1960 के दसक में जब मैं हाई स्कूल में था यह माना जाता था कि अगर कोई पढ़ने लिखने में अच्छा है तो वह होना और विद्यार्थी आगे जाकर डोक्टर बनेगा अक्सर उस बच्चे से यह नहीं पूछा जाता था कि क्या वह डोक्टर बनना चाहेगा यह मान लिया जाता था इसका कारण यह है था कि इस दंते में सबसे ज़्यदा पैसा नजर आता था आज डोक्टरों के सामने पैसे के बहुत बड़े संकट हैं जो बगवान नहीं करे किसी और के सामने हो बीमा कंपनिया इस व्यवसाय पर काबू किये हैं सरकार भी दखल दे रही है और अदालतों में मुआउजे के केस दाइर हो रही है इत्यादी आज बच्चे बास्केट वाल स्टार बनना चाते हैं टाइगर बूड्स की तरह गोलफर बनना चाते हैं कम्प्यूटर वी से जग्ये बनना चाते हैं मूवी स्टार, रोक स्टार, ब्यूटी क्वीन या वाल स्ट्रीट पर ट्रेडर बनना चाते हैं इसलिए क्योंकि अब दोलत शोरत और इज़त इन्हीं जगव में हैं इस कारण स्कूल में बच्चों को अच्छा पढ़ने के लिए प्रेरित करना मुस्किल हो गया है वे जानते हैं कि वे अवसाइक सफलता का सेक्षने की सफलता के साथ कोई सीधा समग नहीं है जैसा कभी हुआ करता था चूंकि विद्यार्थियों में स्कूल सोड़ते समय पैसे की कोई समझ नहीं होती है इसलिए करोडों पड़े लिखे लोग अपने कारूबार में तो सफल हो जाते हैं परन्तु बाद में वे पैसे की तंगी से जूशते रहते हैं वे और जदा मेनत करते हैं परन्तु अपने समझ्याओं से जीत नहीं पाते उनकी सिक्षा में कमी यह नहीं है कि उन्हें पैसा कमाना नहीं सिखाया गया है बलकि यह है कि उन्हें पैसा खर्च करने का तरीका नहीं सिखाया गया है पैसा बनाने के बाद उसका किस तरह इस्तेमाल किया जाए और उसे किस तरह संबाला जाए इसे पैसे की समझ गहते हैं पैसा एक बार कमाने के बाद उसका क्या किया जाए इसे अपने पास कितने लंबे समय तक रोका जाए और अपने पैसे से कड़ी मेनत कैसे करवाई जाए ज्यादा तर लोग यह नहीं बता पाते कि उनकी पैसे की तंगी का कारण क्या है एसा इसलिए होता है क्योंकि उनमें कैस्पलो की समझ नहीं होती कोई आदमी बहुत बढ़ा लिका हो सकता है अपने कारोबार में सफल हो सकता है परंतु हो सकता है कि उसमें पैसे की बिल्कुल भी समझ नहीं हो एसे लोग अक्सर जरूरत से ज़्यादा कड़ी मेहनत करते हैं क्योंकि उन्होंने कड़ी मेहनत करना तो सिखा है परन्तु पैसे से अपने लिए कड़ी मेहनत करवाना नहीं सिखा यह कहानी बताती है कि पैसे का सुख बरा सपना किस तरह दुख बरे सपने में बदल जाता है कड़ी मेनत करने वाले लोगों की फिल्मी कहानी एक गिसे पिटे धर्रे पर चलती है हाली में शादी शुदा, खुश, बहुत पड़े लिखे पती बदनी साथ-साथ किराई के मकान में रहने लगते हैं जल्दी उन्हें यह लगने लगता है, कि वे पैसा बचा रहे हैं, क्योंकि दो लोगों के साथ साथ रहने का खरच भी लगबग उतना ही होता है जितना की अकेली आत्मी का। समझ्षा यह है कि जिस अपार्टमेंट में वे रहते हैं वे है छोटा है वे अपने सपनों का खर करीदने के लिए पैसा बचाने लगते हैं ताकि वे बच्चे पैदा कर सके अब उनके पास दो तनक्वाई होती है और वे अपने करियर पर ज्यादा द्यान देने लगते हैं उनकी आमदनी बढ़ने लगती है, जैसे जैसे उनकी आमदनी बढ़ने लगती है, उनके खर्च भी वैसे ही बढ़ने लगते हैं, ज्यादातर लोगों के लिए पहले नंबर का खर्च होता है टेक्स, कई लोग सोचते हैं इंकम टेक्स, परन्तु ज्यादातर लोगों के वुख शाठे साथ फिस्दी के करीब होता है परंटु हकीकत में यह है पंद्रा फिस्दी होता है क्योंकि आपके बोस को भी सोशल सीक्योटी की उतनी रकम मिलानी पड़ती है मुद्दे की बात यहे है कि यहे वहे पैसने है जो आपका बोस में चली गई फिर दाइतों बढ़ने लगते हैं इसे समझाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि हम वापस युवापती बतने की कहानी के तरफ चलें उनकी आमदनी बढ़ने के कारण वे फैसला करते हैं कि अब वे किराय के मकान में नहीं रहेंगे बलकि अपने सपनों का घर करीदेंगे जब वे अपने घर में पहुंच जाते हैं तो उन पर एक नए टेक्स का बोज आ जाता है जिसे प्रोपर्टी टेक्स कहते हैं फिर वो लोग नए कार करीदते हैं नया फरनीचर और नया सामान खरीदते हैं ताकि उनका घर आलिशान लगी अचानक वे अपने फस चुके हैं एक बच्चा भी पैदा हो जाता है वे और कड़ी मेहनत करते हैं पर किरिया फिर दो रही जाती है ज्यादा पैसा आता है उस पर ज्यादा टेक्स लगता है जिसे ब्रेकेट क्रीप्स भी कहा जाता है तभी उनके पास डाक में एक और क्रेडिट कार्ड आ जा कंपनी उन्हें एक बिल कंसालिडेशन लोन देने का आफर देती है क्योंकि उनकी क्रेडिट बहुत अच्छी है कंपनी उन्हें यह भी बताती है कि समझदारी इसे में होगी कि वे अपने उन्ची ब्याजदर पर लिए गए कंजूमर लोन को उनके क्रेडिट कार्ड से चुक कर देते हैं इसके बाद वे रहात की सांस लेते हैं उन्होंने क्रेडिट कार्ड का हिसाप साप कर दिया है अब उन्होंने अपने उब बोगतारेन को हौम मौट केज में बदल दिया है। उनका बुक्तान भी कम हो जाता है क्योंकि उन्हें अपने कर्ज को 30 साल की आसान किस्तों में चुकाना होता है। समझ्या से निपनने का यही स्मार्ट तरीका है। उनके पडोसी आते हैं और उन्हें शोपिंग पर चलने का नियुता देते हैं। मेमोरियल डे की सेल लगी हुए। यही तो मौका है कुछ पैसे बचानेगा। वे आपस में बात करते हैं। वे अपने आपसे कहते हैं। मैं कुछ नहीं खरीदूँगा। मैं तो सिर्प देखने जा रहा हूँ। परंतु अगर कोई चीज जम जाई तो उसे खरीदने की उम्मीद में अपने क्रेडिट कार्ड को ले जाना नहीं भूलते हैं। मैं एक युवा दमपती से हर समय ठकराता हूँ। उनके नाम बदलते रहते हैं। परंतु उनके पैसे की तंगी एक सी ही रहती है। वे मेरी चर्चाओं में यह सुनने के लिए आते हैं कि मैं इस बारे में क्या कहता हूँ। वे मुझसे पूशते हैं क्या आप हमें बता सकते हैं कि और ज़्यादा पैसा कैसे कमाया जाता है। उनकी खर्चे लिए आत्तों ने उन्हें और ज़्यादा कमाने के लिए होती है क्योंकि उन में पैसे की समझ नहीं होती यह समझ्दारी से सोज़चती हैं मेरा एक दोस्त बार बार कर्ज में फसे लोगों को यही सला देता है अगर आपको लगता है कि आपने अपने आपको किसी कड़े में फसा लिया है तो कड़ा कोदना बंद कर दो मेरे डेड़ी बच्पन में हमें बताया करते थे कि जापानी तीन ताक्तों को मानते हैं तलवार की ताकत, रतनों की ताकत और दर्पन की ताकत तलवार हत्यारों की ताकत का परतीक थी अमेरिका ने हत्यारों पर खर्बों डोलर खर्च कर दिये और इसी कारण वह आज विस्व में सबसे ताकत वर्देस है रतन पैसे की ताकत का प्रतीक है इस कावत में कुछ तो सचाई है यह स्वर्णिम नियम याद रखो जिसके पास स्वर्ण है वही नियम बनाता है दरपण आतम ज्यान का प्रतीक है जापानी दंद कता के अंस्वार यह आतम ज्यान इन तिनों में से सबसे कीमती वस्तु थी गरीब और मद्यम वरगिया लोग अक्सर धन की ताकत से नियंत्रित होते हैं वे सुबह सुबह उठकर कड़ी मेनत करने यानि नोकरी करने चले जाते हैं और कुछ से यह तक नहीं पूछते कि क्या एसा करना समझदरी है पैसे की समझ नय होने के कारण ज़्यादातर लोग पैसे की डगावनी ताकत का यह इजाज़त दे देते हैं कि वह उन्हें काबू में कर ले पैसे की ताकत उनके विरोध में इस्तिमाल होती है अगर वे दरपन की ताकत का इस्तिमाल करते तो वे खुछ से यह सवाल पूछते क्या इसमें समझदरी है बहुत बार अपनी अंदरुनी समझदरी पर बरोसा करने के बज़ाए लोग भीड के साथ साथ चलने लगते हैं वे कोई काम इसलिए करते हैं क्योंकि सभी लोग ऐसा करते हैं वे सवाल पूछने के बज़ाए नकल करने लगते हैं अक्सर वे ना समझी के कारण वही दो राते हैं जो उन्हें सिखाया गया है इस तरह के विचार कि आपका घर आपकी सबसे बड़ी पूझी है आपका घर आपका सबसे बड़ा निवेस है अगर आप ज़्यादा करज लेते हैं तो आपको टेक्स में ज़्यादा छूट मिलेगी सुरक्षित नोकरी खोजो गलतियां मत करो खत्रे मत उठाओ एसा कहा जाता है कि ज़्यादातर लोगों के लिए मोच से भी डरावनी चीज होती है भीड के सामने बोलने का डर मनोव एक्यानिक कहते हैं कि ज़्यादातर लोग सारजनिक मंस पर बोलने से इसलिए खत्राते हैं क्योंकि उन्हें यह डर होता है कि उनकी बुराई हो भी सबसे अलग होने का डर या अकेले रह जाने का डर ही वह सबसे बड़ा कारण है जिस वज़े से ज़्यादातर लोग अपनी समश्या हल करने के लिए नई तरीके नहीं ढूनते इसलिए मेरे पड़ेलिके डएड़ी कहा करते थे कि जापानी लोग दरपन की ताकत को सबसे ज़्यादा मेहतो देते थे क्योंकि जब इंसान दरपन में खुद को देखता है तब ही उसे सच्चाई का पता चलता है और ज्यादातर लोग खत्रे मत उठाओ इसलिए कहते हैं क्योंकि वे खुद डरे भी होते हैं यह किसी भी चीज के बारे में कहा जा सकता है जैसे खेल में, संबंदों में, करियर में या धन में इसी समाज से कड़ जाने के डर के कारण लोग लिक पर चलते हैं और समाज की स्विकृत मानेताओं या लोग प्रिय प्रवर्तियों के खिलाप नहीं जाते आपका घर एक संपत्ती है बिल कंसोलिडेशन लोन लो और कर्द से बाहर निकल जाओ कड़ी में इनत करो प्रोमोशन का सवाल है एक दिन में वाइस प्रेजिनेट बन जाओंगा पैसे बचाओ, जब मेरी तनक्वा बढ़ेगी तो मैं एक बड़ा घर खरीद लूँगा म्यूचुल पंड सुरक्षित है टिकल में एल्मो डोल्स अभी स्टोक में नहीं है परन्तु मेरे पास एक डोल रखी है जो दूसरा गराक अब तक लेने नहीं आया है भीड के साथ चलने और पडोशियों के एशो और आम की नकल करने के कारण पैसे की बहुत सी समश्याइं पैदा होती है कई बार हम सभी को दरपड में देखने की जरूरत होती है और हमें अपने डर्ग के बजाए अपनी अंदरुनी समझदरी से सोचना चाहिए जब माईक और मैं सोल आके हुए तो हमें स्कूल में समश्याइं आने लगी थी हम बुरे बच्चे नहीं थे हम केवल अपने आपको भीट से अलग कर रही थे स्कूल के बाद और शनिवार रविवार को हम माईक के डैड़ी के लिए काम करते थे माईक और मैं एक्सर गंटों तक हूँ उसके डैड़ी के पास बैठे रहते थे जब वे अपने बेंकर्स, वकीलों, अकाउंटेंड, ब्रोकर्स, निवेश को मैनेजर और करमचारियों के साथ चर्चा करते थे माईक के डैड़ी ने तेरह साल की उमर में स्कूल छोड़ दिया था अवे पडेली के लोगों को रास्ता दिखा रहे थे उन्हें आदेश और निदेश दे रहे थे उनसे सवाल पूछ रहे थे पडेली के लोग उनकी एक आवाज पर दोड़ी चले आते थे और उनके गुस्षे से डरते थे यह है आदमी कभी भीड के साथ नहीं चला इस आदमी ने खुद की दम पर सोचा और फैसला लिया उन्हें इन सब्दों से चिड़ोती थी हमें इसे इस तरह से इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि सभी लोग इसे इस तरह करते हैं वे नहीं हो सकता से भी बहुत चिड़ते थी अगर आप उनसे कोई काम करवाना चाते थे तो आपको बस इतना ही कहना था मुझे लगता है कि आप इसे नहीं कर सकते माईक और मैंने उनके साथ रहकर जितना सीखा उतना आमने स्कूल में बिताए सालों में कभी नहीं सीखा कालेज में भी नहीं माईक के डैड़ी के पास स्कूल की सिख्षा तो नहीं थी परन्तु उनके पास पैसे की सिख्षा थी और इसी कारण में सफल भी थे वे हमें बार-बार बताया करते थे एक समझदार व्यक्ती अपने से ज़्यादा समझदार लोगों को नोकरी पर रख सकता है इसलिए माईक और मुझे समझदार लोगों की बातें सुनने और उनसे सिखने का लाब मिला परन्तु इसके कारण माईक और मैं दोनों ही उन समझिक मानेताओं के साथ नहीं चल पाई जो हमारे सिख्षक हमें बताते थे और इस वज़े से कई समझें पैदा हो गई जब कोई टीचर कहता था अगर तुम्हें अच्छे नमर नहीं मिलते हैं तो तुम दुनिया में कुछ नहीं कर सकते तो माईक और मैं अपनी बोहें चड़ा लेते थे जब हमें गिसे पिटे ड़ए पर चलने को कहा जाता था और नियमों का अक्षर से पालन करना सिखाया जाता था तो हमें यह लगता था कि स्कूली सिख्षा दरसल रचनात मकता का गलाग उटते थी है हम अमेर ड़ड़ी की यह बात समझने लगे थे कि स्कूलों को इसलिए बनाए गया है ताकि वहाँ अच्छे करमचारी तयार हो ने की अच्छे मालिक कभी कबार माईक या मैं टीजर से पूछते थे कि हम जो पढ़ रहे हैं उनकी असली जिन्दिगे में क्या उप्यों बिता है या यह है कि हमें पैसे के बारे में क्यों नहीं पढ़ाया जाता दूसरे सवाल का अक्सर हमें यह जवाब मिलता था कि पैसा मैं तो बूर नहीं है और अगर हम अच्छे पढ़ाई लिखाई करेंगे तो पैसा अपने आप मिलने लगएगा हम पैसे की ताकत के बारे में जितना ज़्यादा जानते थे अपने सिक्षकों और सैफाटियों से उतना ही दूर होते जाते थे मेरे पढ़ेल के डैड़ी ने कभी मुझे पर अच्छे नंबरों के लिए दवाव नहीं डाला मुझे इस बात पर हैरानी होती है कि उन्होंने इसा क्यों नहीं किया परंतो हम लोगों में पैसे को लेकर अक्सर वाद विवाद होने लगे थे जब मैं 16 साल का हुआ तो मेरी पैसे की बुनियाद मेरे मम्मी डैड़ी से अच्छी हो चुकी थी मैं हिसाब किताब रख सकता था मैं टेक्स अकाउंटेंट्स, कार्पुरेट्स, अटार्नी, बेंकर्स, रियल इस्टेट ब्रोकर्स, निवेश को इत्यादी की बाते सुनता था मेरे डैड़ी सिक्ष्कों की बातें करते थी एक दिन मेरे डैडी मुझे बता रहे थे कि हमारा गर हमारे लिए सबसे बड़ा निवेश क्यों है इस बात को लेकर हम दोनों में बहस हो गई जब मैंने उन्हें यह बताया कि गर हमारे लिए अच्छा निवेश क्यों नहीं है आगे आने वाले चित्र से यह साफ हो जाता है कि अपने अपने गरों को लेकर मेरे अमीर डैडी और मेरे गरीव डैडी के विचारों में कितना अंतर था एक डैडी के इसाफ से उनका गर एक संपत्ती थी जबकि दूसरे डैडी के इसाफ से यह एक दाइत्तो था मुझे याद है मैंने नीचे वाला चित्र खींच कर अपने डेड़ी को कैश फलो की दिशा समझाने की कोशिस की थी मैंने उन्हें यह भी बताया था कि घर के साथ साथ उनसे जुड़ी कुछ दिगार खर्च भी बढ़ जाते हैं एक ज़्यादा बड़े घर का मतलब था और ज़्यादा खर्च और इसका मतलब यह था कि कैश फलो खर्च के कालम से उपर गुजरता रहता था आज ही लोग बाग मुझे इस बात पर बहास करते हैं कि उनका घर समपतिक क्यों नहीं होता मैं जानता हूँ कि बहुत से लोगों के लिए खुद का घर उनका सबसे बड़ा सपना होता है और इसलिए वे इसे अपना सबसे बड़ा निवेस मानते हैं अपने घर के मालिक होने से ज़्यादा अच्छा कुछ भी नहीं है मैं इस लोग प्रियमानयता को देखने का एक और नजरिया सुजाना चाहता हूँ अगर मैं और मेरी पतनी एक ज़्यादा बड़ा और आलिशान मकान खरीदने की बात सोचते हैं तो हम जानते हैं कि यह एक संपत्ती नहीं होगी बलकि एक दाइत्त होगा क्योंकि इससे हमारी जेब से पैसा निकल जाएगा तो यह है रहा मेरा तरक हालनकि ज्यादातर लोग मुझसे सहमत नहीं होगी क्योंकि घर एक भावनात्मक चीज़ होती है और जब पैसे का सवाल आता है तो भावनाई पैसे की समझ को खरा देती है मुझे व्यक्तिकत अनुवा उसे पता है कि पैसा हर फैसले को भावनात्मक बना देता है नमबर एक जब घर की बात आती है तो मैं यह है बताना चाहता हूँ कि ज़्यादातर लोग उस घर की किमत चुकाने के लिए जिन्दगी भर काम करते हैं जिसके वे कभी पूरी तरह मालिक नहीं होते है दूसरे शब्दों में ज़्यादातर लोग एक घर करीदने से कुछ सालों बार दूसरा घर करीदते है और हर बार अपने पहले मकान के लिए जो कर्ज बे लेते हैं उस पर उनके पास हर बार सिर्फ फिर से तीन साल का नया खर्ज होता है नमबर दू हालांकि लोगों को माटगेज पेमेट पर ब्याज के लिए टेक्स में छूट मिलती है पर उन्तूबे अपने दिगर खर्चों के लिए टेक्स के साथ मिलने वाले डालरों का उप्योग करते हैं अपनी माटगेज को पूरी तरह चुकाने के बाद भी नमबर तीन प्रोपर्टी टेक्स मेरी पतनी के में में डेडी को धक्का लगा जब उनके घर का प्रोपर्टी टेक्स एक अजार डॉल्ल परती महा तक पहुंच गया यह तब हुआ जब रिटाइर हो चुके थे और इस बड़ोतरी से उनका रिटाइरमेंट के बाद का बज़ट गड़ बढ़ा गया और उन्हें मजबूरन मकान बदलना पड़ा नमबर चार घर के कीमत हमेशा नहीं बढ़ती मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्होंने अपने घर के लिए कर्ज लिया था उन्हें तस लाग डॉलर से भी ज़्यादा का कर्द चुकाना है पर आज उस घर की कीमत साथ लाग डॉलर से ज़्यादा नहीं है नमबर पांस आपके संपत्ति वाले कॉलम में कोई बढ़ोतरी नहीं होती है अगर एक युवा पति पतने शुरुआत में यह बना पैसा संपत्ति वाले कॉलम में लगाई तो उनके आगे के साल आराम से गुजरेंगे खास कर उस समय जब वे अपने बच्चों को कॉलेज में भेजेंगे इस दोरान उनकी संपत्ति भी बढ़ जाएगी और उनके खर्चें भी आराम से निकलते लगेंगे अकसर ऐसा होता है कि आपका घर आपके बढ़ते हुए खर्च के बुगदान के लिए होम एक्विटी लोन का सालन बन जाता है संक्षेप में अपना घर खरीदने का फैसला बहुत खर्चिला पड़ता है इसके बज़ाई बहतर यह होगा कि जल्दी ही इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियों बना लिया जाए किसी आदमी पर इसका आसर कम से कम तीन तरह से पड़ता है नमबर एक समय की बरवादी क्योंकि इस दोरान दूसरी संपतियों का मुल्य बढ़ गया होता है नमबर दो अतिरिक पूंजी की बरवादी जिसे दुबारा निवेस किया जा सकता था जबकि घर खरीदने के बाद आपको घर से सीधे जुड़े बहुत से खर्चे उठाने पड़ते हैं नमबर तीन शिक्षा की बरवादी अक्सर एसा होता है कि लोग यह मानते हैं कि उनकी संपतिवले कोलम में उनका घर बचतो रिटाइर्मेंट प्लान आते हैं चुकि उनके पास निवेश करने के लिए पैसा नहीं होता इसलिए वे बिल्कुल भी निवेश नहीं करते हैं इस कारण उने निवेश कानुबह कभी नहीं मिल पाता ज्यादातर लोग कभी एक समझदार निवेशक नहीं बन पाते और सबसे बड़िया निवेश सामान्य तोर पर सबसे पहले समझदार निवेशकों को बेचे जाते हैं जो बाद में उन्हें सुरक्षित खेलने वाले लोगों को बेचते हैं मेरे पड़ेली के डेडी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट चुहा दोड में फसे व्यक्ति का सबसे अच्छा उधारन है उनके खर्च हमेशा उनकी आमदनी से ज़्यादा होते थे इसलिए उन्हें संपत्ती में निवेश करने का मोका ही नहीं मिलता था इसका नतीजा यह होता था कि उनके डाइतों जैसे मार्केज और क्रेडिट कार्ड की कर्ज उनकी संपत्ती से कहीं ज़्यादा होते यह चित्र एक अजार सब्दों की तरह एक कहानी बताता है पड़ेल के डेडी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट दूसरी तरफ मेरे अमीर डेडी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट यह दिखाता है कि वे जी जान लगाकर निवेस कर रहे थे और उन्होंने अपने दाइतों को कम से कम रखा था अमीर डेडी का फाइनसियल स्टेटमेंट मेरे अमीर टेड़े के financial statement से यह है भी पता चलता है कि अमीर लोग और ज़्यादा अमीर क्यों बनते हैं संपत्ति वाले कोलम से इतने ज़्यादा अमदनी होती है कि खर्च आराम से चल जाता है और कुछ पैसा बच भी जाता है इस बचे हुए पैसे को एक बार फिर से संपत्ति वाले कालम में दुबारा निवेश कर दिया जाता है संपत्ति वाला कालम बढ़ता जाता है और इससे होने वाली अमदनी भी बढ़ती रहती है नतीजा यह होता है अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते चले जाते हैं देते हैं उनकी मूल आमदनी तनक्वा से होती है और जैसे जैसे उनकी तनक्वा बढ़ती है उनके टेक्स भी बढ़ते जाते हैं इसके साथ ही आमदनी बढ़ने पर उनके खर्च भी बढ़ जाते हैं इसलिए इसे चुहा दोड कहा जाता है ये लोग मानते हैं कि उनका घर उ आज की कर्जदार सोसाइटी दो बाते मानती हैं पहली यह है कि खुद का घर एक निवेस होता है और दूसरी यह है कि तनक्वा बढ़ने पर खर्च भी बढ़ना चाहिए या एक ज्यादा बढ़ा घर खरीद लेना चाहिए बढ़ते वे खर्च के कारण परिवार ज्यादा कर अरज में फस जाते हैं और उन्हें पैसे की और ज्यादा तंगी का सामना करना पड़ता है हालांकि वे अपनी नोक्रियों में लगातार तरक्की कर रही है और उनकी तनक्वा लगातार बढ़ती जा रही है इसे हाई रिस्क लिविंग या बहुत जोखिम बरी जीवन सेलिक कहा जाता है और इसका कारणी यह है कि एसे लोगों में पैसे की समझ नहीं होती 1990 के दसक में नोक्रियों में बारी कटोती जी यह बात पता चली कि मद्यम वर्ग पैसे के मामले में कितना ऐस सुरक्षित है अचानक कंपनी पेंशन प्लान की जगह पर 41 के प्लान आ गए है सोसल सिकेर्टे निश्चित रूप से संकट में है और इसे रेटाइर्मेंट का सारा नहीं बनाया जा सकता मद्यम वर्ग में गवराहट का माहूर पैदा हो गया है आज एक अच्छी बात यह है कि ज़्यादा तर लोग ये बातें समझते हैं और इसलिए उन्होंने म्यूच म्यूचल फंड बनते जा रहे हैं म्यूचल फंड इसलिए लोग प्रिया हुए क्योंकि वे सुरक्षा के प्रतीक हैं और सक्ट म्यूचल फंड खरीदने वाले आदमी नोकरी में टेक्स और मार्केर चुकाने में अपने बच्चों की सिक्षा की फीस के लिए पैसे बचाने में और अपने क्रेडिट कार्ड का इसाब साब करने में बहुत ज्यादा व्यस्त हैं उनके पास इतना समय नहीं है कि वे निवेस करने की कलाश सीख सकें इसलिए वे म्यूचल फंड के मेनेजर की कावलियत पर भरोसा करते हैं चुकि म्यूचल फंड कई तरह के निवेस करत है इसलिए उन्हें ऐसा लगता है कि उनका पैसा जाड़ा सुरक्षित हैं क्योंकि यह टुकडों में बंड गया है यह डाइवर्सिफाइड हो गया है पड़ेल के मद्यमवर्ग का यह समूद म्यूचल फंड ब्रोकर्स और फैनेंसियल प्लानर के डाइवर्सिफाइड हैं उनके सुरक्षित खेलने का असल कारणी यह होता है कि उनके पास पैसे की तंगी होती है उनकी बैलेंस सीट में बैलेंस नहीं होता उनका संपत्ति वाला कॉलम तो खाली रहता है जहां से आमदनी आती है जबकि उनके दाइतों वाला कॉलम पूरा भरा रहता है समान्य तोर पर उनकी आमदनी का इकलोता साधन, उनका वेतन होता है, उनका जीवन वे आपन पूरी तरह से उनके बोस पर निर्वर करता है, और जब सच्मुत जिंदगी में एक बार आने वाला मोका आता है, तो ये लोग उस मोके का फाइदा नहीं उठा पाते, क्योंकि वे इतनी क महत्वण नियम यह है, कि संपत्ती और दाइतों के बीच के अंतर को पैचाना जाए, एक बार आप इसमें फरक समझ लें, इसके बाद आप आमदनी देने वाली संपत्ती खरिदने की लगातार कोशिस करते रहें, यह अमीर बनने की रहा पर चलने का सबसे लोग प्रिया औ इसे करते रहें, और आपका संपत्ती वाला कोलम बढ़ाते रहें, अपने दाइतों और खर्च को कम करने की कोशिस भी करते रहें, इससे पैसा आपके संपत्ती वाले कोलम में आता रहेगा, जल्द ही आपकी संपत्ती वाला कोलम इतना ज्यादा मजबूत हो जाएगा, कि और ज़ादा जोखिम वाले निवेश कर सकेंगे एसे निवेश जिन्में 100 फिजदी से अनंद तक फाइदा हो सकता है एसे निवेश जिन्में 5000 डोलर की रकम जल्दी ही, 10 लाख डोलर या इससे जादा हो जाती है एसे निवेश जने मद्यमवर्ग बहुत जोखिमबरा मानता है निवेश जोखिमबरा नहीं है यह उस व्यक्ति की पैसे की ना समझी है वित्य निरक शर्ता है जो उसे बहुत जोखिमबरा बना देती है अगर आप वही करते हैं जो सभी लोग करते हैं तो आपको यह चित्र मिलेगा एक करमचारी होने के नाति जो घर का मालिक भी है आपकी नोकरी का पैटर्न सामनेते यह होता है नमबर एक आप किसी के लिए काम करते हैं तनकुआ पर काम करने वाले ज़्यादा तर लोग मालिक को या शेर होल्डर्स को ज़्यादा आमिर बना रही है आपकी कोशिशों मेहनत और सफलता से दरसल आपका मालिक सफल होता है और उसके रेटायर्मेंट में मदद मिलती है नमबर दो आप सरकार के लिए काम करते हैं आप इसे देख पाएंगे इसके पहले कि सरकार आपकी तनकुआ मेंसे अपना हिसा ले लेती है ज़्यादा कड़ी मेहनत करके आप सरकार को देने वाले टेक्स में बड़ोतरी करते हैं ज़्यादातर लोग जनवरी से मई तक सिर् तोर पर आपका मोड़केज क्रेडिट काट का कर चुकाना होता है अगर आप सिर्फ ज़्यादा कड़ी मेहनत से काम करते जाएं तो समझा यह है कि तीनों ही मामलों में आपकी ज़्यादा मेहनत से किसी और को ज़्यादा फाइदा होता है आपको यह सीखना चाहिए कि आप को और आपके परिवार को सीधा फाइदा मिल सकता है अगर आप यह फैसला कर भी लें कि आप अपने काम से काम रखेंगे तो फिर आपको यह नहीं पता दोता कि आपके लक्षों को किस तरह से निरदारित किया जाई ज्यादा तर लोग अपने प्रोफेशन को बनाई रखना चाते हैं और अपने तनक्वा के सारे ही संपत्ति बनाना चाते हैं जब उनकी संपत्ति बढ़ती है तो वे किस तरह अपनी सबलता का अंकलन करते हैं कब कोई व्यक्ति यह महसूस करता है कि वह अमीर है कि उसके पास दोलत है संपत्ति और दाइतों की मेरी अपनी परिवास दरसल मैंने इसे बक्मिन्स्टर फूलर नामक व्यक्ति से सिखा है। कुछ लोग उसे नीम हकिम कहते हैं और कई लोग उसे एक जीता जागता जीनियस कहते हैं। सालों पहले सभी वास्तो भी इसलिए हैरान हो गए थे क्योंकि 1961 में उसने जीयोडेसिक डॉम के पेटेंट के लिए आवेदन किया था। और उस आवेदन में फूलर ने दोलत के बारे में भी कुछ कहा था। पहले तो उसका ठेक ठेक मतलब समझ में नहीं आया था। परंतु यानि अगर मैं आज काम करना बंद कर दूँ तो मैं कितने दिनों तक जिन्दा रह सकता हूं। यह नेटवर्थ की तरह नहीं है जो आपकी संपत्ति और दाइतों के बीच का अंतर है। हर व्यक्ति को लगता है कि उसके पास जो सामान है वह बहुत किमती है। परंतो इस प रखी कर लिए है। अलंकि नेट वर्थ में एसी चीजें भी आ जाती है जिन से पैसा नहीं आता। जैसे वह वस्तू जो आपके गैरेज में खड़ी है। दोलत का सिधा सा इसाव यह है कि आपका पैसा कितना पैसा बना रहा है। और इसलिए आप आर्थी ग्रूप से कितन दिनों तक जिंदा रह सकते हैं। दोलत दरसल संपत्ति के कोलम के कैश फलो का दाइत्तों वाले कोलम के साथ तुलना है। एक उधारन ले। यह कहें कि मेरे पास हर महीने में संपत्ति वाले कोलम से एक अजार डालर का कैश फलो है। और मेरा खर्च हर महीने दो अजार डा से मैं कितने दिनों तक जिन्दा रहे सकता हूं अगर हम एक महिने में 30 दिन माल लें तो इस परिवास Administration से 15 दिन तक जिन्दा रहे सकता हूं जब मैं अपने संपस्ति से हर महिंने 2000 डालर का legit Labs हासिल ने लग जाओंगा तो मैं दोलतमद हो जाओ में आधार मेर मेरी better समपत्ति से मुझे जो आमदनी मिलती है वह मेरे मैने बर के खर्च के लिए काफी होती है अगर मैं अपने खर्च को बढ़ाना चाता हूँ तो मुझे इसके पहले अपने समपत्ति से आने वाले कैस्पलों को बढ़ाना होगा यहे ध्यान रखें कि इस बिंदू पर मैं अपनी तनख्वा पर बिल्कुल भी निर्वन नहीं हूँ मैंने संपत्ति वाले कालम को परने में जी तोड़ कोशिश की थी और मैं इसमें सफल भी हुआ था जिसके कारण आज मैं आर्थिक रूप से आजाद हो गया हूँ अगर मैं आज अपने नोगरी छोड़ भी दूँ तो भी मेरी संपत्तियों से इतना कैश्पलो आता रहेगा कि मेरा खर्चा साने से चलता रहेगा मेरा आगला लक्षय यह होगा कि मेरी संपतियों से आने वाले अतिरित कैस्पलों को फिर से संपतियों वाले कालम में निवेस कर दिया जाएगा मेरी संपतियों वाले कालम में जितना ज़्यादा पैसा जाता है मेरा संपत्ती वाला कालम उतना ही बढ़ता रहता है मेरा संपत्ती वाला कालम जीतना ज़्यादा बढ़ता है वहां से उतना ही ज़्यादा कैस्फलो आता है और जब तक मैं अपने खर्च को आने वाले कैस्फलों से कम रखता हूँ तब तक मैं और ज़्यादा अमिर बनता रहूंगा और ध्यान देने वाली बात ये है कि मेरी आमदनी शारिरिक मेनद से नहीं बलकि दूसरे जर्यों से आ रही है जब तक पुनर निवेश की यह परक्रिया चलती रहती है मैं अमीर बनने की रहा पर तेजी से चलता रहूंगा अमीर की असली परिवासा देखने वाले की निगा में होती है आप कभी अत्यदिक अमीर नहीं हो सकते इस आसान सबक को याद रखें अमीर संपत्ति खरीदते हैं गरीब केवल खर्च करते हैं मद्यमवर्ग दाईतों खरीदता है परंतु यह सोचता है कि वह संपत्ति खरीद रहा है तो किस तरह मैंने अपने काम से काम रखा इस सवाल का जवाब क्या है मैक डूनाल्स के मालिक की बातें सुने धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई च्यार की तरफ जो है अपने काम से काम रखो आपका दिन शुब हो रिच डैड पूर डैड अध्याई च्यार अपने काम से काम रखो उन्नीसोचोफर में मैक डूनाल्स के मालिक रे क्रोक से आग्रह किया गया कि वे आस्टेन में टेकसास युनिवेस्टी में एम्बिय की कक्षिया में व्याख्यान दे मेरा एक करीबी दोस्त कीथ कनिंगम वहाँ एम्बिय कर रहा था बहुत अच्छी और प्रेणा डायक चर्चा के बाद कक्षा खतम हो गई और विद्यार्थियों ने रे से पूछा कि क्या वे बियर के लिए उनकी फेवरेट बार में चलेंगे रे तयार हो गई जब सब लोगों के हाथ में बियर आ गई तब रे ने पूछा मेरा असली बिजनेस क्या है हर कोई हंस पड़ा ज़्यादातर एम्बिय विद्यार्थियों को येसा लगा जैसे रे मजाक कर रहे थे किसे ने जबाब नहीं दिया इसलिए रे ने दुबारा येही सवाल कुछा आप लोगों की नजर में मेरा बिजनेस क्या है विद्यार्थि दुबारा हंस दिये और आखिर कर एक बहदूर विद्यार्थियों ने जोर से कहा रे दुनिया में सा कौन है जो ये है नहीं जानता कि आप हैंबर्ग बिजनस में है रे हंस दिये मुझे मालूम था कि आप लोग यही कहेंगे वे एक पल के लिए रुके और इसके बाद उन्होंने कहा लेडिज एंड जेंटलमेंट मैं हैंबर्ग बिजनस में नहीं हूँ मेरा आसली बिजनस है रियल इस्टेट कीथ ने कहा कि रे ने अपने नजरियों को समझाने के लिए काफी समय लिया अपने बिजनस प्लान में रे जानते थे कि बिजनस का मूल लक्षे हेंबर्ग फरंचाइजी बेचना था परन्तु वे कभी भी हर फरंचाइजी की लोकेशन को नहीं भूले वे जानते थे कि रियल इस्टेट और इसकी लोकेशन हर फरंचाइजी की सबलता में सबसे मेत्वपून तक तो है मुलतेव है आदमी जो फरंचाइजी खरीद रहा था और रे कराक के संक्टन की फरंचाइजी चेन का सदश्य बनता था वहे भी उस जमीन के लिए पैसे दे रहा था और उसे खरीद रहा था आज मेकडोनाल्ड दुनिया में रियल इस्टेट का सबसे बड़ा केला मालिक है जिसके पास कैथोलिक चर्च से भी बड़ा ज्यादा रियल इस्टेट है आज मेकडोनाल्ड के पास अमेरिका और दुनिया के दूसरे देसों में सबसे किमती चुराई और नुकड़ हैं कीथ ने कहा कि यह उनके जिन्दगी का बहुत बड़ा सा बकता आज कीथ के पास कार दोने का बिजनस है परंतो उसका असली बिजनस है कार दोने के घरेज के नीचे का रियल इस्टेट फिचल एध्याई के अंद में हमने यह बताया था कि ज्यादातर लोग दूसरों के लिए काम करते हैं बस अपने लिए काम नहीं करते वे पहले तो कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं फिर टेक्स के कारण सरकार के लिए काम करते हैं और आखिर कार बैंक के लिए काम करते हैं जो उनके मार्क गेज का मालिक होता है जब हम छोटे थे तो हमारे आसपास मैक डॉनल्ड का कोई फ्रंचाईज य आउटलेट नहीं था परंदो मेरे अमीरी डेड़ी ने माईक और मुझे वही सबग सिखा दिया जो टेकसास यूनिवेस्टि में रेक राकने सिखाया था यह है अमीरों का रहशे नंबर तीन है रहशे है अपने काम से काम रखो लोगों की जिन्दगी में पैसे की तंगी इसलिए आती है क्योंकि वे अपनी सारी जिन्दगी दूसरों के लिए काम करते रहते हैं कई लोगों के पास तो जिन्दगी भर काम करने के बाद भी अपने लिए कुछ नहीं बच पाता एक बार फिर एक चित्र एक हजार सब्दों के बराबर है यहां एक इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट का चित्र दिया गया है जो रेक राकी सला का सबसे रचा उधारन है हमारी वर्तमान शिक्षा पद्दती आज के युवाओं में अकादमी कुशलताइं विक्षित करूने अच्छे नोकरियां दिलाने के लिए तैयार करती है उनकी जिंदगी उनकी तनक्वाओं के चारों तरफ गूंती है या जैसा पहले बताया जा चुका है उनकी आदमधनी वाले कालम के चारों तरफ और जादा अकादमी कुशलताओं को विक्षित करने के बाद वे अपनी व्यवसाई की युगेताओं को बढ़ाने के लिए और उनसे शिक्षा हासिल करते हैं वे इंजिनियर, वे ग्यानिक, रसोई, पुलिस अबसर, कलाकार, लेखा की द्याती बनने के लिए पढ़ाई करते हैं उनकी व्यवसाई की युगेताओं उन्हें काम करने और पैसा कमाने का मुका देती हैं परंतु द्यान रहे, वे पैसे के लिए काम करते हैं आपके प्रोबेशन और आपके बिजनस में बहुत बढ़ा अंतर है मैं एक सर लोगों से पूशता हूँ, आपका बिजनस क्या है और वे कहते हैं मैं एक बैंकर हूँ फिर मैं उनसे पूशता हूँ क्या वे बैंक के मलिक हैं और समाने ता उनका जवाब होता है नहीं मैं वहाँ काम करता हूँ इस तरह उन्होंने अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस को एक ही समझ लिया है उनका प्रोफेशन एक बैंकर का हो सकता है परन्तु उनका अपना बिजनस कुछ भी नहीं है रेक राक अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस के बीच की अंतर को बहुत अच्छी तरह जानते थे उनका प्रोफेशन हमेशा वही था वे एक सेल्जमेन थे एक समय वे मिल्क शेक के लिए मिक्सर बेशते थे और कुछ ही समय बाद वे हैंबर्ग फरंचाईजी बेशने लगे आलांकि उनका प्रोफेशन हैंबर्ग फरंचाईजी बेशना था परंतु उनका बिजनस आई दिलाने वाले रियल एस्टेट को इकठा करना था स्कूल के साथ एक समस्या यह है कि आप जो विशे पढ़ते हैं आप वही बन जाते हैं उधारण के लिए अगर आप कुकिंग का अध्यान करते हैं तो आप शेप बन जाते हैं अगर आप कानून का अध्यान करते हैं तो आप वकील बन जाते हैं और अगर आप आटो मेकेनिक का देन करते हैं तो आप मेकेनिक बन जाते हैं जो पढ़ा जाई वही बन जाने में गलती यहां होती है कि लोग अपने काम से काम रखना भूल जाते हैं वे अपना सारा जीवन दूसरों के काम पर ध्यान देने में लगा देते हैं और इस तरह उन तरफ गुमता है जो आपकी आमदनी वाले कालम के प्रीपरीत होता है जैसा पहले बताया जा चुका है नमबर एक नियम यह जानना है कि संपत्ति और दाइतों के बीच अंतर होता है और इसलिए हमें संपत्ति ही खरीदना चाहिए अमीर लोग अपने संपत्ति वाले कालम पर ध्यान देते हैं जबकि बाकी सभी लोग बाकी सभी लोग अपने income statement पर ध्यान देते हैं इसलिए हमें यह बहुत सुनने में आता है मुझे ज्यादा तनक्वा की जुरूरत है कास की मुझे promotion मिल जाए मैं एक बार फिर school जाकर कुछ और protection लेने वाला हूँ ताकि मैं बेहतर नोक्री पास कूँ मैं ओर टाइम करने वाला हूँ शायद मुझे कोई part time काम मिल जाए मैं दो सब्ता में नोक्री छोड़ रहा हूँ मुझे एक नई नोक्री मिल गई है जिसमें तनक्वा जा रहा है कई समूओं में ये समझदारी के विचार हैं परन्तु अगर आप रेक राक की बात समझ लेते हैं तो ऐसा करके आप अपने काम से काम नहीं रख रहे हैं ये सबी विचार अपना पूरा ध्यान अमदनी वाले कालम पर केंद्रित की हुए हैं और अगर अतिरिक धन का उप्योग हामदनी बढ़ाने वाली संपतियों को खरीबने में किया जाता है तभी वह आदमी आर्थी ग्रूप से सुरक्षित हो सकता है गरीब और मद्यम वर्ग के ज्यादातर लोग पुरातन पंती होते हैं यानि मैं जोखिम नहीं उठा सकता यानि कि कि जिसे वे अपनी सबसे बड़ी संपति मानते थे यानि कि उनका घर वह उन्हें जिन्दा मार रहा है उनकी घर नमक संपति हर माँ उनकी जेव से पैसे निकलवा रही है उनकी कार उनकी दूसरी संपति उन्हें जिन्दा मार रही थी गैरेज में रखे एक जार डालर में को यादार नहीं बचा था। उनके विचार में जो समपतियां थी पैसे के संकठ के समय में वे उनकी कुछ भी मदद नहीं कर सकती थी। मैं यहह मान कर चल रहा हूं कि हम लिए ज्यादा तरने मकान खरीदने या कार खरीडने के लिए बैंकर से लोन के लिए आवेदन फार्म बरा है नेट वर्थ खंड पर नज़र डालना हमेशा रोचक रहता है यह है रोचक इसलिए होता है क्योंकि इससे हम जान पाते हैं कि बैंकर और अकाउंटिंग में बैंकिंग और अकाउंटिंग में किन चीजों को संपत्या माना जाता है एक दिन कर्ज लेने के लिए मेरी माली आलत बहुत अच्छी नहीं लग रही थी इसलिए मैंने अपने नईव गोल्फ लब, मेरे आर्ट कलेक्शन, पुस्तगें, स्टीरियो, टेलिविजन, अर्मानी सूट्स, कलाई गडियां, जूते और दिगर चीजों को संपत्य वाले कालम में दिखा दिया मेरे लोन के आवेदन को एस शुकार कर दिया गया क्योंकि मेरा बहुत जादा निवेस रियल इस्टेट में था लोन कमेटे को यह पसंद नहीं आया कि मैं अपार्टमेंट हाउसे से इतने ज़्यादा पैसे कमा रहा था वे यह जानना चाते थे मेरे पास एक सामान या नोगरी क्यों नहीं है जिसमें बेतन मिलता हूँ उन्होंने मेरे अर्माने सूट्स, गोल्फ कलब या आर्ट कलेक्शन के बारे में कोई सवाल नहीं की जिन्दगी कई बार कठिन हो जाती है जब आप स्टंडर्ड परफाइल में फिट नहीं होते हैं मैं हर बार चोंग जाता हूँ जब मैं किसी को यह कहते वे सुनता हूँ कि उनकी नेट वर्थ दस लाग डालर है या एक लाग डालर है या एसा ही कोई और आंकड़ा नेट वर्थ के सटीक नहीं होने का एक खास कारण यह है कि जिस पल आप अपने संप्रतियों को बेचना शुरू करते हैं आपकी प्राप्तियों पर टेक्स चुकाना पड़ता है इतने सारे लोग अपने आपको पैसे के इस गहरे संकट में डाल लेते हैं जब उनकी आमदनी कम हो जाती है पैसा जुटाने के लिए वे अपने संप्रतिया बेचते हैं पहले तो उनकी वेक्तिकत संप्थियां शामाने तेय उस मुल्य से बहुत कम में बिखती है जो उनकी बैलेंस सीट में दिखाया गया है या अगर संप्थियों को बेजने से कोई फाइदा होता है तो उस पर टेक्स लगा दिया जाता है तो एक बार फिर सरकार फाइदे में से अपना हिस्सा ले लेती है और इस तरह कर्द से उबरने के लिए जुटाई जाने वाली रकम को कम कर देती है अपने काम से काम रखना शुरू कर दे दिन में नोकरी को करते रहें परन्तु अपने संपतियों को खरीदना भी चालू कर दे एसे दाइतों या वेक्तिकत चीजों से बचें जिनकी कीमत एक बार घर लाने पर कम हो जाई आप जिस क्षण एक नई कार को शोरूम से बाहर निकाल कर ले आते हैं उसकी कीमत 25 फिजदी कम हो जाती है यह सची संपति नहीं है हालांकि आपके बैंकर भी इसे संपति मानते हैं मेरा 400 डालर का नया टाइटेनियम ड्राइवर खरीदे के कुछी मिन्टों बाद 500 डालर मुल्यका हो गया था वेसकों के लिए यही सही है कि वे अपने खर्च कम कर ले अपने डाइतों को गटा ले और मेनत से ठोज संपतियों का आधार बना ले उन युवा लोगों को जिन्होंने अभी घर नहीं छोड़ा है यह ऐसी खाया जाना चाहिए कि संपति और डाइतों के बीच क्या फार्क होता है घर चोड़ने से पहले युने संपति वाले कालम को बनाने की प्रेणा दी जानी चाहिए इसके पहले की वे घर चोड़े शादी करें घर खरी दें, बच्चे पैदा करें खतरना कार्थिक स्थिति में फसें नोकरी को कसकर फकड़े रहें और हर चीज़ को उधार खरी दें मैं बहुत सारे युवदंपतियों को देखता हूँ जो शादी कर लेते हैं और अपने आपको एक ऐसे जाल में फसा लेते हैं जिससे वे अपने नोकरी के बहुत सालों तक कर्द से बाहर नहीं निकल पाते हैं जब आखरी बच्चा घर चोड़ कर चला जाता है तब ज्यादा तर लोगों को यह है एसास होता है कि उन्होंने रिटाइर्मेंट की परियाप तैयारी नहीं की है और वे थोड़ा पैसा अलग रखना शुरू कर देते हैं फिर उनके अबने वम्मी डेडी बीमार हो जाते हैं और उन पर नई जिम मेदरिया आ जाती है मैं तो आपको या आपके बच्चों को किस तरह की संपत्यों के संग्रहन की प्रिणा दे रहा हूँ मेरी दुनिया में असली संपत्या कई तरह की होती है नमबर एक एसी बिजनस जिसमें मेरे होने की जरूरत नहीं हो मैं उनका मालिक जरूर हूँ परन्तु उन्हें दूसरे लोग चलाते हैं अगर मुझे वहाँ काम करना पड़े तो यह बिजनस नहीं होगा यह मेरी नोकरी होगी नमबर दो स्टोप नमबर तीन बांड जैसे संगी पड़कता पे टेंटी द्याती से मिलने वाली रोयरिटी नमबर आठ और एसी हर चीज़ जो कीमती है जो आमजनी देती है और जिसका मुल्य बढ़ जाता है और जिसका बाजार तैयार है जब मैं छोटा था तब मेरे पडेलिके डेडी ने मुझे एक सुरक्षित नोबरी डोनने की सला दी दूसरी तरफ मेरे अमीर डेडी ने मुझे इसी संपतियों को इकठा करने की सला दी जिने मैं पसंद करता था अगर तुम उने पसंद नहीं करते होगी तो तुमें इसका ध्यान नहीं रख पाओगे मैं रियल इस्टेट इसलिए इकठा करता हूँ क्योंकि मुझे इमारतों और जमीन से प्यार है मैं उनके लिए शोपिंग करना भी पसंद करता हूँ मैं सारा दिन उन्हें नियार सकता हूँ जब समश्य होती है तो वे उतनी बुरी नहीं होती कि उनके कारण रियल इस्टेट के लिए मेरा प्यार कम हो जाई एसे लोग जो रियल इस्टेट से नफरत करते हैं उन्हें इसे नहीं खरीदना चाहिए मुझे चोटी कंपनियों के स्टोक से भी प्रेम है कास कर नई कंपनियों के स्टोक से इसका कारण यह है कि मैं इंटर्प्रियोंनर हूँ नए की कोई कॉर्परेट विखती अपने शुरुवाती सालों में मैं बड़े संग्ठनों में काम कर चुका हूँ जैसे कैलिफोर्निया के स्टंडर्ड में यूएस मारीन कार्प्स और जैराक्स कार्प्रेशन में मैंने इंसंग्ठनों में बिताई समय का मजा लिया और मेरे पास कई सुख़ दिया दे हैं परंतु बीतर से मैं कंपनी में काम करने वाला आउट भी नहीं हूँ मुझे कंपनी चालू करना अच्छा लगता है परंतु उन्हें चलाना मुझे उतना अच्छा नहीं लगता इसलिए मैं जो शेयर खरीदता हूँ वहे भी सामाने तया छोटी कंपनियों के होते हैं और कई बार तो मैं कंपनी चालू करता हूँ और उसे सारुजनिक बना देता हूँ नए स्टोक के शेयर में कीमत चमक सकती है और मुझे यह खेल पसंद है कई लोग कम पुंजी वाली कंपनियों से टरते हैं और उन्हें खतरना कहते हैं और वे खतरना कहें भी परंतु खत्रा हमेसा कम हो जाता है अगर आप निवेश से प्रेम करते हैं उसे समझते हैं और खेल को अच्छी तरह से जानते हैं चोटी कमपनियों के साथ मेरी रणनिती यह होती है कि एक साल में अपने शेयर बेश किये जाए दूसरी तरब मेरी स्टिती रियल एस्टेट की रणनिती होती चोटी प्रोपर्टी से शुरू करने की होती है फिर मैं उस चोटी प्रोपर्टी को बेच कर उसे थोड़ी बड़ी प्रोपर्टी ले लेता हूँ और इस तरह अबने फाइदे पर टेक्स चुकाने से बस्ताग रहता हूँ इससे property की value में नाट की अब डोतरी होती है मैं सामान्य तोर पर real estate को 7 साल से कम समय अपने पास रखता हूँ वरसों तक जब मैं marine carbs और जिरेक्स में था तब भी मैंने वही किया जो मेरे अमीर डैडी ने मुझे सिखाया था मैं अपनी दिन की नोगरी करता परन्तु मैं अपने काम से काम भी रखता था मैं अपनी संपति वाले कालम में कुछ ने कुछ करता रहता था मैं real estate और छोटे stocks की खरीद प्रोट भी करता था अमीर डैडी ने हमेशा पैसे की समझ के मैतों पर जोर दिया जितनी अच्छी तरह मैं accounting और cash management को समझ सकता था उतनी ही अच्छी तरह मैं निवेसों का विशलेशन कर सकता था और आखिर कार खुद की company शुरू कर सकता था और उसे सफल बना सकता था जब तक कि कोई पहले से यह सान्य सोच रहा हो मैं किसी को भी अपनी company बनाने के लिए प्रोट साइट नहीं करता मैं जानता हूं कि company चलाने में कितना जंजट होता है और मैं नहीं चाहता कि आप उस जंजट में फसें कई बारे ऐसा भी समय आता है जब लोगों को रोजगार नहीं मिलता और उन के लिए company चालू करना एक समाधान होता है पर अवसर बहुत कम है 10 में से 9 company पांच सालों में लोग जाती है पहले 5 सालों में जो company बची रहती है उन में से भी 10 में से 9 company बाद में बंद हो जाती है तो अगर आपकी पहले से अपनी कमपनी शुरू करने की इच्छा हो तभी मैं इसकी सला दूँगा अन्य था अपने दिन की नोपरी करते रहें और अपना काम से काम रखें जब मैं कहता हूँ कि अपने काम से काम रखें तो मेरा में यह मतलब है कि आप अपनी संपती वाले कालम को ज़्यादा मजबूत बनाते रहें एक बार इसमें एक डालर जाए तो वह कभी बाहर नहीं निकल पाई इसे इस तरह सोचें कि जब एक डालर आपकी संपती वाले कालम में जाता है तो वह आपका करमचारी बन जाता है पैसे के बारे में सबसी अच्छी चीज यह है कि यह हर दिन 24 गंटे काम करता है और इसा पीडियों तक कर सकता है अपनी दिन की नोकरी को चालू रखें एक अच्छे मेहनती करमचारी की तरह काम करें परंतो अपनी संपती वाले कालम को बढ़ाते रहें जब आपका कैश्फलो बढ़ता है तब आप कुछ विलासिता की चीज़ें खरीच सकते हैं इस बारे में एक मैत्वण तक्या यह है कि अमीर लोग विलासिता की चीज़ें सबसे बाद में खरीचते हैं जबकि गरीब और मद्यमर गिये लोग विलासिता की चीज़ें सबसे पहले खरीचते हैं गरीब और मद्यमर गिये लोग अक्सर बड़े घर, हीरे, फर, जोलरी जैसे विलासिता की चीज़ें इसलिए खरीद लेते हैं ताकि वे अमीर दिख सकें वे अमीर दिखते हैं परंत वसल में वे उद्हार के दलदल में गहरे दंस्ते से ले जाते हैं वे लोग जिनके पास पीडियों से पैसा है जो लंबे समय से अमीर हैं वे अपने संपत्ति वाले कालम को सबसे पहले बनाते हैं, फिर संपत्ति वाले कालम से होने वाले आम्दनी उनके लिए विलासिता की चीज़ें खरीड लेती हैं। गरीब और मद्यमर गे लोग अपनी खून पशेने की कमाई और बच्चों की विरासत की कीमत पर विलासिता की चीजें खरीटते हैं सच्ची विलासिता असली संपत्ति में निवेश करने और उसे विक्षित करने का प्रोथ साहन है उधारन के लिए जब मेरी पत्नी और मेरे पास हमारे अपार्टमेंट हाउसे से अतिरिक्ट पैसा आने लगा तो वह बजार गई और अपने लिए मर्सिडेज खरीद लाई इसमें जरा सी भी मेनत या जोखिम्द नहीं था क्योंकि अपार्टमेंट हाउस के कारण उसने कार खरीदी थी परन्तु उसे इसके लिए चार सालों तक इंतजार करना पड़ा जब रियल एस्टेट पोटफोलियो बढ़ रहा था और आखिर गार उसने इतना अतिरिक्ट पैसा दे दिया कि कार खरीदी जा सकती है परन्तु मर्शिडीज की यह विलासिता दरसल एक सचा पुरुसकार है क्योंकि उसने यह सावित कर दिया था कि वह अपनी संपत्ती वाले कालम को सही तरह से बढ़ाना जानती है अब उसके लिए उस कार की किमत सामान्य रूप से खरीदी गई कार से कहीं ज़्यादा है चुके हो या उन्हें सिर्फ एक नए खिलोने की जुरूत हो कर्ज पर विलासिता की चीज़ खरीदने से तेर सवीर वह आदमी उस चीज़ से चिड़ने लगता है क्योंकि उसके कारण जो कर्ज लिया है वह एक बाहर बन गया एक बार आपने अपने बिजनस को बनाने उसमें निवेश करने का समय निकाल लेते हैं तो फिर आप उसमें जादु की जड़ी भुआ सकते हैं जो अमीरोंका सबसे बड़ा रहष्य है यह है रहसे अमीरों को भीड में सबसे आगी रखता है अपने काम से काम रखने का इनाम जो आपको उस रहा पर चलने के लिए मिलता है जिस पर अमीर लोग चलते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई पांच की तरफ जो है टेक्स का इतियास और कॉर्परेशन्स की ताकत आपका दिन शुब होई रिच डेड पूर डेड अध्याई पांच टेक्स का इतियास और कॉर्परेशन्स की ताकत मुझे याद है हमें स्कूल में राबिन हुट सो और उसके सुखी गिरो की कहानी बताई गई थी मेरे स्कूल के टीचर का मानना था यह केविन कोसनर की तरह के एक रोमांटिक हीरो की अद्गत कहानी है जो अमीरों को लुटता था और गरिबों में बांट देता था मेरे अमीर रेडी की नजर में राबिन हुट हीरो नहीं था वे उसे बदमास मानते थे राबिन हुट को गुजरे वे तो लंबा समय गुजर चुका है परंतु उसके अनुनाई आज भी जिन्दा है कितनी बार मैंने लोगों को यह कहते सुना है इसके लिए अमीर लोग पैसे क्यों नहीं देते या अमीरों को और ज़्यादा टेक्स देना चाहिए और उन्हें गरीबों में बांट देना चाहिए राविन हुड का यह विचार कि अमीरों से लेकर गरीबों में बांट दिया जाए गरीब और मद्यम वर्ग के लोगों के लिए सर्वादी कष्ट का कारण है इसी रोविन हुड आदर्स के कारण मद्यम वर्ग पर टेक्स का इतना भारी बोज लदा हुआ है सचाही तो यह है कि अमीरों पर टेक्स लगता ही नहीं है गरीबों की बलाई के लिए जो पैसा लगता है वह मद्यम वर्ग से आता है खास कर शिक्षित और उंची आमदनी वाले वर्ग से टेक्स के बारे में पूरी तरह से समझने के लिए हमें इसकी इतियासिक प्रस्ट गूमी को समझने की जरूरत है हमें टेक्स के इतियास को जानने की जरूरत है हलांकि मेरे पडेल के डैडी सिक्षा के इतियास कमाल का ग्यान रखते थे परन्तु मेरे अमीर डैडी टेक्स के इतियास पर विशे सग्ये थे अमीर डेडी ने माईक और मुझे यह समझाया कि इंग्लेंड और अमेरिका में सब से पहले कोई टेक्स नहीं लगते थे कभी कभार युद का खर्ज उटाने के लिए कुछ समय के लिए टेक्स जरूर लगा करते थे राजा या राश्रबती मुझे से कह भर देता है और हर आदमी उसकी कही बात मान कर अपना सही होग देता है ब्रिटेन में 1799 से 1816 के बीच नेपोलियन से युद के समय टेक्स लगाया गया था और अमेरिका में 1861 से 1865 के बीच हुए सिविल वार के खर्च को जुटाने के लिए टेक्स लगाया गया था 1864 में इंग्लेंड ने इंकम टेक्स को अपने नागरिकों पर स्थाई रूप से लागू कर दिया 1913 में समिधान के 69 सरसोधन के साथ अमेरिका में भी आईकर स्थाई रूप से लागू किया गया एक समय था जब अमेरिकी लोग टेक्स विरोधी हुआ करते थे चाई पर बहुत ज़्यादा टेक्स लगने के कारण ही बोस्टन हार्वर पर पर प्रसीद टी पार्टी की गटना हुई थी जिस से करांतिकारी यूद को ताकत मिली इंग्लैंड और अमेरिका दोनों को इन नियमित इंकम टेक्स के विचार को जनता के गले उतारने में लगवग पचास साल का समय लगा इन एतियासिक दित्यों से हमें यह पता नहीं चल पाता कि दोनों इमामलों में टेक्स शुरू में केवल अमीरों पर लगाए गए थी अमीर डेडी चाहते थे कि माईक और मैं इस बात को कभी नहीं मूले उन्होंने सबस्ट किया कि टेक्स का विचार लोग पर यह बना और उसे ज़्यादतर लोगों ने सिर्फ इसलिए माना क्योंकि उन्हें यह बताया गिया कि टेक्स अमीरों को सजा देने का और मद्यम वर्गतता गरीबों को मदद देने का साधन है इसी कारण जन्ता ने टेक्स कानून के समर्थन में वोड़ दिये और यह वैदानिक बन गया हालांकि इसका मकसद अमीरों को दंड देना है पर अंतु दरसल यह उनी लोगों को दंड देता है जिन्नों ने इसका समर्थन किया था यानि गरीब और मत्यमवर्ग एक बार सरकार ने पैसे का स्वाद चक लिया तो उसकी भूक बढ़ती गई अमीर डैडी ने कहा तुम्हारे डैडी और मैं पूरी तरह विरोद करते हैं वे एक सरकारी ब्यूरुक्रेट हैं और मैं एक पूंजी पती हूँ हमें विपरित व्यवार के कारण पैसे मिलते हैं और हमारी सफलता अलग अलग मावदन्डों पर तोली जाती है उन्हें पैसा खर्च करने और लोगों को काम देने के लिए पैसे दिये जाते हैं वे जितना ज़्यादा खर्च करते हैं और जितने ज़्यादा लोगों को काम परक रखते हैं उनका संगठन उतना ही बड़ा होता जाता है सरकार में जितना बड़ा उनका संगठन होता है उतना ही ज़्यादा सम्मान उन्हें दिया जाता है दूसरी तरफ मेरे संगठन में मैं जितने कम लोगों को रखूँ और जितना कम पैसा खर्च करूँ मेरे प्रिवेसक मेरा उतना ही ज़्यादा सम्मान करते हैं इसलिए मैं सरकारी आदमियों को पसंद नहीं करता हूँ उनके लक्षे बिजनस के ज़्यादातर लोगों से हटकर होते हैं जैसे जैसे सरकार के करमचारी बढ़ते हैं उन्हें तनक्वा देने के लिए उतने ही ज़्यादा टेक्स की जरूरत होती है मेरे पढ़ेले के डेड़ी इस बात में बरोसा करते थे कि सरकार को लोगों की मदद करने चाहिए वे जान अफ कैनेडी से प्रेम करते थे और खासकर प्रीस कार्प्स के विचार से वे इस विचार को इतना ज़्यादा पसंद करते थे कि वे और मेरी माँ दोनों ही प्रीस कार्प्स में के लिए काम करते थे और मलेसिया, थाईलेंड और फिलिपिंस जाने वाले सिम्चे वोगों पर सिक्षित करते थे वे हमेसा आतरीक तनुदान और वजट में बढ़ोतरी की कोसिस करते थे ताकि वे ज़्यादा लोगों को बढ़ती कर सके एसा वेसिक शाइबा की अपनी नोकरी में भी करते रहे और पीस कार्फ में भी, यह है उनका काम था जब मैं दस साल का था, तब से मैं अबने अमीर डेड़ी से यह सुनता आया हूँ कि सरकारी करमजारी आल सी चोरों का गिरो है और मेरे गरीब डेड़ी से मैं यह सुनते आया हूँ कि अमीर लोग लाल्ची और बद्वास होते हैं जिन से सरकार को ज़्यादा टेक्स लेना चाहिए दोनों ही विचारों के प्रक्स में तरक दिये जा सकते हैं मेरे लिए यह बहुत मुश्किल था क्योंकि एक तरफ तो मैं शेहर के सबसे बड़े फुंजी पतियों में से एक के लिए काम करता था और दूसरी तरफ जब मैं घर आता था तो वहां मेरे डेड़ी होते थे जो एक नामी सरकारी नेता थी यह तैय करना आसान नहीं था कि कौन सही बोल रहा है और किस की बात पर मुझे बरोसा करना चाहिए परन्तों जब आप टेक्स के इतियास का अध्यन करते हैं तो एक दिल्चस पहलो सामने आता है जैसा मैंने कहा कि टेक्सों का लागू होना सिर्फ इसलिए संबग हो सका क्योंकि जन्ता राभी नूट के अर्थ सास्त्रे से दान्त में बरोसा करती थी जिसमें अमीरों से लेकर बाकी सब में बाट दिया जाता है समझ्चा यह थी कि सरकार की पैसे की भूक इतनी बढ़ गई कि जल्दी मद्यम वर्ग पर भी टेक्स लगाने की नोग बता दी और वहां से धीरे धीरे टेक्स का बोज नीचे की तरफ आता गया दूसरी तरफ अमीरों नीचे मोके की तरह देखा वे उन्हें नियमों से नहीं खेलते हैं जिन से जन्ता खेलती है जैसा मैंने बताया है अमीर पहले ही कार्पोरेशन के बारे में जानते थे जो पानी के जहाजों के जमाने में लोग प्रिय हुई थे अमीरों ने हर समुंदरी यात्रा की समपर्ती की जोखिम को सीमित करने के लिए कार्पोरेशन का उप्योग किया अमीर लोग हर समुन्दरी यत्रा के लिए पैसा जुटाने के लिए कार्पुरेशन में अपनों पैसा डामते थे फिर ये कार्पुरेशन न्यू वर्ल्ड के घजाने की खोज के लिए नाविकों की बर्ती करता था अगर जहाज डूब जाता तो नाविकों की जान जाती ही परंतो अमीर लोगों के सिर्फ इतना ही नुक्सान होता था कि उनका वहेप पैसा डूब जाता था जो उन्होंने उस समूंदरी यातरा के लिए दिया था आगे आने वाला चितर दर्साता है कि किस तरह कार्पोरेट स्ट्रेक्चर आपके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट के बाहर बैठता है अमीर लोग किस तरह खेल को खेलते हैं कार्पोरेशन के कानूनी डांचे की ताकत का ग्यान ही अमीरों को गरीबों और मद्यों वर्क की तुलना में बहुत ज़्यादा देता है मुझे दो डैडियों ने सिक्षा दी थी जिसमें से एक समाजवादी थे और दूसरे पूंजी पती मुझे जल्दी ये महसूस हुआ कि पूंजी पती में पैसे की ज़्यादा समझ है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के कारण समाजवादी आखिरकार खुद को ही सजा देते है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के कारण समाजवादी जितना जोड लगा ले अमीर लोग उन से जीतने का रास्ता हमेशा डूंड निकलते हैं इसी कारण टेक्सा किरकार मद्य उमर्ग पर लगे अमीरों ने बुद्धी जीवियों को अपने बुद्धी से हरा दिया सिर्फ इस कारण क्योंकि वे पैसे की ताकत को जानते थे और यह विशे स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता अमीर लोगों ने बुद्धी जीवियों को किस तरह हराया एक बार अमीरों से वसोलों का कानून पारिद हुआ तो सरकार की तिजोरी में पैसा आने लगा पहले तो लोग इस बात से खुश हुए यह पैसा सरकारी करमचारियों और अमीरों को दिया जाने लगा सरकारी करमचारियों के पास यह पैसा नोकरियों और पैंशनों के रूप में गया अमीरों के पास यह पैसा उनकी फैक्टरियों के ज़रिये मिले सरकारी कॉंट्रेक्ट से आया सरकार के पास धेर सारे पैसे थे परंतु उस पैसे के मेनेजमेंट की समश्या थी उसमें कोई री सरकूलेशन नहीं था दूसरे सब्दों में सरकारी नेती में अगर आप एक सरकारी ब्यूरोक्रेट हैं तो आप पैसा बचाना पसंद नहीं करते अगर आप अपने लिए आमंटित फंड को खर्च नहीं कर सकते तो आपको अगले बज़ट में उतनी राशिन नहीं मिलेगी और निश्चित रूप से आपको योग्या तो माना ही नहीं जाएगा दूसरी तरफ बिजनस में पैसे बचाने के लिए इनाम मिलता है और ऐसा करने पर आपको काबिल बना जाता है जब बढ़ते हुए सरकारी खर्चों का यह चकर चलता है तो पैसे की मांग बढ़ी और अमीरों से टेक्स वसूलों के विचार में अब कम अमीर लोगों को भी शामिल कर लिया गया और इस तरह सरकार इतनी नीचे आ गई कि वे गरीब और मध्यमर यह लोग भी टेक्स के दाइरे में आ गई जिन्होंनों इसके लिए वोट दिया थे सच्चे पुझी पतियों ने बचने का तरीका खोजने के लिए अपनी ऐसे की समझ का प्रियोग किया वेव कार्परेशनों की सुरुक्षा में चले गई कार्परेशन अमीर लोगों को सुरुक्षा देता है परंतु कई लोग जिन्होंने कभी कार्परेशन नहीं बनाया यह नहीं जानते कि कार्परेशन जैसी कोई चीज नहीं होती कार्पुरेशन के विल एक फाइल का फॉल्डर होता है जिसमें कुछ कानूनी दस्तावेज लगे होती है और जो रज्य सरकार की एजेंसी में दर्ज होकर किसी वकील के आफिस में रखा जाता है यह कोई बड़ी फिल्डिंग नहीं होती जिसके बाहर कार्पुरेशन का नाम लिखा होता है यह कोई फेक्टिय या लोगों को समूवे भी नहीं होता कार्पुरेशन के वले कानूनी दस्तावेज है जो एक ऐसी कानूनी देव बना देता है जिसकी कोई आत्मा नहीं होती अमीरों की संपति एक बार फिर सुरुक्षित हो गी एक बार फिर कार्परेशन का प्रियोग लोगप्रिया हो गया यह स्ताई इंकम टेक्स कानूनों के पारित होने के बाद हुआ क्योंकि कॉर्परेशन के लिए इंकम टेक्स की दर्वियक्तिकत इंकम टेक्स की दर्व से कम है इसके अलावा जैसा पहले बताया जा चुका है कॉर्परेशन दुबारा कुछ खर्च टेक्स चुकाने से पहले किये जा सकते है अमीरों और गरीबों के बेज यह लड़ाई सदियों से चली आ रही है अमीरों से वसूर लोग अमीरों की खमेसा खिलाप रही है यह लड़ाई तब छिटती है जब कानून बनते हैं और यह लड़ाई अनंत काल तक चलती रहती है समझ्या यह है कि जो लोग हारते हैं उनमें समझ की कमी है हारने वाले लोग वे हैं जो हर सुबह उटकर तैयार होते हैं और अपनी नोखरी में कड़ी मेनत करते हैं और उस पर टैक्स देते हैं अगर वे यह समझ पाते कि अमीर लोग किस तरह से पैसे का खेल खेलते हैं तो वे भी इस बीड़ को उसी तरह से खेल सकते हैं फिर वे भी पैसे से आजाद हो सकते हैं और अमीर बन सकते हैं इसलिए मैं हर बार शेयर जाता हूँ जब भी मैं किसी को अपने बच्चे को यह हैसा ला देते हुए सुनता हूँ कि स्कूल जओ ताकि सुरुच्षित नोकरी मिल सके जिस करमचारी में पैसे की समझ नहीं है वह बच्च नहीं सकता चाहे उसकी नोकरी कितनी भी सुरुच्षित क्यों नहीं हो वोसत अमेरिकी वेक्ति आज सरकार के लिए पांच से च्छे महिने तक काम करता है ताकि वह टेक्स चुकाने के लिए पैसा जमा कर सकी मेरे विचार में यह हैसा मैं बहुत ज़दा है आप जितनी ज़्यादा मेनित करते हैं liberty आपको सरकार को उतना ही ज़्यादाट टेक्स देना होता है इसलिए मेरा मानना है कि अमीरों से वसुलों का नारा उन्ही लोगों पर बारी पड़ गया जिनूं ने इसके लिए वोट किया था हर बार लोग अमीरों को सजा देने की कोशिस करते हैं अमीर लोग सचमुच उसका पालन नहीं करते बलकि वे पलट कर वार करते हैं उनके पास पैसा, ताकत और इरादा होता है जिनके दम पर वे चीज़ें को बदल सकते हैं वे सचमुच बैठ कर स्वेच्छा से ज़्यादा टेक्स नहीं चुकाते वे एसे तरीके खोशते हैं जिन से उन पर टेक्स का कम से कम बोश पड़े इसके लिए वे चतूर और स्मार्ट वकीलों तता काउंटेंट्स की सेवाईं लेते हैं और राजनेताओं को मनाते हैं कि वे कानून बदले या कानून ये बचाओं के रास्ते बनाएं जिनके पास परिवर्तन करवाने के लिए जरूरी संसादन होते हैं अमेरिका का टेक्स कानून भी टेक्स बचाने के कई रास्ते प्रदान करता है इसमें से ज्यादातर रास्ते हर एक के लिए खुले हैं परंतु इनका फाइदा सामान्य तोर पर अमीर लोग ही उटाते हैं क्योंकि वे इनकी खोज करते हैं और इसा इसलिए होता है क्योंकि वे अपने काम से काम रखते हैं उधारन के तोर पर लोगप्रिय सब 1031 इंटरनेशनल रेवेन्यू कोड के अनुशेद 1039 का संक्षिप्त रूप है जिससे रियल इस्टेट बेशने वाले को टेक्स चुपाने में देरी करने का मोका मिलता है अगर वह ज़्यादा महेंगे रियल इस्टेट को खरीता है और कीमत की प्रोपर्टी पेज कर उंची कीमत की प्रोपर्टी प्रोपर्टी खरिचते रहते हैं तो आपको तब-तक टेक्स नहीं देना पड़ता जब तक एप उसे नगद हीद रखना चाहें जो लोग कानून दौ़ारा दी गई इन हम्धिक की छूटों का लाब पर लगने देते हैं और बलड डोनेशन की अजाज़त दे देते हैं आज मैं ज़्यादा टैक्स चुकाने वाले या कम छूट लेने वाले लोगों की संख्या से लगातार स्थब्द होता रहता हूं और वे इसा सिर्वे इसलिए करते हैं क्योंकि वे सरकार से डरते हैं और मैं सब पता है परन्तु जनवरी से लेकर मई के पहले पकवाड़े तक सरकार के लिए काम करना एक बहुत बड़ी कीमत है जो हम टैक्स के डर के कान चुकाते हैं मेरे गरीब डैडी ने कभी पलटू कर वार नहीं किया मेरे अमीर डैडी ने भी ऐसा नहीं किया उन्होंने केवल खेल को चतुराई से खेला और उन्होंने इसा कॉर्परेशन के बाद हम से किया जो हमेरों का सबसे बड़ा रैश्य है अमेर डैडी से मेरा पहला सिखा गया सबक आपको याद होगा मैं नो साल का बच्चा था और मुझे उसके बात करने के लिए बहुत समय तक इंतजार कर पढ़ता था मैं अक्सर उनके आफिस में बैठकर उनका इंतजार करता था वे जान बूज कर मुझे नजर अंदाज करते रहते थे वे चाते थे कि मैं उनकी ताकत को पहचानू और एक दिन खुद भी उतना ही ताकत वर बनता जाओं जितने भी समय तक मैंने उनके मार्क द सही ग्यान की जरूरत होती है उस ग्यान के बिना संसार आपको इदर उतर धक्य मारता रहता है अमीर टेड़ी हमेशा माइक और मुझे यह याद दिलाते कि सबसे ज़्यादा रावना वेक्ति बोस या सुपरवाजर नहीं होता बलकि टेक्समेन होता है अगर आप उसे मोका देते हैं तो टेक्समेन हमेसा आप से ज़़ादा से ज़़ादा वसूद करसा है पैसा मेरे लिए काम करें मैं पैसे के लिए काम मैं गर पहला सबक दरसल अपक्रताम क्याल देड़ा करते हैं एक बार हमें हमारे लिए काम करने वाले पैसे की ताकत आग्यान हो जाए तो पार हमें पैसे के लिए आसे स्माइट हो जाना चाहिए और हमें डराने वाले लोगों से निपटने का रास्ता ढूनना चाहिए इसके लिए आपके पास कानून की समझ होनी चाहिए और इस बात के भी कि सिस्टम कैसे काम करता है अगर आप अग्यानी है तो आपको आसानी से डराया जा सकता है अगर आप जानते हैं कि आप क्या बात कर रहे हैं तो आपके पास बजने का मुका है यहाँ इसलिए हमी डेड़ी स्मार्ट टेक्स का काउंटेंट्स और वकिलों को इतना ज़दा वेतन देते थे वकिलों को वेतन देना सरकार को टेक्स देने से सस्ता था मेरे लिए उनका सरवसरे सबक था स्मार्ट बनो ताकि तुम्हें इधर उदर धख्के ने दिये जा सकी और मैंने जिंदगी बरी से अपनाया है वे काणून जानते थे क्योंकि वे काणून का आदर करते थे वे कानून जानते हैं कि नए जानना बहुत महेंगा थाबित हो सकता था अगर आप जानते हैं कि आप सही हैं तो आप किसी से भी उलजने से नहीं डरेंगी चाहिए आपका मुखावला रोबिनोड और उसके गिरों से ही क्यों नहीं हो जाएगी मेरे पढ़ेली के डैडी मुझे हमेसा प्रोटसाइद करते थे कि मैं किसी बड़े अच्छे कोर्परेशन में बड़ी असी नोपरी ढूंड लो वे मुझे हमेसा उन अच्छाईयों के बारे में बताते थे जो कार्परेट सीडी पर चड़ने से आसिल की जा सकती थे वे यह नहीं समझ पाते थे कि कोर्परेट नियुक्ता से मिलने वाले वेतन के चेक पर पूरी तरह निर्वर रहने से मैं एक एसी दुधारूगाई बन जाता जिसे दुभा जा सकता था जब मैंने अपने अमीर डैडी को अपने डैडी की सलाव बताई तो वेकेवल हंसे उन्होंने सिर्फ यही कहा सीडी के मालिक ही क्योंने बना जाई बच्पन में मुझे यह समझ में नहीं आया था कि अपने कॉर्कॉरेशन के मालिक होने से अमीर डैडी का क्या मतलब था यह एक ऐसा विचार था जो असंबव और डरावना लग रहा था हलांकि मैं इस विचार से रोमान्चित था परन्तो मेरी कम उमर में इस अमवना पर विचार ही नहीं कर पा रहा था कि ऐवे ऐसक लोग किसी दिन मेरी कमपनी में काम करने लगें मुद्दे की बात यह है कि अगर अमीर डैडी नहीं होते तो मैं अपने पड़े लिके डैडी के सलाका पालन कर रहा हुता अमीर डैडी ने बार बार याद दिलाने की कारण ही मेरे अपने कॉर्परेशन का विचार जीवित रहा और यह मुझे एक रापर चलाता रहा जब मैं पंद्रा या सौला साल का था तो मैं जानता था कि मैं उस रापर नहीं चलने वाला जो मेरे पड़ेले के टैडी ने बताई है मैं नहीं जानता था कि मैं इसा किस तरह करूँगा परन्तु मैंने दरड निश्चे कर लिया था कि मैं भीट के साथ नहीं चलूँगा और उस दिसा में नहीं जाँगा जिस तरफ मेरे सैपरटी जा रही है इस फैसले ने मेरी जिन्दगी बदल दी जब तक मैं 25 साल का हुआ तब तक अमीर डैडी की सला मुझे पूरी तरह समझ में नहीं आई थी मैंने हाल ही में मेरिन काप शोड़ी थी और जेरक्स के लिए काम कर चुरा था मुझे बहुत पैसा मिल रहा था परंतु हर बार जब भी मैं अपनी धंखवा के चेक को देखता था तो मुझे हमेशा नेराशा हुथी थी कुटोटी बहुत ज़्यादा थी और जितना ज़्यादा मैं काम करता था कुटोटीयां उतनी ही ज़्यादा हुती थी जब मैं ज़्यादा सफल honne लगा 1934 में जराक्स के करमचारी के रूप में ही मैंने अपना पहला कॉर्परेशन बनाया और अपने काम से काम रखना शुरू कर दिया पहले से ही मेरे संपती वाले कालम में खुछ संपतिया मौशूद थी परन्तों अब मैंने ठान लिया था कि उन्हें जदा बढ़ाया जाए पहलता यह नुबव करते हैं कि अगर करमचारी अपने काम से काम रखे तो यह उनके बिजनस के लिए बुरा होता है मुझे विश्वास है कि यहसा कुछ लोगों के साथ हो सकता है परन्तों मेरे साथ ऐसा नहीं था एक बार मैंने अपने काम से काम रखने के ठान ली और अपने संपतियां बढ़ाना चालू कर दिया तो मैं एक बेहतर करमचारी बन गया मेरे पास अब एक लक्षा था मैं सुगह जल्दी आ जाता था और मेहनत से काम करता और इस तरह ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाता था ताकि मैं उसे रियल स्टेट में निवेस कर सबू हवाई में उसक मैं कीमते तेजी से बढ़ रही थी और वहाँ किसमत चमकाई जा सकती थी जितना ही ज़्यादा मुझे यह लगा कि वहाँ निवेस की सम्भावनाई है उतनी ज़्यादा जेराक्स मेशीने मैंने बेची मैंने जितनी ज़्यादा मेशीने बेची मुझे उतना ही ज़्यादा पैसा मिला और हाँ मेरी तनख्वा के चेक से उतनी ही ज़्यादा क्टोटिया हुई यह परेणा दाइक था मैं करमचारी होने के जाल से बाहर निकलना जाता था और इसलिए मैं कम मेहनत करने के बज़ाई ज़्यादा कड़ी मेहनत करता था 1978 तक मैं सेल्ज में चोटे के पांच लोगों में से एक था प्राइन नमबर वन मैं चुहा दोड़ से बहुत जल्दी बाहर निकलने के लिए भिताव था तीन साल से भी कम समय में मैं जेरक्स की तुलना में अपने छोटे से कर्परेशन से कहीं ज़्यादा कमा रहा था जबकि मेरा कर्परेशन रियल इस्टेट में निवेश करने वाली कमपनी थी और वह है पैसा जो मैं अपने कॉर्परेशन से अपने संपती वाले कालम में बना रहा था वह है पैसा मेरे लिए काम कर रहा था मुझे कोपियर बेशने के लिए धरवाजे खटखटाने के जरूरत नहीं थी अमीर डैड़ी की सला में मुझे ज़्यादा समझधरी दिख रही थी यानि कि मेरे प्रोपर्टी से आने वाला कैस्पलो इतना ज़्यादा हो गया कि मेरी कंपनी ने मेरे लिए पहली कार खरीद थी जरा इसके लोगों को लगा कि मैं अपने कमिशन बेज रहा हूँ पर तुमें इसा मैं नहीं कर रहा था मैं अपने कमिशन को संपतियों वाले कालम में निवेश कर रहा था मेरा पैसा और ज़्यादा पैसा कमाने के लिए कड़ी मेनत कर रहा था मेरी संपतियों वाले कालम का हर डोलर एक बड़ी अकरमचारी था जिसकी कड़ी मेनत के कारण और जादा करमचारी तयार होते थे और वे सब मिलकर अपने बोस को एक नई कार्टोपे के रूप में दे रहते थे और वह भी टेक्स चुकाने के पहले मैंने जेराक्स के लिए जादा कड़ी मेनत करना चालू कर दिया मेरी युजना सही तरह से चल रही थी और मेरी कार इसका जीता जाकता सबूत थी अपने अमीर डेडी से सीके गए सबक के खारण उस चुहादोड मिथक से बाहर निकलने में सफल हो सका था और कम उमर में ये एक नियुकता पन गया ये है पैसे की समझ से ही कुछ संबग हुआ था इस वीतिय ग्यान के बिना जिसे मैं फाइननसियल आईक्यू को हूँगा आर्थिक सवतंदता के मेरी रहा में बहुत ज़़ा मुस्कले आई होती अब मैं फाइननसियल सेमिनारों में दूसरों को इस आसा के साथ सिखाता हूँ ताकि मैं उनके साथ अपना गयान बाढ़ सकूँ जब भी मैं लेक्चर देता हूँ तो मैं लोगों को यह याद दिलाता हूँ कि फाइननसियल आईक्यू विसे सग्यता के चार बड़े शक्षेत्रों से आने वाले ग्यान से बनता है नमबर एक है अकाउंटिंग जिसे मैं फाइनांसियल साक्षता कहता हूँ अगर आप सामराज्य बनाना चाते हैं तो यह बहुत महतुप उन्दक्षता है आप जितने ज़्यादा धन के लिए जिम्मेदार होंगी उतनी ही ज़्यादा सुक्षमता की जरूरत होगी नहीं तो आपका सामराज्य बनास के पत्तों के महल की तरह डह जाएगा यह बाई मस्तिस्का पहलुए जिसमें बनन या सुक्षमता जरूरी है फाइनेंशियल साक्षाता वह यह ज़्यादा है जिसके साहरे फाइनेंशियल स्टेटमेट्स को पढ़ा और समझा जा सकता है इस यह ज़्यादा से आप किसी भी विवस्टाई की कमजोरी और मजबुतियों को पैचान सकते है नमबर दो है निवेस जिसे मैं पैसे से पैसे बनाने का विज्यान कहता हूँ इसमें तकनिकों, रन नीतियों और फार्मूलों की जरूरत होती है यह मस्तिस्क का दायां पहलू है यानि रचनात्मक पहलू नमबर तीन है बाजार की समझ मांग और पूर्ति का विज्यान बाजार के तकनिकी पैलों को जानने की जरूरत है जो कि बावनाओ द्वारसंसालित होता है 1996 में क्रिसमस के दोरान टिकल मी एलमो डॉल का परकर्ण भी तकनिकी या बावनाओ द्वारसंसालित बाजार का उधरन है बाजार का दूसरा था तो निवेस की मूलगूत या आर्थिक समझ है क्या किसी निवेस में समझदारी है या वर्तमान बाजार की परिस्तितियों के हिसाब से ऐसा करना ना समझी है कई लोग यह सोचते हैं कि बाजार को समझना या निवेस की अफ़दाराई बच्चों को समझ में नहीं आएगी क्योंकि वे जटिल होती है वे यह नहीं देख पाते कि बच्चे इन विशों को अनुपूती से समझ लेते हैं जो लोग एलम और दोल से परिचित नहीं होंगे उनके लिए है एक सिसस स्ट्रीट करेक्टर थी जिसे क्रिस्मस से पहले बच्चों में कूप पर्चारिट किया गया था लगवक सभी बच्चे इसे खरीदना चाते थे और अपनी क्रिस्मस की सुची में उन्होंने इसे सबसे उपर रखा था परंतो क्रिस्मस के लिए इसका विग्यापन करने के बाद जब यह बादार से गायब हो गई तो कई लोग यह सोचने लगे कि कहीं कंपनी ने चानबूज़ कर तो इसे बादार से गायब नहीं कर दिया है इसके मांग बहुत ज़ादा थी और पूरती बहुत कम इसलिए बादार में बगदर और हर बड़ी का माओ तक बन गया स्टोर्स में जब खरीदने के लिए कोई डोल नहीं बची तो दुकानदारों और दूसरे किलोने वालों में इसमें मुनाफ़ा कमाने का मुखा देखा जिनें डोल नहीं मिल पाई थी वे दुरवाग्या साली ममी डेडी क्रिस्मस के लिए कोई दूसरा किलोना करीदने के लिए मजबूर हो गई टिकल मी एलमोंडोल की एव इस वसने लोग पर रता मेरी समझे में नहीं आई परन्तु यह मांग और पूर्ति के अत्सास्तर का बड़िया उधारन है यही बात स्टोक, मॉन्ट, रियलिस्टेट और बेस्वाल कार्ड बाजारों पर लगू होती है नमबर चार है कानून उधारन के तोर पर अकाउंटिंग, निवेस और बाजारों की तक्निकी दक्स तागे सारे कार्पुरेशन का परियोग, इस पोटक पुरदी परदान कर सकता है कोई भी आदमें जिसे कोर्पुरेशन दवारा दिये जाने वाले टेक्स फाइदों और सुरक्षागा ग्यान हो, वह बहुत ज़्यादा तेजी से तरक्की कर सकता है और अमीर बनता है जो किसी करमचारी या छोटे बिजनस के मालिक के लिए संबव नहीं है उसमें उतना ही अंतर है, जितना पैदल चलने वाले और उड़ने वाले में होता है यह अंतर बहुत च्यादा हो जाता है, जब हम इसे दिर्ग कालिन संपक्ति के संदर्व में देखते हैं नमबर एक है टेक्स लाव एक कार्परेशन कई ऐसी चीजें पर कर सकता है, जो एक आदमी नहीं कर सकता जैसे की यह टेक्स देने से पहले खर्च कर सकता है यह विशे सग्याता का एक एस अक्षेत्र है, जो बहुत रोमान्चक है परन्तों इसमें अंदर गुषना तब तक जुरूरी नहीं, जब तक कि आपका बिजनेस या संपती बहुत बड़ी नहीं हो करमचारी कमाते हैं और टेक्स चुकाते हैं और फिर वो बचाता है और फिर वो बचता है, उससे अबना खर्च चलाते है एक कर्परेशन कमाता है, जितना खर्च कर सकता है, करता है और फिर बची हुई रकम पर टेक्स चुकाता है यह अमीरों द्वारा इस्तेमाल किये जाने वाला सबसे बड़ा कानूनी बचाओ का रास्ता है उन्हें बनाना आसान है और बहुत ज़्यादा महिंगा नहीं है बसरते कि आपके पास अपने खुद के निवेस हो, जो अच्छा कैस्वलो दे रहे हो उधारन के तोर पर अपने कॉर्परेशन का फाइदा यह है गूमने जाने का कारेकरम हावाई में बोर्ड मीटिंग बन जाता है कार का बुटान, भीमा, रिपेर, रित्यादी कंपनी खर्च में डाल दिये जाते हैं हेल्ट कलब की सबसेता भी कंपनी खर्च है ज़्यादा तर रेस्टोरेंट, डीनर भी अंसिक भी है और भी ये से बहुत से खर्च हैं जो टेक्स चुपाने के पहले किये जाते हैं हम एक कानूनी समाज में रहे रहे हैं हर आदमी आपसे फाइदा चाता है अमीर लोग अपने क्रेडिटर से अपनी ज़्यादातर संपती को चुपाने के लिए कोर्पोरेशन्स और ट्रस्ट का सारा लेते हैं जब भी कोई किसी अमीर आदमी पर दावा ठोकता है तो उसे यह पता चलता है कि ये कानूनी कावच से गिरा हुआ है और दरसल उस अमीर आदमी के पास कोई संपती है ही नहीं वे हर चीज पर नियंतर्ण रखते हैं परन्तु वे किसी चीज के मालिक नहीं होते गरीब और मद्य वर ये लोग हर चीज के मालिक बनने की कोशिस करते हैं और इसलिए जब उन पर दावाट होगा जाता है तो वे सरकार या अपने साथ ही नागरिकों के हाथों अपनी संपत्ति खो बैठते हैं उन्होंने रावे नूट के कानी से यह सिखा है कि आमीरों से वसुलो, गरिबों में बाढ़ दो इस पूस्तक का लक्षा यह नहीं है कि कार्परेशन बनाने का तरीका बताया जाए परंतु मैं कहूंगा कि अगर आपके पास किसी तरह की वैद संपतियों हो तो आप जितनी जल्दी हो सगे कार्परेशन द्वारा दिये जाने वाले फाइदों और सुरक्षा के बारे में ज़्यादा जान ले इस विशे पर कई पुस्तकें लेखी गई है जो इन फाइदों के बारे में पिस्तार से बताती है और कॉर्परेशन बनाने के लिए जरूरी सीडियों को भी समझाती है एक पुस्तक खास तोर पर बहुत अच्छी है जिसका सिरसक है इंक एंड ग्रोरिच यह पुस्तक कॉर्परेशन की ताकत का बखुबी बर्मन करती है फाइनेंसियल आईक्यू दरसल कई कुसलताओं और गुनों का मेल है मैं तो यही कहूंगा कि यह उपर बताए गई चार तकनिकी दक्सताओं का समया वेसा है जो मूलबूथ फाइनेंसियल ग्यान का अधार है अगर आप बहुत ज़्यादा पैसा कमाना चाते हैं तो इन दक्सताओं के समय वेसे आपका फाइनेंसियल ग्यान बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा आपकी महत्वण फाइनेंसियल रणने इते के लिए हम आपकी संपतियों के चारों तरफ कोर्परेशन का कवच लपेटने की बहुत ज़्यादा सला देते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई 6 की तरफ जो है अमीर लोग पैसे का आविश्कार करते हैं आपका दिन शुब हूँ रिच डेड पूर डेड अध्याई 6 अमीर लोग पैसे का आविश्कार करते हैं पिछली रात मैंने लिखना बंद किया और एलेक्जेंडर वग्राहम बेल के जीवन पर आधारित एक टीवी कारिग्रम देखा बेल ने टेलिफोन का पेटेंट करवाया था और उनकी नई खोज की बहुत मांग थी चुकि उन्हें एक बड़ी कंपणी की जुरूरत थी इसलिए वे उस समय की नामी कंपणी वेस्टर्न यूनियन के पास गे और उनसे कहा कि वे उनका पेटेंट और उनकी छोटी सी कंपणी को खरीद ले वे पूरे पैकेज के एक लाग डालर साते थे वेस्टर्न यूनियन के अजेक्स ने यह सुनते ही तियोरियन से डाली और परस्ताओ को यह कहकर ठुगरा दिया कि मांगी जाने वाली कीमत बहुत ज़्यादा है बाकी इतियास है अर्बो डालर के उध्योग का जनव हुआ और एटी एंटी का जनव हुआ अलेकजेंडर ग्राहम बिल की कहानी खत्मोने के बाद श्याम के समाचार आ रहे थे समाचारों में एक स्थानिय कंपनी के स्टोक में कटोती के बारे में एक ख़बर थी करमचारी नाराज थे और शिकायट कर रही थे कि कंपनी के मालिक जाज़तिया कर रही है हेक्टरी के सामने एक 45 साल का नोपरी से निकला गया मैनेजर अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ खड़ा था और सुरुक्षागाडों से अंदर जाने की इजाज़त मांग रहा था ताकि वेमालिकों से यह बिंती कर सके कि उन्हें नोपरी से निकला जाए उसने हाली में एक मकान खरीदा था और उसे डर था कि उसे मकान बेचना पड़ेगा कैमरा उसके अनुने विने पर नजरें गड़ाए था और पूरी दुनिया देख रही थी यह कहने की जुरूरत नहीं कि इसने मेरा ध्यान खींच लिया मैं 1984 से व्यवसाइग रूप से पड़ा रहा हूँ यह एक बहुत अच्छा नुबव और पूरुसकार रहा है यह एक विचलित करने वाला काम भी है क्योंकि मैंने हजारों बच्चों को पड़ाया है और मैंने सभी में एक बात देखी है जिसमें मैं भी शामिलू हम में बहुत ज़्यादा संभावना ही होती है और हमें प्रकरतिन ने बहुत से उपार दिये होते हैं परंतु जो चीज हम सभी को पीछे दकेलती है वह है कुद के बारे में शंका तकनिकी जानकारी की कमी के कारण हम पीछे नहीं रहते बलकि आता हूं विस्वास की कमी के कारण पीछे रहते हैं कई लोगों पर इसका असर ज़्यादा होता है एक बार हम स्कूल छोड़ देते हैं कालेज डिगरी के होने या अच्छे नमर आने का कोई खास मेहतव नहीं होता सेक्षन एक माहूल के बाहर असली जिन्दगी में अच्छे नमरों से ज़्यादा मैत्वपून चीज़ की जरूरत होती है इसे गड्स बहदुरी चाला की साहस परतिबा जोखिम लेने की खिशमता इत्यादी के नाम से पुकारा जाता है यह तत्त्त साहे इसे किसी भी नाम से बुकारा जाए पुल मिलाकर हमारे विश्यवर स्कूल के नमरों से ज़्यादा असर डालता है हम सभी के बीतर एक बाहदुर्पूती बासाली और जोखिम लेने वाला चरितर मौजूद होता है परंदो हम सभी के बीतर चरितर का एक दूसरा फैलू भी होता है जो अपने गुपने टेकर जरूर पढ़ने पर भीग भी मान सकता है मेरिन काप्स के पाइलेट के रूप में वियतनाम में एक साल रहने के बाद मुझे अपने वीतर चुपए इन दोनों चरितरों के बारे में अंतरंग जानकारी मिली दोनों में से किसी को भी बुरा नहीं कहा जा सकता परंदो एक अध्यापक के रूप में मैंने यह जाना की व्यक्ति की पृतिबा के सबसे बड़े ही दुश्मन है बहुत ज्यादा डर और खुद की इक्षमताओं के बारे में शंका यह देखकर मुझे दुख होता था कि कई विद्यारती जवाब जानते थे परंदों में जवाब देने की हिम्मत नहीं थी असली जिन्दगी में स्मार्ट लोग आगे नहीं बढ़ पाते बहादूर लोग आगे बढ़ जाते हैं मेरे अपने अनुभव में आपके फाइननसियल जीनियस के लिए तकने की ग्यान में जरूरी है और साहस भी अगर आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है तो आपकी पृतिबा का दमन होता है मेरी कक्षाओं में में विद्यार्थियों को बहुत प्रेरित करता हूँ कि वे खत्रे लेना सीखें बहादूर बने और अपने पृतिबा के द्वारा अपने डर को ताकत और चतुराई में बदल ले उस लोगों के लिए ऐसे डांत काम करता है जबकि कईयों को यह डराम ना लगता है मैंने यह भी जाना है कि ज्यादा तर लोग पैसे के बारे में बहुत सुरुक्षिक खेल खेलना पसंद करते हैं मैंने ऐसे सवाल भी सुने है जोखिम क्यों लिए जाए अपने फाइनन्सियल आईक्यों को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाए जाए मैं पैसे की समझ क्यों विक्सित करूँ और मैं जवाब जानता हूँ केवल इसलिए तकि आपके पास ज़ना विकल्प हो हमारे आगे बहुत से परिवतन खड़े हैं जिस तरह मैंने इस अध्याए के शुरू में युवाव इसका अलेकजेंडर ग्राहम बेल की कहनी बताई थी आगे आने वाले सालों में उनकी तरह के कई और लोग होंगे बिल गेट्स की तरह के सेंकड़ों लोग होंगे और दुनिया भर में हर साल माइक्रोसोफ जैसे बहुत सी अत्यदिक सफल कमपनियां बनेंगी और दिवालिया पन कमपनी बंध होने स्टाफ निकालने की बहुत सी घटना ही होगी तो आपको फाइनन्सियल आईक्यू विक्षित करने की जंजट में क्यों पढ़ना चाहिए इसका जवाब कोई और नहीं दे सकता आप खुद दे सकते हैं परन्तु मैं आपको बता दूँ कि मैं इसा क्यों करता हूँ मैं इसलिए इसा करता हूँ क्योंकि आज का यूग सबसे ज़्यदा रोमान्स कारी यूग है मैं चाहता हूँ कि मैं परियोरतन से डलने के बजाए उसका स्वागत करूँ मैं चाहता हूँ कि मैं लाकों करोणों बनाने के बारे में रोमांचित रहूँ ने की सिर्फ अपनी तनखा बढ़ाने के बारे में आज का यूग सरवादिक रोमांच कारी समय है जो दुनिया के इतियास में अबुत्पुरू है कई फीडियों के बाद लोग इस यूग याद करते हुए यह कहेंगे कि यह कितना ज्यादा रोमांच कारी रहा होगा इसे पुराने की मोत नए का जनम का यूग कहा जाएगा इस यूग में बहुत उतल उतल थी और रोमांच भी था तो अपने फाइनन्सियल आईक्यों को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाई जाएगी क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप ज़्यादा अमीर हो जाएगी और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आगे आने वाल पहले जमीन ही संपत्ती थी इसलिए जिस आदमे के पास जमीन थी उसके पास संपत्ती थी फिर फैक्टरियां आई फुद बादन शुरू हुआ और अमेरिका में अपना दबदबा बना लिया उद्ध्यों पती के पास संपत्ती आ गई आज सूचना का यूब है इसलिए ज चीमा और ताइरों में नहीं बाला जा सकता जिस तरह जमीन और फेक्टरियों को बाला जा सकता था परिवरतन ज्यादा तेज और ज्यादा नटकिये होंगे नई करोड़कुती होगी सख्या में नटकिया बडोत्री होगी ऐसे भी लोग होंगे जो पीछे छूड़ जाएंग चीजे उनके हिसाब से हो वे परिवर्तन का विरोध करते हैं मैं एसे लोगों को जानता हूं जिनकी नोकरी छूट गई है घर बिग गया है और वे इसके लिए टेकनोलजी आर्थवे उस्ता या अपने बोस को दोस्त देते हैं दुरवागय से उन्हें यह मैसूस ही नहीं होत कि वे भी समश्या का कारण हो सकते हैं पुराने विचार उनके सबसे बड़े विरोधी बन जाते हैं और एसाई से लिए होता है क्योंकि वे यह नहीं जान पाते कि जो विचार पुराने जमाने में संपत्ती था वह आज इसलिए नहीं है क्योंकि जमाना आगे बढ़ चुक कि दोस्त की के दोस्त का हाली में तलाक हुआ था तलाक के मुगदुएं में उसके हाथ बुरी तरह जल गए थे और वहया वो कुछ जवाब ढून रही थी उसके मित्र को लगा कि शायद इस खेल से उसे कुछ शिखने को मिलेगा इस खेल को इस तरह से बनाया गया है ताकि लोग यह सीख सकें कि पैसा किस तरह काम करता है खेलने के दोरान वे इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट के आपसी संबन्द के बारे में सीखते हैं वे सीखते हैं कि किस तरह दोनों पर भी कैस का फ्लो होता है और किस तरह पैसे की रहा में आपको अपनी संपत्ति वाले कलम से निकलने वाले मासिक कैस लोगों बढ़ाना होता है ताकि यह आपके मासिक कर्च से ज़्यादा हो जाए एक बार आप इसे आसिल कर लेते हैं तो आप चुआ दोर से बाहर निकल जाते हैं और तेज रहा पर चल पड़ते हैं जैसा मैंने कहा है कुछ लोगी स्केल से नफरत करते हैं कुछ इससे प्रेम करते हैं और कुछ इसका मतलब ही नहीं समझ पाते एक मैला ने कुछ शीखने का बहुमल्य अफसर खो दिया शुरुवती राउंड में उसने एक डूडेट काड़ खिंचा जिस पर एक नाव बनी होई थी पहले तो वह खुश हुई अरे मेरे पास तो एक नाव है फिर जब उसके मित्तर ने यह बताया कि किस तरह आंकड़े उसके इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट पर काम करते हैं तो वह एकुंठी तो हो गई क्योंकि उसे खनिक चरावी पसंद नहीं था बाकी के खिलाड़ियों ने शानती पुरूप इंतजार किया जब उनका दोस्ति इंकम स्टेटमेंट बैलेंस सीट और मासी कैस फ्लो के बारे में उसे समझाता है अजानक जब उसने यह जान लिया यह आंकडे किस तरह काम करते हैं तो उसे यह जानकल जटका लगा कि उसकी नाव उसे जिन्दा खा रही है बाद में वह डाउन साइज हो गई और उसे एक बच्चा भी हो गया यह उनके लिए एक बहयानक खेल साबित हुआ कक्षा के बाद उसका दोस्त आया और उसने मुझे बताया कि वह बहुत विचलित है वह कक्षा में निवेस के बारे में सीखने के लिए आई थी और उसे यह बहुत मुर्गता पूम लगा था कि इतने बेकार खेल को खेलने में इतना ज़रा समय बरबाद किया जाई उसके मित्तर ने उसे यह समझाने की कोशिस की कि वह बहुत वने बितर जांकर देखे कि क्या यह खेल उसके किसे अंदरों ने फेलू को उजागर कर रहा है इस सुजाओ पर उस महिला ने अपना पैसा वापिस मांग लिया उसने कहा कि यह विचार मुर्कता पूर्ण है कि कोई खेल किसी के अंदरों ने फेलू को उजागर करता है उसका पैसा तत्काल वापिस कर दिया जाई और वह वापिस चली गई 1984 से मैं करोडों कमा रहा हूँ और सिर्फ इसलिए कमा रहा हूँ क्योंकि स्कूल सिस्टम वह नहीं सिखा था जो मैं सिखा रहा हूँ स्कूल में ज़्यादा तर्शिक्षक वासन देते हैं अपने चातर जीवन में मुझे वासनों से चिड़ थी मुझे बहुत चल्दिग और ये तो जाती थी और मेरा दिमाग इधर उदर बठकने लगता है 1984 में मैंने खेल-खेल में सिख्षा देना चालू किया मैंने व्यासक विद्यार्थियों को प्रोटसाइद किया कि वे इन खेलों को ज्यान बढ़ाने के इस प्रेलू से देखें कि वे क्या जानते हैं और उन्हें क्या सीखना चाहिए सबसे मैतुपोन बात यह है सबसे मैतुपोन बात यह है कि इस खेल में आदमी के विवार पर भी प्रकास पड़ता है यह है एक ततकाल फीड़बेक सिस्टम दिये टीचर लेक्चर दे इसके बजाए खेल एक वेक्टिगर लेक्चर बन जाता है जो आप के लिए बनाया गया है उस मैला के मित्र ने बाद में मुझे पूरी बात बताने के लिए फोन किया उसने कहा कि उसकी मित्र अवशांत है अवशांत होने के बाद उसने खेल और अपने जीवन के वीच में कुछ आप से संबन्द की मैसूस किया है अलांकि उसके और उसके पती के पास नाव नहीं थी परंतो उसके पास बाकी सब चीजे थी वह अपने तलाक के बाद बहुत नाराज थी उसका पती एक कम उमर की मैला के साथ बाग गया था और 20 साल के वे भाई जीवन के बाद उसके पास दोलत के नाम पर बहुत कम सामान था उसके बीच बांटने के लिए लगवग कुछ भी नहीं था 20 साल के उनकी शादी सुधा जिन्दगी में मज़ा बहुत आया था फरंतों उन्होंने केवल डेडूड ही कठे किये थे उसने यह मैसूस किया कि आंकडों पर उसका गुस्सा इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट पर इसलिए था क्योंकि वह उन्हें समझ नहीं पा रही थी उसका यह मानना था कि पैसे देलेगा इसाब किताब रखना पूर उसका काम है वह घर संबालती थी और उसका पती पैसों को संबालता था उसे अव यह पका बरोसा हो चुगा था कि उनकी शादी के आखरी पांच सालों में उसके पती ने उससे पैसे चुपाई थे वह इस बात पर खुद से नाराज थी कि उसे यह पता ही नहीं चला था कि पैसा कहा गया है और यह भी पता नहीं चला था कि उसका किसी दूसरी औरत के साथ संबंद बन चुका है बोर्ड गेम की ही तरह दुनिया भी पतकाल फीड़ बैक केती है अगर हम ज़्यादा ध्यान दें तो हम ज़्यादा सीख सकते हैं उस समय पहले की बात है मैंने अपनी पतनी से कहा कि दूबी ने मेरी पेंट को सिकोड दिया मेरी पतनी देमे से मुस्कुर आई और उसने मेरे पेट में उंगली गडाते हुए मुझे बताया कि पेंट नहीं से कुड़ी है बलकि कोई और चीज फैल गई है कैस्पलो ना मगिया है खेल हर कि लड़ी को व्यक्तिकत फीड़बेक देने के हिसाब से तैयार किया गया है इसका लक्षे आपको विकल्प परदान करना है अगर आप नाव वाला कार्ड निकालते हैं और यह आपको करज में डाल देता है तो सवाल यह उठता है अब आप क्या कर सकते है आपके पास कितने फाइनाशियल विकल्प मौझूद है यही खेल का लक्षे है कि लड़ीों को सोचना सिखाना ताकि वे नए और भूट से फाइनाशियल विकल्प बना सकें मैंने एक जार से ज़्यादा लोगों को यह खेल खेलते देखा है वे लोग जो इस खेल की चुहा दोड़के सबसे जल्दी निकल जाते हैं उन्हें अंकों की समझ होती है और उनके पास रचनाशियल विकल्पों को देख सकते हैं जिन लोगों को सबसे ज़्यादा समय लगता है वे ऐसे लोग होते हैं जिने अंकों की समझ नहीं होती और जिने प्राई निवेस की ताकत का एसास नहीं होता अमीर लोग प्राई रचनात्मक होते हैं और सोच समझ कर खत्रे उठाते हैं कैस्पलों खेलने वाले कई ऐसे भी लोग होते हैं जो इस खेल में बहुत सा पैसा तो कमा लेते हैं, परंतु उन्हें यह नहीं पता होता कि वे इस पैसे का क्या करें, उनसे ज्यादातर असली जिंदकी में भी आर्थी ग्रूप से सबन नहीं होते, हर कोई उनसे आगे निकल जाता है इस तर्थे के बावजूद कि उनके पास और यही असली जिन्दगे में भी होता है, यसे बहुत से लोग हैं जिनके पास बहुत सा पैसा होता है, और फिर भी वे आर्थी ग्रूप से आगे नहीं मड़ पड़ते हैं, अपने विकल्पों को सिमित कर लेना पुराने विचारों से चिपके रहने की ही तरह है, हाई स्कू कमपने के लिए काम करता था, वहे भी बंदोवी, उसके दिमाग में केवले एक विकल्प था, और वहे पुराना विकल्प था, कड़ी में इनत करो, समझ्या यह थी, कि उसे कोई बराबरी की नोकरी नहीं मिल पाई, जो पूरानी कमपने में उसकी वरिष्टा को मने, इसका जिन्दा रहने के लिए जितना पैसा चाहिए, उतना कमाने के लिए उसे तीन नोकरीयं करनी पड़ रही है, मैंने कैश प्रो खेलने वाले लोगों को यह शिकायद करते सुना है, कि सही मौका देने वाले कार्ड उनके पास नहीं आ रही है, इसलिए वे जहां के तहां मैं इसे लोगों को जानता हूँ जो असली जिन्दगी में भी एसाई करते हैं, वे बैठकर सही मौके के आने का इंतजार करते हैं, मैंने लोगों को सही मौके वाले कार्ड का इंतजार करते देखा है, और फिर उनके पास परियाप्त पैसा नहीं होता, फिर वे यही ऐसी का महान आउसर देखते हैं परंतु उनके पास पैसा नहीं होता और मैं देखता हूँ कि लोग एक महान आउसर वाले कार्ड को खिंचते हैं उसे जोर से पड़ते हैं और उन्हें यह पता ही नहीं होता कि यह एक महान आउसर है उनके पास पैसा भी होता है समय भी होता है, कार्ड भी होता है परंदो वे अउसर को नहीं देख पाते वे यह देखने में ऐसा वल हो जाते है कि चुवादोर से बच निकलने के लिए यह किस तरह उनके फाइनेंसियल योजना में फिट होता है और मेरी राहे में इस तरह के लोग दूसरे सवीतरे के लोगों से जादा शंक्या में होते है जादा तर लोगों पिजिन्गे में एक बार मिलने वाला सुने राहसर उनके सामने पढ़ा हुआ मिलता है परंदो वे उसे नहीं देख पाते एक साल बाद उन्हें इसका पता चलता है जब बाकी सभी लोग अमीर वन जाते है फाइनांशियल बुद्धी का मतलब है ज़्यादा भी कल्ब होना अगर आउसर आपके सामने नहीं आ रही है तो आप अपनी आर्थिक्स्टित इस उदारने के लिए क्या कर सकते है अगर कोई आउसर आपके गोद में आ रहा है और आपके पास पैसा नहीं है और बैंक वाले आपको उधार नहीं दे रही है तो आप उस आउसर से कैसे लाव उठा सकते हैं अगर आपका अनुमान गलत है और अगर आप इसके उमीद करते हैं कि वह नहीं होता है तो आप किस तरह एक निम्बू को लाकों में बदल सकते हैं यह फाइनांसियल गुद्धी है क्या होता है इससे हमारा ज्यादा सा रुकार नहीं है बलकि आप एक निम्बू को लाकों में बदलने के लिए कितने अलग-अलग तरह के आर्थिक समादान खोच सकते हैं इसका मतलब है कि आप अपनी पैसे की समश्या को अच्छू जाने में कितने रचनात्मक है ज्यादातर लोग के विले एक समादान जानते हैं कड़ी मेनत करो, बचत करो और उधार लो तो आपको अपनी फाइनेंसिल पुदी क्यों पढ़ानी चाहिए क्योंकि आप उस तरह के इनसान होना चाते हैं जो अपनी किसमत खुद बनाता हो आप जो होता है उसे होने देते हैं और उसे बेहतर में बदलने की क्षमता रखते हैं बहुत कम लोग यह समझ बाते हैं कि किसमत भी हमी बनाते हैं जिस तरह की पैसा बनाया चाता है अगर आप ज़्यादा किसमत वाले होना चाहते हैं और ज़्यादा पैसा बनाना चाते हैं तो कड़ी मेनत करने के अलावा आपकी financial गुद्धी में तो पूर्ण है अगर आप उस तरह के आदमी है जो सही चीज होने का इंतजार करता है तो शायद आपको बहुत लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा यह है तो उसी तरह की बात हो गई कि आप गैरेज से गाड़े निकालने से फैले यह पक्ता करना चाहें कि अगले पांच मिल तक भी सभी स्ट्रिट लाइटें हरी हो जब हम छोटे थे तो अमीर डेड़ी माईक और मुझे लगाता यह है बताते थे पैसा असली नहीं है अमीर डेड़ी हमें बार बार यह याद दिलाया करते थे कि जब हमने प्लास्टर आप फिर इसके सिक्षे डाले थे तो हम पैसे के रहसे के करीब सबसे करीब आ गई थे क्योंकि हम पैसा बना रही थे गरीब और मद्य उमर्ख पैसे के लिए काम करते हैं उनका कहना है अमीर लोग पैसे बनाते हैं आप धन को जितना असली समझेंगे आप उसके लिए उतनी ज़्यादा मेनद से काम करेंगे अगर आप इस विचार को मन में उतार लें कि पैस असली चीज नहीं है तो आप ज़्यादा थे जिसे अमीर बन सकते है अगर पैस असली चीज नहीं है तो फिर क्या है माई कोर में उनसे यह सवाल पूस्थे थे पैसा वह है जिसके बारे में हम साह मत हो जाएं अमीर डेडी इतना ही जवाब देते थे हमारे पास जो इकलोती सबसे शक्ति साली पुंजी है वह है हमारा दिमार अगर इसे अच्छी तरह प्रशिक्षित कर दिया जाई तो यह एक पल में धेर सारी दोलत बना सकता है इतनी दोलत कि 300 साल पहले के राजाओं और रानियों ने सपने में भी नहीं देखी होगी एक एप प्रशिक्षित व्यक्ति बहुत ज़्यादा गरीबी भी बना सकता है जो पीडी दर पीडी चलने के कारण कई पीडियों तक बनी रह सकती है सुचना के ECU में पैसा मिनिटों में बन जाता है कुछ लोग तो जीरो से शुरू करके एविश्वस्निय रूप से अमीर हो जाते हैं और इसके लिए वेकेवल कुछ विचारों और अन्बंदों का सारा लेते हैं आपको यह बात वे लोग आसानी से बता सकते हैं जो स्टोक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं या दूसरे निवेश करते हैं क्योंकि वहाँ अक्सर एसा उता रहता है कुछ नहीं से तद्काल करोडों मनाई जा सकते हैं और कुछ नहीं से मेरा मतलब है बिना पैसे के लें देन की यह अनुमंद के द्वारा किया जाता है ट्रेडिंग पीट में हाथ के एक संक्येट से टोरंटो के ग्रहाग के आदेश पर लिस्बन के ट्रेडर्स की स्क्रीन पर बत्ती जलती है और शेर पलवर में टोरंटो पहुंच जाते हैं एक मिनट बाद शेर बेचने का आदेश दिया जाता है और वे पलवर में बिख जाते हैं इस पूरे मामले में धन का लेंदेन नहीं हुआ अनुमंदो का हुआ था तो अपनी फाइनशियल परतिवा क्यों विक्सित करें इसका जवाब के वलाब ही दे सकते हैं मैं आपको बता सकता हूँ कि मैं क्यों इसे विक्सित कर रहा हूँ मैं इसा इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं तेजी से देन कमाना चाता हूँ इसलिए नहीं कि मुझे इसकी जुरूरत है बलकि इसलिए क्योंकि मैं इसा करना चाता हूँ यह सीखने के दिल्चस्प पर किरिया है मैं अपना फाइनस से लाइकियो इसलिए विक्षिट करता हूँ क्योंकि मैं दुनिया के सबसे तेज़ और सबसे बड़े खेल में भाग लेना चाहता हूँ और अपने छोटे तरीके से मैं मानवता के अबूत्पुरु विकास का हिस्सा होना चाहता हूँ एक एसे यूप का जहां इनसान विशुद रूप से केवल अबने दिमाग से काम करते हैं शरीर से नहीं इसके अलावा यहां ज़्यादा रोमांच है यहां पैसा है यहां डर है यहां आनंद है इसलिए मैं अपनी फाइनेंशियल गुद्धी में निवेस करता हूँ और अपनी सबसे शक्ति साली संपत्ती को विक्सित करता हूँ मैं बहादुरी से आगे बढ़ने वाले लोगों के साथ होना चाहता हूँ मैं पीछे रह जाने वाले लोगों के साथ नहीं होना चाहता हूँ मैं पैसे बनाने वाला एक्स आसान उदान देना चाहता हूँ 1990 के दसक की शुरुवात में फिनिक्स की यर्थ्यवस्ता बहुत बुरी थी, मैं गुड मॉर्निंग अमेरिका टीवी सीरियल देख रहा था, जब एक फाइनेंसियल प्लानर आया और उसने निरासवादी बविशयवणी करना शुरू कर दिया, उसकी सला थी पैसे बचाओ, हर मेने 100 डालर बसा और 40 सालों में आप भी करोण भी बन सकते हैं, खैर हर मेने निश्ची तरकम बचाना भी एक अच्छा विचार है, यह एक विकल्ब है, एक ऐसा विकल्ब जिसे बहुत से लोग मान लेंगे, समश्या यह है कि ऐसा करने से आदमी यह नहीं जान पाता, कि उस मैंने कहा, अर्थ विवस्ता उस समय बहुत बुरे आल में थी, निवेसकों के लिए एक आदर्स बादार स्थिती थी, मेरा काफी पैसा उस समय स्टोप मार्केट और अपार्टमेंट आॉसेज में पसा हुआ था, मेरे पास नगत पैसा नहीं था, सुखी हर कोई बेच रहा था, इसलिए मैं खरीद रहा था, मैं पैसे बचा नहीं रहा था, मैं निवेस कर रहा था, मेरी पतनी और मेरे पास दस लाग डालर से ज़्यादा नगत थे, जो तेजी से बढ़ते वे बाजार में काम कर रही थे, निवेस करने के लिए यह सब से बड़ी आमगा था, परंतुस्तानिय रियल एस्टेट आफिस में खरिदारी करने के बजाई मैंने दिवा लिया, वकील की आफिस या अदालत की सीडियों पर खरिदारी करना शुरू कर दिया इन जगों पर पिछे 30,000 डालर का घर 20,000 डालर या इससे भी कम में खरिदा जा सकता था मैंने अपने मित्र से 2000 डालर का लोन लिया, 90 दिनों में एक लोन पर ब्यास 200 डालर था मैंने वकील को कैशियर का चेक दे दिया, जब अनुमन की कारवाई चल रही थी तब मैंने अगवार में भी क्लपन दिया, कि पीछे 30,000 डालर का घर केवल 60,000 में भी का हुए और किसी डाउन पेमेंट की जुरूरत नहीं है, मेरा फोन ततकाल वैस्त हो गया, और लगातार बजने लगा संभावित खरीदारों को च्छाटा गया, और एक बार मकान कानूनी रूप से मेरे नाम हो गया तो सभी संभावित खरीदारों को कर देखने की अजाज़त दी गई, अत्यांत रूप मांचकारी गठना करम के बीच, घर कुछी मिंटों में बिग गया, मैंने 25,000 डालर की परसेसिंग फीस मांगी, जो मुझे खुशी-खुशी दे दी गई, और इसके बाद कानूनी नमा कांतरन की कारवई चलू होगी, मैंने अपने मित्र के 2000 डालर के करज में 200 डालर ब्याज मिला कर उसे दे, वह है खुश था, कुछी धने वाला खुश था, अपकील भी खुश था, और मैं भी खुश था, मैंने 20,000 डालर में करीदे गई गर को 60,000 डालर में बेच दिया, मेर जबकि आप में पैसे की समझ आ चुकी है और आप अंक पड़ सकते हैं मैं आपको दिखाऊंगा कि यह किस तरह पैसे का आविसकार करने का उधारण है मंदी के बाजार में अपने खाली समय में मैंने और मेरी पत्नी ने इस तरह के 600 दे निप्टाई जबकि हमारा ज्यादातर पैसा बड़ी प्रोपरटी और स्टाक मार्केट में फशा हुआ था हम खरीदने और बेशने के सोदे में अपनी समपती वाले कालम में 1,90,000 डालर से ज्यादा बनाने में कामियाब हो गए थे इस तरह हर साल की अनुमानित आई 1,90,000 डालर हो गई इस तरह हर साल की अनुमानित आई 19,000 डालर हो गई थी और इसका ज्यादातर भाग हमारे प्राइवेट कॉर्परेशन दवारा सुर्कशित था इस 19,000 डालर प्रतिवर्स का बड़ा हिस्सा हमारी कमपनी की कारों, पेट्रोल, ट्रिप्स, बीमें, इंग्राहकों के साथ देनर इत्यादी चीज़ों पर खर्च हो सकता था जब तक सरकार को सामदनी पर टेक्स लगाने का मोखा मिलता, तब तक या कानूनी रूप से खर्च हो चुका होता अपने फाइनेंशियल गुद्धी के इस्तिमाल से पैसा किस तरह पुजा जा सकता है, बनाया जा सकता है, और सुरक्षित किया जा सकता है, यह है इसका एक आसान उधारण है खुद से पूछें, एक लाग नब्यजार डालर बचाने के लिए आपको कितना समय लगेगा, क्या बैंक आपके पैसे बर दस फिजदी ब्यास देगा, और सपत बतर तीस सालों तक बैद था, मुझे आसा है कि वे मुझे कभी एक लाग नब्यजार डालर नहीं देंगी, मुझे से लोग पूछते हैं कि क्या होगा अगर कोई वेक्टी पैसे नहीं चुकाए, एसा होता है, और यह एक अच्छी ख़बर है, 1994 से 97 में तक फिनिक्स रियल इस्टेट बाजार देश में सबसे ज़्यादा गरम बाजार साबित हुआ, उस 60,000 डालर के घर को दुबारा 70,000 डोलर में बेचा जा सकता है, और एक बार फिर से 200 डोलर परसेसिंग फिस के रूप में वसूल किये जा सकते हैं, नए खरीदार के लिए भी यह मुफ्त का सोदा होगा, और यह परकरियत चलती रहे सकती है, जब मैंने पहली बार घर बेचा था, तो मैंने केवल 2000 डालर थे, तकनिकी द्रस्टे से इस सोदे में मेरा एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ था, निवेस पर मेरी वसूली अनन्त थी, यह एक उधारन है, कि पैसा पास में नहीं होने पर भी बहुत सा पैसा किस तरह कमाया जा सकता है, दूसरे सोदे में दुबारा बेचे जाने पर मैं 2000 डालर अपनी जेब में डालता हूं और लोन को 30 सालों तक फिर से बढ़ा रेता हूं, निवेस पर मेरी वापसी क्या होगी, अगर मैं बिना पैसे के पैसे बनाता हूं, मैं नहीं जानता, पर तो यह सोदालर हर मेंने बचाने से बेतर तो है ही, सोदालर हर मेंने, दरसल पूदि वाने की बात नहीं है, यह सुरक्षित हो सकता है, परंतु यह स्मार्ट नहीं है, आज 1997 में में जब मैं यह पुस्तक लिख रहा हूं, तो बाजार की स्थितियां 5 साल पहले की स्थिति से भी पूरी तरह लग है, फिनिक्स का रियल इस्टेट बाजार पूरे अमेर और पैसा कर्च करना पड़ेगा, वे दूरलब है, परंतु आज हजारों खरीदार इन सोदों की तलास में बटक रहे हैं, और बहुत कम समझदारी वेरे मौके मौझे मौझे बाजार बदल चुका है, यह आगे बढ़ने का समय है, और संपत्री वाले कालम में दूसरे मौक डूमने का समय है, आप यहां इसा नहीं कर सकते, यह कानून के खिलाफ है, आप जूट बोल रहे हैं, मैं इस तरह की परतिक्रिया हूँ, को ज़्यादा सुनता हूँ, और क्या आप मुझे इसा करने का तरीका बता सकते हैं, यह आगरे कम सुनता हूँ, गणित असान है, चत ठीक करवाने या टाइलेक्ट ठीक करवाने में जंजट भी नहीं उटानी पड़ती, क्योंकि यह कामगर के मलिक का है, यह उनका घर है, कभी गवार कोई पैसा नहीं चुकाता, और यह भी अच्छा होता है, क्योंकि उसके विलम शुल्क मिलता है, यह आवे गर छोड़ कर चले जाते हैं, और प्रोपरटी एक बार फिर से बेश दी जाती है, पोर्ट सिस्टम यह सब संभाल लेता है, और हो सकता है, यह आपके इलाके में काम नहीं करें, बाजार के स्थितिया अलग हो सकती है, पर तो यह उदारन दरसाता है, कि किस तरह एक आसान वित्यापर क करिया कुछी समय में लाकों डालर बना सकती है, जिसे बनाने में आपका ज़्यादा पैसा भी नहीं लगता, और आपको जोखिम भी कम होता है, यह अनुबंद से बनाए जाने वाले पैसे का उधारन है, जिसके पास भी हाई स्कूल तक की सिक्षा है, वह इसा कर सकता है, प एक लाग नब्य हजार डालर समपत्ती वेले कलों में आगे और इसके लिए टेक्स भी नहीं देना पड़ा, इन में से कौन से सला आपको ज़्यादा कठिन लगती है, नमबर एक, कड़ी मेनत करो, पचास भीजदी की दर से टेक्स चुको और फिर जो रकम बचती है, उसमे निकालें और अपने दिमाग और समपत्ती वाले कालम की ताकत का इस्तेमाल करें, इसमें वह समय भी जोड़ लें, जो आपको विकल्प नमबर एक के प्रियोग द्वारा एक लाग नबे जार डालर बचाने में लगता है, क्योंकि समय आपकी सबसे बड़ी समपत्ती है, अ यह अच्छी हो सकती है, परंतु क्या यह प्रियाप्त है, मैं जानता हूँ, क्योंकि उप्यूप निवेस तकनीक एक चोटी तकनीक है, इसे यह बताने के लिए लिखा गया है, कि किस तरह एक चोटी सी रकम बड़ी रकम में बदल सकती है, एक बार फिर, मेरी सफलता यह ब तो पूर्ण है कि मैं इसे एक बार फिर दो रहना चाओंगा वित्य गुती चार मुख्य तकने की तक्ष्टाओं से मिलकर बनती है नमबर एक वित्य साक्षरता पंकों को पढ़ने की योगेता नमबर दो निवेस की रननेती धन दबारा धन बनाने का विज्ञान नमबर तीन बाजार मांग और पूर्टी ग्राहम बेल ने बाजार को वह दिया जो इसे चाहिए था यही बिल गेट्स ने भी दिया यह मुका भी बाजार ने दिया था 20,000 डालर में कोई मकान खरीट कर उसे 60,000 डालर में बेच दिया जाए जबकि उसके असली किमत पिछे 30,000 डालर थी कोई खरीद रहा था, कोई बेच रहा था नमबर च्यार, कानून अकाउंटिंग, कार्पोरेट, स्टेट और नेशनल कानून और नीतियों के बारे में जाग डुकता मैं नियमों के बीतर रहकर खोल, मैं नियमों के बीतर रहकर, खेलने की सला देता हूँ अगर आप पैसे काविसकार करना चाहते है, तो आप में यह मूनगूतादार सिला होना चाहिए या इन दक्षताओं का समने होना चाहिए चाहिए आप इसाप छोटे घर, बड़े अफ़र्टमेंट, कमपनिया, स्टो, बांड, विचुल फंड, मुल्यवान दातुएं, बेसबाल कार्ड खरीद कर करें या इसी किसम का कोई दूसरा काम करें 1996 में तक डियल एस्टेट मार्केट सुर्खियों में था और हर कोई इसमें जा रहा था, स्टोक मार्केट में भी बूम हो रहा था, और हर कोई इसमें जा रहा था अमेरिका की आत्वे उस्टाव ने पैरों पर खड़ी हो रही थी, मैंने 1996 में बेशना सालो कर दिया, और अब मैं पेरू, दार्वे, अलेशिया और फिलिपिन्स की यात्रा कर रहा था निवेश बढ़ गए थे, जहां तक खरिदारी का सवाल था, अब हम रियल इस्टेट बाजार में बाहर थे, अब मैं अपनी संपत्ती वाले कालम के बीतर आकड़ों को बढ़ते देखता हूँ, और शायदी इस साल के आकरे में बेशना शुरू करता हूँ, यहें कांग्रे को बुला कर उसे कहना पड़ता है, कि वह इतनी रकम के लिए तेयार हो जाए और इसे टेक्स से बचाने के लिए तरीकिक हो जाए, मैं आपको सिर्फ इतनी सी बात बताना चाहता हूँ, कि निवेश आते जाते रहते हैं, मार्केट गढ़ता और बढ़ता रहता है, अर्थ वेवा होते हैं, और टेक्नोलजी जितनी ज़्यादा बदलती है, आपके और आपके परिवार के लिए स्थाई आर्थिक सुरुक्षा के लिए उतने ही ज़्यादा मौके होते हैं, तो अपनी फैनेंसियल बुद्धी को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाई जाए जाए कि परिवर्तन हो रहे हैं और होने वाले हैं, मैं परिवर्तनों का स्वागत करता हूँ और अतीत से चिपका नहीं रहना चाहता, मैं जानता हूँ कि मार्केट में जवार आएगा और मार्केट में बाटे भी आएगा, मैं लगातार अपनी फैनेंसियल बुद्धी को विक्स और हमें यह नहीं बोलना चाहिए, यह हमें कभी कबार जिंदगी निम्बू दे देती है, यही financial बुद्धी है, मुझसे अक्सर पूछा जाता है, कि मैंने निम्बूओं को किस तरह करोड़ों में मतला, व्यक्तिकत रूप से मैं व्यक्तिकत निवेशों के कई और उदान दे देने से जिजगता हूँ, मैं इसलिए जिजगता हूँ, क्योंकि मुझे डर है कि मुझे बढ़वला या अपनी सेखी बगारने वाला कहा जाएगा, यह मेरा इरादा नहीं है, मैं सिर्फ इसलिए उदारन देता हूँ, ताकि उसके अंकों और समयावद्धी से सच्ची और सामान गटाओं को बताया जा सके, मैं उदारन इसलिए देता हूँ, ताकि आपको यह बता सकूँ, कि यह आसान है, यह ज़दा आसान है, अगर आप फाइनेंशियल बुद्धी के चार स्थम्भों के जानकार हैं, वेक्टिगत रूप से फाइनेंशियल बुद्धी के और उनका मुल्य बढ़ता जाता है, सोटी पुद्धी के स्टोक्स को तेज बडोतरी के लिए इस्तिमाल किया जाता है, मैं अपने द्वारा की गई हर चीज की अनुसंसा नहीं करता, दारन के वल उदारन ही है, अगर आउसर बहुत जटिल है और मैं निवेस को नहीं समझ खाता हूं, तो मैं निवेस नहीं करता हूं, पैसे के बारे में निरने लेने में हमें केवल साड़ारन गनी तोर कमन सेंस की जरूरत होती है, उदारनों का प्रियोग निमन पांच कारणों से किया जाता है, नमबर एक, लोगों को जादा सीखने के लिए प्रेजित करने के नमबर दो, लोगों को यह बताने के लिए कि अगर नहीं मजबूत है तो पैसे का महल बनाना असान है, नमबर तीन, यह बताने के लिए कि कोई धेर सारा पैसा बना सकता है, नमबर चार, यह दिखाने के लिए कि आपके लक्षों को हासिल करने के करोड़ों तरीके हैं, नम पूपनगर था, जहां छोटे छोटे गर बने हुए थे, वे छोटे और सुन्दर थे, हर कई मुझे विकाओ है के बोर्ड दिखते थे, इंबर मार्केट का बुरा हाल था, स्टोक मार्केट में क्रेश हुआ था, और अर्थ व्योस्ता में मंदी थी, एक सड़क पर मैंने विक काओ है, काबोर्ड देखा, काफी लंबे समय से महा लगा हुआ था, वे पुराना दिख रहा था, एक दिन इसके पास से जोगिन करते समय मेरी मुलाकात इसके मालिक से हो गई, जो परिशान दिखा था, मैंने पूछा, आपने अपने गर की क्या किमत लगाई है, मालिक गु खरीब लिया, जो उसके द्वारा मांगी गई किमत से कम थी, यह दो बेटरूम का छोटा सा सुन्दर घर था, जिसकी खिड़कियो बर जिंजर ब्रेंड टिम था, यह 1930 में बना था और इसका रंग हलका निला था, अंदर एक सुन्दर चट्टानी अंगिठी थी और छोटे चोटे दो बेटरूम थे, यह किराई बर देने के लिए एक आदर्स गर था, मैंने मालिक को 45,000 डालर के गर के लिए 5,000 डालर नगत दिये, जिसकी असर एकिमत 65,000 डालर होगी, पर अंदिकत सिर्फ इतनी थी, कि इसे कोई खरीदना नहीं चाहता था, मालिक न एक अपते मे अनेजमेंट फीस चुपाने के बाद, हर महीने के आखिर में मेडिजें में 40 डालर आते थे, जो बहुत बड़ी रकम नहीं थी, एक साल बाद ओरेगन का रियल इस्टेट बाजार मंदी से उबर गया, और बढ़ने लगा, कैलिफोर्निया के निवेसकों के बास अपने रिय डालर में बेश दिया, जिनने यह बहुत सस्ता सोदा लग रहा था, इस सोदे में मुझे लगबग 40,000 डालर का कैपिटल गेन हुआ, जो मैंने 1031 के टेक्स विहिन एक्चेंज में रख दिया, और मैं अपने पैसे को लेकर बड़ी प्रोपर्टी खरीद ने चल दिया, एक म का अंदाजा ही नहीं था, और यह एक बार फिर वे इसका पीछा चुडाना चाहते थे, मैंने साड़े चार लाग डॉलर की मार्क के लिए, दो लाग पीछे तर अजार डॉलर का परस्ताव दिया, वे तीन लाग डॉलर पर मान गई, मैंने इसे खरीद लिया, और इसे दो स फिनिक्स चले गए थे, हमें वैसे भी इसे बेचना था, पहले जो हाल ओरेगन के बाजार का था, वही मंदी का मावल फिनिक्स के रियल इस्टेट मार्केट में देखने खुट मिला, फिनिक्स में 30 यूनिट की अपार्टमेंट बिलिंग की किमत आठ लाग पीछे तर अज दोलर थी, इस में से 2,25,000 डाउन पेमेट थी, 30 यूनिट से आने वाला 5,000 डालर परती महा से कूच जा रहा था, एरिजोना का बाजार भी बढ़ने लगा, और 1996 में एक कोलोरेडो के निवेशक ने हमें उस प्रोपर्टे के लिए 12,000 डालर देने का परस्ताव रखा, मेरी परिवर्टन करती है, तो प्रोपर्टी की किमत 15 से 20 परती सब तक बढ़ जाएगी, इसके अलावा हर मेने 5,000 डालर मिलते रहना अच्छा लगता था, इस उदारन में मुद्दे की बात या है कि किस तरह एक छोटी रकम, एक बड़ी रकम में बदली जा सकती है, एक बार फ से वे स्टंडर्स अलागा पालन करेंगे, जो कहती है, सुरक्षित खेलो और सुरक्षित निवेसों में पैसा लगाना चाहिए, सुरक्षित निवेसों के साथ समझ्या यह है, कि वे अक्सर बहुत कम मुनाफ़ा देते हैं, उन्हें इतना सुरक्षित बना दिया जाता है, क और यहनिती समझदारी की भी है, असली गरम सोदे नोसिक्षित को नहीं दिये जाते हैं, प्राइस सरवसरे सोदे उन लोगों के लिए सुरक्षित रखे जाते हैं, जो इस खेल को अच्छी तरह समझते हैं, और यह सोदे अमीरों को और भी अमीर बना देते हैं, वैसे भी जो खिम्बरे सोदे नोसिखियों के सामने रखना तकने की रूप से गैर कानूनी माना जाता है परन तो यह सा कभी कभार होता भी है मैं जितना ज़्यादा प्रिसकरत होता जाता हूँ उतने ही अवसर मुझे मिलते जाते हैं जिन्दगी में फाइनशियल बुद्धी विक्सित करने का एक और फाइदा यह होता है कि इस से हमारे सामने ज़्यादा तरह उसर आते हैं और आपकी फाइनशियल बुद्धी जतनी ज़्यादा वढ़ती है आपके लिए यह बताना असान होता है कि कोई सोधा अच्छा है या बुरा आपकी बुद्धी ततकाल एक बुरे सोधे को पैचान सकती है या एक बुरे सोधे को अच्छे सोधे में बदल सकती है मैं जितना ज़्यादा सीखता हूँ और सीखने के लिए भी बहुत कुछ बाकी है मैं उतना ही ज़्यादा पैसा सिर्फ इसलिए कमाता हूँ क्यों भी समय के साथ-साथ मेरा अनुबव और बुद्धी बढ़ती जाती है मेरे कुछ दोस्त अब भी सुरक्षित खेल खेल रही है और अपने प्रोफेशन में कड़ी मेनत कर रहे है परंतुन की फाइनेंशियल बुद्धी विक्सित नहीं हो पाईए जिसे विक्सित होने में बहुत समय लगता है मेरी कुल जमा फिलोस्पी है अपने संपत्ती वाले कॉलों में 20 होना यह है मेरा फार्मूला है मैं छोटे फ्यमाने पर शुरू करता हूँ और 20 गोता हूँ कुछ 20 उग जाते हैं और कुछ नहीं उगते हमारे रियल इस्टेट कोर्फेरेशन में हमारे पास करोडों डालर की प्रोपर्टी है यह है हमारा अपना REIT याने रियल इस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है अब मैं आपको यह पते की बात बताना चाहता हूँ कि इन करोडों में से कई प्रोपर्टी तो 5000 डालर से 5000 डालर के निवे से शुरू हुई थी नगत पैसे से खरीदी गई यह प्रोपर्टी उस किसमती से तेजी से बढ़ते बाजार में ज़्यादा कीमती हो गई थी और टेक्स से मुक्त रहते हुए उग इन्हें खरीदा और बेचा गया था और इसा कई उच्छलों तक किया गया था हमारा एक स्टोप पोर्टफोलियो भी है जिसे मैं और मेरी पत्नी हमारा परसनल मुच्छल फंड कहते हैं हमारे कुछ दोस्त हमारे जैसे निवेसकों के साथ ही बिजनस करते हैं जिन के पास हर महिने निवेस करने के लिए कुछ अतिरी धन होता है हम ज्यादा जोखिमवाली प्राइविट कंपनियों के शेयर करीदती हैं जो अमेरिका या कैनेडा में स्टोप एक्सचेंज पर सारुजनिकोंने जा रही है कितनी तेजी से धन बढ़ता है इसका उदारने इस तरह देखें हमने कंपनिके सारुजनिकोंने से पहले 25 सेंट परती शेयर की दर पर एक लाग शेयर खरीदे चै महीने बाद जब कंपनिय शेयर बाजार में धर्ज हो गई तो उसके शेयर कभाव दो डालर परती वर्ष हो गया अगर कंपनिका प्रबंदन अच्छा है तो कीमते बढ़ती रहेंगी और स्टोक 20 डालर परती शेयर या इससे भी ज़्यादा होगा ऐसे भी कई वर्ष रहे हैं जब हमारे 25 जार डालर एक लाग से भी कम समय में 10 लाग डालर बन गई है यह जुआ नहीं है अगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे है यह जुआ है अगर आप सोदे में अपना पैसा फ्हेंक रहे है और बगवान से सफल होने के दूआ कर रहे है आपको अपनी तक में कियान, मुद्दी और खेल के प्रतिप्रेम की जरूरत होगी ताकि जोखिम कम से कम रहे वैसे जोखिम तो होता ही है यह फैनाशियल बुद्दी होती है जिससे आपकी सफलता के अवसर बढ़ जाते है इसी कारण जो चीज़े एक आदमी के लिए जोखिम बरी होती है वह दूसरे आदमे के लिए उतनी ही जोखिमरी नहीं होती यह वह मूल कारण है जिसके वज़े से मैं लोगों को लगातार प्रेडित करता हूँ कि वे स्टोक रियल स्टेट या दूसरे बाजारों में निवेश करने के बज़ाई फैनन्सिल बुद्धी में निवेश करें आप जितने ज़्यादा स्मार्ट होंगे आपके सफल होने के अफसर उतने ही ज़्यादा होंगे मैं व्यक्तिकत रूप से जिन स्टोक में निवेश करता हूँ उनमें बहुत ज़्यादा जोखिम होता है और इसलिए मैं उनके अंसंसा नहीं करता मैं इस खेल को 1980 से केल रहा हूँ और मैंने इसमें काफी अनुववासिल किया है परंतो अगर आप दुबारा पढ़ेंगे कि इस तरह के निवेश ज़्यादा तर लोगों के लिए जोखिम बरे क्यों होते हैं तो आप अपने जिन्दिगी को अलग तरह से निधरित कर सकेंगे जिसमें 25,000 डालर से एक साल में 10,000,000 डालर बनाना आपके लिए कम जोखिम बरा होगा जैसा पहले ही कहा जा चुका है मैंने जो लिखा है मैं आपको वैसा करने की सलाह नहीं देता हूँ मैं सिर्फ आपको यह समझाना चाहता हूँ कि यह आसान है और संभव है बात इतनी सी है कि वोसत आदमी के लिए एक लाग डालर से ज़्यादा की परतिवर्साई अच्छी होती है और इसे असिल करने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगते बाजार कैसा है और आपकी इतनी स्मार्ट है इस बात पर निर्वर करता है कि आप पांच से दस सालों में ऐसा कर सकते हैं अगर आप अपने खर्च को कम रख सकते हैं तो एक लाग डालर की अतरीक आई आपको सुखद लगेगी चाहे आप काम कर रहे हूं या नहीं आप चाहें तो काम कर सकते हैं या चाहें तो काम छोड़ सकते हैं और सरकारी टेक्स सिस्टम को अपने विरोध के बजाई अपने समर्थन में भी परियुक्त कर सकते हैं मेरा ब्यक्तिकतादार रियल एस्टेट है मैं रियल एस्टेट से प्रेम करता हूँ क्योंकि यह स्थाई और धीमी गती से चलने वाली होती है मैं ठोस आदार को पसंद करता हूँ कैश प्लो भी आम तोर पर स्थाई ही होता है और अगर इसे अच्छी तरह मैनेज किया जाए तो इसकी कीमत बढ़ने की भी समावना होती है रियल एस्टेट की ठोस आदार सिला होने के कारण मैं जोखिम मेरे स्टोक्स खरीदने का खत्रा मोल ले सकता हूँ अगर मुझे स्टोक मार्केट में खासा मुनापा होता है तो मैं मुनापे पर कैपिटल गेंस टेक्स देता हूँ और बची होई रकम को रियल एस्टेट में लगा देता हूँ ताकि मेरी संपत्ती की नीव और जड़ा मलबूत हो जाए रियल एस्टेट पर एक और बात है मैं दुनिया वर में घुमा हूँ और मैंने हर जगे निवेस करना सिखाया है हर सेर में मुझे यह सुनने में आया है कि रियल एस्टेट को सस्ते में नहीं खरीदा जा सकता यह मेरा अनुव नहीं है निव यार्क या टोकियो में या सेर से थोड़ी सी दूर इसे शांदार मोके हैं जिने ज़्यादातर लोग नजर अंदास कर देते हैं सिंगापूर में जहां भी रियल एस्टेट की किमते बहुत ज़्यादा चल रही है ऐसी बहुत सी प्रोफर्टीज हैं जो चंद मिनटों की ड्राइविंग की दूरी पर हैं इसलिए जब भी मैं किसी को यह से कहते सुनता हूं आप यहाँ इसा नहीं कर सकते तो मैं उने यह याद दिलाता हूं कि शयद आपको यह कहना चाहिए मैं नहीं जानता कि यहाँ इसा कैसे किया जा सकता है महान असरों को आपकी आंके नहीं देख सकती नहीं आपके दिमाग से देखा जा सकता है ज्यादातर लोग सिर्फ इसलिए अमीर नहीं बन पाते क्योंकि उन्हें यह जानने के लिए financial perception ही नहीं मिला होता है कि वे अपने सामने पड़ी वे उसरों को देख सकें और उन्हें पैचान सकें मुझसे अक्सर पूछा जाता है मैं शुरुआत कैसे करूँ पिछले अध्याई में मैंने आर्थिक सुतंतरता की रहा पर चलने हुए वाले दस कदमों का उलेक किया है परंतु यह हमेसा याद रखें कि आपको मज़ा आना चाहिए यह केवले खेल है कई बार आप जीट जाते हैं और कई बार आप कोन वो मिलता है परंतु हमेसा आनंद ले ज्यादातर लोग कभी नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें हार का डर लगा रहता है इसलिए मुझे स्कूल मुर्ख का पूर्ण लगता है स्कूल में हम सीखते हैं कि गलतियां बुरी बात होती है और गलतियां करने के लिए हमें सजा दी जाती है परंतु अगर हम इंसानों को सीखने के पर करिया पर नज़र डाले तो हम पाएंगे कि इंसान गलतियां करके ही सीखते हैं हम गिर गिर कर ही चलना सीख पाते हैं अगर हम कभी नहीं गिरे तो हम कभी चल भी नहीं पादेंगे यही मोटर साइकल चलाने के बारे में भी सही है मेरे गुटने पर आप भी चोटके निसान है परंतु आज मैं बिना सोचे मोटर साइकल चला सकता हूँ यही अमीर बनने के बारे में भी सही है दुर्बाग्य से ज्यादातर लोगों के अमीर नय बन पाने का मुख्य कारण यह है कि वे हारने से ड़ते हैं जीतने वाले हारने से नहीं ड़ते परंतु हारने वाले ड़ते हैं सफलता की प्रकिरिया का एक वाग ऐसे बलता भी है जो लोग ऐसे बलता से डरते हैं, सफलता हूं से बचती है मैं पैसे कमाने को टेनिस के खेल की तरह मानता हूं मैं मेहनत से खेलता हूं, गलतियां करता हूं, गलतियां सुधारता हूं और ज़्यादा गलतिया करता हूं, सुधारता हूं और इस तरह से मेरा खेल सुदरता जाता है अगर मैं खेल में हार जाता हूँ तो मैं नेट के पास जाकर अपने विरोधी से हाथ मिलाता हूँ मुस्कुराता हूँ और कहता हूँ अगले शेनिवार को मिलेंगे निवेसक दो तरह के होते हैं पहले और सबसे आम तरह के निवेशक वे लोग होते हैं जो एक package में निवेश करते हैं वे retail outlet में phone करते हैं जैसे एक real estate company या stock broker या financial planner को और फिर वे कुछ खरीदते हैं यह है एक mutual fund, stock या bond हो सकता है यह है निवेश का एक अच्छा सापसूतरा और आसान तरीका है यह है उसी त तरह के निवेशक वे होते हैं जो निवेशों को बनाते हैं इस तरह के निवेशक आम तोर पर सोदों को असेंबल करते हैं जिस तरह computer engineer computer के पूर्जों को असेंबल करते हैं मैं यह है तो नहीं जानता कि computer के पूर्जों को किस तरह असेंबल किया जाता है परंतु मैं यह जा जानता हो कि आर्थिक अवसरों के पुर्जों को किस तरह ऐसेंबल किया जा सकता है या मैं इसे लोगों को जानता हूँ जो इसा करते हैं दूसरी किस्म का निवेसगी प्रोफेशनल निवेसक होता है कई बार तो पुर्जों को इकठा करने में सालों लग जाते हैं और कई बार वे कभी कठे नहीं हो पाते मेरे अमीरी डेड़ी ने मुझे दूसरी किस्म का निवेसक बनने के लिए प्रोचाइट किया यह सीखना मेत्वकूर्ण है कि फुर्जों को किस तरह आसे बल किया जाए क्योंकि यहीं पर भारी जीत का मुका होता है और अगर किस्मत आपके साथ नहीं हो तो यहीं पर भारी नुकसान का खत्रा होता है अगर आप दूसरी किस्म के निवेसक बनना चाहते हैं तो आपको मुख्य रूप से तीन मुख्य दक्षताइं विक्सित करने की जुरूरत है फाइनेंशियल बुद्धी के अलावा इन दक्षताओं की जुरूरत होती है नमबर एक किस तरह ऐसे मुख्यों को कोजे जो दूसरों को दिखाई नहीं देता हो दूसरे लोग अपनी आँखों से उस मुख्य को देख नहीं पाएंगे पर आप अपने दिमाग से उस मुख्य को देख सकते हैं उधारन के लिए मेरे एक दोस्त ने एक पुराना गर खरीदा यह दिखने में बुरा सा था हर एक को हैरत थी कि उसने इसे क्यों खरीदा परन्तु दूसरे जो देख नहीं पाए थे और जो उसने देख लिया था वह है यह था कि उस गर के साथ चार खाली जमीन के टुपड़े भी थी उसने यह कंपनी जाकर पता कर लिया था गर खरीदने के बाद उसने उसे तोड़ दिया और उन पांसो पलाटों को बिल्टर को बेश दिया इस सारे सोदे में उसे अपने मूल निवेस से तीन गुना रकम मिली उसने दो मैने के काम में पिछे तरहजार डालर कमा लिए यह बहुत ज़्यादा रकम तो नहीं है परन्तो यह जन्यूनतम वेतन से तो ज़्यादा ही है और यह तक्निकी रूप से कठिन भी नहीं है नमबर दो पैसा किस तरह जुटाया जाए ओसत आदमी बेंक जाता है परन्तो इस दूसरे किसम के निवेस से को यह पता होना चाहिए कि पूंजी किस तरह जुटाई जाए और बिना बेंक जाए कितने तरीकों से पैसा जुटाया जा सकता है मैंने यह सीखा कि बिना बेंक की मदद लिए घर कैसे खरीदा जा सकते है घर करिदना मैं तो को नहीं है परन्तो पैसा इकठा करना मुल्यवान कला है अक्सर मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ बेंक मुझे करज नहीं दे रही है या मेरे पास इसे खरीदने के लिए पैसे नहीं है अगर आप दूसरी किसम के निवेसिक बनना चाहते है तो आपको यह सीखने की जरूरत है क्योंकि इसी कारण ज्यादातर लोग की योजनाई ठप हो जाती है दूसरे सब्दों में ज्यादातर लोग से रुपीस लिए सुदे नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता अगर आप इस बादा को पार कर सकते हैं तो आप ऐसे लोगों से मिलो आगे होंगे जिन्होंने इन दक्षताओं को नहीं सिखा एसे कई मोके आई हैं जब मैंने घर या स्टोग या अपार्टमेंट बिल्डिंग को खरीदा है जबकि मेरे पास बैंक में एक भी पाई नहीं थी मैंने एक अपार्टमेंट हाउस को बारा लाख में खरीदा मैंने इसके लिए एक अनुमंद किया जो खरीदार और बेचने वाले के बीच में लिखितन बन था फिर मैंने एक लाग डालर का डिपोजिटी कठा किया जिससे मुझे बाकी पैसे के जुटाने के लिए 90 दिन की मौलत मिल गई मैंने ऐसा क्यों किया क्योंकि मैं जानता था कि इसके असली किमत 20 लाग डालर थी मैंने इस पैसे को कभी नहीं जुटाया इसके बजाए जिस आदमी ने मुझे 1 लाग डालर दिये थे उसने मुझे 50,000 डालर दिये ताकि यह मेरी जगह पर आ जाए और इस तरह वह मेरी जगह पर आ गया कि आप कितना जानते हैं निवेश करना खरीदना नहीं है यह एक ग्यान है इस तरह समाट लोगों को संगिठित किया जाए ऐसे लोग समझदार होते हैं जो या तो अपने से ज़्यदा समझदार लोगों को इसाथ काम करते हैं या उन्हें काम पर रखते हैं जब भी आपको सला की जरूर्ट हो तो यह सुनिश्चित कर लें कि आपका सलागार समझदार हो सीखने के लिए बहुत कुछ है परन्तो इसके पुरुसकार भी बहुत कीमती हो सकते हैं अगर आप इन दक्स्ताओं को नहीं सीखना चाते हैं तो आपको पहली किस्म का निवेसक बनने की सला दी जाती है आप जो जहनते हैं वही आपकी सबसे बड़ी पूंजी है आप जो नहीं जानते हैं वही आपका सबसे बड़ा जोखिम है जोखिम तो हमेशा रहता है इसलिए इससे बचने के बजाई इसे मैनेज करना सिखे धन्यवाद आई ये चलते हैं अध्याई साथ की तरफ जो है सीखने के लिए काम करें पैसे के लिए काम ने करें पैसे के लिए काम ने करें 1995 में मैंने सिंगापूर के एक अख़वार में एक इंट्र्यू दिया युवा महिला रिपोर्टर समय पर आगी और इंट्र्यू तत्काल सुरू हो गया हम एक आलेशान होटल की लोबी में काफी की चुश्कियां ले रही थे और मेरी सिंगापूर यात्रा के उदेशे पर चर्चा कर रहे थे मैं प्लेट फार्म पर जिग जीगलर के साथ पैठने वाला था वे प्रेणा पर चर्चा करने वाले थे और मैं अमीरों के रहशे पर बोलने वाला था एक दिन मैं भी आपकी तरह बेस्ट सेलिंग लेखक बनना चाहती हूँ उस महिला ने कहा मैंने उसके कई लेख पड़े थे और मैं उससे प्रवावित भी हुआ था उसकी लेखन शैली दमदार और सपस्ट थी उसके लेखों में पाटकों की रूची जगाने की ख्शमता थी आपकी शैली बहुत बढ़िया है मैंने जवाब दिया कौन सी चीज आपको अपने सपनों को हकीकत में बदलने से रोक रही है मेरा काम कहीं का कहीं जाता है उसने शानती पूर्वक कहा हर आदमी कहता है कि मेरा उपन्यास बहुत बढ़िया है पर अंतु कुछ नहीं होता इसलिए मैं अख़वार के लिए काम कर रही हूँ कम से कम इससे मेरा खर्श तो चल जाता है क्या आप इस बारे में कोई सुजाओ देना चाहेंगे हाँ बिलकुल मैंने उत्सा से कहा सिंगापूर में मेरा दोस्त है वह एक स्कूल चलाता है जहां लोगों को बेजने का परशिक्षन दिया जाता है वह सिंगापूर में कई चोटी के कॉर्परेशन के लिए सेल्स ट्रेनिंग कोर्स चलाता है और मैं समझता हूँ कि उसके कॉर्स में शामिल होने से आपका करियर बहुत ज़्यदा विक्सित हो जाएगा उसका सरीर शक्त हो गया आप यह कहना चाहते हैं कि बेजना सीखने के लिए मैंजे स्कूल जाना पड़ेगा मैंने सेम्टी में सीरे लाया आप सचमुच ऐसा कह रहे हैं या मजाक कर रहे हैं एक बार फिर मैंने सेम्टी में सीरे लाया इसमें गलत ही क्या है मैं अब अपने सब्द वापस लेना चाहता था उसे मेरी किसी बात से बुरा लग गया था और अब मैं सोच रहा था कि कितना अच्छा होता अगर मैंने उसे कोई भी सुजावन नहीं दिया होता उसकी मदद करने की कोशिस में अब मैं खुद के सुजाव की रक्षा करता नजर आ रहा था मेरे पास अंग्रेजी साइटे में मास्टर डिग्री है मैं सेल्जमेन बनना सीखने के लिए स्कूल जाऊं क्या मैं एक प्रोफेशनल हूँ मैं एक प्रोफेशन में प्रशिक्सित होने के लिए स्कूल गई थी ताकि मुझे सेल्जमेन नहीं बढ़ना बढ़े मैं सेल्जमेन उसे नफरत करती हूँ उन्हें के वल पैसा चाहिए होता है तो आप मुझे बताएं कि मैं सेल्स गाते हैं क्यों करूँ अब वो अपना ब्रीफ के स्ताकत से बंद कर रही थी इंट्रिव्यू खतम हो गया था कोफी टेवल पर मेरी एक बेस चेलिंग पुस्तक रखी हुई थी मैंने इसे उठाया और उसके द्वारा लिखे गए नोट्स को भी अपने दूसरे हाथ में रखा क्या आप इसे देख सकती हैं मैंने उसके नोट्स की तरफ इसारा किया उसने अपने नोट्स पर नजर डाली क्या उसने उलजन में कहा एक बार फिर, मैंने उसके नोट्स की तरब जानबूज कर इशारा कि उसके पैड़ पर उसने लिखा था, रावर्ट कियोसा की बेस्ट सेलिंग लेखक यहां पर बेस्ट सेलिंग लेखक लिखा हुआ है ने की बेस्ट राइटिंग लेखक उसकी आंखे ततकाल फैल गई मैं बहुत पुरा लेखक हूँ आप बहुत बढ़िया लेखक है मैं सेल स्कूल गया हूँ आपके पास मास्टर डिग्री है दोनों को इकठा कर ले और आप एक बेस्ट सेलिंग लेखक और एक बेस्ट राइटिंग लेखक बन सकती है उसकी आंखों में गुसा था मैं कभी इतनी नीचे नहीं गिरूँगी कि बेचना सीखने के लिए परसिक्षन लू आप चैसे लोगों को तो लिखना ही नहीं चाहिए मैं एक प्रोफेशनल लेखक हूँ और आप एक सेल्जमेन है यह सही नहीं है उसने अपने बाकी के नोट्स भी समेट लिए और वैसिंगापूर की उस नम सुबह में तेजी से बाहर निकल गई कम से कम उसने अगले दिन मुझे एक अच्छा कवरेश दिया दुनिया स्मार्ट, गुणी सिक्षित और प्रतिभा संबल लोगों से भरी हुई है हम उनसे हर दिन मिलते हैं वे हमारे चारों तरफ है उस दिनों पहले मेरी कार में कुछ गड़वड हो गई थी मैं एक गैरेज में गया और यूवा मेकैनिक ने उसे कुछ मिंटों में ठीक कर दिया इंजन की आवाज सुनकर ये उसे समझ में आ गया था कि गड़वड कहां थी मैं हैरान देखता रहा दुखत सस्तो यह है कि परतिभाई प्रयाप्त नहीं होती मुझे लगातार यह देख देखकर जटका लगता है कि परतिभाई संपन लोग कितना कम-कमाज पाते है मैंने अभी हाल ही सुना है कि पांस-पिजदेजी भी कम अमेरिकी एक साल में एक लाग डालर से ज़्यादा कम आपते है मैं इसे परतिभाई साली और उत्षिक्षित लोगों से मिला हूँ जो एक साल में 20,000 डालर से भी कम-कमाते है मेडिकल वेवसाई में विशे सग्यता रखने वाला एक वेवसाईक सलाकार कि कितने डोक्टर, दंद चिकित सब और दूसरे लोग पैसे की समस्या से जूज रही है और मेरी सोच यह थी कि एक बार डाक्टर बनने के बाद तो पैसा उनके घर परसने लगता है इस वेवसाईक सलाकार ने मुझे एक बड़ी अवाक्य दिया तो वे भारी दोलत से सिर्फ एक दक्सता दूर है इस वाक्य का यह मतलब है कि ज्यादातर लोगों केवल एक और दक्सता सीखने की जरूरत होती है और इसके बाद उनके अब्दनी अपने आप बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी मैं यह पहले ही बता चुका हूँ कि फाइनांसियल बुद्धी, अकाउंटिंग, निवेस, मार्केटिंग और कनून का समनुए है इन चार तक्निकी दक्सताओं को मिला दें और पैसे से पैसा बनाना ज़्यादा असान हो जाएगा जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोगों में केवल ज़्यादा कड़ी मेनद करने की दक्सता होती है दक्सताओं के समनेवाया का एक अच्छा उदारन अकबार की उस रिपोर्टर का है अगर वैं सेल्ज और मार्केटिंग के क्षेतर में दक्सता हासिल कर ले तो उसकी आमदनी हवा से बातें कर सकती है अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं एड़टाइजिंग, कॉपी राइटिंग और सेल्ज के पॉर्स में शामिल हो जाता फिर अखबार में काम करने के बजाए मैंने किसी एड़टाइजिंग एजेंसी में नोपरी कोजी होती चाहे इस काम में वेतन कम ही मिलता पर अंदुई से वह यह सीख जाती कि सफल एड़टाइजिंग में परियुक्त होने वाले शोटकट का परियुक किस तरह किया जाई उसे अपना कुछ समय जन संपर्ग में भी देना होता जो एक मैत्वों दक्षता है वह यह भी सीखती कि मुख्त परचार के लिए किस तरह लाखों कमाई जाए फिर रातों में और सब्तान्तों में वह अपना महान उपन्यास पूरा करती जब वह पूरा हो जाता एक परकासक ने मुझे यह यह सुजाओ दिया कि मैं सिर्षक को बदल कर दा एकोनोमिक सौफ एजुकेशन कर दो मैंने परकासक से साफ कहा दिया इस तरह के सिर्षक से उस तक कि कुल दो परतियां भी खेनी एक तो मेरा परिवार खरीड़ेगा और दूसरा मेरा सबसे अच्छा दोस्त दिक्कत यह है कि वे दोनों ही से मुफ्त में पाने की आसा करेंगे If you want to be rich and happy Don't go to school सिर्षक को जान बुज़ कर चुटिला बनाया गया था क्योंकि मैं जानता था कि ऐसा करने से इसे हजारों टन परचार मिलेगा मैं सिक्षा का समर्थक हूँ और सिक्षा के सुधार में विश्वास करता हूँ अन्य था मैं अपने पुरातन पंति सिक्षा तंतर को बदलने की बार बार मांग क्यों करता इसलिए मैंने एक ऐसा टाइटल चुना जो टीवी और रेडियो शोव पर ज्यादा परचारित हो सकता था सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं विवादास पद होने से नहीं ड़ता कहीं लोगों का विचार था कि मैं कोई फूट केक था परंतु पुस्तक बिकी और बहुत बिकी जब मैं यूएस मर्चेंट मरीन अकेडमी से 1979 में ग्रेजुट हुआ तो मेरे पड़े लिखे डेडि बहुत खुश हुए स्टेंडर्ड आईल अउड कैलिफोर्निया ने मुझे अपने आईल टेंकर फ्लीट में काम दे दिया मैं थर्ड मेट था और हलांकि मेरी तनकुआ मेरे साहबाटियों की तुलना में कम थी परंतु कालेस के बाद पहले काम के इसाब से ठीक थी मेरी शुरुवाती तनकुआ 42,000 डालर परती वर्स थी जिसमें और टाइम भी शामिल था और मुझे केवल साथ महीने काम करना पड़ता था बाकी के पांच महीने मेरी चुट्टी थी अगर मैं चाहता तो मैं एक सायक शिपिंग कमपनी के साथ वियतनाब जा सकता था और अपनी पांच महीनों की चुट्टियों के बदले अपनी तनकुआ दुगनी कर लेता मेरे सामने एक बहुत बढ़िया करियर था परंदो मैंने च्छे महीने बाद ही इस्तिपादे दिया और मरीन कार्स तुम्हें बरती हो गया ताकि मैं हवाई जाज उडाना सीख सकूँ मेरे पढ़े लेके डैडी का दिल तूट गया अमेरे डैडी ने मुझे पताईया दी स्कूल और नौपरी में विशेशग्यता का विचार एक लोप्रिय विचार है यानि कि ज़्यादा धन कमाने के लिए या प्रमोशन आसिल करने के लिए आपको विशेशग्यता आसिल करने की जरूरत है इसलिए मेडिकल डॉक्टर्स ततकाल बाल रोग विशेशग्यता या अस्ती रोग विशेशग्यता आसिल करने में जुट जाते हैं यही एकाउंटेंट्स आर्किटेक्ट्स वकीलों पाइलेटों और बाकी लोगों के बारे में सही है मेरे पढ़ेले के डैड़ी इसी विचारदारा में विश्वाद रखते थे इसलिए वे डॉक्टरेट मिलने के बाद रोमान्चित हो गए थे वे एक्सर यहे मानते थे कि स्कूल में ऐसे लोगों का सम्मान किया जाता है जो कम से कम चीजों के बारे में ज़्यादा है ज़्यादा पड़ते हैं अमीर डैडी मुझसे इसके अठीक उल्टा करने के लिए प्रोच्साइब करते थे आपको हर चीज के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए यह है उनका सुझाओ था इसलिए मैंने उनकी कंपनियों में कई विवागों में सालों तक काम किया उच समय के लिए मैंने उनके अकाउंटिंग डिपार्टमेंट में काम किया हालांकि मैं कभी अकाउंटेंड नहीं बन सकता था परंतु भे चाते थे कि मैं उस विभाग में रहकर उसके बारे में मोटी मोटी बातें समझ लूँ अमीर डेडी जानते थे कि मैं वहां की सब्दावली को पकड़ लूँगा और यह भी समझ लूँगा कि क्या मैं तो पुन था और क्या नहीं मैं एक बस बॉय और कंस्ट्रक्शन वर्कर के रूप में भी काम कर चुका हूँ और सेल्ज, रिजर्वेशन और मार्केटिंग में डूँ वे मुझे और माईक को पीडी दर पीडी सिखा रहे थे इसलिए वे चाते थे कि हम लोग उनके बेंकर्स, वकीलों, अकाउंटेंट्स और ब्रोकर्स के साथ बैटकों में बाग लें वे चाते थे कि हम लोग उनके समराज्य के हर पैलू के बारे में थोड़ी बहुत जानकरी रखें जब मैंने स्टंडर्ड आयल की अच्छी तनकवावली नोकरी छोड़ी तो मेरे पढ़ेली के टेडी ने मुझसे दिल खोल कर बाते ही उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था वे मेरे निरने के पिछे के कारण को नहीं समझभा रही थे क्योंकि जिस नोकरी से मैंने इस्तिवा दिया था उसमें तनकवाव अच्छी थी फाइदे बहुत थी खाली समय भी बहुत मिलता था और उसमें तनकवाव और प्रमोशन के अच्छे अवसर थे जब एक शाम को उन्होंने मुझसे पूछा तुमने नोकरी क्यों चोड़ दी तो मैं लाग कोशिश करने के बाद भी उन्हें इसका कारण नहीं समझा सका मेरे तर्क उनके तर्क के दाइरे में पिट नहीं होपा रहे थे समझा यह थी कि मेरे अमीर डैडी का तर्क था मेरे पडेल के डैडी के लिए नोकरी की सुरुक्षा ही सब कुस थी मेरे अमीर डैडी के लिए सीखना ही सब कुस था मेरे पडेल के डेडी का विचार था कि मैं शिप का अफसर बनने के लिए सिख्षा ग्रेंड करने स्कूल गया था अमीर डेडी जानते थे कि मैं अंतरा स्टेव या पार के अध्यन के लिए स्कूल गया था तो एक विद्यार्थी की तरह मैं और सौथ पैसिफिक जाने वाले जाजों पर बड़े फ्रेट्स पर आल टैंकरों पर और यात्री जाजों पर काम करता रहा अमीर डेडी इस बात पर जोर देते थे कि वे यूरोप की तरफ जाने वाले जाजों के बज़ाए परसांद महासागर पर अपना ध्यान के अन्दिलित करूँ क्योंकि बवश्य के देश एसिया में है, यूरोप में नहीं जब कि मेरे ज्यादातर साहबाटी जिसमें माईक भी शामिल था अपने गरों पर पार्टी और मोजबस्ती करते थे तब मैं जापान, ताइवान, थाइलेंड, सिंगापूर, होंग कोंग, वियतनाम, कोरिया, ताहिती, समोवा और फिलिपिन्स में व्यावसाई, लोगों, बिजनस की सेलियों और संसक्र्टियों का अध्यन करता था मैं भी पार्टी कर रहा होता, परन्तु अपने गर पर नहीं, मेरा ज्यान बहुत तेजी से बढ़ रहा था पढ़े लिके डैडी कभी नहीं समसके, मैंने यह अनोगरिक्यों छोड़ी, और इसके बाद मरीन कार्प्स में क्यों सामिल हुआ मैंने उन्हें बताया, कि मैं जहाज उड़ाना सीखना चाहता हूं, परन्तु वास्तों में मैं टूप का नेता बनना सीखना चाहता था अमीर डैडी ने मुझे बतला रखा था, कि कमपनी चलाने का सबसे कठीन काम था, लोगों से काम लेना उन्होंने तीन साल तक से नामे काम किया था, मेरे पड़ेली के डैडी ने कभी इसा नहीं किया था अमीर डैडी ने मुझे बताया, कि खतरनाक परिस्तितियों में किस तरह लोगों का नेतरतों किया जाई तुम्हें जो अगली चीज़ सीखनी चाहिए, वह है, नित्रत हो उन्होंने कहा, अगर आप एक अच्छे नेता नहीं है, तो आप पर पीछे से गोलियंच लाई जा सकती है जैसा बिजनस में किया जाता है वियत नाम से उन्होंने सो त्येटर में लोटने पर मैंने कमिशन से इस्तिपा दे दिया हलांकि मैं हवाई जाज उड़ाना पसंद करता था, मैं जेराक्स कंपनी में काम करने लगा मैंने इसमें एक वज़े से नोक्री की थी और नोक्री के पाइड़े वहे वज़े नहीं थी मैं एक शर्मिल आदमी था और बेचने का विचार मुझे दुनिया का सबसे डरावना विशय लगता था जेराक्स अमेरिका में सेल्स ट्रेनिंग प्रोग्राम में बहुत बढ़िया कंपनी मानी जाती थी अमेर डेड़ी को मुझे पर करव था मेरे पडेली के डेड़ी को मुझे पर शर्म आती थी एक बुद्धी जीवी होने के नाते वे सोचते थे कि सेल्जमेन उनके निचलेस तरके होते हैं मैंने जेराक्स में चार साल तक काम किया जब तक कि मुझे दरवाजे खटखटाने और ऐस विकार कर दिया जाने के डर से मुक्तिन नहीं मिल गई एक बार मैं विक्रिया में चोटी के पांस लोगों में लगातार आने लगा तो मैंने एक बार फिर इस्तिवा दे दिया और आगे बढ़ गया एक बार फिर मैंने एक अच्छी खासी कमपनी के साथ अपना बढ़िया करियर छोड़ दिया था 1977 में मैंने अपनी पहली कंपनी खुली अमीर डेड ने मुझे और माईट को कंपनिया चलाने का प्रशिक्षन दे रखा था तो अब मुझे उन्हें स्थापित करना ही सीखना था मेरा पहला उत्वाद था नाइलोन और वेलक्रो का वैलेट जो फारेस्ट में बनता था और समुदरी जहाद से न्यू यार्क में एक बेर आउस्तक्त आता था मेरी उप्चारिक सिक्षा पूरी हो चुकी थी और अब मेरे पंकों की मजबूती की परिक्षा का समय आ गया था अगर आप मैं ऐसे बल होता तो मैं दिवालिया हो गया होता अमीर डेडी का मानना था कि 30 साल से पहले दिवालिया होना सबसे अच्छा होता है आपके पास संबलने का मोका होता है उनकी सला थी मेरे 30 जनुदिन की शाम को मेरा पहला सिप में पोरिया से नियू यार्क के लिए रवना हुआ, आज मैं अंतराष्ट येस्तर पर बिजनस करता हूँ, और जैसा मेरी अमीर डेड़ी मुझे प्रोचसाइब किया करते थे, मैं विकास से इल देशों पर ध्यान के निरित करता हूँ, आज मैं इतनी वेस कमपनी, दक्षिन अम होता है, क्योंकि स्कूल यह है नहीं समझता कि फाइनेंशियल बुद्धी भी बुद्धी का एक रूप है, इसलिए ज्यादातर करमचारिया मजदूर अपने सादनों के बीतर रह रहे हैं, वे मैनत करते हैं और अपने बिल चुकाते हैं, एक और ड्रावनी मैनेजमेंट ठ क्योरी है काम करने वाले इसलिए कड़ी मैनत करते हैं थाकि उन्हें नोकरी से ने निकला दे और मालिक उन्हें केवल इतना देते हैं, ताकि काम करने वाले छोड़ करने चले गए, और अगर आप ज़्यादा तर कंपनीयों की तंख़एन देखें, तो आप आएंगे कि इस काम करने वाले कम समय के फुरुषकारों से वेतन और दूसरे फाइदों के लिए काम करते हैं परन्तों दिर्ग काली इंद्रिष्टी से यह उनके लिए गाटे का सोदा सावित होता है इसके बजाए मैं युवा लोगों को यही सला दूँगा कि नोकरी खोशते समय वे इस बात का ध्यान दे कि वे कितना कमा रही है और इस बात पर भी ज़्यादा ध्यान दे कि वे कितना सीख रहे है रास्ते बर आगे की तरफ देखते हैं कि किसी खास प्रोबेशन को चुनने के पहले और चुहा दोड़ में पसने इसे पहले वे कितनी दक्षताओं में परंगत होना चाहते हैं एक बात लोग बिल चुकाने के आजीवन पर किरिया में फस जाते हैं तो वे छोटे हैंस्टर्स की तरह दातु के छोटे पईयों के चारों तरफ गुंते रहते हैं उनके छोटे पैर तेजी से गुंते हैं परंटु आने वाले कल में भीवे उसी पिंजरे में रहेंगे नोकरी जैरी मैगवायर नाम की फिल्म में टाम क्रूज का बहुत बढ़िया रोल था और इस फिल्म में कई बहुत जोरदार समवाग थे शायद सबसे यादगार लाइन थी मुझे पैसा दिखाओ परंटु एक और लाइन थी जो मेरे इसाब से ज़्यादा सच्ची थी यह उस दिरस्य में थी जहां टोम क्रूज फरम छोड़कर जा रहा है उसे नोकरी से निकाल दिया गया है और वह पूरी कंपनी से पूचता है मेरे साथ कौन आना चाहता है और सब लोग मौन और स्टब्ध है केवल एक औरत बोलती है मैं आना तो चाहती हूँ परंटो मेरा तीन मैने में प्रमोशन होने वाला है यह है वाक्या शायद पूरी फिल्म का सबसे सचा वाक्या है यह है उस तरह का वेक्टव यह है जो बिल चुकाने के लिए मेहनद करने वाले लोग हमेसा इस्तेमाल करते है मैं जानता हूँ कि मेरे पड़ेलिके डेड़ी हर साल तनक्वा बढ़ने की आशा लगाई रखते हैं और हर साल उन्हें निरासा होती थी इसलिए वे फिर से स्कूल जाकर और ज़्यादा यह हासिल करते थे ताकि उन्हें एक और वेतन वरदी मिल सके परंतो एक बार फिर उन्हें निरासा ही हाथ लगती थी मैं अक्सर लोगों को यह सवाल फूसता हूँ रोज मर्रा की यह गतिविली आपको कहां ले जा रही है सोटे हैंस्टर की तरह लोगों को यह देखना चाहिए कि उनकी कड़ी मेनद का नतीजा क्या निकल रहा है उनका भविश्य कैसा होगा सीरिल बिट फिल्ड दे अमरिकन एसोसेशन आप रिटार्ड प्यूपिल्स के भूतपुर्व एक्जिगुटिव डारेक्टर का कहना है कि प्राइवेट पेंशन की हालत भहुत खराब है पहली बात तो यह है कि आज काम करने वालों में से 50 फिजदी को कोई पेंशन नहीं मिलेगी इसी बात से चिंता होना चाहिए और बाकी बचे 50 फिजदी में से पिछे 30 से 80 फिजदी लोगों को नामातर की पेंशन मिलेगी जो 55 डालर या 500 डालर या 300 डालर परतिमा होगी अपनी पुस्तक दे रिटायरमेंट मित में क्रैक एस कारपिल लिखते हैं मैं एक बड़ी राष्टी ए पेंशन सलाकार फर्म के मुखेले में गया और मैनेजिंग डारेक्टर से पूछा जिसकी विशे सकेता बड़ी रिटायरमेंट योजनाई तयार करने में थी जब मैंने उनसे पूछा कि छोटे आफिसों में काम करने वाले लोगों को पेंशन से कितनी आमदनी की उमीद करनी चाहिए तो उसने विश्वास वरी मुस्तुराट के साथ कहा सिल्वर बुलेट सिल्वर बुलेट का क्या मतलब होता है मैंने पूछा उसने वने कंदे उचकाई अगर बुजर्गों को लगता है कि बुड़ापे में उनके पास जिन्दा रहने के लिए परियाप्त दन नहीं है तो वे अपने आपको गोली मार सकते हैं कारपेल इसके बाद पुराने रिटायर्मेंट प्लान को ज़्यादा खतरनाक नए 401G प्लान के अंतर को स्पस्ट करते हैं ज़्यादातर काम करने वालों के लिए यह कोई सुखत तस्वीर नहीं है और यह तो हुई रिटायर्मेंट की बाद जब इस तस्वीर में मेडिकल फीस और दिर काली नर्सिंग होम सुखिदा को जोड़ा जाता है तो तस्वीर डरामनी हो जाती है उनके 1995 की पुस्तग में वे बताते हैं कि नर्सिंग होम की फीस 30,000 डालर परती साल से 1,25,000 डालर परती वर्स है वे अपने इलाके के साफ सुत्री परतु सादार नर्सिंग होम में गई और उन्होंने 1995 में चीमत को 88,000 डालर पाया आज भी समाजबादी चिकित्सा वाले देशों के कई अस्पतालों में कई कड़ी फैसले लेने होते हैं जैसे कौन जीएगा और कौन मरेगा वे यहे फैसले विशोद रूप से इस आधार पर लेते हैं कि उनके पास कितना पैसा है और मरीज कितने वरद है अगर मरीज वरद है तो वे एकसर मेडिकल केर अपिक शक्रत युवा आदमी को दे देते हैं बुड़ा गरीब मरीज लाइन में सबसे पीछे खड़ा रहता है तो जिस तरह अमीर लोग बेतर शिक्षा हासिल कर सकते हैं उसी तरह अमीर लोग अपने आपको जिन्दा भी रख सकते हैं जबकि जिन के पास दोलत नहीं है वे मर जाएंगे तो मैं हैरान हो जाता हूँ कि क्या करमचारी बविशे में देख पा रहे हैं या उनकी बविशे की द्रस्टी केवल उनकी अगली तनकवा तक ही जाती है और वे अपने आप से कभी दूरगामी बविशे के बारे में सवाल ही नहीं करते जब मैं ज़्यादा पैसा कमाने की इच्छा रखने वाले वैसकों के सामने बोलता हूँ तो मैं हमेशा एक ही चीज़ की सला देता हूँ मैं यह सुझाओ देता हूँ कि वे अपने जीवन के बारे में एक लंबा द्रिश्ट कौन रखें केवल पैसे और सुरक्षा के लिए काम करने की बजाए जो हालांकि मैं तुकूर्ण है मैं सुझाओ देता हूँ कि वे एक और काम करने लगे जो उन्हें एक और दक्ष्टा सिखा दे अगर वे सेल्स तकनिक सिखना चाते हैं तो अक्सर मैं उनसे किसी नेट्वर्क मार्किटिंग में शामिल हो जाने के लिए कहता हूँ जिसे मल्टी लेवल मार्किटिंग भी कहा जाता है इन में से कुछ कंपनियों के पर सिक्षन कारेगा बहुत बढ़िया होते हैं जो लोगों के मन से जीजग और ऐस अपलता का ड़र निकाल देते हैं जो लोगों के ऐस अपल होने का मुख्य कारण होते हैं लंबे समय में सिक्षा धन्स से ज़्यादा मुल्यवान है जब मैं यह सुझाओ देता हूँ तो अक्सर लोगों की परतिकिरिया होती है पर इसमें बहुत जंजट है या मैं केबल वही करना चाहता हूँ जिसमें मेरी रूची है इसमें बहुत जंजट है के जवाब मैं पूचता हूँ तो आप जिन्दगी वर सिर्फ इसलिए काम करते रहेंगे ताकि आपकी आई में से 50 फिस्दी आप सरकार को दे देंगे दूसरे वक्त तब्या मैं केबल वही करना चाहता हूँ जिसमें मेरी रूची है के जवाब मैं कहता हूँ मैं जिम जाने में बिल्कुल रूची नहीं रखता परंदू मैं वहाँ इसलिए जाता हूँ ताकि मैं ज़्यादा फिटोस हूँ और ज़्यादा समय तक जिन्दा रह सकूँ दुर्बागे से उस पुरानी कावत में कुछ सचाही है आप एक बुडे कुटे को नई चालवाजी नहीं सिखा सकते जब तक कोई आदमीं बदलने के लिए तैयार ने हो बदलना बहुत कठीन होता है परंदून लोगों के लिए जो कुछ नया सीखने के विचार से प्रेरित हो जाते है और दोराए पर खड़े है मेरा सुजाव यही है जिन्दगी बहुत होट तक जिम जाने की ही तरह है इसमें सबसे दर्दबराई सा वहां जाने का फैसला लेना है एक बड़ आप यह फैसला कर लेते है तो बाकी सब आसान हो जाता है यसे कई दिनाई जब मैं जिम जाने के नाम से काउब जाता हूँ परंदो एक बार मैं वहां पूंँ जाता हूँ तो काम शुरू कर देता हूँ और मुझे इसमें मजा आने लगता है जब मैं वहां से निकलता हूँ तो मुझे हमेशा खुशी होती है कि मैं वहां गया था अगर आप उस नया सीखने के परती अनिच्छुक हो और इसके बजाए आप अपने क्षेतर में बहुत विसे सग्यता हासिल करने पर जोर देते हो तो यह सुनी सिथ कर लेंगे जिस कंपनी के लिए आप काम करते हैं वहां यूनियन हो लेवर यूनियने विसे सग्यों की रक्षा के लिए बनाई जाती है मेरे पडेले के डैडी जब गवर्नर की करपा द्रस्टी से तूर हो गई तो वे हवाई में टीचस यूनियन के अत्यक्स हो गई उन्होंने मुझे बताया कि यह उनके द्वारा किया गया सबसे कठिन काम था मेरे अमीर डैडी ने दूसरी और जिन्दगी बरी एकोसिस की कि उनकी कमपनियों में यूनियन ने बन सपाई वे सबल हुए आलंकि यूनियन काफी करीब आ गई थी पर तो अमीर डैडी हमेशा उन्हें दूर रखने में कामियाब हो जाते थी व्यक्तिगत रूप से मैं किसी का पक्ष नहीं लेता क्योंकि मुझे दोनों इन बातों में फाइदे दिखते हैं और उनकी जुरूरत दिखती हैं अगर आप स्कूल द्वारा सुजाई रास्ते पर चलते हैं उच बेसे सग्यता हसिल करते हैं तो फिर आप यूनियन की शुरुक्षा में चले जाएंग उधारन के लिए अगर मैं अपने हवाई जाज उडाने के करियर में गया होता तो मैंने इसी कंपनी पसंद की होती जि क्यों क्योंकि मेरी जिन्दगी केवल एक दक्स्ता को सीखने के लिए समर्पित होती जिसका मुल्य केवल एक उध्योग में ही हो सकता था अगर मुझे उस उध्योग से निकाल दिया गया होता तो मेरे जिवन की दक्स्ता एक किसी दूसरे उध्योग में उतनी मुल्यवान नहीं होती अगर किसी वरिष्ट पाइलेट को निकाल दिया जाई जिसके पास हवाई उडान का एक लाग गंटे कानुगा हो और जो हर साल डेड़ लाग डालर कमा रहा हो तो उसे स्कूल टीचिक में इतनी ज़्यादा कमाई वाला बराबरी का काम ढूनने में बहुत दिक्कत आएगी दक्षताएं एक उड्योग से दूसरे उड्योग में ट्रांसफर नहीं होती क्योंकि एरलाइन उड्योग में जिन दक्षताओं की जरूरत होती है और जिस के लिए पाइलेटों को ज़्यादा वेतन दिया जाता है तोब स्कूल सिस्टम में उतनी मेत्तोपोर नही करते हैं स्कूल के सिख्षकों को यूनियन का सब इस्या होना पड़ता है आज अमेरिका में टीचर्स की यूनियन सबसे बड़ी और अमीर लेवर यूनियन है इन ए यादि नेशनल एजूकेशन एसोशेशन के पास बहुत ज़्यादा राजनितिक प्रवाव हैं सिख्षकों क अपनी यूनियन की सुरकशा की बहुत जरूरत होती है क्योंकि सिख्षा के बाहर उनकी दख्षताओं का मुल्य अप्रेक्षकरद काफी कम होता है तो नियम यहे है उच्विश जगता हासिल करो और यूनियन बना लो स्मार्ट लोग यही करते हैं जब मैं अपनी कक्षा मे बेचतर हैंबर्ग बना लेते हैं तो ऐसा क्यों होता हैं की मैच डोनाल्ड आप से ज्ड़ पैसा बना लेते हैं जवाब साफ है मैक डोनाल्ड बिजनस सिस्टम में आपसे अच्छा है ज्यादातर पर्तिवासली लोग शिरails गरीब होते हैं क्योंकि वे अपना सारा ज्यान ब एक दिन उसकी मा के वकील ने उसे बताया कि उसकी उसने अपने पुत्र के नाम पर 35,000 डालत छोड़े हैं यह है रकम सरकार और वकीलों द्वारा अपना हिस्सा लेने के बाद बची थी ततकाल उसने इस पैसे से विग्यापन करके अपने व्योसाई को बढ़ाने की सोची दो महीने बाद उसका पहला पूरे पेज़ का विग्यापन चार रंगों में एक महेंगी पत्रिका में प्रकासित हुआ जिसके पाठक बहुत अमीर लोग थे यह विग्यापन तीन महीने तक चला उसे विग्यापन के परति उत्तर में पूरे जवाब नहीं मिला और उसकी सारी पूंजी इस विग्यापन में खर्ट हो गई अब वह पत्रिका पर दावा ठोगना चाथा था यह एक ऐसे आदमी का सामाने उदारने जो एक बेतरी नहेंबर्ग बना सकता है परन्तु बिजनस की बिल्कुल समझ नहीं रखता है जब मैंने उससे पूछा कि उसने क्या सीक तो उसका जवाब केवल यही था कि विग्यापन करने वाले लोग दोखेवाज होते हैं मैंने फिर उससे पूछा कि क्या यह सेल्ज में या डारेक्ट मार्केटिम में कोई कोर्स करना जाता है तो उसका जवाब था मेरे पास समय नहीं है और मैं अपना पैसा पर बाद नहीं करना जाता दुनिया परतिवा समपन गरीब लोगों से भरी पड़िये अक्सर वे या तो गरीब हैं या फिर पैसे की समझा से जूज रही है या अपने डख्सताओं से कम पैसा पकमा रही है और इसका बेतरी नुदारन और इसका जिम्मेदार उनके ग्यान का विशे नहीं है बलकि उनका ग्यान है वे एक बेतर हैंबर्ग बनाने की दख्सता को पैना करने में ही लगी रहती है और हेंबर्ग को बेचने और उसे घर तक पुम्चाने की डग्स्ता पर बिल्कुल विध्यान नहीं देते शायद मैक्टोडाल सबसे अच्छे हेंबर्ग नहीं बनाते थे परन्तु वेक मून उस ग्रूप से और सताइमबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुंचाने में सर्वस रेस्ट है है गरीब डेड़ी चाहते थे कि मैं विशे सगेता हासिल करूँ उनका विचार था कि अगर मैं यह सा करूँगा तो मुझे ज़्यादा वेतन मिलेगा पढ़े लिके डेड़ी ने टीचर्स यूनियन का काम संभाल लिया था और वे उच्छित और निपून प्रोफेशनल्स के लिए और ज़्यादा सुरुक्षा और फाइदों के लिए वियान छेड़ रहे थे हमें इस बात पर काफी बहस हुई पर अंतु मैं जानता हूँ कि वे इस बात पर कभी सहमत नहीं हुए कि ज़्यादा विशे सग्यता के खरणी यूनियन के सरेंक्षन के जरूरत होती है वे यह कभी नहीं समझभाई कि आप जितनी जधा विशे सगयता आसिल कर लेते हैं उतने ही ज़़ाब जाल में फस जाते हैं और आप अपने विशे सगयता पर निर्वर हो जाते हैं अमीर डेडिय की सलाह यह है थी कि माई को और में खुद विकास करें कई कार्पॉरेशन्स यही करते हैं वे बिजनस स्कूल के किसी युवा प्रतिवासाली विद्यार्थी को चुन लेते हैं और फिर उस आदमी को इस तरह विक्शित करते हैं ताकि एक दिन वह कमपनी की जिम्मेदारी समाल सके और ये परतिवासाली युगा करमचारी किसी एक डिपार्टमेंट में विशे सग्याते नहीं होते वे बिजनस सिस्टम के सभी पैलगों की जानकरी लेने के लिए इस डिपार्टमेंट से उस डिपार्टमेंट तक काम करना सीखते हैं अमेर लोग अकसर अपने बच्चों या दूसरों के बच्चों को इसी तरह विक्षित करते हैं एज़ा करने से उनके बच्चों को बिजनस की पूरी प्रकिरिया अच्छी तरह समझ में आ जाती है और वे यह हैवी समझ जाते हैं कि किस तरह भी बिन डिपार्टमेंट्स में तालमेल होता है दूसरे विशुयूत की पीडी में एक कमपनी से दूसरी कमपनी में जाना बुरा समझा जाता था आज इसे स्मार्ट समझा जाता है चुँकि लोग ज़्यादा विश्य सगेता आसिल करने के बजाई इस कमपनी को बदल कर दूसरी कमपनी में जाना पसंद करेंगी तो क्यों ने कमाने के बजाई सीखने पर ध्यान के निरित किया जाए कम समय में हो सकता है कि आपकी आमदनी कम हो फरंतों लंबे समय में इस से आपको बहुत फाइदा होगा सफलता के लिए जिन मुख्य मेनेजमेंट दक्स्ताओं की जुरूरत होती है वे हैं नमबर एक कैश फलो का मेनेजमेंट नमबर दो सिस्टम का मेनेजमेंट आपको और आपके परिवार के साथ समय को मिलाकर नमबर तीन लोगों का मेनेजमेंट सबसे मेनेजमेंट विसे सगिये दक्स्ताओं सेल्ज और मार्केटिंग की समझ है बेजने की योगता ही प्यक्टिगत सबलता की आदारबूत कुशलता है इसलिए आपको दूसरे आदमी के साथ समप्रेशन में कुसल होना चाहिए साहिव है कोई गरहा को, करमचारी हो, बोस हो, पतनी हो या बच्चे हो कमिनकेशन स्किल जैसे लिखना, बोलना और सोदेवाजी करना सफल जीवन के लिए बहुत जुरूरी है यह है एक एसी कला है, जिस पर मैं लगातार मेहनत करता हूँ और अपने ज्यान को बढ़ाने के लिए पठे करमों में भाग लेता हूँ या सेक्शन टेप खरीद था रहता हूँ जैसा कि मैंने बताया, मेरे पड़े रिखे टेड़ी ने जितने ज़्यादा मेहनत की वे उतने ही ज़्यादा काबिल बने उन्होंने जितनी ज़्यादा विशेशके ताहजिल की वे उतने ही ज़्यादा फंसते चले गए हलांकि उनकी तनक्वा बड़ी परंदों उनके विकल्प कम होते चले गए जब उन्हें सरकारी नोगरी से हटा दिया गया तब ही उन्हें पथा चला कि वेवसाई की द्रस्टी से कितने जोखिम में थे यह तो उसी तरह का मामला हो गया जैसे प्रोफेशनल एथलीट को अचानक चोट लग जाई या वैखेलने के लिए ज़्यादा बुड़ा हो जाई उनकी उन्ची तनक्वा वाली स्थित चली जाती है और वे अपने सीमी तक्षताओं के सारे जीवने आपन करते हैं मैं सोसता हूँ कि इसलिए मेरे पड़ेल के डैड़ी बाद में यूनियनों के इतने समर्थक बन गई थे उन्होंने यह महसूस कर लिया था कि यूनियन ने उन्हें कितना ज़्यादा दिलाया होता अमीर डैड़ी माईक और मुझे सभी चीज़ों के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकरे रखने के लिए प्रोटसाइट करते थे वे हमें ऐसे लोगों के साथ काम करने के लिए प्रेटित करते थे जो हमसे ज्यादा स्मार्ट थे और वे हमसे यह भी चाहते थे कि हम स्मार्ट लोगों से एक टीम के रूप में काम करवाई आज इसे प्यवसाइक विसे सग्यताओं का समन्वे कहा जाएगा आज मैं बूर्फवर उस्कूल टीचर से मिलता हूँ जो हर साल लाखों डालर कमा रही है वे इतना ज़्यादा इसलिए कमा रही है क्योंकि उनके पास अपने ख्षेतर की विसे सग्यताओं के अलगा भी दख्षताओं हैं वे सिखा भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं और मार्केटिंग भी कर सकते हैं बेचने और मार्केटिंग की दक्षताइं ज्यादातर लोगों को इसलिए इकठिन लगती है क्योंकि उनमें नकारे जाने या एस विकार किये जाने का डर होता है आप संप्रेशन, सोदेवाजी और अपने नकारे जाने के तरका सामना करने में जितने बेतर होंगी आपके लिए जिन्दगी उतनी ही आसान होगी जिस तरह मैंने अख़वार की लेखिका को सला दी थी जो बेस्ट सेलिंग लेखिका बनना चाहती थी मैं किसी को भी वही सला देना चाहूँगा तकनिकी रूप से विशे से गता हासिल करने के कुछ मजबूत पहलू होते हैं और कुछ कमजोर पहलू होते हैं मेरे कुछ दोस्तें जो जीनियस हैं परंतो वे दूसरे लोगों के साथ प्रवावी डंग से बात नहीं कर पाते और परेणाम सोरूप उनके आमजनी बहुत कम है मैं उन्हें सला देता हूँ कि वे एक साल तक बेचने की कला सिखें चाहे वे कुछ भी ने कमाएं परंतो उनकी कमिनकेशन स्किल्स दर जाएगी और यह अनमोल है अच्छे सीखने वाले, बेचने वाले और मार्केटिंग करने वाले वेक्ति होने के अलावा हमें अच्छे सीखशक और अच्छे विद्यात्य होने के भी ज़रूरत है दरसल अमीर होने के लिए आपने लेने के साथ ही देने की काविलियत भी होनी चाहिए आर्थिक या प्रोफेशनल संगर्स के मामलों में देने और लेने में बहुदा कमी देखी गई है मैं एसे कई लोगों को जानता हूँ जो सिर्फ इसलिए गरीब हैं क्योंकि वे नय तो अच्छे विद्यार थी हैं नहीं अच्छे सिक्षण मेरे दोनों डेड़ी उदार थे दोनों ने पहले देने के सी दांत का पालन किया था सिक्षा देना उनके लिए देने का एक प्रकार था जितना ज़्यादा उन्होंने दिया उतना ही उन्हें मिला पैसे देने के मामले में जरूर उन दोनों में अंतर था मेरी अमीर डेड़ी ने बहुत सा पैसा दान दिया उन्होंने अपनी चर्च को दान दिया समाच से भी संस्ताओं को दान दिया और अपने फाउंडेशन को दान दिया वे जानते थे कि पैसा आसिल करने के लिए पैसा देना होता है पैसा देना ज्यादातर अमीर परिवारों का रहशे है इसलिए राकफेलर फाउंडेशन और फोर्ड फाउंडेशन जैसे संगठन काम कर रही है यह संगठन उनकी संपत्री को लेते हैं उसे बढ़ाते हैं और लगातार देते रहते हैं मेरे पड़ेल के टेड़ी हमेशा कहते थे जब मेरे पास अतरिक पैसा होगा मैं उसे दान कर दूँगा समझ्चा यह थी कि उनके पास कभी अतरिक पैसा नहीं आया इसलिए वे ज़्यादा पैसा कमाने के लिए ज़्यादा मेनद करते रहे और पैसे के सबसे मेतबों नियम को खुल गए दो और आपको मिल जाएगा इसके बज़ाए वे यह यकीन करते रहे लो और फिर दो निसकर्स में मैं यही कहना चाहता हूँ जो पैसे से पैसा कमाने के खेल से प्रेम करता है मेरा दूसरा इससा एक सावाजी ग्रूप से जिम्मेदार सिक्षक का है जो गरीबों और अमीरों के भीस बढ़ती आर्थिक खाई से बहुत ज़्यादा चिंतित है मैं इस बढ़ती ओई खाई के लिए मूल रूप से दक्यानों से सिक्षयात अंत्र को जिम्मेदार मानता हूँ धन्यवाद आईए अब चलते हैं अद्याए आठ की तरफ जो है बादाओं को पार करना आपका दिन शुब हो रिच डेड पूर डेड अध्याए आठ बादाओं को पार करना एक बार लोग अध्यान कर लें और उनमें पैसे की समझ भी आ जाई तो भी आर्थिक आजादी हासिल करने के लिए उन्हें कई बादाओं और अवरोदों का सामना करना पड़ सकता है ये से पांच कारण है जिनके कारण पैसे की समझ रखने वाले लोग अपने संपत्ती वाले कोलम को ज्यादा नहीं बढ़ा पाते संपत्ती वाला कोलम जिसमें बहुत सारा कैश्प लोगता है संपतिवाला कोलम जो उन्हें अपने सपने की जिन्दगी जीने का मुका देता है और अपने बिल चुकाने के लिए हर काम करने की जंजट से मुक्ति दे सकता है ये पांच कारण है नमबर एक डर नमबर दो सनकीपन नमबर तिन आलश्य नमबर च्यार बुरी आदते है और नमबर पांच है जिद पैसा कोने के डर से पार पाना मैं कभी किसी ऐसे वेक्ति से नहीं मिला जिसे पैसे का नुक्सान अच्छा लगता हो और मेरी जिन्दगी में मैं कभी किसी अमीर आदमी से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान ने हुआ हूँ परंतु मैं ऐसे बहुत से गरीब लोगों से जरूर मिला हूँ जिनोंने एक दमड़ी भी नहीं खोई है निवेस में पैसे के नुकसान का डर असली है यह हर व्यक्ति को होता है अमीरों को भी परंतु समझ्षा डर नहीं है समझ्षा यह है कि आप इस डर का सामना किस तरह से करते हैं पैसा खोने के बाद स्थिति से किस तरह निपड़ते हैं आप ऐस बलता को किस तरह से लेते हैं यह आपके जीवन में बहुत मैतोपूर्ण है यह जिन्दगी में केवल पैसे के बारे में ही नहीं बलकि हर चीज के बारे में सही है एक अमीर व्यक्ति और एक गरीब व्यक्ति में मूलबूत अंतर यह होता है कि वे इस पैसे से किस तरह मुकाबला करते हैं डरने में कोई बुराई नहीं है पैसे के मामले में डर पोक होना भी कोई बुरी बात नहीं है आप अब भी अमीर हो सकते हैं हम सभी कुछ मौकों पर बादूर होते हैं और कुछ मौकों पर डर पोक मेरे दोस्त की पतनी एक emergency room की नर्स है जब भी वहे खुन देखती है वह ततपरता से काम में जुड़ जाती है जब भी मैं निवेश का जिक्र करता हूँ वह भाग जाती है जब मैं खुन देखता हूँ तो मैं नहीं भागता मैं बेहोस हो जाता हूँ मेरे अमीर डैडी पैसे के नुकसान के डर या फोबिय को समझते थे कुछ लोग सांपों से डरते हैं, कुछ लोग पैसा गवाने से डरते हैं, दोनों ही फोबिया है, उनका कहना था, पैसा गवाने के बारे में उनका सुजाव यह चोटी पंक्ती थी अगर आप जोखिम से गवराते हैं और चिंता करते हैं तो जल्दी शुरू कर दें इसलिए बैंके तभी बचत की आद़ डालना चाहती है जब आप छोटे होते हैं, अगर आप कम उमर में शुरू करते हैं, तो आपके लिए अमीर होना ज्यादा आसान होता है मैं इस बारे में ज़्यादा विस्तार से कुछ नहीं कहूंगा, परन्तु 20 साल की उमर में बचत शुरू करने वाले और 30 साल की उमर में बचत शुरू करने वाले लोगों में बहुत बड़ा फरक होता है, बहुत ही बड़ा फरक कहा जाता है कि विश्व के अजूबों में से एक है चक्रवर्दी ब्याज की ताकत मैनहटन आईलेंड की खरीद दुनिया के महांतम शोदों में से एक मानी जाती है नियुयार्क को 24 डॉलर में खरीदा गया था परंतो अगर उस 24 डॉलर को 8 फिजदी सालाने ब्याज पर निवेश कर दिया जाता तो वही 24 डॉलर 1995 के अंत तक 28 ट्रिलियन डॉलर से ज़्यादा हो गई होती मैनटन को 1995 की रियल एस्टेट की कीमतों पर दुबारा खरीदा जा सकता था और इसके बाद भी इतना पैसा बच जाता कि लास एंजलेस का ज्यादा तरह हिसा खरीदा जा सकता था मेरा पडोसी एक बड़ी कंप्यूटर कंपनी के लिए काम करता है वह 25 सालों से वहां पर है अगले 25 सालों में वह कंपनी को छोड़ देगा और उसके 401 जी रिटायर्मेंट प्लान में 40 लाख डालर जमा होंगे यह मुखे रूप से अच्छी गती से विक्सित हो रही मिच्चुर फंड में निवेस किये गए है जो बाद में बॉंड और गर्रमेंट सिक्यूरिटीज में बदल लिये जाएंगे नोकरी छोड़ते से मैं उसकी उमर केवल 55 साल होगी और उसके पास 3 लाख डालर से ज़्यादा की निश्क्रिया आई होगी जो कि उसके वेतन से ज़्यादा होगी अगर आप हारने से डरते हैं या जोखिम लेने से डरते हैं तो भी यह किया जा सकता है परन्तो आपको जल्द ही इसकी शुरुवात करनी होगी और एक रिटाइर्मेंट प्लान तो बनाना ही होगा और आपको निवेश करने से पहले एक बरोसे मन फाइनेंसियल प्लानर की सेवाई लेनी होगी परन्तो अगर आपके पास समय नहीं है या आप जल्दी रिटाइर होना चाते हैं तो आप किस तरह पैसे खोने के डर का सामना करते हैं मेरे गरीब डैडी ने कुछ नहीं किया वे केवल इस विशे को टालते रहे और इस बारे में चर्चा करने के लिए तैयार नहीं हुए दूसरी दरफ मेरे अमीर डैडी का सुझाओ था कि मैं टेकसास के लोगों की तरह ही मान सिकता रखूँ मैं टेकसास और वहां के लोगों को पसंद करता हूँ उनका कहना था टेकसास में हर चीज बड़े वेमाने पर होती है जब टेकसास के लोग जीतते हैं तो वे बड़ी जीत होती है और जब वे हारते हैं तो वे हार भी अद्वुत होती है वे हारना भी पसंद करते हैं मैंने पूछा मेरे कहने का यह मतलब नहीं है कोई वी हारना पसंद नहीं करता मुझे एक खुश आरा हूँ अव्यक्ति दिखा दो और मैं तुम्हें बता दूँगा कि हार ऐसी होती है अमीर डैडी ने कहा मैं जोखिम, पुरुशकार और ऐस वल्दा के बारे में टेकसास के लोगों के नजरिये के बारे में बात कर रहा हूँ वे जिन्दगी के बारे में इसी तरह से सोचते हैं वे बड़े पैमाने पर जीते हैं वे यहां के ज़्यादातर लोगों की तरह नहीं जीते हैं जो पैसे के मामले में बिलकुल काकरोच की तरह होते हैं जब कोई उन पर रोशनी डालता है तो कोकरोच घबरा जाते हैं जब किराने वाला उनकी चिलर में से 54 कम कर देता है तो वे शोर मचाने लगते हैं अमीर डेडी समझाते रही मुझे टेकसास का नजरिया सबसे ज़्यादा पसंद है जब वे जीतते हैं तो उन्हें खुद पर गर्व होता है और जब वे हारती हैं तो वे सेखी बगारती है टेकसास में एक कहावत है अगर आपको दिवालिया होना है तो बड़े पैवने पर हुआ जाई आप डुपलेक्स के लिए दिवालिया हो जाएं इसकी सेखी नहीं बगारी जा सकती यहाँ पर ज़्यादातर लोग हारने से इतना डरते हैं कि उनके लिए दिवालिया होने के लिए डुपलेक्स भी नहीं होता वे माईक और मुझे यह लगातार बताया करते थे कि आर्थिक ऐस पलता का सबसे बड़ा कारण यह होता है कि लोग खेल को बहुत ज़्यादा शुरुक शात्मक तरीके से खेलते हैं लोग हारने से इतना ज़्यादा डरते हैं कि वे हार जाते हैं यह उनके शब्द थे फ्रेंट आरकेंटर ने जो एक वक्त का महान एनेफल क्वाटर बेंक था इसी बात को दूसरी तरह से कहा है जीतने का मतलब है हारने से ने डरना मेरी अपनी जिन्दगी में मैंने यह पाया है कि जीत अमेशा हार के ठीक बाद आती है जब मैंने आखर कार मोटर साइकल चलाना सीखा तो इससे पहले में कई बाँ गिरा मैं आज तक किसी गोलफर से नहीं मिलाओं जिसने कोई गोलफ बाल ने गुम की हो मैं आज तक ऐसे प्रेमियों से भी नहीं मिलाओं जिसका दिल ने तूटा हो और मैं आज तक कभी ऐसे अमीर विक्ति से भी नहीं मिलाओं जिसने कभी पैसा नहीं खोया हो तो ज्यादातर लोग आर्थी ग्रूप से इसलिए नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें अमीर होने की खुशी से पैसाख होने का दर्द कहीं ज्यादा होता है टेकसास में एक और कहवत है हर व्यक्ति स्वर्ग जाना चाता है परंतु कोई मरना नहीं चाता ज्यादातर लोग अमीर होने का सपना देखते हैं परंतु पैसाख होने के विचार से कांप जाते हैं इसलिए वे कभी स्वर्ग नहीं पहुंच पाते अमीर डेडी माइक और मुझे टेकसास में अपनी यात्राओं के बारे में कहानिया सुनाया करते थे अगर आप वास्तों में यह सीखना चाते हैं कि जोखिम को हार और ऐस पहलता को किस तरह संभाला जाए तो सैन एंटेनियो जाकर अलेमो को देखो अलेमो उन बादूर लोगों की महान कता है जिन के पास सपहलता की कोई उमीद नहीं थी फिर भी यह जानते हुए कि उन्होंने लड़ने का विकल्प चुना उन्होंने समर्पन करने के बज़ाए मरने का विकल्प चुना यह पढ़ने का विल प्रेरक कता है वैसे यह एक दुखत सेन्य हार है वे आखिरकार ऐस पलूए वे हार गई तो टेकसास के लोग किस तरह ऐस बलतागा सामना करते हैं वे अब भी चिलाते हैं अलेमों को याद रखो माईक और मैंने यह कहानी कई बार सुनी जब भी हमेर डैडी किसी बड़े सोदे को करने वाले होते थे और वे नर्वस होते थे तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे जब भी वे प्रियाप्त मेंनत कर चुके होते और या तो मामला सही हो जाता या बिगड़ जाता तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे हर बार जब वे गलती करने या पैसा गवाने से डरते थे तब वे हमें यह कानी सुनाया करते थे इससे उन्हें ताकत मिलती थी क्योंकि यह कानी उन्हें याद दिलाती थी कि किस तरह पैसे के नुकसान को अर्थिक विज़े में बदला जा सकता है अमीर डेटी जानते थे कि ऐस बलता उन्हें ज्यादा मजबूत और ज्यादा स्मार्ट बनाएगी ऐसा नहीं था कि उन्हें हारना पसंद था या वे हारना चाते थे वे केवल इतना जानते थे कि वे कौन थे और वे किस तरह हार का सामना करेंगी वे नुकसान उठा लेंगे और फिर उसे जीत में बदल लेंगे यही उन्हें एक विजेता बनाता था और दूसरों को पराजित इसे उन्हें जोखिम उठाने के लिए सीमा लांदने का सास मिलता था जबकि बाकी लोग उस सीमा के पार नहीं चापाते थे इसलिए मैं टेकसास के लोगों को इतना पसंद करता हूँ उन्होंने एक बड़ी ऐस सफलता को लिया और उसे प्रेटन स्थल के रूप में बदल लिया जिससे करोडों की आमदनी हो रही है परंतो उनके सबसे अर्थपूर्ण सब्द शायद ये है टेकसास के लोग अपनी ऐस सफलताओं को दखनाते नहीं है वे उनसे प्रेड़ना लेते हैं वे अपनी ऐस सफलताओं को लेकर उन्हें नारों में बतल देते हैं ऐस सफलता टेकसास के लोगों को जीतने के लिए प्रेड़ित करती है परन्तु यह फार्मूला के वल टेकसास के लोगों का इफार्मूला नहीं है यह सभी जीतने वलों का फार्मूला है जैसा मैंने अभी कहा मोटर साइकल से बार बार गिरना गाड़ी चलाना सीखने की परकिरिया का हिस्सा है मुझे याद है कि कि गिरने के बाद मुझ में गाड़ी चलाना सीखने के लिए ज़्यादा दरद निश्चे आ गया था मेरा दरद निश्चे गिरने से कम नहीं हुआ था मैंने यह भी कहा कि मैं कभी किसी ऐसे गोलफर से नहीं मिला जिसकी बाल कभी गुब नहीं हो किसी चोटी के प्रोफेशनल गोलफर के लिए बाल खोना या टूर्नामेट हारना उसे ज़्यादा बेतर बनने, कड़ी मेनत करने और ज़्यादा ध्यन करने के लिए प्रेरित करता है इससे वे ज़्यादा बेतर बनते हैं जीतने वालों के लिए हार प्रेणा दायक बन जाती है, हारने वालों को हार बरबाद कर देती है। जोन डी रेकफेलर के शब्दों में मैं हमेशा हर संकट को आउसर में बदलने की कोशिश करता था। और जापानी अमेरिकी होने के नाते मैं भी यही कह सकता हूँ। कई लोग कहते हैं कि परल हारबर अमेरिकी गलती थी। मैं कहता हूँ कि यह जापानी गलती थी। टोरा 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 फिलम में एक संयमित जापानी एडमिरल खुश्या मना रहे अपने अधिनस्तों से कहता है। मुझे डर है कि हमने एक सोते हुए राक्षस को जगा दिया है। परल हारबर को याद करो एक नारा बन गया। यह अमेरिका की सबसे बड़ी हारों में से एक थी। फिर भी इसके कारणों से जीतने के प्रेणना मिली। एक बड़ी हार से अमेरिका को ताकत मिली। और अमेरिका जल्दी दुनिया में एक बहुत बड़ी ताकत के रूप में उबर कर सामने आया। ऐस भलता जीतने वालों को प्रेणना देती है। और ऐस भलता हारने वालों को बरबाद कर देती है। यह जीतने वालों का सबसे बड़ा रहशे और सुत्र है, यह वह रहशे है जिसे हारने वाले नहीं जानते, जीतने वालों का महानतम रहशे यह है कि ऐस बलता जीतने की प्रेणा देती है, इसलिए उन्हें हार से डर नहीं लगता. मैं फ्रेंक टार्केंटन के शब्दों को एक बार फिर से दोराना चाता हूँ. जीतने का मतलब है हार से नहीं डरना. फ्रेंक टार्केंटन जैसे लोग हारने से इसलिए नहीं डरते, क्योंकि वे जानती हैं कि वे कौन हैं, वे हारने से नफरत करते हैं, इसलिए वे जानती है कि हार केवलों ने बेतर बनाने के लिए प्रेरित कर सकती है हारने से डरने और हारने से नफरत करने में बहुत बढ़ा अंतर होता है ज्यादातर लोग पैसा गवाने से इतना डरते हैं कि वे हार जाते हैं वे डुपलेक्स के कारण ही दिवालिया हो जाते हैं आर्थिक रूप से वे जीवन में बहुत ज़्यादा सुरक्षात्मक खेल खेलते हैं और बहुत छोटे पैमाने पर खेलते हैं वे बड़े घर और बड़ी कारें तो खरीद लेते हैं परन्तु वे बड़े निवेस नहीं करते वह प्रमुक कार्ण जिसके कार्ण 90 फिजदी अ प्रमुक के पास जाते हैं और एक संतुलित पॉर्टफॉलियो करीत लेते हैं ज्यादातर के पास सीडी कम आमदनी वाले बॉंड मिचल फंड और बहुत कम स्टोक में बहुत सा नगत जमा होता है यह एक सुरक्षित और समझदारी पूरण पॉर्टफॉलियो होता है परन् और यह बयानक है क्योंकि पॉर्टफॉलियो नए होने से बेतर है सुरक्षित पॉर्टफॉलियो होना यह किसी ऐसे वेक्ति के लिए बहुत बड़िया पॉर्टफॉलियो होता है जो सुरक्षित खेल खेलने और संतुलित निवेस पॉर्टफॉलियो वह बेतर तरीका नही है जिससे सफल निवेसक अपना खेल खेलते हैं अगर आपके पास कम पूंजी है और आप अमीर होना चाते हैं तो पहले तो केंद्रित हो जाएं संतुलित नहीं अगर आप किसी सफल व्यक्ति को देखेंगे तो शुरुआत में वे संतुलित नहीं होते संतुलित लोग कहीं नहीं जा पाते वे एक ही जगह पर बने रहते हैं प्रगती करने के लिए आपको पहले ऐ संतुलित होना पड़ता है इसे देखने के लिए आप अपने चलने की प्रगती को देखें थामस एडिशन संतुलित नहीं थे वे केंदरित थे बिल गेट संतुलित नहीं थे, वे केंदरित थे, डोनाल्ड ट्रम्प केंदरित थे, जार्ज सोरोस केंदरित थे, जार्ज पैटन ने अपने टैंकों को फैलाया नहीं, उन्होंने उन्हें केंदरित किया और जर्मन पंक्ती के कमजोर फिकानों को उड़ा डाला फ्रांसिसियों ने मेजनोट लाइन में अपने सेन अबल को फैलाया था और आप जानते हैं कि उनके साथ क्या हाथसा हुआ था अगर आप में अमीर होने की इच्छा है तो आप केंदरित कर लें अपने बहुत से अंडों को केवल कुछ बास्केट्स में रख लें वह नयकरें जो अमीर और मद्यमर्गे लोग करते हैं वे बहुत कम अंडों को बहुत सी बास्केट में रखते हैं अगर आप हार से नफरत करते हैं तो सुरक्षित खेलें अगर हारने से आप कमजोर हो जाते हैं तो सुरक्षित खेलें संतुलित निवेस का रास्ता चुने अगर आपकी उम्र 25 साल से ज़्यादा है और आप जोकिम उठाने से डरते हैं तो बदले नहीं सुरक्षित खेलें परंदो इसकी शुरुवात जल्द करें अपने अगले अंडे को जल्दी इकठा करना शुरू कर दें क्योंकि इसमें लगेगा परंदो अगर आपके पास आजादी के सपने है चुहा दोड़ से बाहर निकलने का इरादा है तो आपको खुद से यह सवाल पूछना चाहिए मैं किस तरह ऐस वल्दा का सामना करूँगा अगर ऐस वल्दा से आपको जीतने की प्रेड़ना मिलती है तो शायद आपको कोशिस करना चाहिए परंदो के वल्द शायद अगर ऐस वल्दा आपको कमजोर बना देती है या आप पर मांसिक तनाव डालती है उस बिगड़े नवाब की तरह जो हर बार कोई चीज गलत होने पर मुद्बा दायर करने के लिए वकील को ढूनता है तो सुरक्षित ही खेलें अपने दिन की नोकरी को बनाई रखें बोंड या म्यूचल फंड खरी दें परंतु याद रखें कि इन में भी खत्रा होता है हालांकि तुलनात्मक रूप से वे ज़्यादा सुरक्षित होते है मैं यह सब इसलिए कह रहा हूँ और टेकसास तता फ्रेंक तारकेंटन का जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि संपत्य वाले कालम को बढ़ाना आसान है यह एक कम बुद्धी का खेल है इसमें बहुत ज़्यादा शिक्षा के जरूरत नहीं है पांच्वें कक्षा का गनित का विद्यार्थी भी यह कर सकता है परन्तु संपत्य वाले कोलम को तेजी से बढ़ाना बहुत ज़्यादा बुद्धी का खेल है इसमें हिम्मत, धीरज और ऐसमलता जेलने की ताकत की जरूरत है हारने वाले ऐसमलता से बस्ते है जबकि ऐसमलता हार को जीत में भी बदल सकती है अलेमों को याद रखिए कारण नमबर तो संकी पन से पारपाना आसमान गिर रहा है हम में से ज़्यादा तर लोग उस छोटे मुर्गे की कहनी जानते है जो आसमान गिरने के चेतावनी देता हुआ अपने दड़बे में दोड़ रहा था हम इस तरह के बहुत से लोगों को जानते है परंतु हम सब के वितर भी एक एसा ही छोटा मुर्गा होता है और मैंने जैसे पहले ही कहा है संकी व्यक्ति दरसल छोटे मुर्गे की तरह नहीं है हम सभी में एक छोटा मुर्गा होता है जो तब उबर कर सामने आता है जब हमारे विचारों पर डर और शंका हावी हो जाती है हम सभी के मन में शंकाई होती है मैं स्मार्ट नहीं हूँ मैं प्रियापत अच्छा नहीं हूँ अमुक व्यक्ति मुझे बेतर है हमारी संकाई अक्सर हमें निसक्रीय कर देती है हम क्या होगा वाला खेल खेलते हैं क्या होगा आगर मेरे निवेश के बाद अर्थ वे उसता धरासा ही हो जाए या क्या होगा अगर मेरा नियंतरन खो जाए और मैं पैसा वापस ने चुका सकूँ क्या होगा अगर गटनाए मेरी यूजना के इसाब से ने हो या हमारे कईये से दोस्त या प्रेजन भी हो सकते हैं जो हमें अपनी कमजोरियों को याद दिला दे चाहे हमने उनकी सला मांगी या ना मांगी हो वे अक्सर कहते हैं तुम्हें इसा क्यों लगता है कि तुम यह कर सकते हो या अगर यह इतना ही वड़िया होता तो हर कोई इसा क्यों नहीं कर रहा है या यह कभी सफल हो ही नहीं सकता तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो शंका के ये तीर कई बार इतने तीखे होते हैं कि हम काम करना चालू ही नहीं कर पाते हमारे दिल में डर बैड़ जाता है कई बार हम सो भी नहीं पाते ही हम आगे बढ़ने में ऐसवल होते हैं तो हम सुरुखशित चीजों के साथ ही बने रहते हैं और आवसर हमारे पास से उकर गुजर जाता है हम जिन्दगी को अपने पास से गुजरते हुए देखते रहते हैं और हम अपने सरीर में जकडन के कारण बिना हिले डूले बैठे रहते हैं। हमने इसे अपने जिंदगियों में कभी ने कभी इस तरह से महसूस किया होगा। और कई लोगों के साथ यह बहुत बार हुआ होगा। फाइडेलिटी मेगलिन्द मुचल फंड के पीटर लिंच आसमान गिरने की चेताउनियों को शोर कहकर पुकारते हैं और हम सभी इसे सुनते हैं। शोर यह तो हमारे दिमाग में सुनाई देता है या फिर यह बहार से आता है। प्राइड दोस्तों से, परिवारों से, सहे कर्मियों से और मेडिया से। लिंच 1950 के दसक के दोरान का एक अनुबहुत बताते हैं। जब पर्मानई यूद का खत्रा समाचार पत्रों में इतना ज़्यादा परचारित किया गया था कि लोगों ने फाल आउट शेल्टर बना लिये थे और अनाज पानी कठा करना चालू कर दिया था। अगर उन्होंने फाल आउट सेल्टर बनाने के बज़ाई इस पैसे को समझदारी पूरोग बाजार में निवेस कर दिया होता तो शायद आज वे आर्थिक ग्रूप से आजाद होते हैं। जब कुछ साल पहले लास एंजलेस में दंगे बढ़के तो सारे देश में बंदूकों की बिक्री बढ़ गई। ज़्यादातर लोग गरीब होते हैं क्योंकि जब निवेस की बात आती है तो संसार में ऐसे छोटे मुर्गों की संक्या बहुत हैं। जो यह चिलाते हुए गूम रही हैं। आसमान गिर रहा है। और छोटे मुर्गे इसलिए प्रवावी होते हैं क्योंकि हम सभी के अंदर एक छोटा मुर्गा होता है। विनास की अफवाँ और बुरे समय की कलपना से आपके मन में शंका और डर पैदा नहीं हो। इसमें बहुत ज़्यादा बादुरी की जुरूरत होती है। 1922 में मेरा रिचर्ड नाम का दोस्त मुझसे मिलने फिनिक्स आया। वह स्टोक और रियल इस्टेट में हमारे द्वारा की ये काम से बहुत परवावित था। फिनिक्स में रियल इस्टेट की कीमतों में मंदी चल रही थी। हमने उसके साथ दो दिन गुजारे और उसे बत बात हमने एक एजेंट से बात की जिसने उस दो पैर को उस यूनिट को बेश दिया। दो बेडरूम के लिए उस गर की कीमत केवल 42,000 डालर थी। इसी तरह के यूनिट उस समय 65,000 में बिक रहे थे। उसे यह बहुत फाइदे का सोधा लगा। रोमान्ची तो होकर उसने इ उसने इस विशेपर अपने पडोसी से चर्चा की थी और उसके पडोसी ने उससे कहा था कि यह एक बुरा सोधा था क्योंकि वह ज्यादा महेंगे में खरीद रहा था। मैंने रिचर्ड से पूछा कि क्या उसका पडोसी निवेशिक है। रिचर्ड ने कहा नहीं। फिर मै इस्टेट बाजार के दिन पल्टे और 1994 में उस छोटे से यूनिट के एक अजार डालर परतिमा किराया मिल रहा था। जाड़े के पीक सीजन में डाही अजार डालर परतिमा हा। 1995 में यूनिट की कीमत बढ़कर 95,000 डालर हो गई थी। रिचर्ड को इतना ही करना था कि वे शुरुआत में पांस जार डालर चुका दे और चुहा दोड़ से बाहर निकलने की परक्रिया शुरू हो जाती। आज तक वे कुछ नहीं कर पाया। और फिनिक्स के सोदे जैसे मोके अब भी मुझूद हैं। बस आपको उन्हें कुछ ज़्यादा गोर से देखना पड़ेगा। रिचर्ड के पीछे हटने से मुझे ताजूब नहीं हुआ था। इसे खरिद्दार का पस्तावा कहा जाता है और यह हम सब को प्रवावित करता है। यही संकाई हमें ले डूपती हैं। छोटा मुरगा जीच जाता है और हम आजादी कामों का गवा देते हैं। दूसरे उदार्ण में मैं सीडी के बजाए टेक्स लियेन सर्टिफिकेशन में अपनी संपती का कुछ हिसा रखता हूं। मैं अपने पैसे पर 16 फिजदी प्रतीक वर्स कमाता हूं जो बैंकों दुआरा दिये जाने वाले 5 फिजदी से निश्चित रूप से काफी जदा है। ये परमान पतर रियल एस्टेट द्वारा सुरक्षित होते हैं और राज्य के कानून द्वारा सुरक्षित होते हैं जो निश्चित रूप से ज़्यादातर बैंकों से ज़्यादा बेतर होते हैं। जिस आदार पर उन्हें खरीदा जाता है, वह भी काफी सुरक्षित फार्मूला है, उन्में सिर्फ एक दिक्कत यह होती है, कि उन्हें बुनाया नहीं जा सकता, तो मैं उन्हें दो से साथ साल की सीडी मान लेता हूँ, हर बार जब भी मैं किसी को बताता हूँ, खास कर उसे जिसके पास पैसा सीडी में रखा हुआ है, कि मैं अपने पैसे को इस तरह रखता हूँ, तो वे मुझे बताते हैं कि यह खतरनाक है, वे मुझे बताते हैं कि भी नहीं किया और वे दूसरी वेक्ति को जो ऐसा कर रहे हैं यहें बता रहे हैं कि उसे ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए। मैं जिस सबसे कम आमदनी की उमीद करता हूँ वह 16 फिजदी होती है परन्तु जिन लोगों के मन में शंका होती है वे केवल 5 फिजदी से ही संतूस्ट हो जाते हैं शंका बहुत महेंगी साबित होती है। जानना है कि यही संदे और संकीपन ज्यादातर लोगों को गरीब बनाई रखता है और उनसे सुरक्षित खेल खिलवाता है। असली दुनिया इंतजार कर रही है कि आप अमीर बनें केवल आपके संदे ही आपको गरीब बनाई हुए हैं। जैसा मैंने कहा। कि आलोचना से दिमाग बंद जाता है जबकि विशलेशन से आँखे खुल जाती है। विशलेशन से जीतने वाले यह देख सकते हैं कि आलोचक अंदे हैं। और वे उन मोकों को भी देख सकते हैं जो और किसी को नहीं दिख रही हैं। और दूसरे लोग जिन मौकों को नहीं देख पते हैं उन्हें देखने की किशम तक किसी भी तरह की सफलता की कुंजी है जो लोग पैसे की आजादी ढूंड रही है उनके लिए रियल एस्टेट निवेस का एक दमदार तरीका है यह निवेस का एक अद्वू तरीका है परन्तु जब भी मैं रियल एस्टेट का जिक्र करता हूँ तो मुझे यह सुनने को मिलता है मैं टाइलेट नहीं सुतारना चाता इसी को पीटर लिंच शोर कहते है इसी को मेरे अमीर डैडी संकालो लोगों के बहाने कहते है एसे लोग जो केवला लोचना करते हैं विशलेशन नहीं करते एसे लोग जिनके दिमाग पर उनकी शंकाओं और डरों का परदा पड़ाव रहता है वे अपनी आँखें नहीं खोलते तो जब कोई कहता है मैं टाइलेट नहीं सुधारना चाता तो मैं जवाब देता हूँ आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं यह करना चाता हूँ वे यह कह रही है कि जो उन्हें चाहिए टाइलेट उससे ज़्यदा मैत्वपूर्ण है मैं चुहा दोड से बाहर निकलने के आजादी के बारे में बात करता हूँ और उनका पूरा ध्यान टाइलेट पर लगा रहता है इसी तरह के विचार ज़्यदा तर लोगों को करीब बनाई रखते हैं वे विसलेशन करने के बज़ाए अलोसना करते हैं मैं नहीं करना चाता आपकी सबलता की कुझी को अपने अंदर समाई रहते हैं अमीर डेडी का कहना था चुकि मैं भी टाइलेट ठीक करने में ज़्यादा रूची नहीं रखता इसलिए मैं एक प्रोपर्टी मैनेजर की इतलास कर लेता हूँ जो टाइलेट ठीक करने का ध्यान रखता है घरों या अपार्टमेंट को चलाने के लिए एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को ढूंडने के बाद मेरा कैस्ट लोग बढ़ जाता है परंतो इससे भी ज़्यादा मैतुपूर्ण यह है कि एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर मुझे और ज्यादा रियल इस्टेट खरीदने का मोका देता है क्योंकि मुझे टाइलेट का ध्यान नहीं रखना पड़ता एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर रियल इस्टेट में सफलता की कुंजी है मेरे लिए रियल एस्टेट से भी ज़्यादा मेतुपूर्ण है एक अच्छा मैनेजर खोजना प्राई किसी बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को अच्छे सोदे के बारे में पहले से पता चल जाता है जबकि रियल एस्टेट एजेंट को बाद में पता चलता है जिसके कारण बे और भी ज़्यादा मुल्यवान हो जाते है मैं नहीं करना चाता को सफलता की कुणजी कहने के पीछे अमीर डेडी का यही मतलब था चुँकि मैं भी टाइलेट ठीक नहीं करना चाता इसलिए मैंने यह विचार किया कि किस तरह ज़्यादा रियल एस्टेट खरी दी जाई और चुहा दोड़ से बाहर निकलने की परकिरियत तेज की जाई जो लोग यह कहना चारी रखते हैं मैं टोईलेट नहीं सुदारना चाता वे अक्सर इससक्त निवेस माद्यम से खुद को बंचित रखते हैं उनके लिए टोईलेट उनकी आजादी से ज़़ा मैत पूर्ण होता है स्टोक मार्केट में मैं अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुनता हूँ मैं अपने पैसे नहीं गवाना चाता उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं या कोई वेक्ती पैसे गवाना पसंद करते हैं वे सिर्फ इसलिए पैसा नहीं बना पाते क्योंकि वे पैसा गवाने के लिए तयार नहीं होते विसलेशन करने के बजाए वे एक और ससक्त निवेस के माद्यम यानि स्टोक मार्केट की तरब से अपने दिमाग को बंद कर लेते हैं दिसंबर 1996 में मैं अपने एक दोस्त के साथ नजदी की गैस टेशन के पास से गुजर रहा था उसने देखा और अनुमान लगाया कि टेल की किमते बढ़ जाएंगी मेरा दोस्त बहुत चिंता करता रहता है या छोटा मुरगा है उसके इसाब से आसमान हमेशा गिरने वाला होता है और अक्सर आसमान उसी के सिर पर गिरता है जब हम घर पहुंचे तो उसने मुझे वे तमाम आंगड़े बताए जो अगले कुछ सालों में तेल की किमते क्यों बढ़ेंगी ये आंगड़े मुझे पहले पता नहीं थे हालंकि मैंने वर्तमान आईल कंपनी में बहुत से शेर खरीदे थे उस सुचना के अदार पर मैंने ततकाल एक नई आईल कंपनी की खोज शुरू कर दी जिसे उसके वास्तिक मुल्या से कमांका गया हो मुझे ऐसी आईल कंपनी मिल गई जो तेल के कुछ बंडारों को खोजने वाली थी मेरा ब्रोकर इस नई कंपनी को लेकर खासा रोमान चित हो गया और मैंने 65 सेंट परती शेयर की दर्से 15,000 शेयर खरीद लिए फरवरी 1997 में मैं उसी दोस्त के साथ उसी गैस स्टेशन के पास से गुजर रहा था और कीमत परती गैलन पंदरा फिस दी बढ़ चुकी थी एक बार फिर छोटा मुर्गा चिंता करने लगा और शिकायत करने लगा मैं मुस्कराया क्योंकि जनवरी 1997 में में उस छोटी आईल कंपनी ने तेल खोज लिया था और वह 15,000 शेयर अब बढ़कर 3 डालर परती शेयर हो गए थे और मेरे दोस्त के अनुसार गैस की किमते लगातार बढ़ती रही विशलेशन करने के बजाई ये छोटे मुर्गे अपने दिवाग को बंद कर लेते हैं अगर ज़्यादातर लोग यह समझ लें कि स्टोक मार्केट निवेस में स्टोप किस तरह काम करते हैं तो ज़्यादातर लोग हार से बचने के बारे में अपना ध्यान नहीं लगाएंगे और जीतने के लिए निवेस करेंगे स्टोप एक कंप्यूटर निवेस है जो भाव गिरने पर आपके शेर को अपने आप बेश देता है ताकि आपका कम से कम नुक्सान हो और आपको ज़्यादा ज़्यादा फाइदा मिल सके जो लोग हारने से गबराते हैं उनके लिए यह एक बहुत अच्छा तरीका है तो जब भी मैं लोगों को मैं नहीं चाहता पर ध्यान के अंदरित करते हुए देखता हूँ और वे क्या चाहते हैं इस पर ध्यान के अंदरित करते हुए नहीं देखता हूँ तो मैं समझ लेता हूँ कि उनके दिमाग में शोर की आवाज बहुत तेज होगी छोटा मुर्गा उनके दिमाग पर हावी होगा तभी वे चीख रही है आसमान गिर रहा है और टाइलाइट टूट रही है इसलिए वे अपनी अंचाई चीजों से बचते हैं परंतु वे इसकी भारी कीमत चुकाते हैं वे जिन्दगी से जो चाते हैं वे शायद उन्हें कभी नहीं मिल पाई अमीर डेड़ी ने मुझे छोटे मुर्गे को देखने का एक तरीका सुझाया वही करो जो करनल सेंडर्स ने किया था 66 साल की उमर में उनका वेफसाइट चोपट हो गया था और वे अपनी सोशल सिक्योरिटी के चेक पर गुजर बसर कर रहे थे इतना ही नहीं वे फ्राइड चिकन की अपनी रेशिपी के साथ पूरे देश में इसे बेचने की कोशिस कर रहे थे किसी के हां कहने से पहले इस रेशिपी के लिए एक अजार नो बार नहीं का गया और वे उस उमर में करोड़पती बने जिस उमर में लोग काम छोड़कर आराम करना चाते हैं वे एक बाधूर और जिद्धी व्यक्ती थी अमीर डैडी हारले सेंडर्स के बारे में कहा करते थे जब भी आप शंका में हो और थोड़े डरे हुए हो तो वही करें जो करनल सेंडर्स ने अपने छोटे मुर्गे के साथ किया उसे फ्राई कर लें कारण नमर तीन आलस्य व्यस्त लोग अक्सर बहुत आलसी होते हैं हम सभी ने उस व्यवसाई की कानी पड़ी है जो पैजे कमाने के लिए कड़ी मेहनत करता है वहे अपनी पत्नी और बच्चों की सुक सुविदा के लिए काफी मेनत करता है वहे आफिस में बहुत देर तक काम करता है और सब्तांत में भी आफिस में काम को घर ले आता है एक दिन जब वहे घर लोड़ता है तो उसे घर सुना मिलता है उसकी पत्नी अपने बच्चों के साथ घर छोड़ कर चली जाती है उसे पता था कि उसके और उसकी पत्नी के बीच में मतवेद हैं परन्तो उस रिस्ते को ज़्यादा मजबूत बनाने के बजाए वह काम में ही विस्त रहता था निरास होकर वेबने काम के परतिल्ला परवा हो जाता है और उसके काम पर इतना ज़्यादा असर पढ़ता है कि उसकी नोकरी चली जाती है मैं बहुदा ऐसे लोगों से मिलता हूँ जो इतने व्यस्त हैं कि उन्हें अपनी संपत्ति की प्रवा करने के भी फिक्र नहीं है दोनों का कारण एक ही है वे व्यस्त हैं और वे व्यस्त बने रहना चाते हैं क्योंकि वे किसी चीज का सामना नहीं करना चाते उन्हें यह बताने की जुरूरत नहीं है अंदर से वे खुद जानते हैं वास्तव में अगर आप उन्हें याद दिलाएं तो वे गुसा हो जाते हैं और चिड़ जाते हैं अगर वे नोकरी में या बच्चों के साथ व्यस्त नहीं है तो वे टीवी देखने, मचली पकरने, गोल्प खेलने या शोपिंग करने में व्यस्त होते हैं परन्तु अंदर से वे जानते हैं कि वे किसी मैत्वपूर्ण चीज़ का सामना करने से कत्रा रहे हैं यह आलच्च्य का सबसे आम रूप है यहां आलच्च्य का मतलब है व्यस्त बने रहना तो आलच चे का इलाज क्या है? जवाब है थोड़ा सा लालच हम में से ज़्यादार लोगों का लालन पालन इस तरह से किया गया है कि हम लालच या इच्छा को बुरा समझते हैं मेरी मा कहा करती थी लालची लोग बुरे लोग होते हैं परन्तु हम में से हर कोई अच्छी चीजें, नई चीजें, रोमांचक चीजें आसिल करना चाहते हैं तो उस इच्छा की बावना को काबू में रखने के लिए प्राई मावाब इच्छा को अबराद बोच से जोड़ देते हैं तुम हमेशा अपने बारे में ही सोचते हो, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारे भाही बेन भी है यह मेरी मा की फेवरेट कावथी या तुम क्या खरीदना चाहते हो, मेरे डेड़ी की फेवरेट कावथी तुम ऐसा सोचते हो जैसे हमारे पास बहुत पैसा है क्या तुम सोचते हो कि पैसा पेड़ों पर लगता है हम अमीर नहीं है तुम तो जानते ही हो मुझ पर शब्दों का तो इतना आसर नहीं पड़ा परंतो उन शब्दों में गुसा और अपराद बोध का जो समिशन था उसका मुझ पर बहुत जाल आसर पड़ा या इसका विबरित अपराद बोध का जाल यह है था मैं तुमारे लिए यह खरीद कर अपने जीवन का बलिदान दे रहा हूँ मैं तुम्हारे लिए या इसलिए खरीद रहूं क्योंकि जब मैं छोटा था तो मेरे माबाब ने मुझे खरीद कर नहीं दिया था मेरा एक पडोसी है जो पूरी तरह दिवालिया है परंतु वह अपनी कार को अपने गैरेज में पार्क नहीं कर सकता गैरेज में उनके बच्चों के खिलों ने बरे पड़ी है उन बिगडे वे बच्चों को मुँ मांगी चीज मिल जाती है उस पडोसी के शब्द है मैं नहीं चाता कि उन्हें किसी चीज की कमी हो उसने उनके कालेज के लिए या अपने रिटायर्मेंट के लिए कुछ भी अलग से बचा कर नहीं रखा है परंतो उसके बच्चों को हर खिलो ना मिल जाता है उसे डाक में एक नया क्रेडिट कार्ड मिला और वह अपने बच्चों को गुमाने के लिए लास वेकास ले गया मैं यह अपने बच्चों के लिए कर रहा हूँ यह उसके महान बलिदान के सब्द थे अमीर डेडी इस वाक्या से चिड़ते थे मैं इसे नहीं खरीच सकता मेरे असले गर में मुझे यही वाक्या एकसर सुनने को मिल जाता था इसके बजाए अमीर डेडी चाहते थे कि उनके बच्चे यह कहें मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ उनका तरक था कि मैं इसे नहीं खरीच सकता इस वाक्य से आप अपने दिमाग का दर्वाजा बंद कर लेते हैं इसे अब और ज़्यादा सोचने के जुरूरत नहीं होती मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से आपके दिमाग के दर्वाजे खुल जाते हैं इससे यह सोचने पर दिमाग मजबूर होता है और जवाब ढूनता है परन्तु सबसे मैतोपुन बात तो यह है कि मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्यत जूटा होता है और इंसान की आत्मा यह बात जानती है इंसान की आत्मा बहुत बहुत तक्तवर होती है उनका कहना था यह जानती है कि यह कुछ भी कर सकती है जब एक आलसी दिमाग कहता है कि मैं इसे नहीं खरीच सकता तो आपके भी तरेक युद छिट जाता है आपकी आत्मा गुसा हो जाती है और आपके आल सी दिमाग को अपने जूट पर अड़े रहना पड़ता है आत्मा चीखती है चलो भी हम जिम चल कर कसरत करते हैं और आल सी दिमाग कहता है परंतु मैं ठका हुआ हूं आज मैंने सच मुछ बहुत काम किया है या इनसान की आत्मा कहती है मैं गरीबी से ठक गई हूँ चलो इस दलदल से निकलते हैं और अमीर बनते हैं इस पर आल सी दिमाग कहता है अमीर लोग लालची होते हैं इसके अलावा इसमें जंजट और तकलिफ बहुत है यह सुरक्षित नहीं है मेरा पैसा डूब सकता है वैसे भी मैं बहुत मेनत कर रहा हूँ मेरे पास पहले से ही बहुत काम है देखो आज रात कोई मुझे कितना काम करना पड़ेगा मेरा बास कह रहा है कि यह काम सुबह तक पूरा हो जाना चाहिए मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्य दुख से बरा है इससे लाचारी की बहुना आती है जिससे निरासा और इसके बाद अवसाद पैदा हो जाता है इसके लिए एक और शब्द है उदासिंता मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से संबावनाओं, रोमांच और सपनों की दुनिया खुल जाती है इसलिए मेरे अमेर डेड़ी इस बात से ज़्यादा चिंतित नहीं होते थे कि आप क्या खरीदना चाते हैं पर उन्तु वे यह जानते थे कि मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ हुआ कैसे एक ज़्यादा मजबूत दिमाग और एक ज़्यादा परतिवा साली आत्मा का निर्मान होता है इसलिए उन्होंने माई किया मुझे शायद ही कभी कुछ दिया हो इसके बजाए वे हमसे कहते थे तुम इसे किस तरह खरीच सकते हो और यह हमारे कालेज के बारे में भी सही था जिसे हमने अपने खर्चे से पूरा किया है वह हमें लक्षा को आसिल करना नहीं सिखा रही थे वे तो हमें लक्षा को आसिल करने की प्रकिरिया का ग्यान दे रही थे मेरी समझ में आज समझ्या यह है कि करोडों लोग अपने लालच को लेकर अपराद बोच से ग्रस्त है यह उनके बच्पन से बुड़ापे तक चलता है वे जिन्दगी में मिलने वाली अच्छी अच्छी चीजें चाते हैं ज्यादातर लोगों के अच्छेतन में यह विचार मौजूद रहता है आपको यह न काम ने करना पड़े और मेरे दिमाग में जवाब और सुजाव सामने आ गई सबसे मुश्किल चीज थी मेरे असली मातापिता की चीख कि हम इसे नहीं खरीच सकते या केवल अपने बारे में ही मत सोचें या तुम दूसरों के बारे में क्यों नहीं सोचते और इसी तरह के जो मेरे लालच को दबाने के लिए मुझे अपरादबोद बरते थे तो आप किस तरह अपने आलच शेक से जित सकते हैं इसका जवाब है थोड़े से लालच से यह है डवलू आई आई एफम रेडियो स्टेशन है जिसका पूरा अर्थ है वाट इस इन इट फोर मी इसमें म क्या करूँगा अगर मुझे मनचाप ऐसा मिल जाए इस थोड़े से लालच के बिना कुछ बेतर आसिल करने की इच्छा के बिना प्रगतिन नहीं हो सकती हमारे दुनिया इसलिए तरक्की करती जा रही है क्योंकि हम सभी एक बेतर जिंदगी जीना चाते हैं हम कुछ बेतर इसलिए नई आविश्कार होते हैं हम स्कूल जाते हैं और मेनच से पढ़ते हैं क्योंकि हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए जब भी आप किसी ऐसी चीज़ से कत्रा रहे हैं जो आपके इसाब से आपको करना चाहिए तो आपको खुद से केवल यही पूछना चाहिए कि इसम जो वाल स्ट्रीट फिलम में माइकल डगसल ने कहा था लालच अच्छा होता है हमी डड़ी से अलग तरह से कहते हैं अपराद बोध लालच से ज़्यादा बुरा होता है क्योंकि अपराद बोध के कारण सरीर में से आत्मा निकल जाती है और मेरे लिए एलिनोर रुजवेल कि काउट सबसे अच्छी है वही करो जो तुम्हें दिल से अच्छा लगता है क्योंकि तुम्हारी हर बात में आलोसना होगी अगर तुम कोई काम करोगे तो भी तुम्हारी आलोसना तो होगी ही कारण नमर च्यार आदतें हमारे जिन्दगी पर हमारे सिक्षा से ज़्यदा असर हमारी आदतों का पड़ता है अर्नौल्ड स्वारजनेगर की फिल्म कानन देखने के बाद मेरे एक दोस्त ने कहा मैं चाहता हूँ कि मेरा शरीर स्वारजनेगर जैसा हो ज्यदातर साथियो hey वास्तों में दूबला और कमजोर सा था दूसरे मितर ने जोड़ा हां मैंने भी सुना है एक और दोस्त ने कहा मैंने सुना है कि वह हर रोज जिम जाता है और उसने वहां कसरत करने के आद़र डाल लि Windows ठाली हां मुझे भी लगता है वह इसा करता होगा समु के मुझे तो लगता है कि वह इसी तरह पैदा हुआ होगा इसके अलावा हम अरनोल्ड की बातें क्यों कर रहे हैं चलो बीर पियें यह एक उधारन है कि किस तरह से आदतें व्यवार को नियंतरित करती है मुझे याद है कि मैंने एक बार अपने अमीर डैडी से अमीर लोगों की आदतों के बारे में पूछा था सिधे जवाब देने के बज़ाए वे चाते थे कि इसे मैं अउधारन से सीखूँ अमीर डैडी ने पूछा तुम्हारे डैडी अपने बिलक अप चुकाते हैं मैंने कहा हर महीने के पहली तारिक हो क्या उनके पास कुछ बाकी बचता है उन्होंने पूछा थोड़ा बहुत मैंने कहा यही वे खास कारण है जिसके कारण उन्हें संगर्स करना पड़ता है और अमीर डैडी ने कहा उनकी आदतें बुरी हैं तुम्हारे डैडी सब को पहले पैसे देते हैं परंतु उन्हें अपने बिल का बुगदान तो करना ही होगा नहीं क्या आप यह तो नहीं कहना चाहते कि उन्हें अपने बिल्स का बुगदान नहीं करना चाहिए बिल्कुल नहीं अमीर डैडी ने कहा मैं समय पर अपने बिल चुकाने में पूरी 23 स्वास करता हूँ मैं केवल खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ सरकार को पैसे देने से पहले परंतु तब क्या होगा जब आपके पास प्रियाप्त पैसा नहीं हो मैंने पूछा एस स्थिति में आप क्या करते हैं मैं यही करता हूँ अमीर डैड़ी नहीं कहा मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ साहे मेरे पास कम पैसा हो मेरे लिए सरकार से ज़्यादा मैत्वकूर्ण है मेरा संपत्ती वाला कोलम परंतु क्या सरकार के लोग आपके पीछे नहीं पढ़ते मैंने कहा हाँ अगर मैं उने बुखतान नए करूँ तो अमीर डैड़ी ने कहा देखो मैं यह नहीं कहरा हूँ कि सरकार को पैसा नहीं दिया जाए मैं केवल यह कहरा हूँ कि खुद को सबसे पहले बुगतान किया जाए चाहे मेरे पास पैसा कम ही हो परन्तु आप ऐसा कैसे कर सकते हैं? मैंने जवाब दिया सवाल कैसे का नहीं है सवाल क्यों का है? अमेर डैडी ने कहा अच्छा आप ऐसा क्यों करते हैं? प्रेरना अमेर डैडी ने कहा अगर मैं उनका बुगतान नहीं करूँ तो कौन ज़्यादा जोर से सिकाइद करेगा? मैं या मेरे लेंदार? आपकी बजाए आपके लेंदार ज़्यादा जोर से चिलाएंगे मैंने सपस्ट भी खल्ब को चुनते हुए कहा अगर आप खुद को पैसे नहीं देंगे तो आप कुछ भी नहीं कहेंगे तो अब तुम देख सकते हो कि खुद को पैसे देने के बाद मेरे पास टेक्स चुकाने और दूसरे लेंदारों को पैसे देने का इतना ज़्यादा दबाव होता है कि मुझे आमदनी के दूसरे रास्ते खुजने ही पड़ते है पैसे चुकाने का दबाव मेरी प्रेड़ना बन जाता है मैंने अतिरिक्त काम किया है दूसरी कंपनिया शुरू की है स्टोक मार्केट में शेयर खरीदे और बेचे हैं हर तरह के काम सिर्फ इसलिए किये है ताकि ये लोग मुझे पर नहीं चिलाई इस दबाव के कारण मैंने ज़्यादा कड़ी मेहनत की है और मैं ज़्यादा सोचने पर मजबूर हुआ हूँ कुल मिलाकर इसने मुझे पैसे के मामले में ज़्यादा स्मार्ट और फूर्तिला बना दिया है अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता तो मुझे पर कोई दवाव नहीं पड़ता परन्तु मेरे पास कभी पैसा भी नहीं होता तो सरकार या दूसरे लोगों को पैसे चुकाने का दवाव आपकी प्रेड़ना बन जाता है बिल्कुल ठीक अमीर टेड़ी ने कहा देखो सरकारी पैसा वसूलने वाले लोग बहुत डरावने होते हैं वैसे सामान्य तोर पर पैसा वसूलने वाले लोग डरावने ही होते हैं ज्यादातर लोग इन से डर जाते हैं वे इन लोगों को पैसा दे देते हैं और खुद को कभी पैसा नहीं देते तुमने उस च्छानमे पाउंड के अकमजोर वेक्ति की कानी तो सुनी ही होगी जिसके चेरे पर लोग बालू उसालते हैं मैंने सिरह लाया मैंने कामिक्स में वेट लिफ्टिंग और बाडी बिल्डिंग के बारे में दिया गया यह विग्यापन देखा है तो ज़्यादातर लोग इन डरावने पैसे वसूलने वालों को अपने चेरे पर बालू उसालने देते हैं मैंने डरावने लेंदारों के डर को खुद को ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए इस्तिमाल किया है बाकी लोग ज़्यादा कमजोर हो जाते हैं खुद को यह सोचने के लिए मजबूर करना कि अतिरिक्त धन कहां से आएगा जिम जाने की तरह है और वहाँ बजन उठाने की तरह है मैं अपने दिमाग की मासपेशियों से जितना काम करता हूँ मैं उतना ही ज़्यादा मजबूत होता जाता हूँ अब मैं इन डरावने लेंदारों से जरा भी नहीं डरता हूँ मुझे अमीर डेड़ी की बाते पसंद आ रही थी तो अगर मैं पहले खुद को पैसे देता हूँ तो मैं आर्थिक और मानशिक द्रिस्टी से ज़्यादा मजबूत हो सकता हूँ अमीर डेड़ी ने सैम्ती में सी रिलाया और अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता हूँ या बिलकुल भी पैसे नहीं देता हूँ तो मैं कमजोर हो जाता हूँ इसलिए बास, मैनेजर, टेक्स वसूलने वाले, बिल चुपाने वाले और मकान मालिक जैसे लोग मुझे जिन्दी की बर इदर उदर ठोकर मारते रहेंगे सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के बारे में मेरी यादते अच्छी नहीं है अमीर डेड़ी ने सीरे लाया 96 पाउंड के कमजोर विक्ति कीते रहे कारण नमर पांस, जिद जिद या हट दर्मिता एहंकार और अग्यान का पिला चुला रूप है जो मैं जानता हूँ उससे पैसा आता है जो मैं नहीं जानता उसके कारण मैं पैसा खोता हूँ हर बार जब मैंने जिद की है, मैंने पैसा गवाया है वहे इसलिए क्योंकि जब मैं जिद करता हूँ तो मैं दरसल यह बरोसा करता हूँ कि जो मैं नहीं जानता वह मैतोबून नहीं है अमीर डेडी मुझे अक्सर पताया करते थे मैंने पाया है कि कई लोग जिद का प्रियोग अपना अग्यान चुपाने के लिए भी करते हैं जब मैं फाइनेंसियल स्टेटमेंट पर लेखा पालो या निवेश कों से चर्चा करता हूँ तो इस अक्सर होता है वे चर्चा में अपनी जिद के एक आधार पर जीतना चाते हैं मैं समझ जाता हूँ कि जिस मुद्दे पर बात हो रही है उसके बारे में उन्हें परियाब्द ग्यान नहीं है वे जुट नहीं बोल रही होते हैं परंतु वे सच भी नहीं बोल रही होते हैं धन, फाइनांस और निवेस की दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जिनें यह पता ही नहीं होता कि वे किस बारे में बात कर रही हैं। पैसे के उद्ध्योग में ज्यादातर लोग सेकंड हेंड कार के सेल्जमेन की तरह विवार करते हैं। जब आप जानते हों कि आप किसी विशे में ज्यानी हैं तो उस क्षेतर में किसी विशे सग्य को ढूंड कर या उस विशे पर कोई अच्छी पुस्तक पढ़कर अपना ज्यान बढ़ाना शुरू कर दें। धन्यवाद। आईए चलते हैं अध्याइन नो की तरफ जो है शुरू करना। आपका दिन शुब हो। रिच डैड पूर डैड अध्याइन नो शुरू करना। कास ऐसा होता कि मैं कह सकता कि दोलती कठी करना मेरे लिए आसान रहा है। परन्तु ऐसा नहीं था। तो इस सवाल के जवाब में मैंने किस तरह शुरू किया। मैं दिन प्रतिजिन के इसाफ से अपने विचार प्रगिरिया को बताना चाहता हूँ। बड़े सोदों को खोजना सचमुच असान है। मैं आपसे यह वादा कर सकता हूँ। यह मोटर साइकल बेचने की तरह है। थोड़े से अभ्यास के बाद आपको इसका पता ही नहीं चलता। जब पैसे की बात आती है तो आप अगर संकल्ब कर लें तो थोड़ी देर डगमगाने के बाद आप संबल जाते हैं। जिन्दगी में एक बार आने वाले करोडों डालर के सोदों को खोजने के लिए हम में फाइनेंसियल परतिबा होना जरूरी है। मुझे वरोसा है कि हम सभी के बीतर एक फाइनेंसियल जीनियस होता है। अगर यह है कि हमारी financial genius सोया होता है और उसे जगाने की जरूरत होती है यह सोया रहता है क्योंकि हमारी संसकर्टी ने हमारे बीतरी एसंसकार डाल रखे है कि पैसे कामो सभी बुराईयों की जड़ है इस संसकर्टी ने हमें profession सीखने के लिए तो prosite किया है ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें परंतु हमें यह नहीं सिखाया कि पैसे से किस तरह अपने लिए काम करवाया जाई इसने हमें अपनी financial as well-ta के बारे में चिंता नहीं करना सिखाया है जब हमारे काम के दिन खत्म होंगे तो सरकार या हमारी कंपनी हमारी जिम्मेदारी संभाल लेगी परंतु इसके लिए हमारे बच्चों को पैसा चुका ना होगा जो उसी स्कूल सिस्टम से सिखशित होते हैं संदेश यह है कि कड़ी मेनत करो पैसा कमाओ और इसे खर्च कर दो और अगर हमारे पास पैसा कम हो तो हम हमेशा कर्ज तो ले ही सकते हैं दुर्भग्या से पास्चात्य समाज के 90 फिस्दी से ज़्यदा लोग इस से दांत का पालन करते हैं और इसा केवल इसलिए होता है क्योंकि नोकरी ढूनना और पैसे के लिए काम करना ज़्यदा आसान होता है अगर आप इस बीड में से एक नहीं है तो मैं आपके फाइनेसियल जीनियस को जगाने के लिए नीचे लिखे दस कदम दे सकता हूँ मैं आपको केवल वही कदम बता रहा हूँ जिस पर मैं चला हूँ अगर आप इस में से कुछ पर चलना चाते हैं तो बहुत अच्छा अगर आप इन पर नहीं चलना चाते तो आप खुद के कदम बना लें आपका फाइनेसियल जीनियस इतना स्मार्ट होता है कि आप अपनी खुद की सुची बना सकते हैं जब मैं पेरू में था तो पंतालिस वर्स के सुने की खुदाई करने वाले से मैंने पूछा कि उसे इतना बरुसा क्यों है कि उसे सुने की ख़दान मिल जाएगी उसने जवाब दिया सोना तो हर जगए है ज्यादा तर लोगों की आँखें से देख नहीं सुआती और मैं कहूंगा कि यह सच है रियल स्टेट में मैं बाहर जा सकता हूँ और चार या पांच संबावना बरे सो दिख कर सकता हूँ जबकि ओसत व्यक्ति बाहर जाकर खाली हाथ लोट सकता है जबकि हम दोनों एक ही इलाके में जाते है इसका कारण यह है कि उन्होंने अपने फाइनेंसियल जीनियस को विक्सित करने के लिए समय नहीं दिया है मैं आपको नीचे दस कदम बता रहा हूँ जो ईस और द्वारा दीगी ताक्तों को विक्सित करने की पर किरिया है यह एसी ताक्ते हैं जिनका नियंदरन केवल आप कर सकते है नमबर एक मुझे हकीकत से ज़्यादा बड़ा कारण चाहिए आत्मा की शक्ति अगर आप ज़्यादातर लोगों से पूछेंगे कि क्या वे अमीर या अर्थी ग्रूप से सुतंतर होना चाहेंगे तो वे हाँ कहेंगे परंतु फिर हकीकत हावी हो जाती है यह सड़क बहुत लंबी नज़र आती है और इस पर बहुत सी टेकरियां भी दिखती है जिनें पार करना होगा इसकी तुल्ना में यह ज़्यादा आसान लगता है कि आप पैसे के लिए काम करें और बचे हुए पैसे अपने ब्रोकर को दे दें मैं एक बार एक युवा मैला से मिला जिसने अमेरिका की ओलंपिक टीम में तैरने के सपने देखे थे हकीकत यह है थी कि उसे हर रोज सुबह चार बजे उठना पड़ता था ताकि स्कूल जाने से पहले वह तीन गंटे तक तैर सके शनिवार की रात को वह है अपने दोस्तों के साथ पार्टी में भी नहीं जाती थी उसे हर एक की तरह पढ़ा ही करके अपने परिक्षा परे नाम पर भी ध्यान देना होता था जब मैंने उससे पूछा कि उसकी अती मानुए मैतव कांक्षा और बलिदान के पीछे क्या कारण है और हम क्यों नहीं चाते इनका तालमेल भी एक कारण या लक्षे हो सकता है जब लोग मुझसे पूछते हैं कि अमीर होने की इच्छा के पीछे मेरा कारण क्या था तो यह गहरी बावनात्मक इच्छाओं और अनिच्छाओं का संयोग है मैं कुछ की सुची बताऊंगा पहले तो अपनी अनिच्छाओं की क्योंकि उनी के कारण इच्छाएं पैदा होती है मैं सारी जिन्द की नोकरी नहीं करना चाता था मैं वह नहीं चाता था जो मेरे माता पिता चाते थे यानि नोकरी की सुर्क्षा और उपनगर में एक घर मैं एक करमचारी नहीं बने रहना चाता था मुझे इस बात से बहुत नफ्रत होती थी कि मेरे डैडी अपने करियर में इतने वेस्त रहते थे कि वे मेरे फुटबाल महस देखने भी नहीं आपाते थे मेरे डेड़ी सारी जिन्दगी कड़ी मेनत करते रहे और सरकार ने उनकी मोत पर उनकी कमाई का ज्यादातर हिसा ले लिया मुझे इस बात से भी नफरत होती थी अपनी मोत के बाद वे अपनी मेनत की कमाई को अपने वारिसों के लिए नहीं छोड़ पाई अमीर लोग ऐसा नहीं करते वे कड़ी मेनत करते हैं और अपने बच्चों के लिए ढेर सारा पैसा छोड़ जाते हैं अब इच्छाओं की बात मैं दुनिया गुमना चाता हूं और जिन्दगी को मंचाई तरीके से जीना चाता हूं मैं ऐसा अपने जवानी में ही कर लेना चाता हूं मैं केवल आजाद होना और अपने समय और अपने जिन्दगी पर नियंतरन करना चाता हूं मैं चाता हूं कि पैसा मेरे लिए काम करें ये मेरे गहरे भावनात्मक कारण है आपके पास क्या कारण है अगर वे परियाप्त ताक्तवर नहीं हैं तो रास्ते में आगे आने वाली हकीकत आपके कारणों पर हावी हो जाएगी मैंने कई बार पैसा गवाया है और कई बार फिर से शुरू किया है परन्तों कि मेरे पास गहरे बावनात्मक कारण थे इसलिए मैं हर बार उठ खड़ा हुआ और आगे बढ़ चला मैं 40 साल की उमर तक आज़ाद होना चाहता था परन्तों इसमें मुझे 7 साल ज़्यादा लग गए और मैं आखिर कर 47 साल की उमर में आज़ाद हो सका और बीच में मुझे कई सीखने वाले अनुबव मिले जैसा मैंने कहा है काश मैं कह सकता कि यह असान था यह बिलकुल असान नहीं था परन्तों यह कठिन भी नहीं था परन्तों बिना दमदार कारण या लक्षय के जिन्दगी में हर चीज गठिन होती है अगर आपके पास कोई दमदार कारण नहीं है तो आगे पढ़ने में कोई समझदारी नहीं है इसमें बहुत जड़ा मेनत लगेगी नमबर दो मैं हर दिन विकल्प चुनता हूँ विकल्प चुनने की ताकत यह मुख्या कारण होता है कि लोग एक आजाद देश में रहना चाहते है हमें चुनने का अधिकार चाहिए आर्थिक ग्रूप से जब हमारे हाथ में एक भी डालर आता है तो यह हमारे हाथ में होता है कि हम भवीशे में अमीर, गरीब या मद्धे उमरगिया बनने का भी कलब चुने हमारे खर्च करने की आदतें बताती है कि हम कौन है गरीब लोगों की खर्च करने की आदतें गरीब भी की होती है बच्पन में मुझे यह फाइदा मिला कि मुझे लगातार मोनोपली खेलना बहुत पसंद था किसी ने मुझे यह नहीं बताया था कि मोनोपली केवल बच्चों के लिए है इसलिए बड़े होने के बाद भी मैं इसे खेलता रहा मेरे पास एक अमीर डेड़ी भी थे जो मुझे संपत्ती और दाइतव में फर्क को समझाते रही तो बहुत समय पहले अपने बच्चमन में ही मैंने अमीर बनने का विकल्ब चुना और मैं जानता था कि मुझे केवल इतना ही करना था असली संपत्तियों को इकठा करना था मेरे सबसे अच्छे दोस्त माईक को संपत्ती वाला कॉलम विरासत में मिला था परंतो उसे इसे बनाई रखना सीखना था कई अमीर परिवार अपनी संपत्तियों को अगली पीड़ी में सिर्फ इसलिए खो देते हैं क्योंकि उन संपत्तियों की देख रेक करने के लिए किसी को पर्शिक्षन नहीं दिया जाता ज्यादातर लोग अमीर नहीं बनने का विकल्ब चुनते हैं नबेफ इसलिए लोगों के लिए अमीर बनना बहुत जंजट का काम है तो वे इस तरह की काहुतें इजाद कर लेते हैं पैसे में मेरी कोई रूची नहीं है या मैं कभी अमीर नहीं बनूँगा या मुझे चिंता करने की जुरूर्ट नहीं है अभी तो मैं जवान हूँ या मेरे पती या मेरी पतनी फैनेंसियल पैलोगों संभालते हैं या संभालती हैं इन वक्तवियों के साथ समश्या यह है कि ये बोलने वाले से दो चीज़ें लूट लेते हैं एक तो है समय जो आपकी सरवादी कीमती संपती है और दूसरी सिक्षा सिर्फ इस लिए क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है आप यह वाहना नहीं बना सकते कि आप इस कारण नहीं सीख पाई परंतो यहे विकल्ब हम हर रोज चुनते हैं यहे विकल्ब कि हम अपने समय, अपने पैसे और अपनी सिक्षा के साथ हर दिन क्या करते हैं यही विकल्ब चुनने की ताकत है हम सभी के पास विकल्ब होते हैं मैं अमीर बनने का विकल्ब चुनता हूँ और मैं यहे विकल्ब हर रोद चुनता हूँ पहले सिक्षा में निवेश करें वास्ताव में आपके पास जो इकलोती असली संपती है वह है आपका दिमाग जो आपका सबसे सक्तिशाली यंतर है जैसा मैंने विकल्ब की ताकत के बारे में कहा है कि हम अपने दिमाग में क्या रखते हैं आप सारा दिन M.T.V. देख सकते हैं या गोल्फ मैगजिन पढ़ सकते हैं या सीरे मेक की कलास में जा सकते हैं या फाइनेंशियल प्लानिंग की कलास में जा सकते हैं विकल्ब आप चुनते हैं ज्यादातर लोग बस निवेस खरिजते हैं परन्तों इस से पहले निवेस के बारे में ग्यान हासिल करने के लिए जरा भी पैसा खर्च नहीं करते ही मेरी एक मित्र है जो एक अमीर मैला है अभी हाले में उसके गर पर चोरी होगी चोर उसके गर से टीवी और वीस यार ले गई और उसकी किताबे जैसी कितासी छोड़ गई और हम सभी के पास इसी तरह के विकल्प मौजूद होते हैं एक बार फिर दो रादू 90 फिस्दी लोग टीवी सेट खरीदते हैं और केवल दस फिस्दी लोग बिजनेस पर पुस्त के या निवेस पर टेप खरीदते हैं और मैं क्या करता हूँ मैं सेमिनार में जाता हूँ मैं ऐसे सेमिनारों को पसंद करता हूँ जो कम से कम दो दिन लंबे हो क्योंकि मैं वीशे में पूरी तरह डूब जाना चाहता हूँ 1903 में मैं टीवी देख रहा था और एक व्यक्ती मेरे घर आया वहे तीन दिन से सेमिनार का विग्यापन कर रहा था कि किस तरह पैसे नए होते हुए भी रियल इस्टेट खरीदी जा सकती है मैंने 385 डालर खर्च किये और उस सेमिनार के सिक्षा मेरे इतने काम आई कि मैंने उसे कम से कम 20 लाख डालर कम आया होंगी परन्तु इस से भी ज़्यादा मैं तो कुण यह है कि इस से मुझे नया जिवन मिला मुझे जिन्दगी पर काम नहीं करना पड़ेगा के टेप को सुन रहा था और उन्होंने ऐसा कुछ कहा जिससे मैं पूरी तरह ऐसा मत था हटी और अलोचनात्पक होने के कारण मैंने रिवाइंड बटन दबा दिया और उस पांस मिनिट के टुकड़े को कम से कम 20 बार सुना शायर इस से भी ज़्यादा बार परंतु अचानक मेरे दिमाग को खुला रखने से मैं समझ गया कि उन्होंनों ये वह बात क्यों कही थी यह जादू की तरह था मुझे इसा लगा कि मैंने हमारे समय के सबसे बड़े निवेसक के दिमाग की एक खिर्की कोल ली थी उसके ग्यान और अनुबों के विराट संसादनों में मुझे बहुत ज़्यादा गहराई और अंतर दरस्टी मिली इसका परिणाम यह हुआ कि मैं अब भी अपने पुराने तरीके से सोच सकता हूँ और मेरे पास उसी समझ्चा या स्तिति को देखने का पीटर का तरीका भी मुझूद होता है मेरे पास एक विचार होने के बज़ाए दो विचार होते हैं किसी भी समझ्चा या परवर्ती के विसलेशन का एक और तरीका जिसे जानना बहु मुल्य है आज मैं एक्सर कहता हूँ पीटर लिंच इसे किस तरह करेगा या डोनाल्ड ट्रम्प या वारेन बफे या जार्थ सोरोस मेरे पास उनकी व्रहद मानसिक ताकत तक पहुँचने का रास्ता यही है कि मैं उनकी कही हुई बातों को सुनू या उनकी लिखी हुई बातों को पढ़ू जिद्धी या आलोचनात्मक लोग प्राइक कम आत्म सम्मान करने वाले होते हैं जो खत्रे उठाने से डरते हैं अगर आप कुछ नया सीखते हैं तो अपने सीखे वे ग्यान को पूरी तरह से समझने के लिए आपको कुछ गल्तियां भी करने पड़ती है अगर आपने यहां तक पड़ लिया है तो एक बात तो तैह है कि आप जिद्धी नहीं है जिद्धी लोग बुस्त के कम ही पड़ते हैं या टेप कम ही खरीते हैं उन्हें इसकी क्या जरूरत है वे ब्रमान के किंदर बिंदू है एसे बहुत से बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं जिनके सामने कोई नया विचार आने पर वे वाद भी वाद करने लगते हैं अगर वह नया विचार उनके सोचने के तरीके से लग होता है इस परकरण में उनकी तथा कतित बुद्धी उनकी हट दर्मिता के साथ मिलकर अग्यान बन जाती है हम सभी ऐसे लोगों को जानते हैं जो उच्छित हैं या जो मानते हैं कि वे बहुत स्मार्ट हैं परंतों उनकी बैलेंस सीट एक अलगी तस्विर दिखाती है जो व्यक्ति वास्तों में बुद्धिमान होता है वहे नए विचारों का सौगत करता है क्योंकि नए विचार पहले के विचारों के साथ मिलकर अदबत संयों कर सकते हैं बोलने से जड़ाब सुनना में तो पूर्ण है अगर यह सही नहीं होता तो बगवान ने हमें दो कान और एक मूँ नहीं दिये होते बहुत से लोग अपने मूँ से सोचते हैं और सुनते समय नई विचारों तो था सम्भावनाओं को समझने की कोशिस ही नहीं करते सवाल पूचने के बजाए वे बहस करने लगते है मैं अपनी दोलत के बारे में दिर्क कालिंदरिस्टी रखता हूँ मैं फटा फट अमीर बनने की मानशिक्ता में बरोसा नहीं करता जो जज़ातर लाटरी खेलने वालों या कैसे नों के जुआरियों के पास पाई जाती है मैं शेर खरीद सकता हूँ, शेर बेच सकता हूँ परन्तु मैं सिक्षा के मामले में दूर कमी विचार रखता हूँ अगर आप एक हावाई जाज उड़ाना चाते हैं तो मैं आपको पहले से सीखने की सला देना चाहूँँगा मैं एसे लोगों को देखकर हमेसा स्तब्द रह जाता हूँ जो स्टाउक या रियल एस्टेट खरीदते हैं परन्तु मैं अपनी सबसे बड़ी दौलत में बिलकुल निवेस नहीं करते जो उनका दिमाग है केवल एक या दो गर खरीद लेने से आपर रियल एस्टेट के ख्षेतर में भी से सग्गे नहीं बन जाते साथ रहने की ताकत सबसे पहले तो मैं यह है बता दूँ कि मैं अपने दोस्तों को उनकी अमीरी के इसाब से नहीं चुनता मेरे ऐसे भी दोस्त हैं जिनोंने गरीबी में जीने की किसम खाईे और एसे दोस्त भी हैं जो हर साल करोणों कमाते हैं मुद्दे की बात यह है कि मैं उन सभी से सीखता हूँ और मैं पूरा मन लगा कर उन से सीखने की कोशिस करता हूँ मैं यह है मानता हूँ कि मैंने अमीर लोगों की तलास की है परंतु मेरी नजर उनकी दोलत पर नहीं बलकि उनके ग्यान पर थी कई मामलों में ऐसे अमीर लोग मेरे अच्छे दोस्त बन गए जब कि कई बारे ऐसा नहीं हुआ परंतु मैं आपको एक अंतर बताना चाहता हूँ मैंने यह पाया है कि मेरे पैसे वाले दोस्त पैसे के बारे में बात करते हैं परंतु मेरा यह मतलब नहीं है कि उन्हें पैसे का गमण है वे इस वीशे में रुची रखते हैं इसलिए मैं उनसे सीखता हूँ और वे मुझ से मेरे वे दोस्त दो आर्थिक दलदल में पसे हुए हैं वे पैसे वे वसाई या निवेस के बारे में बात करना पसंद नहीं करते उनकी नजर में इसा करना मुर्कता पुन या बेमानी होता है इसलिए मैं अपने गरीब दोस्तों से यह सीखता हूँ कि मुझे क्या नहीं करना चाहिए मेरे कई दोस्त हैं जिन्होंने अपनी छोटी सी जिन्दगी में अर्पों डालर कमाई है उन में से तीन ने एक ही अनुबो बताया उनके गरीब दोस्त उनसे यह पूसने कभी नहीं आई कि उन्होंने ऐसा किस तरह किया है परंतु वे उनसे दो में से एक चीज या दोनों ही चीजों के बारे में मदद मांगने आई पहला करज और दूसरा नोकडी चेताओनी गरीब या डरेवे लोगों की मत सुनिये मेरे कई गरीब दोस्त हैं जिनसे मैं प्रेम भी करता हूँ परंतु वे जिन्दगी में डरे हुए मुरूई है जब पैसे की बात आती है खास कर निवेस की तो उनकी नजरों में आसमान हमेशा गिरने वाला होता है वे आपको हमेशा यह बता सकते हैं कि कोई चीज क्यों कामयाब नहीं होगी समझ्चा यह है है कि लोग उनकी बात सुनते है और जो लोग इन रसावादी विचारों को आँख मूंद कर मान लेते हैं वे भी छोटे मुर्गे बन जाते हैं जैसी एक पुरानी कहावता है एक जैसे विचार वाले लोगों में सहमती होती है अगर आप CNBC देखते हैं जो निवेस की सुचना देने वाली सोने की ख़दान है तो आप के पास अक्सर तथा कतित विचे सग्यों का एक पैनल होता है एक विचे सग्यों यह कहेगा कि बाजार दरा सही होने वाला है और दूसरा यह कहेगा कि बाजार में उठा हुआने वाला है अगर आप स्मार्ट हैं तो आप दोनों की बात सुनेगी आपके दिमाग को खुला रखिए क्योंकि दोनों के पास अपने अपने तरक हैं दुर्भग्या से ज़्यादा तर गरीब लोग चोटे मुर्गे की बात सुनते हैं मेरे बहुत से करीबी मित्र हैं सोदे या निवेश से रोकने के लिए अपने तरक देते हैं कुछ सालों पहले मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वह इसलिए रोमान चित था क्योंकि उसे अपनी जमा पुंजी वर 6 फिस्दी ब्याज वाला बॉन मिल गया था मैंने उसे बताया कि मैं सरकार से 16 फिस्दी ब्याज कमा रहा हूँ अगले ही दिन उसने मुझे एक लेख बेज दिया जिसमें यह लिखा था कि मेरा निवेश क्यों खतरनाक था मैं सालों से 16 फिस्दी ब्याज कमा रहा हूँ और वह अब भी 6 फिस्दी ब्याज ही ले रहा है मैं तो यह कहूंगा कि दोलत बनाने में सबसे कटिन चीज यह है कि आप अपने प्रतियम आंदार रहें और भीड के साथ चलने की इच्छाने रखें बाजार में आम तोर पर भीड सबसे बाद में आती है और इसलिए हलाल हो जाती है अगर मुख्य प्रस्ट पर किसी बड़े सोदे की खबर चपी है तो ज्यादातर मामलों में बहुत देर हो चुकी है किसी नए सोदे की तलास करिए जैसा हम तैरने वालों से कहा करते है हमेज़ा एक और लहर आती है जो लोग जल्दबाजी करते है और किसी लहर पर देर से पहुँचते है वे एकसर धराशाई हो जाते है स्मार्ट नवेसक बाजार की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते है अगर एक लहर चली गई है तो वे अगली लहर की खोज करते है और खुद को पोजिशन में कर लेते है ज्यादातर लोगों के लिए यह मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि जो लोग प्रिया नहीं है वे खरीदना उनके लिए डरावना होता है डरपोग निवेसक उस भेड के जुंड की तरह होते हैं जो भीड के साथ ही चलते हैं या उनकी लालच उन्हें उस समय अंदर लाता है जब समझदार निवेसक मुनाफ़ा कमा कर बाहर जा चुके हैं समझदार निवेसक उस समय शेयर खरीदते हैं जब यह लोग प्रिया नहीं होता, वे जानते हैं कि वे खरीते समय मुनाफ़ा कमाते हैं, बेशते समय नहीं, वे धीरत से इंतजार करते हैं, जैसा मैंने कहा, वे मार्केट की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं, किसी तैरने वाले की तरह है, वे भी अगली बड़ी कैसे देखें, यह इंसाइडर ट्रेडिंग ही है, फरक सिर्फ इतना होता है, यह आप अंदर से कितनी दूरी पर हैं, अंदरूनी जानकरी रखने वाले हमीर दोस्तों को बनाई रखने का एक कारण यह भी होता है, क्योंकि पैसा यहीं बनाया जाता है, यह सूचना के आदा अंदरूनी तरीके से करें, परंतु मैं यह जरूर कहता हूँ, कि आपको जानकरी जितनी जल्दी मिलेगी, आप उतने ही कम खत्रे में उतना ही ज्यदा लाग कमार पाएंगे, दोस्त इसलिए होते हैं, और यही फाइनेंसियल बुद्धी है, नमबर चार, किसी फार्मूले अधार में ही क्यों नहो, यही पैसा बनाने के बारे में भी सही है, इसलिए धन को अकसर डो भी कहा जाता है, हम मेंसे ज्यादा तर लोगों ने यह कावत सुनी है, आप वहे हैं, जो आप खाते हैं, मैं इसी कावत को दूसरी तरह से कहना चाहूँगा, मैं कहता हूँ, आप आपका दिमाग इतना ज्यादा तकतवर है, कि आप जिस चीज़ के बारे में सीखेंगे, आप वही बन जाएंगे, उधारन के तोर पर, अगर आप कुकिंग सीखते हैं, तो आप कुक बन जाते हैं, अगर आप कुक नहीं बनना चाहते हैं, तो आपको कोई और विशे जैसा एक स्कूल टीचर, सिक्षन का अध्यन कर लेने के बाद, आप अक्सर सिक्षक बन जाते हैं, और इसी तरह सिलसला जारी रह सकता है, अपने अध्यन के विशे को साउधाने से चुने, जब पैसे की बात आती है, तो ज्यादातर लोगों के पास वही एक मूलबुत फर फार्मुला है, पैसे के लिए काम करो, संसार में सबसे ज़्यादा लोग पर यही है, इसके कारण हर दिन करोडों लोग, सुबह उठते हैं, और काम पर जाते हैं, पैसे कमाते हैं, बिल चुकाते हैं, चेक बुक को बैलेंस करते हैं, कुछ मुचल फंड खरीद लेते हैं, यही उनका मूलबूत फार्मूला या नुसका है। अगर आप जो कर रहे हैं उसे आप ठक गई हैं या प्रियाप्त नहीं कमा रहे हैं तो आपको अपने पैसे बनाने के फार्मूले को बदल लेना चाहिए। बहुत समय पहले जब मैं 26 साल का था मैंने सब्तांत की एकक्षा में भाग लिया जिसका सिर्शक था किस तरह रियल इस्टेट फॉर क्लोजर्स को खरीदें। मैंने एक फार्मूला सीख लिया अगला कदम था अपने सीखे हुए सीदांत को असली जीवन में आजमाना। यहां पर ज्यादातर लोग रुक जाते हैं। तीन सालों तक जब मैं जेराक्स के लिए काम कर रहा था मैं खाली समय में फॉर क्लोजर्स को खरीदने की कलाक में पारंगत होने की कोशिस कर रहा था। मैंने उस फार्मुले से कई करोड डालर बनाए हैं परंतु आज यह बहुत धिमा फार्मुला है और फिर भी बहुत से लोग इसका प्रियोग कर रही हैं। एक बार मैं उस फार्मुले का विसे से चगय बन गया तो मैं नए फार्मुले की खोज करने लगा। एसे कमरे में था जहां परमाणों भोती की और स्पेस साइंस की विशेसग्यों की भीड थी परन तो मैंने वहां बहुत कुछ सीखा जिससे मेरा स्टोक और रियल इस्टेट निवेश ज़्यादा अर्थपूर्ण और फाइदेमंद बन गया ज़्यादा तर जूनियर कालेजों और समुदाई कालेजों में फाइनेंसियल प्लानिंग या पारंपरिक निवेश को खरीदने के तरीकों पर कक्षाईया योजित की जाती है शुरुआत करने के लिए बहुत अच्छी जगह है तो मैं हमेशा एक ज़्यादा तेज़ फारमूले की खोश करता रहता हूँ इसी कारण नियमत रूप से मैं एक दिन में जितना कमा लेता हूँ उतना कमाने में कई लोगों की पूरी जिन्दगी लग जाती है एक और बात आज की तेज़ी से बदल रही दुनिया में आप कितना जानते हैं यह ज़्यादा मैत्वपूर्ण नहीं रह गया है क्योंकि प्राई आज आज आप जितना जानते हैं वह पुराना हो चुगा है मैत्वपूर्ण यह है कि आप कितनी तेजी से सीखते हैं यह कला अनमोल है ज्यादा तेज फार्मूले ढूंडने में यह बहुत काम आती है पैसे के लिए कड़ी मेहनत करना एक पुराना फार्मूला है जो गुफा मानों के जमाने से पैदा हुआ था अगर आप खुद पर काबू नहीं रख पाते तो अमीर बनने की कोशिश भी ने करें आपको इससे पहले मरीन काप्स या किसी धार्मिक संस्ता में जाना चाहिए ताकि आपको खुद पर काबू रखना आ जाए इस बात का कोई मतलब नहीं है कि निवेश करें पैसा कमाएं और उसे फूंक दें खुद पर अनुसासन की कमी के कारण ही करोडों डालर की लाटरी जीतने वाले लोग जल्दी दिवालिया हो जाते हैं यह खुद पर अनुसासन की कमी ही है जिससे तनक्वा बढ़ने पर लोग ततकाल बाजार जाकर नई कार खरीद लेते हैं या विदेश यात्रा पर निकल जाते हैं यह कैना कठिन है कि दस कदमों में कौन सा सबसे ज़्यादा मेत्वकून है परंतु सभी कदमों में से इस कदम की विशे सग्यता सबसे कठिन है अगर यह आप में पहले से ही मौजूद ने हो मैं तो यह भी कहना चाहूँगा कि खुद पर अनुसासन की कमी ही वह सबसे बड़ा कारण है जो लोगों को तीन समुदायों में बांटता है अमीर गरीब और मद्यम वरग सीधे तरीके से कहें कि जिन लोगों में आतम विशुआस कम होता है और जो फाइनेंशिल दबाओं को जादा सहन नहीं कर पाते वे कभी अमीर नहीं बन सकते और कभी नहीं का मतलब होता है कभी नहीं जैसा मैंने पहले बताया था मैंने अपने अमीर डैडी से यह सबक चीखा था कि दुनिया आपको इधर उधर दखेलेगी दुनिया लोगों को इधर उधर दखेलती है तो इसलिए नहीं क्योंकि बाकी लोग गुंडे होते हैं बलकि इसलिए कि आप में आंतरिक नियंदरन और अनुसासन की कमी होती है जिन लोगों में आंतरिक सेंसक्ती की कमी होती है वे अक्सर उन लोगों के शिकार हो जाते हैं जिन में आतम अनुसासन होता है मैं जिन व्यवसाई कक्षाओं में पढ़ाता हूँ वहां मैं लोगों को लगातार यह है याद दिलाता हूँ कि वे अपने सामान या सेवा पर अपना ध्यान के अंदरित ने करें बलकि मैनेजमेंट की कला पर अपना ध्यान के अंदरित करें अपना खुद का व्यावसाइश सुरू करने के लिए तीन सरवादिक मैतपून मैनेजमेंट दक्स्ताइं है नमबर एक कैस्पलो का मैनेजमेंट नमबर दो लोगों का मैनेजमेंट नमबर तीन व्यक्तिकत समय का मैनेजमेंट मैं यह कहूंगा कि ये तिनों दक्स्ताइं के वल व्यावसाई शुरू करने वालों के लिए ही नहीं बलकि सभी काम करने वालों के लिए है ये तिनों आपके जिवन सहले में मैतपून भूमिकान बाती है फ्यक्ति के रूप में, परिवार के सदस्य के रूप में, व्यवसाई में, किसी दार्मिक संग्टन में, शहर या देस में ये सबी दक्सताएं आत्मा नस्वासन को साधने से बढ़ जाती है जार्ज कलासें के पुस्तक, दरीचेस्ट में इन बेविलोन में, खुद को सबसे पहले बुक्तान करें का वक्तव सबसे पहले आया है इस पुस्तक की करोडों पर तियां विक चुकी है हलांकि करोडों लोगी जबर्दस जूमले को दोराते हैं पर बहुत कम लोगी इस चला का पालन करते हैं जैसा मैंने कहा है financials अक्षर था अक्षर पढ़ने की योगता देती है और अंक कहानी बता देते है किशी वेक्टिक के इंकम स्टेटमेंट और बैलेंसीर देखकर मैं तत्काल यह देख सकता हूँ कि जो लोग खुद को सबसे पहले बुगतान करें किसी दान्त का राग अलापते रहते हैं वे दर असल इसका कितना पालन करते हैं एक चित्र हजार सब्दों के बराबर होता है तो एक बार फिर हम ऐसे लोगों के फाइनेंसियल स्टेटमेंट की तुलना करें जो खुद को सबसे पहले बुगतान करते हैं और जो एसन नहीं करते हैं चित्रों का ध्यन कीजिए और देखिए किया आप कुछ अंतर पकड़ सकते हैं इसके लिए कैस्पलो की समझ जरूरी है जिससे कहानी बताई जाती है ज़्यादातर लोग अंक देखते हैं और कहानी को अंदेखा कर देते हैं अगर आप सचमस कैस्पलो की ताकत समझना शुरू कर देते हैं तो आपको जल्द ही यह पता चल जाएगा कि अगले चित्र में कहां गड़वड़ी है और 90 फिस्दी लोग क्यों जिन्दगी वर कड़ी मेनत करते रहते हैं और इसके बाद उन्हें सोचल सिक्यूरिटी जैसी सरकारी मदद की जुरूर क्यों होती है क्या आप इसे देख सकते हैं यह चित्रूस व्यक्ति के काम को दर्साता है जो खुद का बुगतान सबसे पहले करता है हर मईने अपने मासी खर्चों का बुगतान करने से पहले वे अपने संपति वाले कालम में पैसा डालते हैं हलांकि करोडों लोगों ने क्लासेन की पुस्तक पड़ी है और खुद को सबसे पहले बुगतान करें का सिदान समझा परन्तु हकीकत में वे खुद को सबसे आकिर में बुगतान करते हैं अब मैं आप मैंसे उन लोगों की चीक उकर सुन सकता हूँ जो अपने बिल्स का बुगतान सबसे पहले करने में गंबीरता पूरवक विस्वास करते हैं और मैं यह भी सुन सकता हूँ कि सबी जिम्मेदार लोग अपने बिल समय पर चुकाते हैं मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदार हो जाएं कि आपने बिल का बुकतान ने करें मैं सिर्फ यह कहता हूं कि आप वही करें जो यह पुस तक आपको सिखाती है यानि खुद को सबसे पहले पैसा दें और पिछला चितर इसी सिदान्द का सही लेखांकन चितर है जबकि बाद में आने वाला चितर पूरी तरह से गलत है मेरी पतनी और मेरे पास कई बुक कीपर्स, अकाउंटेंट्स और बेंकर हैं जिने शुरू में इस खुद को सबसे पहले पैसा देंसी दान्द से बहुत समश्या होती थी इसका कारण ये है है कि ये फाइनेंशियल प्रोस्पेशनल भी दरसल वही करते हैं जो की जनता करती है यानि वे भी खुद को सबसे आखिर में पैसा देते हैं वे बाकी लोगों को सबसे पहले पैसा देते हैं मेरे जिवन में ऐसे महीने भी आई हैं जब किनी कारणों से मेरा कैस्पलो मेरे बिल्स से काफी कम रहा है फिर भी मैंने खुद को ही सबसे पहले पैसे दिये मेरे अकाउंटेंट और बुक कीपर चीखने लगे वे आपके पीछे पढ़ जाएंगे आपको जेल भी हो सकती है आप अपनी क्रेडिट रेटिंग बिगार देंगे वे लोग बिजली कार देंगे मैंने फिर भी सबसे पहले खुद को ही पैसा दिया क्योंकि दे रिचेस्ट मैन इन बेविलोन की कहानी इसी बारे में है खुद परनुसासन की ताकत और आंत्रिक सेहन सकती के बारे में इसे बोलचाल की बासा में गुर्दा भी कहते है जैसा मेरे अमीर डैड़ी ने मेरे नोकरी के पहले माँ में मुझे बताया था एक सेल्ज कलर कहता है आप इसे अपने कार्ड चार्ज में डाल दे आपका रियल इस्टेट एजेंट आपसे कहता है आगे चले वड़ो घर खरीदने पर सरकार आपको टेक्स में छूट देती है पूरी पुस्तक दरसल इसी बारे में है आप में धारा के विरुद जाने का और अमीर बनने का गुर्दा होना चाहिए हो सकता है कि आप कमजोर नव हो परन्तु जब पैसे की बात आती है तो कई लोगों का होसला पस्त होने लगता है मैं यह नहीं कहता कि आप गेर जिम्मेदारन बने मुझे पर ज़्यादा करज नहीं है क्रेडिट कार्ड का करज भी नहीं और ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं अपनी आई को कम से कम इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं इसे सरकार को नहीं देना चाहता इसलिए आप में से जिन लोगों ने The Secret of the Rich नाम का वीडियो देखा है उन्हें मैं यह है बता दूँ कि मेरी आए नेवादा के कार्परेशन के जरीए मेरे संपती वाले कालम से आती है अगर मैं पैसे के लिए काम करता तो सरकार इसे ले लेती क्योंकि मैं अपने बिल्स का बुगतान सबसे आखिर में करता हूँ परन्तु मुझ में इतनी आर्थिक समझ है कि मैं किसी मुझकल में नहीं पासता हूँ मैं कंजुमर कर्ज को पसंद नहीं करता हूँ मेरे पास इतने दाइतो है जो 99 फिजदी लोगों से जदा है परन्तु उनका बुगतान मैं नहीं करता बलकि दूसरे लोग मेरे देंदरियों को चुकाते है वे मेरे किराईदार कहलाते है तो खुद को पैसा देने का पहला नियम ये है कभी करज में मत फसो हलांकि मैं अपने बिल्स का बुक्तान सबसे आखिर में करता हूँ परंतु मैं के और कुछ मैं तवहिन बिली बचा कर रखता हूँ दूसरी बात यह है है कि जब भी मेरे पास पैसा कम होता है तब भी मैं खुद को ही सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं कर्ज देने वालों और सरकार को चीखने देता हूँ जब वे कठोर होते हैं तो मुझे अच्छा लगता है क्यों? क्योंकि ये लोग मुझे पर एक ऐसान कर रही है वे मुझे प्रेडित कर रही है कि मैं जाओं और ज़्यादा पैसा कम हो तो मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ उस पैसे को न lect करता हूँ और कर्ज देने वालों को चीखने देता हूँ मैं वैसे आम तोर पर उन्हें सही समय पर भुच्सान कर देता हूँ मेरी पत्नी और मेरी साक्छ बहुत अच्छी है हम केवल दवाव में नहीं आते हैं और कर्ज उतारने के लिए अपनी बच्छत को इस्तेमाल नहीं करते नहीं उनके लिए अपने स्टोक को बिशते हैं इसमें बहुत ज़्यादा समझदारी नहीं है तो जवाव यह है, नमबर एक एसे बड़े कर्ज में ने फसें, जिसका बुगतान आपको करना हो अपने खर्चों को सीमित रखें, अपने संपती को बनाएं अपने संपती को सबसे पहले बनाएं, फिर बड़ा घर या शांदार कार खरी दें चुहा दोड़ में फसे रहने में समझदारी नहीं है ज्यादा पैसा कमाने और अपने बिल्स का बुगतान करने के नई तरीकों के बारे में सोच सकें इस से ज्यादा पैसा कमाने के आपकी योगता भी बड़ेगी और आपकी फाइनेंसियल बुद्धी भी ज्यादा विक्सित होगी मैं कई बार फाइनेंसियल बटी में तपा हूँ और मैंने अपने दिमाग का इस्तेमाल करके ज्यादा आमदनी हासिल की है और यह ध्यान रखा है कि मेरे संपत्ती वाले कालम को कोई नुकसान नह पहुंचे मेरा बुक की पर चीखने लगा और बचाओ के लिए छुप गया परन्तु मैं उस तरह का सिफाई था जो किले की रक्षा के लिए लड़ रहा था गरीब लोगों की आदते में गरीब होती है एक आम बुरी आदत है बचत में से पैसे निकाल लेना अमीर लोग जानते हैं कि बचत को ज्यादा धन कमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ने की बिलों का बुक्तान करने के लिए मैं जानता हूं कि यह कठोर जान पड़ता है परन्तु जैसा मैंने कहा अगर आप अंदर से कठोर नहीं है तो दुनिया आपको इदर से उदर दके लेगी अगर आप आर्थिक दबाव पसंद नहीं करते हूं तो एक एसा फार्मूला कोज ले जो आपके लिए कारगर साबित हो एक अच्सा फार्मूला यह होगा कि खर्च कम किया जाए पैसे को बैंक में रखा जाए ज्यादा इंकम टेक्स चुकाया जाए सुरक्षित म्यूचल फंड खरीदे जाए और ओसत बने रहने की कसम खाई जाए परंतु यह है खुद को सबसे पहले बुगतान करें कि इसी दान्त का उलंगन करता है यह नियुम आतम बलेदान या आर्थिक सन्यास को परोटसाइद नहीं करता है इसका मतलब यह नहीं है कि खुद को सबसे पहले पैसे देने के बाद बुखे मरो जिंदगी मौज मस्ती के लिए है अगर आप अपने फाइनेंसियल परतिवा को जागरत कर लेंगे तो आप के पास जीवन के सभी सुख हो सकते हैं आप हमीर बन सकते हैं और बिल चुका सकते हैं और इस प्रकिरिया में अच्छे जिंदगी जी भी सकते हैं और यही फाइनेंसियल बुद्धी कहलाती है नमबर छे, अपने ब्रोकर को अच्छा पैसा दें अच्छी सला की शक्ती मैं एकसर देखता हूँ कि लोग अपने गर के सामने एक पट्टी टांग देते हैं मालिक बेचना चाता है या मैं टीवी पर देखता हूँ कि कई लोग डिसकाउंट ब्रोकर होने का दावा करते हैं मेरे अमीर टेड़ी ने मुझे इसका उल्टा सिखाया है वे इस बात में बरोसा करते थे कि प्रोफेशनल्स को अच्छा बुक्तान किया जाई और मैंने भी उसी सिदान्त को अपनाया है आज मेरे पास महेंगे वकील, अकाउंटेंट्स, रियल इस्टेट ब्रोकर और स्टोक ब्रोकर हैं क्यों? क्योंकि अगर और मेरा सच्पुज मानना है अगर लोग प्रोफेशनल्स हैं तो उनकी सेवाओं से आपको पैसा मिलना चाहिए और वे जितना ज़्यादा पैसा कमाएंगे आप भी उतना ही ज़्यादा पैसा कमाएंगे हम सुचना के युग में रहे रहे हैं सुचना बेश कीमती है एक अच्छा ब्रोकर आपको सुचना तो देगा ही आपको सिक्षित करने के लिए समय भी देगा मेरे पास कई ब्रोकर हैं जो मेरे लिए यह करने के इच्छुक है कुछ ने मुझे तब सिखाया है जब मेरे पास बहुत कम पैसा था या बिलकुल भी पैसा नहीं था और मैं आज भी उनके साथ हूँ मैं ब्रोकर को जितना पैसा देता हूँ वह है मेरे दोरा उसकी सूजना से कमाए गई धन का बहут छोटा हिस्सा होता है मैं इसे पसंद करता हूँ जब मेरा रियल स्टेट ब्रोकर या स्टोक ब्रोकर बहुत पैसा अब कमाता है क्योंकि इसका आम तोर पर यह मतलब होता है कि मैंने भी बहुत सा पैसा कमाया है एक अच्छा ब्रोकर मुझे पैसे कमाने के जयनकारी देने के अलावा मेरा समय भी बचाता है जैसे उस समय जब मैंने खाली समीन के टुकडे को 9000 डालर में खरीदा और तत्काल इसे 25000 डालर में बेच दिया ताकि मैं अपने लिए जल्दी से कार खरीच सकूँ ब्रोकर आपके लिए बाजार की आँख और कान है वे हर रोज वहां होते हैं और इसलिए मेरी वहां कोई जरूरत नहीं होती मैं इसके बजाए गोल्फ खेल सकता हूँ इसके अलावा जो लोग खुद ही अपना घर बेचते हैं उनके लिए खुद के समय की कोई खास कीमत नहीं होती मैं कुछ पैसे बचाने के चक्कर में अपना समय क्यों खराब करूँ जबकि इस समय को मैं ज़्यादा पैसा कमाने या अपने अंतरंग लोगों के साथ बिताने में इस्तेमाल कर सकता हूँ मुझे यह बहुत मज़ेतार लगता है यह इस से ज़्यादा गरीब और मद्ध उमर गया लोग रेस्तरों में खराब सर्विस के बवजुद 15-20 फिजदी टिप देते हैं और ब्रोकर को 3-7 फिजदी देने में अनकानी और शिकायत करते हैं वे खर्च वाले कालम के लोगों को टिप देते हैं और संपति वाले कालम के लोगों को टिप देने से कतराते हैं यह आर्थिक समझदारी नहीं है, सभी ब्रोकर एक जैसे नहीं होते, दुर्भग्य से ज्यादातर ब्रोकर सेल्जमेन होते हैं, मैं तो यह कहूंगा कि रियल इस्टेट के सेल्जमेन सबसे बुरे होते हैं, परंतो उनके पास खुद बहुत कम या बिलकुल भी रियल इस्टे परी कथा की ही तरह, आप एक राजगमार खोजने के लिए बहुत से मेंटकों को चूमते हैं, पुरानी कहावत को याद कीजिए, अगर आपको एंसाइकलोपीडिया की जुरूरत हो, तो एंसाइकलोपीडिया बेजने वाले से मत पूछिए, जब मैं किसी प्रोफेशनल का इंटर्यू लेता हूँ, तो मैं पहले यह पता करता हूँ, कि उसके पास खुद कितने विक्तिकित प्रोपरटी या स्टोक है, और वह कितने परतिसद टेक्स दे रहा है, मैं अपने टेक्स अटारने और अकाउंटेंट के बारे में भी यही करता हूँ, मेरे पास एक काउंटेंट बदल लिया, क्योंकि हम एक ही बिजनस से प्रेम नहीं करते थे, एसा ब्रोकर खुजी है, जो आपके सर्वसरेश्टितों को ध्यान में रखता हो, कई ब्रोकर आपको सिक्षित करने के लिए समय निकाल लेंगे, और वे आपके द्वारा खुजी की क्यों रहना चाहेंगे, यह विशुद और आसा तरक है, जैसा मैंने पहले कहा था, मैनेजमेंट की दक्स्ताओं में से, एक लोगों का मैनेजमेंट है, कई लोग के वले से लोगों को मैनेज कर पाते हैं, जो उनसे कम स्मार्ट हों, और जिन पर उनकी सथा हो, जैसे किसी आ उपर वालों के साथ कैसे काम किया जाता है, परंतु वे यह नहीं जानते कि उपर वालों के साथ कैसे काम किया जाई, असली दक्स्ता है किसी दक्निकिक छेतर में अपने से स्रेश्ट और ज्यादा स्मार्ट लोगों को मैनेज करना, और उन्हें अच्छे पैसे देना, इसल यह बिना कुछ दिये पाने की ताकत है जब अमेरिका में गोरे लोग गई तो उन्हें अमेरिकी इंडियन्स की परंप्रिक संसक्रती से जटका लगा उधारन के तोर पर अगर किसे गोरे व्यक्ति को ठंड लगती थी तो इंडियन उन्हें कंबल दे देते थे स्वेथ परवासी इसे उपहार समझ लेते थे और जब इंडियन कंबल वापस मांगता था तो उन्हें बहुत बुरा लगता था इंडियन को भी बुरा लगता था जब उन्हें यह पता चलता था कि स्वेथ परवासी कंबल वापस नहीं करना चाते थे इस तरह इंडियन दाता वाक्यांस पैदा हुआ एक छोटी सी सांस्कृतिक नासमजी के कारण है संपत्ति के एक ओलम के दुनिया में इंडियन से दाता बनना दोलत के लिए बहुत जुरूरी है पर इसकर्थ निवेस्टर का पहला सवाल यह होता है मेरा पैसा मुझे कितनी जल्दी वापिस मिल जाएगा वे यह भी जानना चाहते हैं कि उन्हें मुफ्त में क्या मिल रहा है इसलिए निवेस्टर वापसी इतनी मेहतपून है उदारन के तोर पर मुझे एक छोटा रियल एस्टेट मिला जょ मेरे घर से थोड़ी ही दूरी पर था बैंक साठहजार डोलर चाहती थी और मैंने पचासहजार डोलर की बुली लगाई जो उन्होंने सिर्फ इसलिए स्विकार कर ली क्योंकि बुली के साथ पचासहजार डोलर का चेक भी लगा गुआ था उन्होंने यह महसूस किया कि मैं गंबीर था ज्यादातर निवेसक यह कहेंगे कि क्या आप अपना बहुत सा पैसा फसा नहीं रहें क्या इस पर लोन लेना ज्यादा बेतर नहीं हो तका इसका जवाब है इस मामले में बिलकुल नहीं मेरे निवेज कंपनी जाड़े के महीनों में इसे वेकेशन रेटल के रूप में इस्तेमाल करती है जब परवासी पक्षी एरिजोना से आते हैं और इसे चार महीनों के लिए डाही जार डॉलर किराय पर दे देती है बाकी के आठ मीनों में इसका किराया केबल एक अजार डालर होता है मेरा पैसा लगवग तीन सालों में वापिस आ गया था अब मैं इस अंपती का मालिक हूँ जो हर मेंने मेरी आमदनी बढ़ाती रहती है यही स्टोक के बारे में किया जाता है प्राइब मेरा ब्रोकर मुझे सला देता है कि मैं किस कंपनी के स्टोक में काफी पैसा लगाँ क्योंकि उसके विचार से यह कंपनी कोई ऐसा कदम उठाने वाली है जिससे उसके शेर में तेजी आ जाएगी कोई नया सामान बाजार में लाने वाली है मैं अपने पैसे को एक अपते से लेकर एक महीने तक लगाए रखता हूँ जब शेर की किमते बढ़ती है फिर मैं अपनी मूल दनराशी को निकाल लेता हूँ और बाजार के उतार चड़ाओं से बेफिकर हो जाता हूँ क्योंकि मूल रकाँ वापस आ चुकी है और दूसरी संपती पर काम करने के लिए तयार है इस तरह मेरा पैसा जाता है और फिर वाहर आ जाता है और मैं एक ऐसी संपती का मालिक बन जाता हूँ जो एक तरह से मुझे मुझे मुफ्त में मिलती है यह सच है कि मैंने कई मोकों पर पैसा खोया भी है परंटु मैं इतने ही पैसओं से खेल खेलता हूँ जितने का नुक्सान मैं सेहन कर सकता हूँ मैं यह कहोंगा कि औस दस निवेसों पर हुझे दो या तीन में बहुत वाइदा होता है जबकि पांच या च्षे में कोई लावानी नहीं होती मैं दो या तीन में गाटा भी खाता हूँ परन्तु मैं अपने नुक्सान को उसी पैसे तक्सियमी तरक कर लेता हूँ जो मेरे पास उस समय होते हैं जो लोग जो खिम से नफरत करते हैं वे अपने पैसे को बैंक में रख लेते हैं और दिरक काल में उनकी बचत कुछ नहीं से बेहतर ही होती है परन्तु आपको अपना पैसा वापिस निकालने में बहुत लंबा समय लग जाता है और ज्यादातर मामलों में तो आपको इसके साथ कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता पहले तो वे टोस्टर दिया करते थे परन्तु आज कल एसा बीरेल ही होता है मेरे हर निवेस पर एक नए एक चीज मुफ्त होनी चाहिए एक छोटा रियल एस्टेट, एक मीनी स्टोरेज, खाली जमीन का टुकड़ा, घर, स्टोक शेयर्स या आफिस बिलिंग और जोखिम भी सीमित होना चाहिए इस विशे पर इतनी ज़्यदा पुस्त की लिखी जा चुकी है कि मैं इसे नहीं जाना चाहूँगा मैकडोनाल्स के मसूर रेक रोक हैंबर्ग्स फरंचाईजी इसलिए नहीं बेचते थे क्योंकि उन्हें हैंबर्ग्स से प्यार था बलकि इसलिए क्योंकि उन्हें उस फरंचाईजी के साथ आने वाला रियल इस्टेट मूफ्च में मिलता था तो समझदार निवेशकों को ब्याज की दर से ज़्यादा चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए आपका पैसा वापस मिल जाए और आपके पास क्या समपत्ती आती है यह भी मैतकून है यह financial समझदारी है नमबर आठ समपत्ती से विलासिता की चीज़ें खरीदी जाती है केंदरित करने की शक्ती मेरे एक दोस्त का बेटा बहुत खर्चिला था और एसा लगता था जैसे उसकी जेब में छेद हो गई हूँ 16 साल की उमर में सवाविक रूप से उसे अपनी कार चाहिए थी बहाना यह था सभी दोस्तों के मम्मी डैडी ने अपने बच्चों के लिए कार खरीदी है यह लड़का अपनी बचत में से पैसे निकाल कर नगत कार खरीदना चाहता था एसे समय में उसके डैडी ने मुझसे सला मांगी आप क्या सोचते हैं कि मुझे उसे इसा करने देना चाहिए या मैं भी दूसरे पिताओं की तरह उसे कार खरीद कर दे दूँ इसके जवाब में मैंने कहा कुछ समय के लिए तो ठीक है परन्तु लंबे समय के लिए आप उसे क्या सिखा पाएंगे क्या आप अपने बच्चे की कार प्राप्त करने की इच्छा से उसे कुछ सीखने के लिए प्रेडित कर सकते हैं अचानक उसकी टूबलाइट चमकी और वह तुरंद घर की तरफ चल दिया दो मईने बाद मुझे वैदोस्त मिल गया क्या तुम्हारे बेटे को उसकी नई कार मिल गई मैंने पूछा नहीं उसे नहीं मिली परन्तु मैं गया और उसे कार के लिए तीन अजार डाटल दे दिये मैंने उसे कहा कि वह अपने कॉलेज के पैसे के बजाए प्रबल इच्छा के साथ सीखने की सर्थ भी लगा रखी है शर्थ क्या है मैंने पूछा पहले तो हमने आपके कैश पलो गेम का साहरा लिया हमने इसे खेलते हुए पैसे के समझदारी से इस्तिमाल पर एक लंबा विचार भी मर्स किया फिर मैंने उसे वाल स्ट्रीट जनरल की सदस्ता दिलवा दी और स्टाक मार्केट पर कुछ पुस्त के भी दिलवाई फिर दिक्त कहा थी मैंने उससे कहा कि तीन हजार डालर उसके हैं परंतु वह इसे सीधे कार नहीं खरीच सकता वह इनके स्टोक खरीदे और बेच सकता है खुद का ब्रोकर ढूंड सकता है और एक बार वह इन तीन हजार डालर के च्छै हजार डालर बना लेता है तो वह अपनी कार खरीच सकता है और बाकी के तीन हजार डालर उसके कालेज के फंड में जाएंगी मैंने पुछा और इसके परिणाम क्या निकले वह सुरुआत में किस्मत वाला रहा परंतो कुछ दिनों बाद उसे अपने मुनाफे के सारी रकम गवा दी तब वह सचमुच रूची लेने लगा आज चाहिवे दोजार डालर के गाटे में हो परंतो उसकी रूची बहुत बढ़ गई है उसने मेरे दुवारा खरीदी सारी किताबे पढ़ डाली और वह और ज़्यादा पुस्तकों की खोज में पुस्तकालिया भी चला गया वह मन लगाकर वाल स्ट्रीट जनरल पढ़ता है सुचकों पर नजर रखता है और MTV के बजाए CNBC देखता है उसके पास केवल एक जार डालर बचे हैं परंतो उसकी रूची और ग्यान आस्मान को चू रही है वह जानता है कि अगर वह इस पैसे को खो देगा तो फिर उसे दो सालों तक अपने पैरों पर ही चलना पड़ेगा परंतो उसे उसकी कोई खास चिंता नहीं पड़ी है अब उसे कारा हसिल करने में ज्यादा रूची नहीं है क्योंकि उसे एक ऐसा खेल मिल गया है जिसमें उसे ज्यादा अनन मिलता है क्या होगा अगर वह सारा पैसा हार जाता है मैंने पूछा जब होगा तब देखा जाएगा मैं तो चाहूँगा कि वह अपरी सारा पैसा हार जाए बजाए इसके कि वह हमारी उम्र में आकर सारा पैसा हारे और इसके अलावा मैं तो यह मानता हूँ कि उसकी सिक्षया पर खर्च किये गए यह सर्वस रिष्ट तीन जार डालर थे जो वह सीख रहा है वह जिन्दगी वरूस के काम आएगा और वह पैसे की ताकत का सम्मान का भी सीख गया है मुझे लगता है कि अब उसके जेव का छेट बंद हो चुका है जैसा मैंने खुद को सबसे पहले पैसे देंवाले खंड में कहा था अगर कोई व्यक्ति आतम अनुसासन की ताकत हासिल नहीं कर सकता तो बेतर यही होगा कि वह कभी अमीर बनने की कोशिस नहीं करे सैदान्तिक एसाब से संपत्ति वाले कालम से कैस्पलो विक्षित करने की पर किरिया आसान नजर आती है परनतो इसमें पैसे की दिसा देने की मानसिक शक्ति की जरूर्ट होती है जो मुष्किल साबित होती है बाहरी आकर्षनों और परलोबनों के कारण आज की खरिदारी की दुनिया में यह ज्यादा आसान होगे चला है कि पैसे को पूरा उड़ा दिया जाई कमजोर मांसिक शक्ती के कारण ही वह पैसा सबसे कम परतिरोध वाले रास्ते पर बहे जाता है यही गरीबी और आर्थिक संगर्स का कारण है मैंने फाइनेंसियल समझदारी का यह है आंकड़ों का उधारन इसलिए दिया ताकि पैसे से ज़्यदा पैसे कमाने की योगता को जाना जा सके अगर हम सो लोगों को साल के शुरू में दस हजार डालर दे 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 तो साल के अंत में क्या होगा असी के पास कुछ भी नहीं बचेगा वास्ता में कई तो ज़्यदा करज में दवे होगे क्योंकि उन्होंने नई कार, फ्रीज, टीवी, वीचियार या छुट्टियों के लिए नगत पैसा दिया होगा सोला ने उस दस हजार डालर को पांच से दस फिजदी बढ़ाया होगा और चार ने इसे बीस हजार डालर या लाखों डालर तक बढ़ाया होगा हम किसी प्रोफेशन को सीखने के लिए स्कूल जाते हैं ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें मेरे विचार में यह सीखना भी मैं तो पूर्ण होता है कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाई मैं भी हर व्यक्ति की तरह विलासिता की वस्तों से प्रेम करता हूँ अंतर यह है कि कई लोग अपने विलासिता को कर्ज लेकर खरीदते है यह पडोसियों से परतियोगिता करने का जाल है जब मैं कार खरीदना चाहता था तब आसान रास्ता यही था कि मैं अपने बैंकर को बुला कर लोन ले लेता परंतु मैंने दाइतों वाले कालम को बढ़ाने के वज़ाए संपत्ति वाले कालम पर ध्यान के निरित रखा अब तो मुझे आदत पढ़ चुकी है कि मैं अपने खर्च की इच्छा से प्रेरित होता हूँ कि किस तरह उसके लिए अतिरिक्त पैसा जुटा सकूँ आज कल प्राए हम अपनी मन्चाई चीजों को खरीदने के लिए कर्ज लेने पर ध्यान के निरित करते हैं और पैसा बनाने पर ध्यान के निरित नहीं करते यह रास्ता कुछ समय के लिए तो आसान है परंतों लंबे समय में यह बहुत मुश्किल थाबित होता है यह एक ऐसी बुरी आदत है जो हमें इनसानों के रूप में और राष्ट के रूप में भी है याद रखें आसान रास्ते अक्सर मुश्किल बन जाते हैं और मुश्किल रास्ते अक्सर आसान बन जाते हैं जितनी जल्दी आप खुद को और अपने प्रियजनों को पैसे के सासके रूप में परशिक्षित कर लेंगे, उतना ही आपके लिए बेहतर होगा पैसा बहुत बड़ी ताकत है, दुर्भग ऐसे लोग पैसे की ताकत को अपने खिलाप इस्तेमाल करते है अगर आप में पैसे की समझ कम है, तो पैसा आपके उपर राज करेगा यह आप से ज्यादा स्मार्ट होगा, अगर पैसा आप से ज्यादा स्मार्ट बन जाएगा, तो आप इसके लिए जिन्दगी भर काम करते रहेंगे पैसे के वी उपर शासन करने के लिए आपको इससे ज्यादा स्मार्ट बनना होगा फिर पैसा वही करेगा जो आप इससे कहेंगे यह आप की आग्या का पालन करेगा इसके गुलाम होने के बज़ाए आप इसके मालिक होने यही आर्थिक समझदारी है नमबर नो, नाइकों की जुरुषत, मिथक की ताकत जब मैं छोटा था, तब मैं विली मेज, हैंक आरन, योगी बेरा का बहुत बड़ा प्रसंद सकता वे मेरे आदर्स थे, लिटिल लीग खेल रहे बच्चे के रूप में मैं उनकी तरह होना चाथा था, मैंने उनके बेसवाल कार्ट भी सहीज रखे थे मैं उनके बारे में सब कुछ जान लेना चाहता था, मैं उनके बारे में सभी आँखडे जानता था उनके बेटिंग के उसक उन्हें मिलने वाली दन्राशी और वे किस तरह बड़े हुए सब कुछ मैं सब कुछ इसलिए जानना चाता था क्योंकि मैं उनके जासा बनना चाता था 9 या 10 साल की उमर में मैं जब बेसबाल खेलने के लिए मेदान पर जाता था तो वह मैं नहीं जाता था बलकि मेरे रूप में योगी या हैंक मैदान पर उतरते थे यह सीखने के सबसे ससक तरीकों में से एक है जो हम बड़े होने के बाद खो देते हैं हम अपने नाइकों को खो देते हैं हम अपने नोसिखिये पन को खो देते हैं आज मैं अपने घर के पास छोटे बच्चों को बास्केट बाल खेलते देखता हूँ कोर्ट पर वे छोटी जानी नहीं होते वे तो माइकल जोडन, सर चार्ल्स या कलाइड होते हैं आदर्स नाइकों की नकल करना ग्यान प्रापत करने का सचा और ससक तरीका है और इसलिए जब ओजी सिंप्चन की तरह का नाइक बदनाम होता है तो इतने चिख पुकार मस्ती है यह किसी अदालती कारवाई से जड़ा होता है यह एक आदर्स नाइक को खो देना होता है एक एसे व्यक्ति जिसकी तरह बनने का सपना लोग बच्पन में संजोई रहते हैं और वे जिसकी पूजा करते हैं अचानक हमें उस व्यक्ति को अपनी जिंदगी से निकालना पड़ता है जब मैं बड़ा हो गया था तो मेरे नाइक बदल गए थे मेरे गोल के हीरो बने पीटर जैक्पशन, फ्रेड कपल्स और टाइगर बूर्स मैं उनके शोट की नकल करता था हूँ और उनके बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ मेरे आदर्स नाइको में डोनाल्ड ट्रम्प, वारेन बूफे, पीटर लेंच, जाद सोरोस और जिम राजर्स भी है बड़ा हो जाने के बाद मैं उनके आंकड़े उसी तरह जानता हूँ जिस तरह कि अपने बच्पन में बेस्पाल हिरोज की आंकड़े जानता था मैं अनुसरन करता हूँ जब बारेन बूफे, निवेस करते हैं और बाजार के बारे में उनके नजरिये के बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिस करता हूँ मैं पीटर लिंच की पूस्तक भी इसलिए पढ़ता हूँ ताकि स्टोक चुनने की उनकी तक्निक को समझ सकूँ और मैं डोनाल्ड टरम्प के बारे में इसलिए पढ़ता हूँ ताकि यह जान सकूँ कि वे किस तरह सोदे करते हैं जिस तरह मैदान पर बेस्वाल के लिए बेटिंग करते जाते समय मैं खुद की बूमिका में नहीं होता था उसी तरह जब मैं बाजार में उतरता हूँ या मैं कोई सोदा करता हूँ तो मैं आवचेतन रूप से ट्रम्प की बातुरी का अबने करता हूँ या जब मैं किसी प्रवर्ती का विशलेशन करता हूँ तो मैं उसे इस तरह देखता हूँ जैसे पीटर लिंस यहे काम कर रहे हूँ आदर्सनाइक होने से हम अपनी कच्ची परतिबा के व्रहद सुरूत का देहन करते हैं परन्तु आदर्सनाइका में प्रेडित करने से भी ज़्यादा बड़ा काम करते हैं वे चीजों को ज़्यादा आसान बना देते हैं चीजें आसान दिखने के कारण हम भी उनी की तरह बनना चाते हैं अगर वे ऐसा कर सकते हैं तो मैं भी यही कर सकता हूँ जब निवेस की बात आती है तो ज़्यादातर लोग इसे बहुत कठिन समझते हैं इसके बजाए उने आदर्स नाइकों की तलास करना चाहिए जो इन्हें आसान बना देते हैं नमबर दस सिखाओ और आपको हासिल होगा देने की शक्ती मेरे दोनों डैडी सिखशक थे मेरे अमीर डैडी ने मुझे ऐसा सबग सिखाया जो मेरे साथ जिन्दगी वर चल रहा है और वह ऐस सबग था परोपकार करना या देना मेरे पढ़े लिखे डैडी ने अपने समय और ग्यान द्वारा दूसरों को बहुत दिया परंतो शायद ही कभी अपना पैसा दिया हो जैसा मैं बता चुका हूँ वे सामानेता कहा करते थे कि वे तब ही देंगे जब उनके पास कुछ अत्रिक धन होगा और उनके पास कभी भी अत्रिक धन नहीं होता था मेरे अमीर डैडी ने पैसा भी दिया और शिक्षा भी वे देने के इसी दान्त में पका यकीन रखते थे अगर आपको कुछ चाहिए तो आपको पहले कुछ देने की जरूरत है वे हमेशा कहा करते थे जब उनका हाथ तंग होता था तब भी वे अपनी चर्च या अपनी पसंदिदा धार्मिक संस्था को दान देते थे अगर मैं आपके पास कोई विचार छोड़ना चाहता हूँ तो वे विचार यही होगा जब भी आपको किसी चीज़ की कमी या जरूरत महसुस हो तो पहले उस चीज़ को दे दें बाद में वह बाल्टियों से बरकर आपके पस लोटाएगी यह पैसा, मुस्कुराहाट, प्रेम, दोस्ती सभी के बारे में सही है मैं जानता हूँ कि कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं करना चाहेगा परंतु मैंने ऐसा किया है और इसके फाइदे भी उठाई है मैं विश्वास करता हूँ कि आदान परदान Republicासिदान सही है और इसलिए मैं वही चीज़ देता हूँ जो मैं पाना चाहता हूँ मुझे पैसा चाहिए इसलिए मैं पैसे देता हूँ और यह कई गुना होकर मेरे पास वापिस आ जाता है। मैं विक्री बढ़ाना चाहता हूँ इसलिए मैं किसी और व्यक्तिगी कुछ बेजने में मदद कर देता हूँ और मेरे विक्री बढ़ जाती है। मैं संपर्क बढ़ाना चाहता हूँ तथा मैं किसी और की संपर्क देना चाहिए। मेरे अमीर डेडी एकसर कहा करते थे। गरीब लोग अमीरों से ज़्यादा लालची होते हैं। उन्होंने इसे समझाते हुए कहा कि अगर कोई व्यक्ति अमीर है तो वह है व्यक्ति दूसरों द्वारत चाही गई कुछ चीज़ दे रहा है। मेरे जीवन में मेरे तमाम वर्सों में जब भी मैंने पैसे की कमी या जरूरत महसूस की है तो मैंने पहले तो अपने दिल को टटोला है कि मैं क्या चाहता हूँ। और फिर इसे देने का फैसलात किया है। और जब मैंने दिया है तो यह हमेशा मेरे पास वापस लोटा है। यह मुझे उस कहनी याद दिलाता है जो जाड़े की ठंडी रात में लकडियां लेकर बैठा है और पास में धीमे धीमे जल रेस्टो पर चिला रहा है जब तुम मुझे गर्मी दोगे तब मैं कुछ लकडियां अंदर डालूंगा और जब पैसे प्रेम सुक बिक्री और संपर्क की बात आत ही है तो हर व्यक्ति को यही याद रखने की जरूरत है कि जो आप चाते हैं पहले आप उसे दे दे और यह कई गुना होकर आपके पास लोट आईगा बहुदा केवल यही सोचने की परकिरिया से भी कि मैं क्या चाहता हूं और इसे किसी और को किस तरह दे सकता हूं मेरे अं जादू की तरह हैं मेरे आसपास अचानक बहुत से मुश्कराने वाले लोग जमा हो जाते हैं यह सच है कि आपकी दुनिया केवल आपका दरपन हैं तो इसलिए मैं कहता हूं सिखाओ और आपको मिलेगा मैंने पाया है कि मैं सीखने वालों को जितनी गंबेरता से जितना ज ज्यादा सीखता हूं अगर आप पैसे के बारे में सीखना चाहते हैं तो इसे किसी और को सिखाएं ऐसा करने से आपके दिमाग में बहुत से नए विचारों और फार्मूलों की बाड़ा जाएगी ऐसे भी समय आये हैं जब मैंने दिया है और कुछ भी वापस नहीं लोटा था मेरे डैड़ी ने सिख्षकों को सिखाया और वे एक मास्टर टीचर बन गई मेरे अमीर डैड़ी ने यूवा लोगों को अपना बिजनस करने का तरीका सिखाया मैं पीछे पलट कर देखता हूं कि यह सीखने वालों की अपनी ग्यान के प्रति उदारता ही थी जिसके ख ताक्तों की मदद से वहां पहुंचना ज्यादा आसान होता है आपको बस इतना ही करना है कि आप उदार हों और वे ताक्तें भी आपकी प्रति उदार होंगी धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई दस की ओर जो है और ज्यादा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए आपका दिन शुब हो रिच डैड पूर डैड अध्याई दस और ज्यादा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए हो सकता है कि कई लोग मेरे दस कदमों से संतोष्ट ने हो उनकी नजर में यह फिलोस्पी जदा है और इसमें काम की बातें कम है मैं यह मानता हूँ कि फिलोस्पी भी उतने ही मैतवपूर्ण है जितने की काम की बातें एसे कई लोग हैं जो सोचने के बजाए करना चाते हैं और एसे लोग भी हैं जो सोचते हैं परंतु करते कुछ नहीं है मैं यही कहूंगा कि मैं दोनों परकार के लोगों का सहियोग हूँ मैं नई विचारों को पसंद करता हूँ और मैं काम करना भी पसंद करता हूँ तो उन लोगों के लिए जो किस तरह शुरू करें कि बारे में कुछ मारिक दर्शक बाते जानना चाते हैं मैं संक्षेप में कुछ ऐसी बातें बताओंगा जो मैं करता हूँ आप जो कर रही हैं वह करना बंद कर दें दूसरे सब्दों में आवकास लें और यह आंकलन करें कि कौन सी चीज़ काम आ रही है और कौन सी चीज़ काम नहीं आ रही है पागलपन के परिवसा यही है कि आव वही चीज़ करते चले जाएं और अलग परिणाम की अफिक्षा करें जो सफल नहीं हो रहा है वहे करना बंद कर दें और कुछ नया करने की खोजें नए विचारों की तलास करें नए निवेस के विचारों के लिए मैं किताब की दुकान में जाता हूँ और अलग-अलग तथा अनूठे विशो पर पुस्त के ढूनता हूँ मैं उन्हें फार्मूलों का नाम देता हूँ मैं कैसे करें पुस्त के उस फार्मूले के लिए खरीता हूँ जिसके बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता उधारन के लिए मैंने एक किताब की दुकान में जोईल मासको वीर्ज की पुस्तक The 16% Solution देखी मैंने वह पुस्तक खरीदी और पड़ डाली ततकाल काम करें अगले बुद्वार को मैंने बिल्कुल वही किया जो पुस्तक में कहा गया था मैंने हर कदम पुस्तक के अनसार उठाया था वकिलों के आफिसों या बैंक में मैंने रियल एस्टेट के सोदों के साथ भी यही किया है ज्यादातर लोग तकाल कदम नहीं उटा थे या वे एक तरह से इस बात का इंतजार करते हैं कि कोई आएगा और उन्हें बताएगा कि उनके दोरा सिखा गया नया फार्मूला गलत है और उसका अनुसरन करना बिलकुल बेकार है मेरे पडोसी ने मुझे बताया कि मेरा सोला फिजदी का फार्मूला क्यों बेकार है बहराल मैंने उसके बात पर इसलिए ध्यान नहीं दिया क्योंकि उसने कभी ऐसा करके नहीं देखा था किसी ऐसे आदमी को खोजे जिसने वह किया हो जो आप करना चाते हैं उन्हें लंच पर ले जाएं उनसे टिप्स लें बिजनस की बारिकियां समझे अपने सोला फिजदी के प्रमान पत्रों के लिए मैं काउंटी टेक्स आफिज गया और मैंने वहां पर काम करने वाले सरकारी करमचारियों को खोजा मैंने यह पाया कि वहवी इन में निवेस करती है तदकाल ही मैंने उसे लंच का नोता दे दिया उसने रोमान चित होकर मुझे यह समझा दिया इसे कैसे करना है और उसने अपना पूरा ग्यान मेरे सामने परोस दिया लंच के बाद उसने पूरे दिन मुझे वह जगएं दिखाई जहां मैं इस तरह का सोदा कर सकता था अगले दिन तक मैंने उसकी मदद से दो बड़ी जायदतों को पा लिया था और मैं तब से उन पर सोला फिश्दी की दर से ब्यास कमा रहा हूँ मुझे पुस्तक पढ़ने में एक दिन लगा कदम उठाने में एक दिन लगा लंच में एक गंटा लगा और दो बड़े सोदे करने में केवल एक दिन लगा कक्षाओं में भाग लें और टेप खरी दें मैं अकबारों में नई और रोचक कक्षाओं की खबर रोज़ा ना खोजबा रहता हूँ इन में से कई तो मुफ्त होती है या उनकी फीस बहुत कम होती है मैं जो सीखना चाहता हूँ उस वीशे पर मैं महेंगे से मेनारों में भी जाता हूँ मैं इसलिए अमीर हूँ और मुझे इसलिए नोकरी करने की कतई जुरूरत नहीं है क्योंकि मैंने इस तरह के पाठ्ठे करमों में भाग लिया है मेरे कुछ दोस्त हैं जो मुझे यह बताया करते थे कि इस तरह के करकरमों में भाग लेकर मैं अपना समय और पैसा दोनों बरबाद कर रहा हूँ वे आज भी वही काम कर रही है हमेशा आफर देते रही जब भी मैं कोई रियल इस्टेट की प्रोपर्टी चाहता हूँ तो मैं कई प्रोपर्टी देखता हूँ और आम तोर पर एक आफर लिख देता हूँ अगर आप नहीं जानते कि सही आफर क्या होना चाहिए तो यह मैं भी नहीं जानता यह तो रियल इस्टेट एजेंट का काम है वे ओफर का आंकड़ा देते हैं मैं जहां तक संभव हो सकता है कम से कम काम करता हूँ मेरी एक मित्र चाहती थी कि मैं उसे अपार्टमेंट हाउस करीदना सिखाऊं एक शेनिवार को वे है उसका एजेंट और मैं गए और हमने छे अपार्टमेंट हाउस देखे चार तो गटिया थे परन्तु दो अच्छे थे मैंने उससे कहा कि वह सभी छे पर आफर लिखे और मालिकों दोरा मांगी गई कीमत से आदी का आफर दे यह सुनते ही उसे और उसके एजेंट को दिल का दोरा पढ़ते पढ़ते बचा उसके हिसाब से यह बत्तमी जी होगी और इससे मकान मालिकों को बुरा लग सकता है परंतु मैं वास्तों में नहीं सोचता कि एजेंट इतनी कड़ी मेनत करना चाहता था इसलिए उन्होंने कुछ नहीं किया और वे एक बेतर सोदे की तलास में चले गई उन्होंने कभी कोई ओफर नहीं दी और वह आज भी सही कीमत पर सही सोदे के लिए भटक रही है आप नहीं जानते हैं कि सही कीमत क्या है जब तक कि सोदा करने के लिए आपके सामने दूसरी पार्टी नहीं हो ज़्यादा तर बेचने वाले बहुत ज़्यादा कीमत मांगते हैं यह दुरलब ही है कि कोई बेचने वाला वास्तों में ऐसी कीमत मांगे जो वास्तों एक मुल्या से कम हो। इस कानी से हमें यह सिक्षा मिलती है कि हमें आफर देना चाहिए, जो लोग निवेसक नहीं होते, उन्हें यह समझ ही नहीं होती कि कोई चीज बेचना कितना कठिन होता है, मेरे पास एक रियल एस्टेट की प्रोपर्टी थी, जिसे मैं महीनों से बेचना चाहता था, मैंने कि हो गया होता, उफर की कीमत से नहीं, बलकि इस बात से कि कोई तो मेरे प्रोपर्टी में रूची रखता है, इसके जवाब में मैं बदले में पूरे के पूरे सूर फार्म को हासिल करने की कोशिस करता, तो यहे खेल इस तरह से खेला जाता है, खरिदने और बेचने का खेल बड़ा मज़ेदार होता है, इस बात का हमेसा अंद्यान रखें, यहे मज़ेदार है और यहे के वल एक खेल है, ओफर देते रहें, कोई तो कभी हाँ कहेगा, और मैं हमेसा अपने आफर में बचाव के वाक्य डाल देता हूँ, रियल इस्टेट में मैं हमेसा अपने ओफर में यहे लिखता हूँ, कि बिजनस पार्टनर के अनमोदन के बाद ही, यहे समझोता अंतिम माना जाएगा, मैं यहे कभी नहीं बताता कि मेरा बिजनस पार्टनर कोन है, ज्यादातर लोग यहे नहीं जानते कि मेरी बिजनस पार्टनर मेरी बिली है, अगर वे आफर को मान हैं और मैं सोदा नहीं करना चाहता तो मैं घर फोन लगाता हूं और अपने बिली से बात कर लेता हूं मैं यह आजीबों करीब वक्त वे इसलिए बता रहा हूं ताकि आप यह जान सकें कि यह खेल कितना आसान और सरल है ज्यादातर लोग चीज़ों को बहुत ज्यादा जटिल बना देते हैं और उन्हें काफी गंबिरता से ले लेते हैं एक अच्छा सोदा खोजना या सही बिजनस डूंड़ना सही लोग या सही निवेसक डूंड़ना दरसल डेटिंग यही तर परचा करनी होती है ऐस्विकार या स्विकार करना होता है मैं जानता हूँ कि एसे भी अकेले लोग होते हैं जो घर ateg chunky बेटकर फ़ोन की घंटी बजने का इनतला हें परन तो जब तक आप सिंड्डी कारफूर्ड या टाम क्रूज नहीं होते ही मैं सोचता हूँ कि आपके लिए बेहतर तो यही होगा कि आप बाजार में जाएं, चाहे सूपर मार्केट में ही चले जाएं खोजें, आफर दें, ऐस्विकार करें, सोदे बाजी करें और स्विकार करें यह जिन्दगी में हर चीज के बारे में दोराई जाने वाली प्रकिरिया है महिने में एक बार किसी निश्चित स्थान से दस मिनट तक जोगिंग करते हुए या टहलते हुए या गाड़ी चलाते हुए निकले मैंने अपने कुछ बेहतरिन रियल स्थेट के निवेस्टो जोगिंग करते समय ही खोजी है मैं एक साल तक किसी निश्चित धायरे में जोगिंग करता था मैं परिवर्तनों को देखता रहता था किसी भी सोदे में फाइदे के लिए दो तत्वों का होना जरूरी है तो मैं जोगिंग करने के लिए एसी जगह चुनता हूँ जहां मैं निवेस्ट करना चाहता हूँ बार बार उसी जगह के चक्कर लगाने से मैं वहां हो रही चोटे चोटे परिवर्तनों को देख सकता हूँ मैं एसे रियल स्टेट के साइन बोर्ड को भाप लेता हूँ जो वहां काफी लंबे समय से लगे हुई है इसका मतलब यह होता है कि बेचने वाला सोधा करने के लिए बहुत ज़्यादा इचुक होगा मैं जाते वे ट्रुकों को भी दिखता हूँ और आते वे ट्रुकों पर भी निगा लगाए रखता हूँ मैं रुक कर ड्राइवरों से बात करता हूँ मैं डाकियों से भी बात करता हूँ उन्हें अपने इलाके के बारे में गजब की जानकरी होती है मैं एक बुरा इलाका खोज लेता हूँ खासकर ऐसा इलाका जहां लोग किसी बुरी खबर से डरे हुए होते हैं मैं वहां साल में कई बार खेहर देखने के लिए चक्तर लगाता हूँ कि सुधार के लक्षां कहा नजरा रही है मैं रिटेलर से बात करता हूँ खासकर नए दुकानदारों से और उनसे यह पूशता हूँ कि वे इस आलाके में क्यों आये हैं इसके लिए महिने में कुछ मिनट का समय देना होता है और मैं इसे तब करता हूँ जब मैं कसरत कर रहा होता हूँ या इसी तरह का कोई दूसरा का कर रहा होता हूँ जैसे स्टोर जाने या आने का काम स्टोक के मामले में मुझे पीटर लिंस की पुश्टक बीटिंग दे स्ट्रीट इसलिए बहुत ज़्यारा पसंद है क्योंकि इसमें ऐसे स्टोक को चुनने का फार्मूला दिया गया है जिनकी कीमते बढ़ने वाली है मैंने यह पाया है कि कीमत पढ़ने के सिदान्थ हर जगे एक जैसे होती है साहे वेर रियल इस्टेट हो स्टोक हो मिचल फंड हो नया पालतु कुता हो नया घर हो नया जीवन साती हो या लॉन्डरी के डिटरजेंट पर बार्गेनिंग हो पर किरिया लगबग वही रहती है आपको यह जानने की जरूरत होती है कि आप किस की तलास कर रहे हैं और इसके बाद आपको उसे तलास ना होता है गरहा का हमेशा गरीब क्यों रहेंगे जब सूपर मार्केट में कोई सेल लगती है जैसे टोईलेट पेपर की तो गरहा क दोड़कर स्टोक की कठा कर लेते हैं जब स्टोक मार्केट में सेल लगती है जिसे सामने तेक क्रेस या उतार या सुधार कहा जाता है तो गरहा क इसे दूर भाग जाते है जब सूपर मार्केट अपनी कीमतें बढ़ा देता है तो गरहा कहीं और जाकर खरीदारी करता है जब स्टोक मार्केट अपनी कीमतें बढ़ा देता है तो गरहा क खरीदना शुरू कर देता है सही जगों पर खोजिए मेरे पडोसी ने कंडोमीनियम एक लाख डॉलर में खरीदा मैंने उसके बगल में यह वैसा ही कंडोमीनियम पचास अजार डॉलर में खरीदा उसने मुझे बताया कि वह कीमतों के बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैंने उससे कहा कि फाइदा खरीदते समय होता है नहीं कि बेजते समय उसने एक ऐसे रियल इस्टेट ब्रोकर को चुना था जिसकी खुद की कोई प्रोपर्टी नहीं थी मैंने एक बार बैंक के फोर क्लोजर डिपार्टमेंट की मदद ली थी मैंने एक कक्षा में 500 डॉलर की फीज देकर यह सिखा था कि एसा कैसे किया जा सकता है मेरे पडोशी का विचार था कि रियल इस्टेट में निवेस की कक्षा के लिए 500 डॉलर की फीज बहुत महंगी थी उसने कहा कि उसके पास नए तो इतने पैसे हैं नए ही समय इसलिए अब वह किमत बढ़ने का इंतजार कर रहा है मैं पहले तो उन लोगों की तलास करता हूँ जो खरीदना चाहते है फिर मैं उस व्यक्ति को ढूंडता हूँ जो बेचना चाहता है मेरा एक दोस्त एक प्लाट ढूंड रहा था उसके पास पैसा था परंतु उसके पास समय नहीं था मैंने भी ढूंडना चालू किया और मुझे अपने दोस्त की जरूरत से बड़ा टुकडा मिल गया मैंने इसे एक विकल्ब के साथ जोड़ दिया अपने दोस्त को फोन किया और उसे इसका ओफर दिया उसे जमीन का चोटा टुकडा चाहिए था इसलिए मैंने उसकी जरूरत का टुकडा उसे बेश दिया और जमीन खरीद ली जमीन का बाकी बचा टुकडा मैंने मुफ्त में ही अपने पास रख लिया इस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है केक खरीदो और उसे टुकडो में बांड़ दो ज्यादातर लोग अपनी हैसियत के मताबिछ सामान की खोज करते हैं इसलिए यह कम सामान की ज्यादा कीमत चुकाते हैं छोटे विचार वाले लोगों को बड़े अवसर नहीं दिखते हैं इसलिए अगर आप ज्यादा अमीर बनना चाते हैं तो पहले तो बड़े विचारों को सोचना शुरू कीजिए दुकानदा ज्यादा सामान खरीदने वालों को डिसकाउंट देते हैं और वेकेवल ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि ज़्यादा तर्विय उसाई ज़्यादा खर्च करने वाले लोगों को पसंद करते हैं अगर आप कम खर्च भी करते हो तो भी आपको हमें सम बड़े विचार को ही सोचना चाहिए जब मेरी कंपनी को कंप्यूटर खरीदने थे तो मैंने अपने बहुत से दोस्तों से फोन पर पूछा कि क्या उन्हें भी कंप्यूटर खरीदना है हम सब मिलकर कई डिलरों के पास गई और एक पढ़िया सोधा कर लिया क्योंकि हमें बहुत से कंप्यूटर खरीदने थे मैंने यही सेरों के साथ भी किया चोटे लोग हमेशा चोटे ही रहेंगे क्योंकि उनकी सोट चोटी है या तो अकेले ही काम करें या फिर काम ही नहीं करें इतिहास से सिखें स्टोक एक्सचेंड की सभी बड़ी कमपनिया चोटी कमपनियों की रूप में शुरू हुई थी करनल सैंडर्स तब तक अमीर नहीं हुए थे जब तक 60 साल की उमर में उन्होंने अपना सब कुछ नहीं गबा दिया था बिल गेट्स 30 साल से भी कम उमर में दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं सक्रियता हमें सान निस्क्रियता को हरा देती है अवसर पैचानने के लिए केवल कुछ ही चीजी हैं जो मैं करता आया हूँ और अब भी कर रहा हूँ इन में से सबसे महत्व कुछ शब्द है किया और करो जैसा इस पुस्तक में कई बार दोर आया जा चुका है संपत्ते के पुरुषकार को पाने से पहले आपको सक्रिय होना पड़ेगा तो काम पर जुट जाएं अभी से ही धन्यवाद आईए चलते हैं उपसहार की तरफ केवल साथ अजार डालर में ही कॉलेज की सिक्षा आपका दिन सुब हो रिच डेट, पुर डेट, उपसहार केवल साथ अजार डालर में ही कॉलेज की सिक्षा अब जब यह पुस्तक खतम हो रही है और चपने जा रही है मैं आपके साथ अपना एक अंतिम विचार बांटने जा रहा हूँ इस किताब को लिखने का खास कारण लोगों को यह है सिखाना था कि किस तरह पैसे की समझ से जिन्दगी की समन्य समझ्याओं को सुलज़ाया जा सकता है वितिय प्रशिक्षन के बिना हम उनींगी से पिटे फार्मूलों के साहरे जिन्दगी काड़ देते हैं जैसा कड़ी मेहनत करो बचाओ, उधार लो और बहुत ज़्यादा टेक्स चुको आज हमें ज़्यादा समझदारी की जरूरत है मैं निजे दी हुई कहानी को एक ऐसी आर्थिक समझ्या के अंतिम उधान के रूप में प्रस्तूत कर रहा हूँ जिससे कई युवा परिवार आजजूज रही है आप अपने बच्चों के लिए किस तरह अच्छी शिक्षा का इंतजाम कर सकते हैं और अपने खुद के रिटाइर्मेंट के लिए पैसा इकठा कर सकते हैं इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए कड़ी मेंट के बजाई वित्य अबुद्धी का प्रियोग किस तरह किया जा सकता है यह इसी का उधारन है मेरा एक दोस्त एक दिन अपना दुखडा रो रहा था कि चार बच्चों की कालेज की सिक्षा के लिए पैसों की बज़त करना कितना कठिन था वह हर मईने एक म्यूचल फंड में तीन सो डॉलर जमा कर रहा था और अब तक उसके पास बाराजार डॉलर जमा कर लिए गई थे उसे अपने बच्चों को कालेज बेजने के लिए चार लाख डॉलर की जुरूरत थी उसके पास इसे जमा करने के लिए बारा साल थे क्योंकि उसका सबसे बड़ा बच्चा तब 6 साल का था यह 1991 की बात थी और उस समय फिनिक्स का रियल स्टेट बाजार दुर्दसा में था लोग बाग अपना घर पार बेचने में लगे थे मैंने अपने इस सहवाटी को सुझाया कि उसके पास म्यूचल फंड में जो पैसा जमा है उसके कुछ हिस्से में वह एक घर खरीद ले यहे विचार उसे कुछ-कुछ जम गया और हम इस संभावना पर विचार करने लगे उसकी मुख्य चिंता यह थी कि एक और घर खरीदने के लिए उसकी बैंक में क्रेडिट नहीं थी और उसके पास इतना नगत नहीं था मैंने उसे पुरुसा दिलाया कि किसी प्रोपर्टी को फाइनांस करवाने के लिए बैंक के पास जाने के लावत दूसरे रास्ते भी होते हैं हमने दो हबतों तक मकान खोजा एक एसा घर जो हमारी सारी जरूरतों को पूरा करता हो चुनने के लिए हमारे पास बहुत से घर थे इसलिए हमें शोपिंग में मज़ा भी बहुत आ रहा था आखिरकार हमने एक अच्छे महले में तीन बेटरूम और दो बात वाला घर खरीद लिया घर पसंद किया मालिक उसी दिन घर बेचना चाहता था क्योंकि वह और उसका परिवार कैलिफोर्निया के लिए जा रहे थे जहां उसकी नोकरी उसका इंतजार कर रही थी वह एक लाग दो हजार डालर चाहता था परन्तो हमने उसे 80,000 का आफर दिया उसने ततकाल उसे मंजूर कर लिया उसकर पर एक नोन क्वालिफाइंग लोन था जिसका मतलब यह था कि कोई बिना लोकरी वहला आदमी भी उसे बेंकर के अनुमोधन के बिना खरीच सकता था मकान मालिक पर बेतर अजार डालर का कर्ज बाकी था इसलिए मेरे दोस्त को केवल बचे हुए साथ अजार डालर का इंतिजाम करना था जो कर्ज की रकम और खरीदने की रासी का अंतर थी जैसे ही मालिक ने घर खाली किया मेरे दोस्त ने मकान की रहे पर उठा दिया सारा खर्च निकालने के बाद जिसमें करज की किस्त भी शामिल थी उसकी जेब में हर मेने 125 डालर आने लगे उसकी योजना थी कि वह मकान को 12 साल तक अपने पास रखे और हर मेने मिलने वाली अतिरिकत 125 डालर का उप्योग करके जल्दी से जल्दी करज उतार दे हमने अनुमान लगाया कि 12 सालों में करज का एक बड़ा भाग चुक जाएगा और जब उसका बहला बच्चा कालेज जाएगा तो उसके पास 800 डालर पर ती महा के अमदनी होगी अगर उस मकान की किमत बढ़ जाती है तो वहे घर को बेच भी सकता है 1994 में फिनिक्स में रियल इस्टेट मार्केट अचानक बदल गया और उसे उसी घर के लिए उसके किराईदार ने 156,000 डॉलर का ओफर दिया जो उस घर में रहता था और उससे प्रेम करने लगा था एक बार फिर उसने मुझसे पूछा कि इस बारे में मैं क्या सोचता हूँ और मैंने वास्तविक रूप से कहा कि यवा है इसे 1031 टेक्स विहीन एक्सचेंज के आदार पर बेच दे अचानक ही उसके पास लगबग 80,000 डालर अतिरिक ता गए मैंने ओस्टिन टेक्सास में अपने एक और दोस्त को फोन किया एक मिनी स्टोरेज फैसिलिटी में लगा दिया तीन महीने के बीतर उसे हर महीने लगबग 1000 डॉलर के चेक मिलने लगे इसे वह कालेज म्यूचल फंड में जमा करने लगा और वह बहुत तेजी से बढ़ रहा था 1996 में मिनी वेर आउस बिक गया और उसे बिकरी के हिस्से के रूप में लगबग 30,000 डॉलर का चेक मिला जो उसने एक नए प्रोजेक्ट में लगा दिये जिससे उसे हर में ने 3,000 डॉलर से ज़्यादा आमदनी होने लगी जो उसके कालेज म्यूचल फंड में जाने लगी उसे अब पूरा विस्वास है कि उसका 4,000,000 डॉलर का लक्षे आसानी से हासिल हो जाएगा और इसके लिए उसे शुरुआत में केवल 7,000 डॉलर और थोड़ी सी वित्य गुद्धी का इस्निमाल करना पड़ा उसके बच्चों को अब उतनी सिक्षा मिल रही थी जो वे हासिल करना चाते है और वह है अपनी मूल पुंजी का प्रियोग अपने रिटाइर्मेंट के लिए कर सकता है जो अभी उसके सी कर्परेशन में निवेस की हुई है इस सफल निवेस रिननिती के कारण अब वह जल्दी ही रिटाइर्मेंट ले सकता है इस पुस्तक को पढ़ने के लिए धन्यवाद मुझे आशा है कि इस से आपको कुछ समझ मिली होगी किस तरह पैसे की ताकत का इस्तेमाल किया जाए ताकि पैसा आपके लिए काम करे आज हमें बचे रहने के लिए भी पैसे की समझ की जरूरत है यहे विचार की पैसा बनाने के लिए पैसे की जरूरत होती है बित्य रूप से ना समझ लोगों का विचार होता है इसका यह मतलब नहीं है कि वे समझदार नहीं है इसका मतलब केवल इतना है कि उन्होंने पैसे बनाने की कला अभी नहीं सिखी है पैसा केवल एक विचार है अगर आप ज़्यादा पैसा कमाना जाते हैं तो केवल अपने विचारों को बदल दीजिए हर आत्म निर्मित आदमी ने छोटे पैमाने पर एक विचार से शुरुआत की थी और बाद में इसे बढ़ा किया था यही निवेस के बारे में भी लागू होता है शुरू करने के लिए केवल कुछ डालर ही काफी है और बाद में इन से बड़ी रकम बनाई जा सकती है मैं इसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो जिन्दगी पर किसी बड़े सोदे के पीछे भागते रहते हैं या बड़े सोदे के लिए बहुत सा पैसा जुटाते रहते हैं परन्तु मेरी नजर में यह मुर्क न पूर्ण है। ज्यादातर मैंने नासमज निवेशकों को अपना बड़ा अंडा एक ही समझोते में लगाते हुए और इस कारणों ने तेजी से बरबाद होते हुए देखा है। वे अच्छे काम करने वाले हो सकते हैं। वे अच्छे ना मैंने च्छे साल से भी कम समय में पांच अजार डालर को दस लाख डालर की समपती में बदला है। जिससे हर मैंने पांच अजार डालर का कैस्फल वाता है। अरंतु मैंने यह बच्पन से सीखा है। मैं आपको सीखने के लिए इसलिए प्रेरित करता हूँ क्योंकि यह इत इस बात से होता है कि आपके दिमाग में क्या है पैसा केवल एक विचार है एक बहुत बड़ी अपुस्तक है Think and Grow Rich सोचिए और अमीर बनिये इसका सिरसकी यह नहीं है कि कड़ी मेनत करिए और अमीर बनिये यह सीखें कि किस तरह आप पैसे से अपने लिए कठोर पैनत करवा सकते हैं और आपकी जिन्दगी किस तरह ज्यादा आसान और सुखद हो सकती है आज इस बात की जरूरत है कि आप सुरक्षात्मक खेल खेलने के बज़ाए स्मार्ट बने और अपनी बुद्धी का प्रियोग करें धन्यवाद